Hi everyone, hope you all must be doing great. चलिए शुरू करते हैं अपना डे बिफोर एग्जाम का रिवीजन। जल्दी से सुपर फास्ट स्पीड पर हम लोग करने वाले हैं इसको। जनरली uh, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं within six to seven hours आपका पूरा इनकम टैक्स कंप्लीट कर पाऊँ, ठीक है। ऑलमोस्ट सारे चैप्टर्स टच कर लेंगे। अगर एक दो छोटे छोटे चैप्टर्स जैसे क्लबिंग वगैरह अगर छोड़ना पड़ा तो इट्स ओके, वो मुझे लगता है कि आप अच्छे से अपने आप भी कर सकते हैं। बट फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि मैक्सिमम आपके चैप्टर्स में यहाँ पर कवर कर सकूँ। सिर्फ प्रोविजन से डिस्कस नहीं करेंगे, साथ साथ में कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी देखते हुए चलेंगे। बहुत ज़्यादा तो नहीं देख पाएंगे, बट फिर भी मैक्सिमम मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपका कम से कम समय में पे आपका पूरा इनकम टैक्स कंप्लीट रिविजन हो जाए। अ, लगभग मैं एम कर रहा हूँ to six to seven hours के बीच में ये क्लास जानी चाहिए, जिसमें मैं ये सारी चीज़ें डिस्कस कर सकूँ आपके साथ। अच्छा, कहाँ से करेंगे हम लोग? आपके पास chartbook already soft copy में होगा, ठीक है। मैंने उसको शेयर भी किया था, Telegram पर भी है, आप वहाँ से चाहें तो ले सकते हैं। प्लस साथ साथ में मैं एक और फाइल छोटी सी, अ, आपको वहाँ पर अपलोड करा दूंगा कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस की, जो मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ। तो ठीक है, बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी से हम लोग शुरू करते हैं अपना चैप्टर नंबर वन से। चलिए Basic concept शुरू करते हैं। सबसे पहले टैक्स रेट की बात करते हैं। स्लैब रेट्स लगते हैं मेनली, ठीक है। सिर्फ कंपनी के लिए और पार्टनरशिप फर्म के लिए याद कर लीजिएगा, उनके लिए तो फ्लैट रेट होता है उनकी नॉर्मल इनकम के ऊपर, बट इंडिविजुअल हो गया, H U F, A O P, B O I, artificial judicial person, इन सब के लिए स्लैब रेट्स ही लगेंगे। क्या स्लैब रेट्स होते हैं? शुरू के 2.5 लाख तक, शुरू के 2.5 लाख तक कोई टैक्स नहीं आएगा, निल। 2.5 लाख से ऊपर होगा, 2.5 लाख से 5 लाख के बीच में 5%, 5 लाख से ऊपर 10 लाख तक 20, और 10 लाख से ऊपर जब जाएगा तो 30% टैक्स लगेगा, ठीक है। मोर देन 10 लाख के ऊपर 30% टैक्स लगेगा। ये नॉर्मल स्कीम की मैं बातें कर रहा हूँ। अभी हम new tax regime भी डिस्कस करेंगे, but this slab rate in normal tax scheme, ठीक है। दूसरी बात, अगर असेसी एक इंडिविजुअल है प्लस सीनियर सिटीजन है, अगर इंडिविजुअल है प्लस सीनियर सिटीजन है प्लस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात रेसिडेंट है। देखिए, सीनियर सिटीजन की पूरे इनकम टैक्स में सीनियर सिटीजन का बेनिफिट तभी दिया जाता है कि अगर असेसी रेसिडेंट है। अगर असेसी नॉन रेसिडेंट है तो प्लीज़ सीनियर सिटीजन का कोई बेनिफिट मत दीजिएगा, ठीक है। अगर वो रेसिडेंट है और सीनियर सिटीजन है, सीनियर सिटीजन मतलब 60 ईयर्स और अबव है, 60 से लेकर इनफैक्ट 79 तक, क्योंकि फिर वो 80 एंड अबव आ जाएगा तो वो सुपर सीनियर सिटीजन हो जाता है। तो अभी मैं 60 से लेकर 79 वाले लोगों की बातें कर लेता हूँ, तो उनके लिए स्लैब रेट हो जाता है 0 से लेकर 3 लाख, 0 से लेकर 3 लाख निल, 3 लाख से फिर 5 लाख हो जाएगा 5%, 20 और 30 फिर एज इट इज रहेगा।
सुपर सीनियर सिटीजन है तो जीरो से लेकर फाइव लाख तक का स्लैब रेट आ जाता है, निल। फाइव लाख से टेन लाख के बीच में तो ट्वेंटी परसेंट जाएगा। फाइव और टेन तो सभी के लिए ट्वेंटी परसेंट है, ठीक है। फाइव से टेन के बीच में सभी के लिए ट्वेंटी परसेंट है, टेन लाख से ऊपर सभी के लिए थर्टी परसेंट है, ठीक है। तो शुरू के जो पाँच लाख हैं बस उसी में चेंजेस आते हैं। शुरू के टू, पहले नॉर्मली जीरो से टू पॉइंट फाइव लाख, दूसरा वाला सीनियर सिटीजन है तो जीरो से three lakh, super senior citizen है तो जीरो से लेकर फाइव लाख। सब लोग समझ गए। और ये थ्री लाख और फाइव लाख तभी लगाइएगा सीनियर सिटीजन या सुपर सीनियर सिटीजन के साथ साथ असेसी रेसिडेंट होना चाहिए। क्लियर है? और अगर क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं है तो हमेशा असेसी को रेसिडेंट मानिएगा बाय डिफॉल्ट। देखिए दो चीज़ हमेशा ध्यान में रखिएगा, इनकेस अगर एज मेंशन नहीं है, अगर एज मेंशन नहीं है तो नॉर्मल एज मानिएगा, फिफ्टी नाइन ईयर्स या उससे कम मानिएगा। और इनकेस अगर Residential status वगैरह मेंशन नहीं है असेसी का तो हमेशा उसको रेसिडेंट ही मानिएगा, हमेशा बाय डिफॉल्ट रेसिडेंट ही मानिएगा। नॉन रेसिडेंट तभी आप उसको मानेंगे अगर क्वेश्चन में गिवन होगा, तो अदरवाइज हमेशा रेसिडेंट ही मानिए, ठीक है। अच्छा मैं बता दूं कि ये सिक्सटी ईयर्स कब देखने हैं, आपको प्रीवियस ईयर में देखने हैं कि प्रीवियस ईयर में उसका बर्थडे आया, यानी कि हमारे लिए प्रीवियस ईयर है ट्वेंटी ट्वेंटी वन, इसका मतलब फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन के बीच में, यानी कि प्रीवियस ईयर में उसकी एज देखनी है। अगर वो सिक्सटी ईयर्स का हो जाता है तो हम उसको सीनियर सिटीजन मानेंगे। प्लस दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, एक दिन एक्स्ट्रा भी दिया जाता है। एक दिन एक्स्ट्रा मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन के बाद एक दिन एक्स्ट्रा मतलब एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को भी अगर वो सिक्सटी ईयर्स का हो गया, उसका बर्थडे आया और वो असेसी सिक्सटी ईयर्स का हो गया फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी वन को भी, तो भी आप इसके लिए सीनियर सिटीजन ही मानिएगा, यानी कि एक दिन एक्स्ट्रा दिया गया है। दूसरी बात याद रखिए, रिबेट, रिबेट मिलती है सेक्शन एटी सेवन ए में। अगर असेसी एक रेसिडेंट इंडिविजुअल है, रेसिडेंट को ही मिलती है, नॉन रेसिडेंट को रिबेट नहीं मिलेगी है, मिलती है तो रेसिडेंट इंडिविजुअल को मिलेगी। मैक्सिमम जो रिबेट होती है वो होती है साढ़े बारह हज़ार, याद रखिएगा ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड। दो चीज़ें आपको याद रखनी है, सिर्फ रेसिडेंट इंडिविजुअल को मिलेगी प्लस साढ़े बारह हज़ार से ज़्यादा की नहीं मिलती। वैसे कितनी होती है, जितना आपका टैक्स बना या रिबेट which ever is lower, साढ़े बारह हज़ार जो अमाउंट है which ever is lower, उतना रिबेट मिल जाएगा। इसका जल्दी से एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी देख लेते हैं। ये फाइल भी आपको Telegram पर मिल जाएगी, ठीक है। मैंने सारे चैप्टर वाइज यहाँ पर दिया हुआ है और सारी इलस्ट्रेशंस में लिखा भी हुआ है कि किस बारे में ये इलस्ट्रेशन बताएगी। तो रिबेट के बारे में है ये illustration. Compute the tax liability of Miss Lakshmi, age sixty two, age sixty two years है, यहाँ पर एज दी गई है यानी कि सीनियर सिटीजन है। Residential status नहीं गिवन है तो हमेशा क्या मानेंगे, रेसिडेंट। तो कौन सा स्लैब रेट लगाएंगे, जीरो से लेकर थ्री लाख वाला, ठीक है। दूसरी बात दिया हुआ है, इनकी टोटल इनकम है four point five lakh for the assessment year twenty one twenty two, तो फोर पॉइंट फाइव लाख तक इनकम है, रिबेट भी मिलेगी, एटी सेवन ए की रिबेट मिलेगी। तो सबसे पहले क्या कीजिएगा, फोर पॉइंट फाइव लाख पे पहले टैक्स निकालिए, अभी सेस नहीं निकालना, पहले रिबेट देते हैं फिर बाद में सेस का नंबर आता है। तो सबसे पहले हम लोग 4.5 लाख के ऊपर टैक्स निकालेंगे जीरो से लेकर 3 लाख के बीच में। तो जीरो से लेकर 3 लाख आया निल, 3 लाख से ऊपर आया 4.5 माइनस 3 लाख यानी कि 1.5 लाख पर टैक्स आया 5% के हिसाब से, तो 5% लगाइएगा 7500। तो इनका जो 4.5 लाख पर टैक्स बना है वो बना है 7500। रिबेट कितनी मिलनी है, जितना ये टैक्स बना या साढ़े बारह हज़ार, twelve thousand five hundred whichever is lower. तो 7500 या 12,500 which ever is lower कितना आया 7500। तो यानी कि पूरा जितना भी टैक्स बना उसका पूरा का पूरा अमाउंट रिबेट का मिल गया, टैक्स मिल गया, tax liability would be nil. ठीक है, सबको समझ में आता है? ओके, तो ये बातें डिस्कस कर ली। सरचार्ज, अच्छा सरचार्ज डिस्कस करने से पहले ना एक बात मैं आपको और बता देता हूँ, ये जो स्लैब रेट्स होते हैं ना, ठीक है, इंडिविजुअल वगैरह के, ये सिर्फ हमारी नॉर्मल इनकम के ऊपर होते हैं। जो हमारी स्पेशल इनकम होती है, जो हमारी स्पेशल इनकम होती है long term capital gain 112 section में जो आती है, या फिर short term capital gain triple one A वाला, ठीक है, वो हमारी स्पेशल इनकम होती है ट्रिपल वन ए वाला। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर बताओ टैक्स रेट क्या लगता है, 20%। S T C G triple one A कितना टैक्स, 15%, ठीक है। फिर long term capital gain one one two A, one one two A क्या होता है sir, equity shares, equity oriented units जब स्टॉक एक्सचेंज पर बेची जाती है, इसके ऊपर टैक्स रेट क्या आता है, 10%। याद आता है स्लैब रेट्स। कैजुअल इनकम के ऊपर, कैजुअल इनकम के ऊपर टैक्स रेट क्या होता है, 30%। और एक आएगा नहीं मेनली, अगर आ जाए तो जो अनएक्सप्लेन्ड इनकम वगैरह होती है उसके ऊपर रेट होता है 60%, ठीक है। बट इन केस उस पर आप ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा, अगर वो आपको आता है कंसेप्ट तो ठीक है, अदरवाइज छोड़ दीजिए उसको, ठीक है, जनरली वो नहीं आता है। तो कैजुअल इनकम के ऊपर मैं बहुत जल्दी इस समय, अ, थोड़ा ज़्यादा स्पीड पे चलूँगा, कोई कंसेप्ट मुझे क्लियर नहीं करने हैं इस वाले लेक्चर में, बट आपको रिविजन आपका स्ट्रॉन्ग कराना है बस। तो जो स्पेशल इनकम होती है, दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, एल टी सी जी के ऊपर 20% का टैक्स रेट लगाते हैं। Triple one A short term equity share से इक्विटी ओरिएंटेड यूनिट जब स्टॉक एक्सचेंज पर बेची जाती है, जिसके ऊपर एस टी टी पे होता है, उसके ऊपर 15% का टैक्स रेट लगता है। One one two A long term equity shares, equity oriented units 10% का टैक्स रेट लगता है, बट शुरू के 1 लाख इसमें से आप रिडक्शन भी करते हैं। याद आ गया वन वन टू ए में से, ठीक है, जो फर्स्ट फन, फन, 1 लाख रुपीज़ पर कोई टैक्स नहीं लगेगा, उसके बाद हम 10% टैक्स लगाते हैं। कैजुअल इनकम के ऊपर, लॉटरी, क्विज, गेम शो के ऊपर 30% टैक्स लगेगा, और बाकी की जो नॉर्मल इनकम होती है उसके ऊपर हम स्लैब रेट्स लगाते हैं। नॉर्मल इनकम के ऊपर हम स्लैब रेट्स लगाते हैं। दूसरी बात याद करिएगा, अगर हमारी normal income basic exemption limit से भी कम है, अगर हमारी normal income basic exemption limit से भी कम है, तो फिर हम क्या करते हैं, ठीक है, रेसिडेंट के लिए, ठीक है, रेसिडेंट के लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है या फिर ट्रिपल वन ए है, वन वन टू ए है, कैजुअल इनकम, ठीक, कैजुअल इनकम का नहीं बट लॉन्ग टर्म Capital gain triple one A और वन वन टू ए से हम उधार ले लेते हैं। उधार लेने का मतलब है हम मूवमेंट करा देते हैं अपनी डेफिशिएंसी, जो हमारी अनएग्जॉस्टेड बेसिक एग्जम्पशन लिमिट होती है उसकी डेफिशिएंसी पूरी करते हैं, कैजुअल इनकम से नहीं करते, ठीक है, सिर्फ वन वन टू ए तक यहाँ से लेते हैं। और इसी ऑर्डर में पहले लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से लीजिए, फिर ट्रिपल वन ए से लीजिए, फिर वन वन टू ए से ले लीजिए। अभी मैं आपको प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के साथ भी करा देता हूँ, आइएगा। Illustration number two, computation of tax liability with special income. Mister X has income as under. Income under the head salary five lakh thirty five thousand, house property की इनकम टू फोर्टी फाइव है, PGBP की इनकम थर्टी थाउजेंड है, long term capital gain other than triple one one two A, तो other than one one two A मतलब normal long term capital gain. आप इसके ऊपर जानते हैं इसके ऊपर ट्वेंटी परसेंट टैक्स होता है other than one one two A. One one two A वाला होता तो टेन परसेंट टैक्स लगता, but one lakh rupees minus करने के बाद। Short term capital gain twenty five thousand, ये कौन सा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है? ट्रिपल वन ए वाला नहीं, ये normal short term capital. Triple one A वाला कौन सा होता है? ट्रिपल वन ए पर याद रखिए एक तो फिफ्टीन परसेंट टैक्स रेट लगता है, और सिर्फ और सिर्फ जब शॉर्ट टर्म इक्विटी शेयर्स या इक्विटी ओरिएंटेड यूनिट्स या units of business trust, units of business trust इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, आपके लिए इंपॉर्टेंट है शॉर्ट टर्म इक्विटी शेयर्स या short term equity oriented units, ठीक है, इसके ऊपर एस टी टी पे करा है तो फिफ्टीन परसेंट आता है। But other short term capital gain तो नॉर्मल होते हैं, ठीक है, गोल्ड बेचा, ठीक है, लैंड बेचा, तो उसके ऊपर नॉर्मल रेट्स लगते हैं, ये हमारी स्पेशल इनकम नहीं होती नॉर्मल शॉर्ट टर्म, ठीक है, सिर्फ ट्रिपल वन ए वाली होती है। कैजुअल इनकम फिफ्टी फाइव थाउजेंड है, थर्टी परसेंट का टैक्स रेट लगता है। Deductions अंडर एटी सी से eighty U twenty five thousand rupees की हैं। कंप्यूट टैक्स लाइबिलिटी, यानी कि अब हमारे पास दूसरी इनकम भी है और अब हमें टैक्स लाइबिलिटी निकालनी है, ठीक है। असेसी की एज नहीं दी हुई है तो हमेशा मानेंगे कि नॉर्मल एज है, फिफ्टी नाइन ईयर से ज़्यादा, फिफ्टी नाइन ईयर से ज़्यादा के नहीं है या सिक्सटी ईयर्स के नहीं है, ठीक है। रेसिडेंट है, नॉन रेसिडेंट है, नॉर्मल रेसिडेंट ही मानते हैं अगर क्वेश्चन साइलेंट होता है तो। तो सबसे पहले अपनी टोटल इनकम हम कैलकुलेट करेंगे, salary, house property, PGBP, capital gain दो हैं actually, long term capital gain और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन दोनों हैं one thirty five. Casual income IFOS के अंदर आती है फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की। तो हमारी टोटल इनकम जो ग्रॉस टोटल इनकम हो जाती है ten lakh rupees. Deductions eighty C से लेकर एट्टी यू तक ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हमें दिया गया है, यानी कि हमारी टोटल इनकम नाइन सेवेंटी फाइव आ गई। अब यहाँ पर ध्यान देना है आपको, क्या हम इस नाइन सेवेंटी फाइव के ऊपर पूरा का पूरा स्लैब रेट्स लगा देंगे? The answer is no. हम इसमें से देखते हैं nine lakh seventy five thousand में से हमारी स्पेशल इनकम कौन सी है, उसको अलग कर लीजिएगा। तो नाइन सेवेंटी फाइव में से हमारी स्पेशल इनकम है एक तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, ठीक है, other than one one two A, ठीक है, जैसे लैंड बेचा या कोई ज्वेलरी वगैरह बेची लॉन्ग टर्म, ठीक है, नॉर्मल लॉन्ग टर्म जो होती है, इसके ऊपर तो लगता है ट्वेंटी परसेंट का टैक्स रेट। फिर आपके नंबर आता है ट्रिपल, और ये इसी ऑर्डर में रहता है, ठीक है, आप इसको आगे पीछे मत करिएगा, ये इसी ऑर्डर में रहेगा। ट्रिपल वन ए के ऊपर, यहाँ पर है नहीं इस क्वेश्चन में, बट अगर होता तो triple one A short term equity shares वाला स्टॉक एक्सचेंज पर अगर बेचते हैं तो फिफ्टीन परसेंट टैक्स रेट रहता है। वन वन टू ए, जो ये भी लॉन्ग टर्म होता है one one two A, but कौन सा इक्विटी शेयर्स या equity oriented unit stock exchange वाली, ठीक है, इसके ऊपर टेन परसेंट का टैक्स रेट लगता है, वन लाख रुपीज़ माइनस करने के बाद लगता है।
फर्स्ट वन लाख पर नहीं लगता। फिर कैजुअल इनकम के ऊपर, कैजुअल इनकम के ऊपर थर्टी परसेंट का टैक्स रेट लगता है। और फिर आपकी जो बचती है, ठीक है, इसके बीच में एक और चीज़ होती है जो अनएक्सप्लेन्ड इनकम होती है, unexplained cash credit, unexplained income, उसके ऊपर सिक्सटी परसेंट का टैक्स रेट लगता है। बट ये इतना ज़्यादा आता नहीं एग्जाम में, बट फिर भी याद रख लीजिएगा, जो अनएक्सप्लेन्ड इनकम होती है उस पर सिक्सटी परसेंट का टैक्स रेट लगता है। और फिर आपकी नॉर्मल इनकम आती है, ठीक है। अब नॉर्मल इनकम में क्या क्या आता है वो सब आपको ध्यान में नहीं रखना है, आपको सिर्फ अब ध्यान में रखना है कि मेरे पास स्पेशल इनकम में क्या आता है वो समझ लीजिए कि स्पेशल इनकम में क्या आता है, और जो बाकी रिमेनिंग इनकम बची वो नॉर्मल इनकम होती है। नॉर्मल इनकम के ऊपर नॉर्मल रेट्स लगते हैं और इंडिविजुअल वगैरह के लिए स्लैब रेट्स लगेंगे, ठीक है। अगर हमारी normal income basic exemption limit से कम है, फॉर एग्जांपल यहाँ पर ढाई लाख का स्लैब रेट लगना है, टू पॉइंट फाइव लाख का, अगर ये नॉर्मल इनकम हमारी टू पॉइंट फाइव लाख से भी कम होती है तो फिर हम ये देखते हैं कि असेसी रेसिडेंट है क्या, ठीक है, रेसिडेंट इंडिविजुअल या रेसिडेंट एच यू एफ, तो फिर हम जितना भी डेफिशिएंसी होती है पहले उसको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से मूव करते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पर इतना पैसा नहीं है तो फिर ट्रिपल वन ए से, फिर वन वन टू ए से, बस यहाँ से कैजुअल इनकम और अनएक्सप्लेन्ड इनकम से मूव नहीं करते, फिर यहाँ से करते हैं। बट इसमें शायद कोई डेफिशिएंसी नहीं है क्योंकि नाइन सेवेंटी फाइव के आपने कुछ पार्ट्स करके दिखाएंगे, ये पार्ट्स आप रफ में कर सकते हैं अपनी, अ, आंसर शीट के बिल्कुल लास्ट वाले पेज में आप ये रफ कैलकुलेशन करके देख सकते हैं कि कितना कितना ये आ रहा है, फिर उसके बाद लिख दीजिए। जैसे long term capital gain one lakh ten thousand rupees था, उसके ऊपर ट्वेंटी परसेंट का टैक्स रेट आ जाएगा। कैजुअल इनकम फिफ्टी फाइव थाउजेंड थी, यहाँ पे triple one A one one two A नहीं था, कैजुअल इनकम के ऊपर थर्टी परसेंट आ जाएगा, फिफ्टी फाइव थाउजेंड का thirty percent sixteen thousand five hundred. Normal income आपकी ऑलरेडी बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है, एट लाख टेन थाउजेंड है, तो यहाँ पर कुछ हमें मूवमेंट करने की अनएग्जॉस्टेड बेसिक एग्जम्पशन लिमिट यहाँ पर है नहीं, तो नॉर्मल हम लोग एट लाख टेन थाउजेंड के ऊपर नॉर्मल स्लैब रेट्स लगा देंगे। टोटल कर लीजिएगा। क्या यहाँ पे रिबेट मिलेगा? बिल्कुल नहीं मिलेगा। रिबेट क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि हमें टोटल इनकम तो फाइव लाख से ऊपर है, तो रिबेट की कोई ज़रूरत नहीं है। तो अपना टैक्स आ गया, इनको ऐड कर दीजिए, twenty two thousand, sixteen thousand five hundred, seventy four thousand five hundred, one lakh thirteen thousand आता है इसका टोटल। इसके ऊपर फोर परसेंट एजुकेशन सेस वगैरह लगा दीजिए। सरचार्ज लगेगा क्या? अभी नहीं, हमारी जब हमारी इंडिविजुअल है, टोटल इनकम हमारी पचास लाख से ऊपर है तब सरचार्ज लगता है। अभी थोड़ी देर में बातें कर लेते हैं उसकी। तो यहाँ पर तो कोई सरचार्ज भी नहीं लगेगा, तो सिर्फ फोर परसेंट सेस लगा दीजिएगा। टैक्स लाइबिलिटी हमारी आ गई one lakh seventeen thousand five two zero. और अगर ये राउंड ऑफ नहीं आती तो प्लीज़ इसको टेन नियरेस्ट टेन पे राउंड ऑफ भी करते हैं, आपको पता है। एक और क्वेश्चन मैं डिस्कस कर लेता हूँ जहाँ पर हमारी डेफिशिएंसी है। फॉर एग्जांपल हमारी normal income basic exemption limit से कम है तो क्या होगा, समझ में आ रहा है? Compute the tax liability for the assessment year twenty one twenty two. Mister X is a resident and has income under the head house property forty thousand, income under the head salary thirty thousand, long term capital gain four eighty. तो इनके पास सिर्फ तीन इनकम है, हाउस प्रॉपर्टी इनकम, सैलरी की इनकम और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। हमने तीनों लिख लिया। टोटल इनकम जी टी आई आ गया फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड का जी टी आई आया है। एटी सी से एटी यू की कोई डिडक्शन यहाँ पर गिवन नहीं है, तो टोटल इनकम आ गई हमारी फाइव फिफ्टी। अच्छा मुझे बताओ टोटल इनकम फाइव फिफ्टी, क्या रिबेट मिलेगी? The answer is no sir, rebate नहीं मिलेगी। अरे रेसिडेंट हैं, रिबेट दे दो सर, फाइव लाख से ज़्यादा की इनकी टोटल इनकम चली गई है, रिबेट नहीं मिलेगी। चलिए अब हम कैसे करेंगे, हमेशा अपने टोटल इनकम के स्पेशल इनकम को अलग कीजिए और नॉर्मल इनकम को अलग कीजिए। स्पेशल इनकम में क्या आता है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, दोबारा से देखते हैं, ट्रिपल वन ए, One one two A casual income, unexplained income, but यहाँ पर triple one A, one one two A casual income वगैरह नहीं थी, बस लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन था। तो हमें देखा कि फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड में से लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितना है, फोर एट्टी, और बाकी का कितना बचेगा, सत्तर हज़ार का हमारा नॉर्मल इनकम बची। और क्योंकि ये इंडिविजुअल असेसी है प्लस रेसिडेंट है, रेसिडेंट में ऐसा करेंगे, नॉन रेसिडेंट में तो सिंपल कर देंगे, इसके ऊपर नॉन रेसिडेंट होता तो मैं इसके ऊपर सीधा ट्वेंटी परसेंट टैक्स लगा देता और इसके ऊपर जीरो कर देता, जीरो से टू पॉइंट फाइव लाख का स्लैब। बट क्योंकि ये रेसिडेंट है, अब हम देखें कितनी डेफिशिएंसी है, तो हमें पता चला कि टू लाख फिफ्टी थाउजेंड होना चाहिए, यहाँ पर सिर्फ सेवेंटी थाउजेंड, तो हम माइनस करके देखेंगे कि वन लाख एटी थाउजेंड की डेफिशिएंसी है, वो लॉन्ग टर्म से हम मूव करेंगे। तो लॉन्ग टर्म से वहाँ से इतना वन एट्टी मूव करिए और बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट में वाले जो नॉर्मल इनकम आ रही है उसमें ऐड कर दीजिए। तो फोर एट्टी, तो हम अपने लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन वैसे तो फोर एट्टी था, बट उसमें से हमने वन एट्टी कम कर लिया बिकॉज हमने डेफिशिएंसी मीट आउट कर दी, तो थ्री लाख के ऊपर ट्वेंटी परसेंट टैक्स रेट लगा देंगे। और आपकी जो नॉर्मल इनकम है वो तो आपकी सिर्फ टू पॉइंट फाइव ही बन पाई है अभी तक, क्योंकि सेवेंटी पहले थी, वन एट्टी मूव हो गई, तो उसके बाद तो टू फिफ्टी है, तो जीरो, सिक्सटी थाउजेंड के ऊपर आपका ये टैक्स लाइबिलिटी आएगी, प्लस फोर परसेंट सेस ऐड कर दीजिएगा इसके ऊपर, तो टैक्स लाइबिलिटी होगी सिक्सटी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड की। ठीक है, सरचार्ज की बातें कर लें आप, सरचार्ज की बातें कर लेते हैं जल्दी से। सरचार्ज कब लगेगा, मेनली इंडिविजुअल के लिए बातें मैं कर रहा हूँ। Total income is more than fifty lakh rupees, fifty lakh rupees से ज़्यादा की जब इनकम होती है तभी सरचार्ज लगता है। फिफ्टी लाख से ज़्यादा की इनकम नहीं है, फिफ्टी लाख तक है तो प्लीज़ सरचार्ज मत लगाइएगा उस इंडिविजुअल के ऊपर। फिफ्टी लाख से वन करोड़ तक अगर हमारी इनकम होती है तो टेन परसेंट का रेट लगता है। ठीक है, अगर वन करोड़ से भी ज़्यादा की इनकम है, वन करोड़ से टू करोड़ के बीच में है तो सरचार्ज लगता है फिफ्टीन परसेंट का। अगर हमारी इनकम टू करोड़ से भी ऊपर है फाइव करोड़ तक, ठीक है, टू करोड़ से फाइव करोड़ तक है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट का सरचार्ज लगेगा। और अगर हमारी इनकम पाँच करोड़ से भी ज़्यादा है तो थर्टी सेवन परसेंट का सरचार्ज का रेट लगेगा। क्लियर है? दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, पचास लाख से ऊपर सरचार्ज का रेट आता है, पचास लाख से एक करोड़ के बीच में टेन परसेंट रहेगा, एक करोड़ से दो करोड़ के बीच में फिफ्टीन रहेगा, दो करोड़ से पाँच करोड़ के बीच में ट्वेंटी फाइव परसेंट रहेगा, और फिर पाँच करोड़ से भी ऊपर आएगा तो थर्टी सेवन परसेंट रहेगा। दूसरी बात याद करिए, जो हमारी इनकम होती है डिविडेंड की, ट्रिपल वन ए की, वन वन टू ए की, इस पर कभी भी सरचार्ज, ट्रिपल वन ए और वन वन टू ए समझ के ना, शेयर जो हमने इक्विटी शेयर या इक्विटी यूनिट यूनिट जो आर एस सी पर बेचे थे और डिविडेंड इनकम के ऊपर कभी भी सरचार्ज का रेट फिफ्टीन परसेंट से ऊपर नहीं जाएगा, कभी भी हमारा फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा रेट नहीं जाएगा। यानी कि अगर फिफ्टी लाख से वन करोड़ के बीच में हमारी इनकम तो सरचार्ज का रेट टेन परसेंट रहेगा, फिर तो सभी के ऊपर टेन परसेंट रहेगा। बट जैसे ही एक करोड़ से हमारी इनकम, टोटल इनकम ऊपर निकलती है तो जो हमारे डिविडेंड इनकम है या ट्रिपल वन है या वन वन टू है, प्लीज़ उसके ऊपर आप मैक्सिमम फिफ्टीन परसेंट लगाइएगा, उसके ऊपर हम ट्वेंटी फाइव और थर्टी सेवन नहीं लगाते। तो एक्चुअली जब हम अपने वो दो करोड़ क्योंकि सेकंड वाले लेवल तक भी 15 15 आ रहा है, यहाँ पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट हमारे थर्ड वाले जो लेवल है, जब 25 परसेंट आ जाता है, जब मैंने कहा कि हम अपनी इनकम दो करोड़ से ऊपर है और पाँच करोड़ के बीच में तो कौन सी इनकम देखनी है? अदर देन डिविडेंड की इनकम डिविडेंड की इनकम ट्रिपल वन ए की इनकम और वन वन टू ए की इनकम को छोड़ दीजिएगा। उसके बाद देखिएगा, क्या मेरी इनकम अभी भी दो करोड़ से ऊपर जा रही है? तो अगर दो से पाँच करोड़ के ऊपर है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट और इसी तरीके से पाँच करोड़ वाली इनकम आप देखिएगा तो डिविडेंड ट्रिपल वन ए और वन वन टू ए को हटाने के बाद देखिएगा, दो से सॉरी पाँच करोड़ से ऊपर अगर जा रही है तो ठीक है। और फॉर एग्जाम्पल अगर सरचार्ज ज़्यादा लग रहा है बट आपकी इनकम उतनी नहीं बढ़ी तो आपको पता है मार्जिनल रिलीफ भी मिलता है, तो उसको भी मैं डिस्कस कर लेता हूँ जल्दी से। ओके, यहाँ पर है compute the tax liability of mister Sumit, 42 years के हैं और इनकी टोटल इनकम 51 लाख है। अब देखो 50 लाख से ऊपर इनकम जा रही है तो सरचार्ज लगने वाला है। कितना लगता है सर? 50 लाख से 1 करोड़ के बीच में 10% का सरचार्ज लगता है। 50 लाख से कम होती तो कोई टैक्स नहीं, कोई सरचार्ज नहीं लगता, ठीक है भैया। 50 लाख भी होती तो भी कोई सरचार्ज नहीं लगता। अब क्या करेंगे, सबसे पहले जब सरचार्ज लगाते हैं, सबसे पहले तो 51 लाख पर टैक्स निकाल दीजिए। कैसे निकालेंगे, देखेंगे 51 लाख जो हमारी इनकम है उसमें स्पेशल इनकम है तो उसके रेट से, और नॉर्मल इनकम है तो उसके रेट से। तो मान लेते हैं यहाँ पर कोई स्पेशल वगैरह नहीं थी तो मैंने 51 लाख पर स्लैब रेट्स लगा दिए। तो 51 लाख पर स्लैब रेट्स आ गए thirteen lakh forty two thousand five hundred plus surcharge ten percent, क्योंकि अब इनकम हमारी 50 लाख से ऊपर है। सरचार्ज किसके ऊपर लगता है? टैक्स के ऊपर। जितना आपका टैक्स आया, जितना आपका टैक्स आया 51 लाख के ऊपर स्लैब रेट्स लगाए, thirteen lakh forty two thousand five hundred का टैक्स आया, इसके ऊपर आप सरचार्ज लगा देंगे 10%, ठीक है। सेस अभी नहीं लगाना है, ठीक है, पहले आप सरचार्ज लगा देंगे। तो सरचार्ज लगाया 10%, तो टोटल हमारा टैक्स हो गया इंक्लूडिंग सरचार्ज, अभी हमने सिर्फ सरचार्ज ऐड करा है, तो इंक्लूडिंग सरचार्ज हो गया fourteen point seven six seven five seven five zero, ठीक है। चौदह लाख छः seventy six thousand seven fifty rupees का हमारा सरचार्ज हो, टोटल सरचार्ज करने के बाद ऐड करके हो गया। उसके बाद हम मार्जिनल रिलीफ देखेंगे, क्या इनको मार्जिनल रिलीफ भी मिलता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि हर केस में मार्जिनल रिलीफ मिलता है। तो हम देखेंगे कि एक्चुअली हमारी इतना ज़्यादा इनकम, इतना ज़्यादा टैक्स तो नहीं हो गया कि हमारी इनकम से भी ज़्यादा निकल गया। तो उससे कैसे देखना पड़ता है हमें, हम देखते हैं कि 50 लाख प्लस 1 लाख हमारी इनकम है, ठीक है, सरचार्ज 50 लाख के बाद लगता है। तो हम ये देखते हैं कि 50 लाख पर अगर टैक्स होता तो कितना होता। सबसे पहले 50 लाख पर टैक्स निकाल कर देखेंगे, वो इतना होता thirteen lakh twelve thousand five hundred, और हमारी जितनी एक्स्ट्रा इनकम बढ़ी वो हम ऐड कर देंगे। तो हमारी कितनी एक्स्ट्रा इनकम बढ़ी, सिर्फ 50 लाख से 51 हो गई थी, मतलब 1 लाख रुपीज़ एक्स्ट्रा हुई थी। तो अगर मान लेते हैं कि हम इसके इनकम को भी ऐड कर देते हैं, सबसे पहले आप क्या करेंगे, 50 लाख पर टैक्स निकाला आपने प्लस वो 1 लाख रुपीज़ ऐड कर दिया जो एक्स्ट्रा इनकम थी। तो आप देखेंगे कि अगर मान लेते हैं इस 1 लाख की वजह से, अगर मैं मान लेते हैं इस पूरी इनकम के ऊपर भी टैक्स दे देता हूँ, तो मेरे 1 लाख के ऊपर टैक्स देता हूँ तो fourteen lakh twelve thousand five hundred ही मेरा टैक्स बनता है। 50 लाख तक इतना टैक्स, और उस 1 लाख पर अगर गवर्नमेंट पूरा भी ले ले मुझसे तो total fourteen lakh twelve thousand five hundred बनता है। और सरचार्ज के बाद बन रहा है fourteen seven fourteen lakh seventy six thousand seven fifty, मतलब बहुत ज़्यादा बन रहा है। तो यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा टैक्स, जो आप एक्स्ट्रा टैक्स आपका लग रहा है वो आपका मार्जिनल रिलीफ हो जाता है। तो fourteen seventy six seven fifty minus this amount इसको करने के बाद आपका मार्जिनल रिलीफ आया sixty four thousand two fifty. आप इसका मार्जिनल रिलीफ दे दीजिएगा तो fourteen seventy six seven fifty में से इतना रिलीफ आया तो fourteen lakh twelve thousand five hundred आपका टैक्स बना। अब इसके ऊपर आप सेस ऐड करते हैं तो आप इस पर फोर परसेंट सेस ऐड कर लीजिएगा। एक और क्वेश्चन करते हैं मार्जिनल रिलीफ का। मान लेते हैं मिस्टर फारूक की टोटल इनकम है one zero one lakh, one zero one lakh. अब देखो पचास लाख से एक करोड़ के बीच में, पचास लाख से जब ऊपर जाती है तो सरचार्ज टेन परसेंट होता है। अब एक करोड़ से ऊपर जब इनकम जाती है हमारी दो करोड़ तक तो सरचार्ज का रेट फिफ्टीन परसेंट हो जाता है। तो यानी कि फिफ्टीन परसेंट टैक्स लगने वाला है इनके ऊपर वन जीरो वन लाख पे। तो वन जीरो वन लाख पे पहले टैक्स लगाएंगे, ठीक है, फिर इस इसके ऊपर सरचार्ज लगाकर देखेंगे फिफ्टीन परसेंट का टैक्स के ऊपर। याद रखिए हमेशा सरचार्ज टैक्स के ऊपर लगता है। तो इसके ऊपर आपने फिफ्टीन परसेंट लगाया, टोटल हुआ thirty two thousand six eight eight seventy five, ठीक है। अब देखेंगे क्या मार्जिनल रिलीफ इनको मिल रहा है। तो सबसे पहले मार्जिनल रिलीफ कैसे देखते हैं सर, वन जीरो वन लाख की हमारी इनकम है, ठीक है। इससे पहले वाला जो हमारा स्लैब आता है वो आता है एक करोड़ तक। तो सबसे पहले एक करोड़ तक अपना टैक्स निकालिए। तो एक करोड़ के ऊपर मतलब हंड्रेड लाख के ऊपर कितना टैक्स होता, प्लस टेन परसेंट सरचार्ज भी होता। नॉर्मली तो टेन परसेंट सरचार्ज भी होता ना। तो हंड्रेड लाख के ऊपर टैक्स निकाल दीजिए, प्लस टेन परसेंट वाला जो इससे पहले वाला जो स्लैब रेट है सरचार्ज का वो लगा दीजिएगा टेन परसेंट। तो टोटल आता thirty lakh ninety three thousand seven fifty hundred lakh की इनकम तक इतना टैक्स आता। प्लस इससे एक्स्ट्रा हमारी कितनी इनकम आ रही है अभी, एक लाख एक्स्ट्रा आ रही है, वन जीरो वन लाख आ रही है ना, तो वो एक लाख को और excess of over hundred lakh one lakh add कर दिए, करिए तो thirty one lakh ninety three thousand seven fifty आ रहा है हमारा टोटल। तो हम देखते हैं कि सरचार्ज लगाने के बाद जो हमसे गवर्नमेंट टैक्स लगा रही है वो thirty two lakh sixty eight thousand लगा रही है। बट अगर मैं मान लेते हैं मैं हंड्रेड लाख की के ऊपर टैक्स देता, प्लस ये एक लाख जो मैंने एक्स्ट्रा कमाए हैं ये भी अगर मैं गवर्नमेंट को दे दूँ तो टोटल मेरा thirty one lakh ninety three thousand seven fifty बनता है, मतलब कम बन रहा है यहाँ पर। तो इसका मतलब यहाँ पर भी आपको रिलीफ मिलेगा। तो thirty two thousand six eight seven five minus this amount seventy five thousand one twenty five का रिलीफ मिलेगा। तो thirty two lakh sixty eight eight seventy five minus this amount, तो इतना आप टैक्स दीजिए, प्लस इसके ऊपर फोर परसेंट सेस ऐड कर दीजिएगा, ये आपका टैक्स बन गया है, ठीक है। एक और लास्ट क्वेश्चन जहाँ पर देखिए मार्जिनल रिलीफ नहीं मिलेगा। यहाँ पे मिस्टर इंदर हैं, फिफ्टी, दोनों क्वेश्चन में अब अभी हमारे मार्जिनल रिलीफ था, बट यहाँ पर देखते हैं इनकी एज फिफ्टी फाइव ईयर्स है, नॉर्मल टैक्स स्लैब रेट लगेगा टू वन जीरो, ठीक है, दो सौ दस लाख इनकी इनकम आ रही है। दो करोड़ से ऊपर, दो करोड़ से पाँच करोड़ के बीच में आपको पता है पच्चीस परसेंट सरचार्ज रेट आता है, इससे पहले तक पंद्रह परसेंट रहता था, ठीक है, दो करोड़ तक, दो करोड़ से ऊपर जब जाएंगे तो ट्वेंटी फाइव परसेंट हो जाता है। तो सबसे पहले हम दो सौ दस लाख पर टैक्स निकाली, निकालिएगा और इसके ऊपर ट्वेंटी फाइव परसेंट का सरचार्ज ऐड कर दीजिएगा, तो seventy six four, seventy six, lakh forty thousand six twenty five हमारा टैक्स आ गया। अब इसके ऊपर मार्जिनल रिलीफ देखिए कैसे निकालेंगे मार्जिनल रिलीफ। अभी हमारी इनकम टू वन जीरो लाख आ रही थी, तो सबसे पहले जो पहले वाला हमारा स्लैब आता है दो सौ लाख तक, दो सौ लाख तक टैक्स निकाल दीजिए, प्लस पंद्रह परसेंट का सरचार्ज भी लगाइए, क्योंकि उससे पहले पंद्रह परसेंट तक का सरचार्ज होता है।
तो 200 लाख पर टैक्स निकालिए प्लस 15% सरचार्ज निकालिए, इतना अमाउंट आया। हमारी एक्स्ट्रा इनकम कितनी आ रही है, 200 लाख से ऊपर कितनी जा रही है, 10 लाख एक्स्ट्रा जा रही है, 210 लाख थी तो 10 लाख भी ऐड कर, कर दीजिए तो 76 लाख 84,000 आ रहा है। अब इसको कंपेयर कीजिए, देखो गवर्नमेंट आपको सरचार्ज लगा के कह रही है 7640 लाख दे दीजिए, बट यहाँ पर अगर आप अपने हिसाब से देख रहे हैं कि मैंने जितनी इनकम कमाई अगर वो भी गवर्नमेंट को दे दूँ तो 7684 जा रही है, मतलब ज़्यादा आपके हिसाब से अब ज़्यादा जाने लगी है। तो आप इस बोल, इस यहाँ पर बोलेंगे कि सर कोई मार्जिनल रिलीफ मुझे नहीं चाहिए, तो आपको कोई मार्जिनल रिलीफ आपको नहीं मिलेगा, इसी अमाउंट के ऊपर आपको टैक्स देना पड़ेगा, प्लस 4% का आप सेस का अमाउंट भी लगा दीजिएगा, ठीक है। चलिए जरा पार्टनरशिप फर्म और कंपनीज के बारे में और डिस्कस कर लेते हैं। पार्टनरशिप फर्म और कंपनीज के फ्लैट रेट लगता है, ठीक है, फ्लैट रेट लगता है कि नॉर्मल इनकम के ऊपर। बट अगर इनकी भी कोई स्पेशल इनकम है, जैसे कि लॉन्ग टर्म Capital Gain है, ट्रिपल वन ए है, वन वन टू ए है, तो इनके ऊपर वही रेट रहते हैं जो हमने पढ़े थे। लॉन्ग टर्म पर 20%, वन वन टू ए वाले के ऊपर 10%, ट्रिपल वन ए के ऊपर 15% रहता है। कैजुअल इनकम जनरली कंपनीज और पार्टनरशिप फर्म की नहीं होती है, तो इसके ऊपर फ्लैट रेट्स रहते हैं। रेट्स एक बार ध्यान में दीजिएगा, फ्लैट रेट पार्टनरशिप फर्म के ऊपर 30% रहेंगे। कंपनीज के ऊपर क्या रहते हैं, 30 रहते हैं, बट जो ज़्यादा बड़ी कंपनीज नहीं होती उनके ऊपर 25% भी होता है। कंपनीज के ऊपर, कंपनीज के ऊपर 25 भी रहता है। वो डिपेंड करता है कि इनका टर्नओवर प्रीवियस ईयर 18-19 का कितना था। अगर वो 18-19 का टर्नओवर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, बट एक बार सिर्फ सुन लीजिएगा, ठीक है। अगर इनका टोटल टर्नओवर 4 करोड़ से ज़्यादा का नहीं था प्रीवियस ईयर 18-19 का, तो 25% रहेगा, अदरवाइज 30% रहेगा, ठीक है। ये बात समझ गए। जो डोमेस्टिक कंपनीज होती हैं 25%, 30% वाली बातें करी मैंने। फॉरेन कंपनीज के ऊपर 40% का टैक्स रेट रहता है, ठीक है। फॉरेन कंपनीज के ऊपर आप 40% का टैक्स रेट लगाइएगा। सरचार्ज के रेट देख लेते हैं एक बार। पार्टनरशिप फर्म के जो सरचार्ज के रेट हैं 1 करोड़ से ऊपर 10% रहेगा, ठीक है, 1 करोड़ से ऊपर 10% के सरचार्ज के रेट रहेंगे। डोमेस्टिक कंपनीज के ऊपर 1 करोड़ से 10 करोड़ के बीच में 7%, 10 करोड़ से ऊपर 12%। फॉरेन कंपनीज का सरचार्ज का रेट 1 करोड़ से 10 करोड़ के बीच में 2%। क्यों सर? इनके टैक्स रेट ही ज़्यादा है 40%, तो इनको सरचार्ज का रेट 2% दिया गया और 10 करोड़ से ऊपर 5%। जो यहाँ पर 7 और 12 था डोमेस्टिक कंपनीज के लिए, वहाँ पर 2% और 5% है फॉरेन कंपनीज के लिए, ठीक है। यहाँ पर कुछ और स्पेशल डोमेस्टिक कंपनीज जो इन सेक्शंस में आती हैं उनके लिए स्पेशल रेट्स दिए गए हैं, but no, no need to understand that, ठीक है, उनको लर्न करने की ज़रूरत नहीं है अभी। Cases where income of the previous year will be assessed in the previous year itself, ये भी एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि कभी-कभी हम लोग पता है कि प्रीवियस ईयर की इनकम हमारी असेसमेंट ईयर में, नेक्स्ट ईयर में जाकर टैक्सेबल होती है, बट कभी-कभी हमारी इनकम सेम ईयर में ही टैक्स की जाती है। कब की जाती है, सिर्फ एक केसेस सुन लीजिए एक बार। जो नॉन रेसिडेंट शिपिंग बिजनेस है, क्योंकि देखो शिप आई है, ठीक है, इंडिया आई है और वो चली जाएगी, ठीक है, अपने देश चली जाएगी या कहीं और चली जाएगी, इंडिया वापस आए या ना आए इस अगले साल, तो हम उससे इसी साल टैक्स रेट ले लेते हैं। तो इसी साल इनसे टैक्स लिया जाता है। पर्सन लीविंग इंडिया, वो परमानेंटली असेसिंग ऑफिसर को लगता है ये परमानेंटली बाहर जा रहा है, तो इसको अभी पकड़ लो, टैक्स ले लीजिएगा।
A O P B O I जो बहुत, या आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन जो बहुत कम टाइम के लिए बनी है और इसी साल वो उनका ऑब्जेक्टिव के लिए बनी थी और ऑब्जेक्टिव पूरा हो गया और वो बंद हो जाएंगी, तो आप इसी साल उनसे टैक्स ले लेते हैं। Person likely to transfer property to avoid tax, अगर कोई व्यक्ति असेसिंग ऑफिसर को लगता है कि अपनी प्रॉपर्टी वगैरह ट्रांसफर कर रहा है किसी और को टैक्सेस अवेट करने, इवेट करने के लिए, तो उसको अभी पकड़ा जाता है, अभी से टैक्स ले लिया जाएगा। या फिर अगर कोई बिजनेस है जो डिसकंटिन्यू हो गए हैं उनके ऊपर भी इसी साल टैक्स दिया जा सकता है, ठीक है। तो ये एक बार पढ़ लीजिएगा। तो आप यहाँ पर Basic concepts की बातें खत्म होती हैं। आप एक मिनट के लिए ये वीडियो को पॉज कर सकते हैं, एक बार दोबा-, रीड कर लीजिए खुद से, फिर हम लोग न्यू टैक्स स्कीम के आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पर आइएगा, section 115 B A C, again it's an important concept new tax scheme का, जो सिर्फ और सिर्फ इंडिविजुअल और एच यू एफ को मिलेगी, किसी और एस एस सी के लिए सेक्शन 115 बी ए सी नहीं होता है, ठीक है। दूसरी बात, यहाँ पर जो हमारी नॉ-, अ, स्पेशल इनकम होती है, जैसे long term capital gain, triple one A, ठीक है, इक्विटी शेयर्स वाला, short term one one two A, long term equity shares, equity oriented units, या फिर कैजुअल इनकम, उसके ऊपर तो वही रेट्स रहते हैं जो पहले नॉर्मल में मिलते थे, सेम रहेगा, ठीक है। न्यू स्कीम में भी इन सब स्पेशल इनकम में कोई डिफरेंस नहीं है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे twenty percent, triple one A पर fifteen, one one two A पर टेन परसेंट, कैजुअल इनकम के ऊपर थर्टी परसेंट, यहाँ पर भी सेम रहेंगे। बट जो हमारी नॉर्मल इनकम होती है वहाँ के स्लैब रेट्स थोड़े से डिफर कर दिए गए हैं। क्या करना है आपको, बहुत सिंपल हो गया है। हर इनकम को 2.5 लाख पर जंप करते रहिएगा, फर्स्ट 2.5, फिर नेक्स्ट 2.5, फिर नेक्स्ट 2.5, ठीक है। और जीरो से शुरू करिएगा, फाइव फाइव परसेंट इंक्रीमेंट करते रहिएगा। शुरू के 2.5 लाख तक तो बहुत ईजी है, टैक्स नहीं आएगा। नेक्स्ट 2.5 लाख पर 5% आएगा, फिर नेक्स्ट 2.5 लाख पर 10, फिर 15, 20, 25, 30। जब आप 30 पर पहुंच जाएंगे तो आपका इनकम उस समय 15 लाख हो गई होगी। 15 लाख के ऊपर जब आप जाएंगे तो 30% का टैक्स रहेगा, ठीक है। 15 लाख से नीचे नीचे तो वही रहेगा, 5 के मल्टीपल्स में 25 आएगा, 25 के बाद 30% आ जाएगा। 30% से प्लीज़ ऊपर मत जाइएगा, ये बात समझ गए हैं। तो it is an optional method. सबसे पहले ये बात याद रख लीजिएगा, सिर्फ एक ऑप्शनल मेथड है इनकम टैक्स पे करने का, वो भी सिर्फ आपकी नॉर्मल इनकम के ऊपर। स्पेशल इनकम तो स्पेशल रेट से ही रहेंगी। क्लियर है? शुरू के 2.5 लाख पर कोई टैक्स नहीं, फिर 5% 5% का इंक्रीमेंट करते रहिएगा। 15 लाख पर जब आ जाएं तो 15 लाख के बाद तो सीधा 30% ही टैक्स रेट जाएगा, ठीक है। रिबेट और सरचार्ज में कोई डिफरेंस नहीं है। 5 लाख तक की इनकम है तो रिबेट भी दे दीजिएगा रेसिडेंट एसएससी को। दूसरी बात, अगर 50 लाख से ऊपर इनकम है तो फिर सरचार्ज भी लगना शुरू हो जाएगा। न्यू स्कीम में भी सेम सरचार्ज का कंसेप्ट है और एग्जिस्टिंग स्कीम में भी सेम है। अगर न्यू स्कीम में आते हैं तो कुछ Deductions नहीं मिलती, कुछ एग्जम्पशंस हम लोगों को नहीं मिलती हैं। जैसे कि अगर आप Salary कंप्यूट करते हैं, ठीक है, Salary कंप्यूट करते हैं तो हमें, हम लोगों को पता है कि एच आर ए की एग्जम्पशन मिल जाती है। वो तीन लिमिट्स होती हैं, actual H R A, rent paid minus ten percent of salary, forty या fifty percent of the salary as the case में भी।
बट न्यू स्कीम में एचआरए की कोई एग्जम्पशन नहीं मिलेगी, चाहे असेसी ने रेंट पे किया है नहीं किया है, if that person is following new tax regime, HRA पूरा का पूरा टैक्सेबल कर दीजिएगा, ठीक है। फर्स्ट चीज एचआरए। दूसरी चीज, जो एलटीसी की एग्जम्पशन मिला करती थी, बाय एयर ट्रैवल करा है तो इकोनॉमी एयर क्लास का नेशनल कैरियर से मिल जाता था, या फिर बाय रेल वगैरह से फर्स्ट क्लास रेल फेयर वगैरह मिलता था, ठीक है, दो बच्चे वगैरह का कंसेप्ट है, होता रहता है एग्जिस्टिंग स्कीम में। बट न्यू स्कीम में ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई एयर ट्रैवल वगैरह कुछ भी ऐसा नहीं है, पूरा का पूरा जितना भी एलटीसी मिला है, लीव ट्रैवल कंसेशन मिला है, उसको फुली टैक्सेबल कीजिएगा। दो चीज़ समझ गए, एलटीसी फुली टैक्सेबल हो जाएगा, एचआरए पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। फिर आगे बातें करते हैं अलाउंसेस की। न्यू टैक्स स्कीम में अलाउंसेस, सभी अलाउंसेस टैक्सेबल हैं। जनरली मैं कह सकता हूं कि सभी अलाउंसेस टैक्सेबल हैं। वहां पर तो हम देख, लोग देखते थे ना, जैसे कि चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस होता था न्यू, अ, एग्जिस्टिंग स्कीम में hundred rupees per month per child up to two children, hostel allowances होते थे three hundred per month per child up to two children वगैरह जैसी बातें होती थी। बट यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ऑफिशियल अलाउंसेज हो या पर्सनल अलाउंसेज हो, न्यू टैक्स स्कीम में सभी तरह के अलाउंसेस टैक्सेबल होंगे एक्सेप्ट फ्यू। कौन कौन से? एक तो ट्रांसपोर्ट अलाउंस। ट्रांसपोर्ट अलाउंस वो भी फिजिकली हैंडीकैप्ड वाले लोगों के लिए जो थर्टी टू हंड्रेड की लिमिट है वो भी दोनों में सेम है, यानी कि सिर्फ ट्रांसपोर्ट अलाउंस जो फिजिकली हैंडीकैप्ड वाले थे वहां पर भी थर्टी टू हंड्रेड पर मंथ की एग्जम्पशन ले सकते हैं, यहाँ पर भी ले सकते हैं, वो सेम रहेगा। दूसरी चीज़, अगर ऑफिशियल विजिट करता है, ठीक है, बिजनेस ट्रिप पर ऑफिस के काम से अगर असेसी को भेजा जाता है और उसको हम कन्वेंस अलाउंस देते हैं या फिर, अ, ट्रैवलिंग अलाउंस देते हैं, अगर वो सिटी के बाहर ट्रैवल कर रहा है तो उसको ट्रैवलिंग अलाउंस दिया गया, कन्वेंस अलाउंस दिया गया, या फिर उसके डेली खाने पीने के लिए डेली अलाउंस दिया गया, तो वो एग्जम्पशन यहाँ पर भी रहेगी। दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पे कौन-कौन से अलाउंसेज अलाउड होते हैं। एक तो ट्रांसपोर्ट अलाउंस। ट्रांसपोर्ट अलाउंस क्या होता है? घर से ऑफिस जाना, ऑफिस से वापस घर आ जाना। तो ट्रांसपोर्ट अलाउंस थर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ तक एग्जेम्प्ट रहेगा। यहाँ पर सेम कंडीशन है जो वहाँ पर थी, physically handicapped, blind, deaf, dumb वाले लोगों के लिए थर्टी टू हंड्रेड पर मंथ तक एग्जेम्प्ट रहेगा। दूसरा कन्वेंस अलाउंस, अगर ऑफिशियल विजिट के लिए कन्वेंस अलाउंस होता है लोकल ट्रैवल, या फिर अगर सिटी के बाहर ट्रैवल कर रहे हैं तो ट्रैवलिंग अलाउंस और डेली अलाउंस, ठीक है, ये तीनों अगर ऑफिशियल पर्पस के लिए हैं तो न्यू टैक्स स्कीम में ये अलाउड होते हैं। ओल्ड में भी अलाउड होते हैं, यहाँ पर न्यू में भी अलाउड होते हैं, बट ओल्ड में और बहुत सारे अलाउंसेस भी अलाउड होते हैं, एग्जम्पशन मिल जाती है, यहाँ पर नहीं मिलेगी। यहाँ पर बाकी के सभी अलाउंसेस को टैक्सेबल कीजिएगा, ठीक है। इतनी बात समझ गए सैलरी की। सैलरी में सेक्शन 16 में, सेक्शन 16 में डिडक्शन मिलती थी, तीन डिडक्शन मिलती हैं सेक्शन 16 की। एक तो स्टैंडर्ड डिडक्शन मैक्सिमम फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक, दूसरी अगर सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो एंटरटेनमेंट अलाउंस की डिडक्शन भी मिलती थी, और टैक्स ऑन एम्प्लॉयमेंट या प्रोफेशनल टैक्स पे किया है तो उसकी डिडक्शन भी मिलती थी, ठीक है। एग्जिस्टिंग स्कीम में मिलेगी, बट अगर आप one one five B A C opt कर रहे हैं तो कोई भी तीनों में से कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी, स्टैंडर्ड डिडक्शन वगैरह कुछ भी नहीं मिलेगा, पूरा पूरा सेक्शन 16 की डिडक्शन यहां पर मिलने वाली नहीं है। ये बात भी समझ में आते हैं। क्या क्या समझ में आया?
Salary कंप्यूट कर रहे हो तो एचआरए की एग्जम्पशन नहीं मिलेगी, एलटीसी की कोई एग्जम्पशन नहीं मिलेगी, सभी अलाउंसेस टैक्सेबल हो जाएंगे except transport allowance for physically handicapped assessee या फिर travelling allowance, conveyance allowance, daily allowance, ठीक है, फॉर ऑफिशियल पर्पस के लिए वो एग्जाम्प्ट होगा। सेक्शन 16 की कोई डिडक्शन यहाँ पर मिलने वाली नहीं है। दूसरी बात, ये सारी बातें मैंने कर ली हैं। एमपी और एमएलए को जो पैसे मिलते हैं, आपको पता है एमपी और एमएलए को जो Salary मिलती है वो IFOS की इनकम होती है, बट उनका जो डेली अलाउंस या कॉन्स्टिट्यूंसी अलाउंस होता है एग्जिस्टिंग स्कीम में तो वो एग्जेम्प्ट करेंगे, बट न्यू स्कीम में एमपी और एमएलए को कोई एग्जम्पशन नहीं है, पूरा का पूरा डेली अलाउंस मिले चाहे कॉन्स्टिट्यूंसी अलाउंस मिले, पूरा का पूरा टैक्सेबल कर दीजिएगा। क्लियर है? आगे की बात करते हैं। जब हम Clubbing करते हैं, हमें पता है कि अगर माइनर चाइल्ड है तो उसकी इनकम क्लब होती है पेरेंट्स के हाथों में, और जब कभी भी क्लब होती है, जिसकी भी इनकम, जिसी भी पेरेंट की इनकम ज़्यादा होती है उसके हाथों में वो Clubbing हो जाती है। And while clubbing you give exemption up to rupees fifteen hundred per month, sorry fifteen hundred per month नहीं, सॉरी, ठीक है, फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ की आप एग्जम्पशन देते हैं पर चाइल्ड, पंद्रह up to maximum fifteen hundred पर, पर चाइल्ड की एग्जम्पशन मिलती है। यहाँ पर कोई एग्जम्पशन नहीं मिलेगी, यानी कि अगर assessee new tax scheme follow कर रहा है, one one five B A C follow कर रहा है, तो जब आप Clubbing करें प्लीज़ फिफ्टीन हंड्रेड की कोई एग्जम्पशन मत दीजिएगा Clubbing करते समय। सेक्शन टेन डबल ए की कोई एग्जम्पशन नहीं मिलती। टेन डबल ए क्या होता है? एस ई जेड के लोगों के लिए हंड्रेड परसेंट, फिफ्टी परसेंट तक की एग्जम्पशन यहाँ पर मिल जाती है। मैं कराऊंगा इसका भी एक question, but ten double A का, बट अभी फिलहाल के लिए सिर्फ इतना समझ लेते हैं कि टेन डबल ए की कोई एग्जम्पशन नहीं मिलेगी one one five B A C में। सेक्शन सिक्सटीन हमने पढ़ लिया। House property निकालते समय, House property निकालते समय ध्यान रखिएगा कि अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड हाउस होता है तो हम लोग जानते हैं कि सेल्फ ऑक्यूपाइड के ऊपर भी इंटरेस्ट अलाउड होता है, ठीक है, that is a regular normal scheme में इंटरेस्ट अलाउड होता है, बट हाँ रिस्ट्रिक्टेड रहता है टू लाख रुपीस तक, या रिपेयर्स वगैरह के लिए कराया तो थर्टी थाउजेंड रुपीस तक। सेल्फ ऑक्यूपाइड property में फिर वो लॉसेज आ जाते हैं, ठीक है, वो हमारा टू लाख रुपीस तक का इंटरेस्ट अलाउड होता है। यहाँ पर सेल्फ ऑक्यूपाइड property के ऊपर जो भी आपने इंटरेस्ट पे किया है अलाउड नहीं होगा, ठीक है। सेल्फ ऑक्यूपाइड property के ऊपर सर वो टू लाख रुपीस तक मिल जाता था। एग्जिस्टिंग स्कीम अगर फॉलो कर रहा है एसएससी जो कि प्योरली ऑप्शनल है तो आप दे दीजिएगा, ठीक है, वहां तक का आप सेल्फ ऑक्यूपाइड property का इंटरेस्ट की डिडक्शन दे दीजिएगा ट्वेंटी फोर बी की। बट यहां पर न्यू स्कीम में ट्वेंटी फोर बी नहीं मिलता। क्या ट्वेंटी फोर बी पूरा नहीं मिलता? सर डिपेंड करता है, ट्वेंटी फोर बी मिल जाएगा न्यू स्कीम में अगर let out property है, डीम let out property है तब तो मिल जाएगा, बट अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड property है तो तब नहीं मिलेगा। सेल्फ ऑक्यूपाइड property वाले के लिए कोई यहाँ पर एग्जम्पशन नहीं है, ट्वेंटी फोर बी की वो यहाँ पे डिडक्शन नहीं ले सकता, ठीक है। एडिशनल डेप्रीसिएशन, जब PGBP की इनकम निकालते हैं हम लोगों को पता है एडिशनल डेप्रीसिएशन क्या होता है कि अगर असेसी एक मैन्युफैक्चरिंग उसका फैक्ट्री है या मैन्युफैक्चरिंग असेसी है, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग करता है, तो उसको अपनी नई प्लांट एंड मशीनरी के ऊपर एडिशनल डेप्रिसिएशन मिल जाता है ट्वेंटी परसेंट का। बट यहाँ पर सिर्फ नॉर्मल डेप्रिसिएशन मिलेगा। If the assessee is calculating his tax as per the new scheme, तो सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल डेप्रिसिएशन दीजिएगा, वो भी नॉर्मल का भी जो रेट होता है वो लगाइएगा, बट कहीं पर अगर फोर्टी परसेंट का रेट से ज़्यादा हो तो फोर्टी परसेंट ही रहेगा, ठीक है। तो न्यू स्कीम में मैक्सिमम नॉर्मल डेप्रिसिएशन का रेट फोर्टी परसेंट रहता है, एडिशनल डेप्रिसिएशन मत दीजिएगा। एग्जिस्टिंग स्कीम से निकाल रहे हैं, नॉर्मल स्कीम से निकाल रहे हैं, तब एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलेगा, न्यू स्कीम में नहीं मिलता है। सेक्शन थर्टी फाइव जो साइंटिफिक रिसर्च क्या होता है, ठीक है, हम लोग जानते हैं इन हाउस रिसर्च और आउटसाइड रिसर्च दो होती हैं। इन हाउस रिसर्च में हंड्रेड परसेंट रेवेन्यू एक्सपेंसेस या कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है और आउटसाइड रिसर्च के ऊपर भी मिल जाता था। यहाँ पर अगर न्यू स्कीम में है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर स्टूडेंट्स गलती कर सकते हैं कि अगर असेसी न्यू स्कीम ऑप्ट कर रहा है, section one one five B A C opt कर रहा है, तो उस, अगर उसने इन हाउस रिसर्च किया है तो डिडक्शन मिल जाएगी, बट आउटसाइड रिसर्च की कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी। आउटसाइड रिसर्च क्या होती है सर? आईआईटी को पैसे दिए हैं, नेशनल लेबोरेटरी वगैरह को पैसे दिए हैं, उसकी कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगी। आउटसाइड रिसर्च की नहीं मिलेगी न्यू स्कीम में। इन हाउस की तो दोनों जगह मिलती है, बट आउटसाइड की यहाँ पर नहीं मिलेगी, एग्जिस्टिंग में मिल जाती है, यहाँ पर नहीं मिलेगी। थर्टी फाइव ए डी जो स्पेसिफाइड बिजनेसेस होते हैं, हमने पता है fourteen types of specified business होते हैं, warehousing for agriculture produce, cross country natural gas वगैरह, होटल टू स्टार और अबव कैटेगरी होटल, हंड्रेड बेड्स वगैरह के या उसके बड़े हॉस्पिटल्स, उनको कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर हंड्रेड परसेंट रिडक्शन मिलती है। बट यहाँ पर अगर असेसी न्यू स्कीम फॉलो कर रहा है तो कोई थर्टी फाइव ए डी उसके लिए एप्लीकेबल नहीं है, वो कोई डिडक्शन नहीं ले सकता। Thirty five triple C agriculture extension project की कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी यहाँ पर। फैमिली पेंशन ध्यान रखिएगा, फैमिली पेंशन IFOS में जाते हैं, ठीक है, कोई असेसी है, उसका फैमिली मेंबर था, वो एक्सपायर हो गया, अब उसको फैमिली पेंशन मिलती है, ठीक है, जैसे विडो हैं उनको फैमिली पेंशन मिलती है। तो हम क्या करते थे, जब भी फैमिली पेंशन मिलती थी तो जितनी भी पेंशन मिलती थी वो IFOS की इनकम बनती थी, बट उसमें से डिडक्शन मिलती थी one third of such pension, one third of such pension या fifteen thousand rupees whichever is lower. तो अगर आप एग्जिस्टिंग स्कीम फॉलो कर रहे हैं तो प्लीज़ ये लगाइएगा one third of such pension या fifteen thousand rupees whichever is lower. But अगर न्यू स्कीम फॉलो कर रहे हैं तो ऐसी कोई भी डिडक्शन मत दीजिएगा। तो IFOS में जितनी भी पेंशन मिली उसको पूरा का पूरा टैक्सेबल कीजिएगा, वो वन थर्ड वाली कोई भी एग्जाम वन थर्ड या पंद्रह हज़ार वाला कोई भी बातें नहीं होंगी यहाँ पर। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात, एट्टी सी से एट्टी यू नहीं मिलता। न्यू स्कीम में एट्टी सी से लेकर एट्टी you please मत दीजिएगा। एट्टी सी से एट्टी यू की डिडक्शन नहीं मिलती, सिर्फ दो सेक्शन में मिल जाती है। कौन कौन से सेक्शन है? Eighty C C D two ठीक है, पेंशन स्कीम वाला वो भी, ठीक है, सी सी डी वन नहीं, सी सी डी वन बी नहीं, C C D two employer contribution वाला, सी सी डी टू वाला मिल जाएगा। और eighty double J double A, double J double A क्या होता है, न्यू वर्कमैन वाला जो होता है, तो जो इनको वेजेस देते हैं थर्टी परसेंट की डिडक्शन मिल जाती है। मैं अभी डिस्कस भी करूंगा जब मैं डिडक्शन कराऊंगा। तो सिर्फ ये दो डिडक्शन अलाउड हैं, एट्टी सी से एट्टी यू मत दीजिएगा न्यू स्कीम में, एग्जिस्टिंग स्कीम में तो सारा दे मिलेगा एट्टी सी से एट्टी यू, बट यहाँ पर न्यू स्कीम में सिर्फ दो डिडक्शन मिलेंगी, eighty C C D two और eighty double J double A. इतनी बात समझ में आ गई है। कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेज हैं, जो पुराने लॉसेज आ रहे हैं, बिजनेस के लॉसेज आ रहे हैं, या ब्रॉड फॉरवर्ड अनअब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन है, related to these, related to these, इससे रिलेटेड अगर आपका पुराना कोई, अ, लॉसेज आ रहे हैं तो उसकी डिडक्शन नहीं मिलेगी अगर वो इससे रिलेट करते हैं किसी से भी। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर, अ, फॉर एग्जांपल एक हॉस्पिटल है, हंड्रेड बेड और अबव हॉस्पिटल है, हमें पता है स्पेसिफाइड बिजनेस है, वो अपने लॉसेज अनलिमिटेड ईयर्स तक कैरी फॉरवर्ड कर सकता है। बट अगर वो असेसी अब न्यू स्कीम फॉलो करने लगा है, ठीक है, new scheme one one five V A C follow करने लगा है, तो जो उसके पुराने लॉसेज आ रहे थे, because किस वजह से आ रहे थे, थर्टी फाइव ए डी की वजह से, वो सब नहीं मिलेंगे। ठीक है, कोई अनअब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन वगैरह आ रहा था वो सब नहीं मिलेगा इन वजह से अगर आ रहा है तो। जैसे एडिशनल डेप्रिसिएशन आ रहा था उसका, तो एडिशनल डेप्रिसिएशन अगर उसका पुराना पहले आ रहा था क्योंकि वो रेगुलर स्कीम पहले फॉलो कर रहा था, बट अब वो उसको कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकता। ठीक है, हाउस प्रॉपर्टी के लॉसेज, हाउस प्रॉपर्टी के लॉसेज हम लोग जानते हैं कि किसी भी दूसरे हेड से सेट ऑफ हो सकते हैं, दूसरे हेड से भी वो सेट ऑफ हो सकते हैं। आप सैलरी से सेट ऑफ कर सकते हैं, PGBP सेट ऑफ कर सकते हैं, बट मैक्सिमम सिर्फ कितना, दो लाख तक। न-, अ, रेगुलर स्कीम तो यही कहती है ना, एग्जिस्टिंग स्कीम जो हमारी है वो यही कहती है कि आप हाउस प्रॉपर्टी के लॉसेज दूसरे हेड से सेट ऑफ कर सकते हैं टू लाख रुपीज़ तक, मैक्सिमम टू लाख रुपीज़ तक। बट न्यू स्कीम में अगर आप आते हैं तो हाउस प्रॉपर्टी के लॉसेज सेट ऑफ नहीं किए जाएंगे। तो हाउस प्रॉपर्टी के लॉसेज सेट ऑफ नहीं होंगे किसी दूसरे हेड से, अपने हेड से सेट ऑफ हो सकते हैं, विद इन हेड सेट ऑफ हो सकते हैं, दूसरे हेड से सेट ऑफ नहीं होंगे। सर वो टू लाख वाली यहाँ पर कोई बात भी नहीं है, एक रुपया भी सेट ऑफ नहीं होगा दूसरे हेड से हाउस प्रॉपर्टी का। डेप्रीसिएशन की बातें मैंने कर ली हैं, एडिशनल तो मिलेगा नहीं, नॉर्मल मिलेगा, बट नॉर्मल का कहीं पर भी रेट अगर फोर्टी परसेंट से ज़्यादा है, वैसे तो होता नहीं, बट इनकेस अगर कहीं पर भी रेट फोर्टी परसेंट से ज़्यादा है तो रिस्ट्रिक्टेड फोर्टी परसेंट तक ही रहेगा, एडिशनल डेप्रीसिएशन नहीं मिलने वाला। वन वन फाइव बी ए सी का ना मैं एक फुल फ्लेज क्वेश्चन भी कराना चाहूँगा, इफ टाइम विल परमिट तो मैं एंड में एक क्वेश्चन ले लूँगा, अदरवाइज मैं आपकी जो पीडीएफ फाइल है क्वेश्चन आंसर की, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस की, वहाँ पर मैं one one five B A C का भी एक क्वेश्चन दूंगा लास्ट में, ठीक है, अगर टाइम मिला तो मैं उसको डिस्कस भी करूँगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़े Residential status पर। Residential status में ना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है इंडिविजुअल का Residential status, उसको हम थोड़ा बहुत अच्छे से करेंगे। बाकी Residential status तो आपको पता है कि ईजी भी होते हैं। सबसे पहले इंडिविजुअल रेसिडेंट है या नॉन रेसिडेंट है वो डिपेंड करता है बेसिक कंडीशंस के ऊपर। ठीक है, दो बेसिक कंडीशंस है, उसमें से कोई भी एक सेटिस्फाइड हो जाए तो हम बोलते हैं कि असेसी रेसिडेंट माना जाएगा। फिर हम चेक करते हैं वो ऑर्डिनरी है या नॉट ऑर्डिनरी है, उसके लिए we have to check additional conditions. सबसे पहले हम बेसिक कंडीशंस देखते हैं। दो बेसिक कंडीशंस रहती हैं कि अगर assessee during the previous year, हम लोगों के लिए प्रीवियस ईयर है ट्वेंटी ट्वेंटी वन, अगर वो इस प्रीवियस ईयर में उसका स्टे इन इंडिया 182 डेज हो जाए या इससे ज़्यादा हो जाए, मतलब मिनिमम 182 डेज, 182 डेज और मोर है तो हम बोलते हैं कि वो रेसिडेंट है। अब वो जिस दिन इंडिया आया, जिस दिन इंडिया से वापस गया, वो सभी डेज कैलकुलेट होते हैं। इंडिया में कहीं पर भी रहे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, इंडिया में रहना चाहिए बस वो। तो if he is present in India for 182 days और मोर, तो हम बोल देते हैं that person is a resident. और अगर वो रेसिडेंट है, फिर बाद में नंबर आता है ऑर्डिनरी या नॉट ऑर्डिनरी का। पहले दूसरी कंडीशन चेक कर लेते हैं। मान लेते हैं कि वो 182 डेज इंडिया में नहीं रहा, बट क्या वो मिनिमम 60 डेज था इंडिया में? 60 डेज या मोर, 59 नहीं चलेगा, 60 डेज एग्जैक्ट होना चाहिए, 60 या 60 से ज़्यादा चलेगा। तो 60 डेज अगर वो इंडिया में था, प्लस 60 डेज के साथ साथ आपको पिछले 4 साल भी देखने पड़ते हैं कि क्या वो 365 डेज इंडिया में था, ठीक है, पिछले 4 साल में, प्रीवियस ईयर में तो 60 मिनिमम चाहिए और उसके पहले के 4 साल में 365 डेज था, तो we say that this person is a resident in India, ठीक है। दूसरी एडिशनल कंडीशन पर पहले आ रहा हूँ मैं कि अगर मान लेते हैं कि दोनों में से कोई भी एक कंडीशन सेटिस्फाइड है, ठीक है, 182 डेज वाली या 60 प्लस 365 डेज वाली, तो अब हम चेक करना पड़ेगा कि whether this person is an ordinary resident या नॉट ऑर्डिनरी। ऑर्डिनरी चेक करने के लिए हम सबसे पहले देख लीजिएगा, सेकेंड वाली कंडीशन ईजी होती है इसलिए मैं पहले करा रहा हूँ कि 730 डेज वो इंडिया में था या नहीं था ड्यूरिंग 7 प्रीसीडिंग ईयर्स, ठीक है। प्रीवियस ईयर से जो पहले के 7 साल थे, क्या उसका स्टे इन इंडिया 730 डेज मिनिमम था, 730 या उससे ज़्यादा का था, तो we say this condition is getting satisfied. दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए, एडिशनल कंडीशंस। एक तो 730 डेज से ज़्यादा वो इंडिया में हो, 730 डेज और मोर इंडिया में हो। दूसरा, लास्ट 10 प्रीसीडिंग ईयर्स में से कम से कम 2 साल में वो रेसिडेंट हो, ठीक है। जो प्रीवियस ईयर से पहले के 10 साल हैं उसमें से कम से कम वो 2 साल में सिर्फ रेसिडेंट निकलना चाहिए, सिर्फ रेसिडेंट मतलब सिर्फ बेसिक कंडीशन ही चेक करके यार आपको बताना है कि आउट ऑफ 10 क्या वो किसी भी 2 साल में रेसिडेंट था, तो वी से कि अगर दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती हैं, प्लस लगा हुआ है देखिए साफ साफ, if both the condition satisfied तो the assessee is, that person is, individual is a ordinary resident. अगर वो कोई भी अगर एक कंडीशन ब्रेक हो जाती है, वेदर ये 730 डेज की ब्रेक हो जाए या फिर ये ब्रेक हो जाए, कोई भी एक भी ब्रेक हो गई तो हम बोलते हैं कि वो रेसिडेंट तो है बट नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट, ठीक है। इतनी बात समझ गए होंगे। कुछ एक्सेप्शंस की बातें करते हैं। कुछ लोगों के लिए ना हम बेसिक कंडीशन में 60 डेज नहीं देखते, उन लोगों के लिए हम सिर्फ 182 डेज कंडीशन या उससे ज़्यादा अगर वो इंडिया में था तभी देखेंगे। अगर वो 60 डेज वाली कंडीशंस उसके ऊपर नहीं लगाते। 3 लोग होते हैं ऐसे जिनके ऊपर हम सिर्फ 182 डेज की कंडीशंस देखते हैं। कौन लोग? फर्स्ट पॉइंट कहते हैं कि अगर वो इंडियन सिटीजन है और वो इंडिया छोड़कर जा रहा है, बाहर जा रहा है वो जॉब करने के लिए या बिजनेस करने के लिए, ठीक है, इंडिया छोड़कर जा रहा है, तो उसके लिए 60 डेज मत देखिएगा, उसके लिए फिर आप सिर्फ और सिर्फ 182 डेज की कंडीशन ही लगाइएगा। दूसरा, if that person is an Indian citizen member of a crew member of an Indian ship, अगर वो क्रू मेंबर है, जो शिप पे काम करते हैं वो क्रू मेंबर है, तो उस केस में भी 60 डेज की कंडीशन मत देखिएगा, 182 डेज की कंडीशन देखिएगा।
थर्ड पॉइंट है, अगर वो इंडियन सिटीजन है या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, ठीक है, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन समझते हैं ना, पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स अनडिवाइडेड इंडिया में उनका बर्थ हुआ हो, तो अगर वो इंडियन सिटीजन है या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है तो जनरली जो जनरली बाहर रहता है इंडिया के, ठीक है, वो यूएस में रहता है, यूके में रहता है, ऑस्ट्रेलिया में रहता है, बट वो इंडिया विजिट के लिए आता है, ठीक है, इंडिया वो आता है, ठीक है, घूमने के लिए या किसी और विजिट के पर्पस की वजह से, तो उसके लिए भी हम 182 डेज की कंडीशन ही लगाएँगे, 60 डेज की कंडीशन नहीं लगनी। I am repeating it once again, तीन लोग ऐसे हैं जिनके लिए आप 60 डेज की कंडीशन, बेसिक कंडीशन मत देखिएगा, सिर्फ और सिर्फ 182 डेज की कंडीशन ही देखना। फर्स्ट, इंडियन सिटीजन जो इंडिया छोड़कर जा रहा है बाहर एम्प्लॉयमेंट करने के लिए, बिजनेस या सर्विस कुछ भी हो सकता है, Indian citizen who is a crew member of an Indian ship, और थर्ड एन इंडियन सिटीजन और पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन जो इंडिया आते हैं घूमने के लिए किसी और पर्पस के लिए विजिट पर, जनरली उनका काम बाहर से ही होता है, वो बाहर ही रहते हैं, बाहर ही अपना बिजनेस या जॉब वगैरह करते हैं। इन लोगों के लिए आप सिर्फ और सिर्फ 182 डेज की कंडीशन देखिएगा, 60 मत देखिएगा। बट अब एक और स्पेशल केस है, मान लेते हैं इनके लिए है वो, अगर वो इंडियन सिटीजन है, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है, और उनकी इंडियन इनकम, अगर उनकी इंडियन इनकम 15 लाख को एक्सीड करती है, हम इसको बोलते हैं, ऐसे बोल सकते, इंडियन इनकम को मैं ऐसे बोल सकता हूँ अदर वर्ड्स में, income other than foreign sources. अब देखो अदर देन फॉरेन सोर्सेज क्या हुआ, एक तरीके से इंडियन इनकम। तो अगर इंडियन इनकम हमारी 15 लाख से ज़्यादा है, किसकी, इंडियन सिटीजन की या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन की, मतलब इंडिया से भी उसको अच्छे खासे पैसे मिल रहे हैं, इंडिया की जो इनकम हो रही है उसकी 15 लाख से अगर ज़्यादा की हो रही है, तो उस केस में हम 60 डेज़ को चेंज करके 120 डेज़ कर देते हैं। यानी कि उनके लिए फिर हम क्या देखते हैं, 182 डेज़ से तो ऊपर है तो पक्का तो सिटीजन, फिर तो वो रेसिडेंट हो ही जाते हैं। बट अगर उनके लिए फिर हम 120 डेज़ की कंडीशंस देखेंगे। किसके लिए, दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, this is important, Indian citizen या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, ठीक है, जो इंडिया के बाहर तो रहते हैं, ठीक है, बट इंडिया आए वो विजिट करने के लिए, तो उनके लिए प्लीज़ आप 182 डेज़ की कंडीशंस देखिएगा और प्लस पिछले 4 साल में 365 डेज़ की कंडीशंस भी देखिएगा। हाँ, अगर वो 182 डेज़ से ज़्यादा ही रहते हैं फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, फिर तो सीधा सीधा वो रेसिडेंट हो जाते हैं, ठीक है। दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, 15 लाख वाली कौन सी इनकम देखनी है, एक्सक्लूडिंग फॉरेन सोर्सेज इनकम, यानी कि other than foreign sources, simple शब्दों में इंडियन इनकम, ठीक है, उनके लिए। तो 15 लाख वाली कंसेप्ट को प्लीज़ ध्यान में रखिएगा। अच्छा, एक बार ये पता चल जाता है, मान लेते हैं कि वो 123 डेज थे इस साल इंडिया में और लास्ट प्रीसीडिंग 4 इयर्स में 365 डेज या उससे ज़्यादा के थे, तो हम क्या बोल देंगे, रेसिडेंट है। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछेंगे, ऑर्डिनरी है नॉट ऑर्डिनरी है। तो कैसे डिपेंड करता है, वो एडिशनल कंडीशंस के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा, इनके लिए अपने स्पेशल प्रोविजंस है एडिशनल कंडीशंस के लिए। यहाँ पर हम देखते हैं कि अगर वो 182 डेज या उससे ज़्यादा हैं तो ऑर्डिनरी, 182 डेज से कम होंगे, ठीक है, ऑब्वियसली 120 से तो ज़्यादा ही होंगे ना, 120 या 120 से तो ज़्यादा ही होंगे, बट अगर 120 डेज से वो 181 डेज हैं प्रीवियस ईयर में तो we will say not ordinary. अगर वो 182 डेज या उससे ज़्यादा हैं तो वी विल से ऑर्डिनरी। इतनी बात समझ गए हैं।
एक और कंसेप्ट है कि अगर इंडियन सिटीजन, यहाँ पर पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन नहीं है, यहाँ पर सिर्फ इंडियन सिटीजन है, अगर इंडियन सिटीजन है और उसकी income other than foreign sources, other than foreign sources 15 lakh से ज़्यादा है और वो किसी भी कंट्री में टैक्सेबल नहीं है, ठीक है, वो अपना इस तरीके से अरेंजमेंट करते हैं Residential status का या फिर इस तरीके से स्टे वगैरह का कि वो किसी भी कंट्री में टैक्सेबल नहीं है, तो उस केस में हम हमेशा उनको नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट मानेंगे, हम हमेशा उनको नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट माना जाएगा। ठीक है, दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, Indian citizen whose total income exceeds 15 lakh excluding foreign sources, मतलब कुल मिला के इंडियन इनकम अगर उनकी 15 लाख से एक्सीड करती है, एग्जैक्ट 15 नहीं, 15 से अगर एक्सीड करे उनकी इनकम और वो किसी भी कंट्री में किसी भी टेरिटरी में टैक्सेबल, टैक्सेबिलिटी पे नहीं आते, तो इस केस में फिर हम मानेंगे कि वो इंडिया के लिए नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है। नॉट ऑर्डिनरी इनका दर्जा दिया गया, always deemed as not ordinary resident. ठीक है, ये बातें इंपॉर्टेंट थी, इनके ऊपर मैं कुछ क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लेता हूँ आपके साथ। अगर आप आएँगे Residential status पे, फर्स्ट बेसिक कंडीशंस, सबसे पहले सिंपल, पहले मैं बेसिक कंडीशन डिस्कस करूंगा, फिर एडिशनल कंडीशन के साथ, और फिर वो जो मैंने स्पेशल प्रोविजंस आपके साथ डिस्कस किए जल्दी से वो डिस्कस कर लेते हैं। Mister B a Canadian citizen, ठीक है, comes to India for the first time during previous year 16-17 and during the financial year 16-17, 17-18, 18-19, 19-20 and 2021 he was in India for 55, 60, 90, 150 and 70 days. Determine his residential status. तो हमें क्या देखना है यहाँ पर, तो हम सबसे पहले उनका Residential status के लिए बेसिक कंडीशंस लगाएंगे। सबसे पहले ये इंडियन सिटीजन तो नहीं है ना, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है, तो वो 15 लाख वाली बातें तो मैं करूँगा ही नहीं। तो सिंपल इनके ऊपर बेसिक कंडीशंस लगाएंगे। क्या वो प्रीवियस ईयर 2021 में कितने दिन थे, सिक्स सेवेंटी डेज थे, मतलब 182 डेज वाली कंडीशन तो सेटिस्फाइड नहीं हुई, कोई बात नहीं, बेसिक कंडीशन हमारे पास दूसरी भी है, अगर वो सेटिस्फाइड हो जाएगी तो रेसिडेंट बन जाएंगे। तो प्रीवियस ईयर में 60 डेज या उससे ज़्यादा थे, येस 70 डेज थे, और लास्ट प्लीज़ 4 साल काउंट कर लीजिएगा, अगर वो 365 डेज या उससे ज़्यादा आ जाते हैं तो रेसिडेंट माने जाएंगे। बट पिछले जब 4 साल हमने कैलकुलेट किए तो वो सिर्फ 355 डेज ही निकले, यानी कि ये 182 डेज भी की कंडीशन भी सेटिस्फाइड नहीं हो पाई और 60 डेज प्लस 365 डेज वाली भी कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हो पाई। We will say that this person is a non resident. Next चलते हैं, वहाँ पे लिखा हुआ है Miss Bindu residing in New York since 1992, 1992 से ये न्यूयॉर्क में रहती थी, comes back to India on 19/2/2020, यानी कि 19/2/2020 का मतलब होता है प्रीवियस ईयर 1920 में ये इंडिया आ गई, ठीक है, इंडिया आ गई फॉर परमानेंट सेटलमेंट लिखा हुआ है, ठीक है, फॉर परमानेंट सेटलमेंट। इसका मतलब 1920 में तो ये फरवरी में आई, फरवरी के कुछ दिन बनेंगे इनके और मार्च का पूरा टाइम पीरियड बन जाएगा। तो 1920 में तो बहुत कम दिन बन रहे हैं, मार्च के 31 डेज बनेंगे और फरवरी के आप 19 फरवरी से लेकर काउंट कर लीजिएगा। याद रखिएगा 2020 है ये तो लीप ईयर है, तो 29 फरवरी तक आएगा। चलिए फरवरी और मार्च में इनके कुछ डेज बनेंगे 1920 के। प्रीवियस ईयर 2021 के लिए हमें देखना है इनका Residential status. तो प्रीवियस ईयर 2021 में तो शायद ये पूरा टाइम ही इंडिया में थी, because now she has come for a permanent settlement. तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि explain the residential status of Miss Bindu for assessment year 21-22, मतलब प्रीवियस ईयर 2021 के लिए निकालना है। तो जल-, जल्दी से पहले तो हम बेसिक कंडीशंस लगा देते हैं। फर्स्ट बेसिक कंडीशन क्या होती है कि कम से कम हमारे प्रीवियस ईयर में जो हमारा 2021 है कम से कम 182 डेज या उससे ज़्यादा इंडिया में हो। The answer is yes, because पूरे टाइम ही इंडिया में थी, because she came in 1920 में वो इंडिया आ गई थी, तो ऑब्वियसली 2021 में तो ये पूरे टाइम इंडिया में थी, तो we can say कि हाँ ये रेसिडेंट है। अब रेसिडेंट के बाद ये चेक करना पड़ेगा एडिशनल कंडीशंस लगा के whether she is an ordinary या not ordinary. तो हमें पता है कि एडिशनल कंडीशंस में से फर्स्ट कंडीशन तो ये कहती है कि आप पिछले 7 साल में से प्रीसीडिंग ईयर से जो पहले के 7 साल हैं कम से कम 730 डेज इंडिया में हो। तो प्रीवियस ईयर है हमारा 2021, ठीक है, प्रीवियस ईयर 2021 है, इससे पहले के 7 साल देखे जाएँगे। तो उससे पहले 7 साल में तो सिर्फ वो प्रीवियस ईयर 1920 में ही इंडिया में थी, वो भी बहुत कम दिन के लिए, ठीक है, बहुत कम दिन के लिए, सिर्फ फरवरी में कुछ दिन थे, 19 से आप काउंट कर लीजिएगा, 19 से लेकर 29 तक वो काउंट हो जाएँगे, मार्च में कुछ काउंट हो जाएगा, बट उससे पहले वो कभी इंडिया में थी ही नहीं, ठीक है, because 1992 से ये इंडिया के बाहर ही थी, तो हम लोग बोल सकते हैं कि वो एडिशनल कंडीशंस तो सेटिस्फाई नहीं कर रही हैं, तो this person is a resident तो है बट नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट, ठीक है। उसके बाद इलस्ट्रेशन नंबर 9 पर आते हैं। Mister Ashwani, an Indian citizen, left India permanently with his wife and one child for extending his retail trade business of garments in Australia in the year 2014. ठीक है, 2014, अ, में ये इंडिया से चले गए थे। ये बात मैंने लास्ट राउंड रिवीजन में भी क्वेश्चन लिया था, तो मैं दोबारा से यहाँ पर ले रहा हूँ। From Australia he is managing his retail business of garments in India. तो जनरली ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं बट इंडिया में भी इनका बिजनेस है, ठीक है, वहाँ से भी इंडिया से भी इनकम आती होगी, तो इंडिया का बिजनेस भी मैनेज कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया में बैठे बैठे। For the purpose his Indian business, for the purpose of his Indian business, he visits India every year from 1st September to 1st January. अच्छा, ये 1st सितंबर से 1st जनवरी हर साल इंडिया भी आते हैं, ठीक है, तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी में एक दिन, ठीक है, इतने दिन ये इंडिया में थे, हर साल आते हैं। His business income is 26 lakh and 18 lakh from retail trade business in Australia and in India. अच्छा, इंडिया से कितनी इनकम आती है इनकी? अ, 18 लाख की, 26 लाख तो ऑस्ट्रेलियन इनकम है, ठीक है, वो तो फॉरेन सोर्स की इनकम है। 18 lakh rupees other than foreign source है, मतलब इंडियन इनकम। अब देखिए इनकी income, this person is an Indian citizen, और इनकी इनकम भी जो इंडियन इनकम है अदर देन फॉरेन सोर्सेज 15 लाख से ऊपर की है, तो इनके ऊपर वो प्रोविजंस लग जाएगा। कौन सा वाला सर? एक तो 182 डेज या उससे ज़्यादा है, और दूसरा 120 डेज भी अगर ये इंडिया में है और लास्ट के 4 साल में 365 डेज भी इंडिया में है, तो this person will be set to be a resident, ठीक है। और उसके बाद हम चेक करेंगे ऑर्डिनरी या नॉट ऑर्डिनरी। इनके लिए कैसे चेक करते हैं सर? अगर ये 120 डेज से लेकर 181 डेज ही इंडिया में थे तो नॉट ऑर्डिनरी, 182 डेज या उससे ज़्यादा थे तो ऑर्डिनरी।
इनके लिए एडिशनल कंडीशन नहीं देखते, इनके लिए अपने स्पेशल प्रोविजंस हैं। तो जल्दी से इनका Residential status चेक कीजिएगा। सबसे पहले प्रीवियस ईयर में फर्स्ट सितंबर से लेकर फर्स्ट जनवरी हम टोटल जब करेंगे तो टोटल 123 डेज आया, यानी कि 120 डेज से तो ज़्यादा आ गए। अब पिछले चार साल चेक कीजिए। अब पिछले चार साल आप चेक करेंगे तो तभी भी ये इतने ही तो आते हैं हर साल इंडिया में। तो 123 इंटू फोर जब आप करेंगे तो ऑब्वियसली 365 डेज से ज़्यादा निकल रहा है। टोटल मैंने यहाँ पर निकाला भी है, 492 आ रहा है। तो इसका मतलब इन्होंने रेसिडेंशियल की जो कंडीशंस थी 120 डेज वाली प्लस लास्ट चार साल में 365 डेज वाली वो कंप्लीट कर दी है। तो we can say that this person is a resident. अब ये अगर रेसिडेंट है, अब डिपेंड करता है ऑर्डिनरी है नॉट ऑर्डिनरी है, तो इन, इनका अगर 182 डेज और मोर पूरा हो जाता है तो ordinary, otherwise not ordinary. But क्योंकि प्रीवियस ईयर में ये सिर्फ 123 डेज थे तो we can say he is a not ordinary resident. तो ये नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट थे, ठीक है। इनकी कौन कौन सी, अब नॉट ऑर्डिनरी की कौन सी इनकम टैक्सेबल होती है? जो इंडिया में अराइज हुई ऑब्वियसली टैक्सेबल होती है, जो इंडिया में रिसीव हुई वो भी टैक्सेबल हो जाती है, या फिर अगर कोई इनकम इंडिया में रिसीव नहीं हुई, ठीक है, पर अराइज भी नहीं हुई बट वो इंडिया के बिजनेस से कंट्रोल होती है, ठीक है, इंडिया से कंट्रोल होती है, तो वो भी इनकम इंडिया में टैक्सेबल हो जाती है फॉर नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट। तो इन, इस केस में सिर्फ ये इंडियन इनकम, ये जो 18 लाख है ना, इन, इसके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा। 26 लाख तो फॉरेन इनकम है ना, इंडिया में अराइज हुई ना इंडिया में रिसीव हुई ना ये इंडिया से कंट्रोल होती। 26 लाख के ऊपर टैक्स मत लगाइएगा, सिर्फ 18 लाख के ऊपर लगा दीजिएगा। आई बिलीव ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट पर आता हूँ मैं, इलस्ट्रेशन नंबर 10 लिखा हुआ है, the following are the income of Mohit Sharma, a citizen of India for the previous year 2021। Income from business in India 2 lakh rupees. निकालना क्या है? Compute his gross total income for Mohit Sharma for assessment year 21-22 if he is a resident and ordinary resident or resident but not ordinary resident. Actually scope of total income का क्वेश्चन है, जहां पर आपको, अ, बताया जाता है कि असेसी की चार पांच तरह की इनकम होती है, तो आपको देखना होता है कि कौन से हम टैक्सेबल करें या कौन से ना करें। अगर वो ऑर्डिनरी रेसिडेंट है तो कैसे टैक्सेबल करेंगे, या फिर अगर वो नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है तो कैसे टैक्सेबल करेंगे। या इनफैक्ट यहाँ पर एक और आ सकता था कि अगर वो नॉन रेसिडेंट होते तब कैसे करते हैं। तो बहुत सिंपल होता है इस तरह की इनकम निकालना। हम ये देखते हैं कि कौन सी इनकम ऑर्डिनरी रेसिडेंट के लिए तो ग्लोबल इनकम टैक्सेबल होती है, जो इंडिया में अराइज होती है, रिसीव होती है, deem to arise, deem to receive, या इनका इनफैक्ट जो इंडिया में अराइज होती भी नहीं है, रिसीव भी नहीं होती है, ऑर्डिनरी के लिए तो वो भी टैक्सेबल होती है। बट नॉट ऑर्डिनरी के लिए, ठीक है, या फिर नॉन रेसिडेंट के लिए जो इनकम इंडिया की नहीं है, ना नीदर अराइज नॉट रिसीव्ड, वो टैक्सेबल नहीं होती है। हाँ, बट नॉट ऑर्डिनरी के लिए अगर वो इंडिया से कंट्रोल हो रही है तब वो टैक्सेबल हो जाती है। जरा देख लेते हैं कौन कौन सी इनकम है ये। Income from business in India 2 lakh rupees है। देखो अगर 2 लाख रुपीज़ की है, अब ये चाहे बिजनेस कहीं से भी कंट्रोल हो रहा हो, ठीक है, बट इनकम तो इंडिया से आई है ना, तो ये तो ऑब्वियसली सबके हाथों में टैक्सेबल होगी, whether this person is an ordinary, not ordinary और इवन नॉन रेसिडेंट भी, ठीक है। बिजनेस इंडिया से, लंदन से कंट्रोल होता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इंडिया में बिजनेस है, टैक्सेबल हो जाएगी सबके हाथों में। Profit from business earn in Japan, अब देखो ये इंडियन इनकम नहीं है, जापान से इनकम होती है, of which 20,000 was received in India, the business is controlled from India.
अब ये बिजनेस इंडिया से कंट्रोल होता है। अब क्योंकि अगर ये नॉन रेसिडेंट होते तो फिर मैं टैक्सेबल नहीं करता सेवेंटी थाउजेंड, बट हाँ फिर उस केस में सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड टैक्सेबल हो जाते बिकॉज रिसीव हुआ इंडिया में, जितना रिसीव हुआ इंडिया में वो तो टैक्सेबल ही हो जाता। अब देखिए सबसे पहले ऑर्डिनरी के लिए, जो ऑर्डिनरी रेसिडेंट है उनके लिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेवेंटी थाउजेंड पूरा टैक्सेबल कर देंगे। अब जो नॉट ऑर्डिनरी है, not ordinary, although I, I know कि सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ की इनकम इंडिया में अराइज नहीं हुई है, चलो बीस हज़ार इंडिया में रिसीव हुई है, बीस हज़ार कर दो, बट क्योंकि इंडिया से कंट्रोल हो रहा है ये बिजनेस इसलिए हम इस केस में तो पूरा कर देंगे सत्तर हज़ार। बट अगर ये नॉन रेसिडेंट होता है इस क्वेश्चन में पूछा जाता तो मैं सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड ही करता, because this income is neither arise in India, receive हो रही है बस सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड। तो नॉन रेसिडेंट के केस में तो ट्वेंटी थाउजेंड होता है, बट नॉट ऑर्डिनरी के केस में कंट्रोल की वजह से फ्रॉम इंडिया सेवेंटी थाउजेंड पूरा हो जाएगा। थर्ड है अनटैक्स्ड इनकम, ठीक है, पिछले साल की कोई अनटैक्स्ड इनकम है उसको हम टैक्सेबल नहीं करेंगे इस साल, तो इसको तो हम कभी भी नहीं करते, neither for ordinary, not ordinary, non resident किसी के लिए नहीं करेंगे, ठीक है, पास्ट ईयर की इनकम होती है ये। नेक्स्ट पॉइंट है royalty of four lakh rupees received from Arun a resident for technical services provided to run a business outside India. अब अगर आपको याद आता होगा सेक्शन नाइन, सेक्शन नाइन में अगर आपको यहाँ पर वीडियो को पॉज करना है तो आप कर सकते हैं और सेक्शन नाइन पढ़ाइए, ठीक है, जहाँ पर हम, अ, इंटरेस्ट की, रॉयल्टी की, फीस फॉर टेक्निकल सर्विसेज की बातें करते थे। तो सेक्शन नाइन में ये लिखा हुआ है कि अगर फॉर एग्जांपल आप एक नॉन रेसिडेंट भी हैं, ठीक है, इनकेस अगर आप एक नॉन रेसिडेंट भी हैं और अगर आपको कोई रॉयल्टी, इंटरेस्ट या fees for technical services government of India से मिलता है, अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मिलता है तो वो हमेशा आपकी इनकम मानी जाएगी, वो हमेशा आपकी इनकम मानी जाएगी। अगर इन केस अगर आपको ये पैसे मिलते हैं किसी भी रेसिडेंट से, किसी भी रेसिडेंट से, और अगर वो बिजनेस, अगर वो व्यक्ति बिजनेस कर रहा है इंडिया में, अगर वो व्यक्ति इंडिया में बिजनेस कर रहा है तो भी हम मानेंगे कि this income is arising in India, ठीक है, deem to arise in India माना जाएगा और आपके हाथों में टैक्सेबल हो जाएगा। वेदर यू आर, ठीक है, चाहे ये असेसी रेसिडेंट है, नॉन रेसिडेंट है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, बिकॉज वो रेसिडेंट इंडिया में उसको यूज़ कर रहा है, ठीक है, उसको जो रॉयल्टी, इंटरेस्ट वगैरह जो भी पे कर रहा है वो इंडिया के बिजनेस में यूज़ हो रहा है तो भी टैक्सेबल माना जाएगा। बट अगर फॉर एग्जाम्पल ये रेसिडेंट, इसका कोई बिजनेस आउटसाइड इंडिया चल रहा है, ठीक है, इसका कोई बिजनेस आउटसाइड इंडिया चल रहा है और ये आपको कोई इंटरेस्ट के पैसे, रॉयल्टी के पैसे, फीस फॉर टेक्निकल सर्विसेज के पैसे अगर आपको पे कर रहा है, ठीक है, आपको पे कर रहा है, देखिए अगर आप एक रेसिडेंट हैं, अगर आप एक रेसिडेंट हैं फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, फिर तो ग्लोबल इनकम टैक्सेबल है। बट अगर आप एक नॉन रेसिडेंट हैं या नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है और आपको कोई रेसिडेंट पैसे पे कर रहा है बट वो उसका बिजनेस आउटसाइड इंडिया है, उस केस में वो टैक्सेबल नहीं माना जाएगा, उस केस में वो deem to arise in India नहीं मानी जाती है, ठीक है। आप चाहें तो यहाँ पर, क्योंकि ये बातें थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, आप चाहें तो मैं उसको डिटेल में इस समय नहीं बता पाऊंगा, ठीक है। यू अंडरस्टैंड कि लास्ट डे रिविजन है, आप चाहें तो यहाँ पर वीडियो को पॉज कर लें और एक बार वो पाँच मिनट के लिए ना वो सेक्शन नाइन भी देखाएँ। मैं रिकमेंड करूँगा कि आप वो देखाएँ सेक्शन नाइन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हमें पैसे मिले हैं, ऑल दो रेसिडेंट से मिले हैं, बट वो आउटसाइड इंडिया उसका बिजनेस चल रहा है, तो ये फोर लाख रुपीज़ जो रॉयल्टी मिली है ऑर्डिनरी रेसिडेंट के हाथों में तो टैक्सेबल करिएगा, बट नॉट ऑर्डिनरी के हाथों में मत कीजिएगा। एग्रीकल्चर इनकम नाइन्टी थाउजेंड। अब एग्रीकल्चर इनकम को देखते हैं हम लोग समझते हैं कि वो एग्जाम्प्ट हो जाएगी, पर डिपेंड करता है कि एग्रीकल्चर इनकम हमें पता है कि वो अगर इंडिया से आए तब एग्जाम्प्ट होती है, बट एग्रीकल्चर इनकम अगर भूटान से आए या आउटसाइड इंडिया से आए तो फिर तो वो टैक्सेबल होती है, वो IFOS की इनकम मानी जाती है, टैक्सेबल हो जाती है। अब एग्रीकल्चर इनकम नाइन्टी थाउजेंड आई है भूटान से, ऑर्डिनरी रेसिडेंट के तो ग्लोबल इनकम टैक्सेबल है, तो उसके लिए तो नाइन्टी थाउजेंड पूरा टैक्सेबल कर दीजिएगा, बट नॉट ऑर्डिनरी के लिए या नॉन रेसिडेंट के लिए इसको टैक्सेबल मत कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है rent of seventy three thousand from house property in Dubai which was deposit in the bank in Dubai. ये इनकम ना तो इंडिया में अराइज हुई ना ही रिसीव हुई, तो जनरली इसको टैक्सेबल नहीं करना चाहिए, बट हमें पता है ऑर्डिनरी के लिए तो ग्लोबल इनकम टैक्सेबल है, उनके लिए तो हम टैक्सेबल करेंगे, बट नॉट ऑर्डिनरी के लिए, नॉन रेसिडेंट के लिए इस इनकम को टैक्सेबल मत कीजिएगा, ठीक है। बस ये सिर्फ इनकम ऑर्डिनरी रेसिडेंट के हाथों में टैक्सेबल हो। कितनी? सेवेंटी थ्री। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, seventy three thousand income from house property है या ये रेंट है? ये रेंट लिखा हुआ है सिर्फ। तो आपको क्या करना होता है, हमें अपनी हाउस प्रॉपर्टी इनकम वगैरह कैलकुलेट करनी होती है, तो आपको पता है कि अगर ये सिर्फ रेंट है तो हम इसको जीएवी मान लेंगे और इसमें से GAV minus municipal taxes paid, municipal taxes नहीं है, एनएवी आ जाएगा, एनएवी में से ट्वेंटी फोर ए की रिडक्शन थर्टी परसेंट वो तो आप दीजिएगा ना, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर एक रेंट लिखा हुआ है तो इसमें से थर्टी परसेंट माइनस करने के बाद ही इनकम बनाइएगा, ठीक है, ऑर्डिनरी रेसिडेंट की बनेगी। तो इतना आप कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। एग्रीकल्चर इनकम भूटान से ऑर्डिनरी के लिए तो टैक्सेबल थी, नॉट ऑर्डिनरी के लिए नहीं थी। फोर लाख रुपीज़ रॉयल्टी वाली नॉट ऑर्डिनरी के लिए नहीं थी। अनटैक्स्ड इनकम, ठीक है, पास्ट अनटैक्स्ड इनकम तो किसी के भी हाथों में टैक्सेबल मत कीजिएगा। हाउस प्रॉपर्टी की इनकम देखो मैंने fifty one thousand one hundred लिखा हुआ है, क्यों? सेवेंटी थ्री थाउजेंड जो रेंट था उसमें से थर्टी परसेंट माइनस के ट्वेंटी फोर ए की रिडक्शन माइनस करने के बाद अमाउंट लिखा है। तो आई बिलीव ये Residential status भी आपका रिवाइज हो गया होगा। चलिए अच्छा थोड़ा सा और बातें कर लेता हूँ। एच यू एफ का, एच यू एफ का Residential status आप कैसे देखते हैं? तो सबसे पहले देखते हैं कि उसका कंट्रोल और मैनेजमेंट, अगर, अगर कंट्रोल और management hundred percent outside India, outside India है हंड्रेड परसेंट, कोई भी डिसीजंस, कोई भी डिसीजन इसके एच यू एफ के इंडिया में नहीं लिए जाते, हंड्रेड परसेंट इसका कंट्रोल और मैनेजमेंट आउटसाइड इंडिया है तो हम नॉन रेसिडेंट बोलते हैं। अगर थोड़ा सा भी इंडिया में है तो हम बोलते हैं रेसिडेंट है। और एच यू एफ ऑर्डिनरी या नॉन ऑर्डिनरी कैसे पता चलता है? उसके कर्ता के ऊपर आप कंडीशंस लगा दीजिएगा। अगर क-, कर्ता रेसिडेंट और नॉन ऑर्डिनरी रेसिडेंट करने के लिए कर्ता के ऊपर आप कंडीशंस लगा देंगे। अगर कर्ता रेसिडेंट है तो ऑर्डिनरी रेसिडेंट है तो एच यू एफ भी ऑर्डिनरी रेसिडेंट बन जाती है, अगर कर्ता नॉट ऑर्डिनरी है तो एच यू एफ भी नॉट ऑर्डिनरी बन जाती है, ठीक है। और कर्ता अगर नॉन रेसिडेंट है तो भी हम नॉट ऑर्डिनरी मान लेंगे। अगर थोड़ा सा भी, थोड़ा सा भी कंट्रोल अगर एच यू एफ का इंडिया में है तो रेसिडेंट तो मानिएगा, इतना तो पक्का है।
कंपनी के केस में कैसे करते हैं? अगर वो इंडियन कंपनी है तो ऑब्वियसली इंडियन कंपनी, जितनी भी इंडियन कंपनीज होती हैं हमेशा वो रेसिडेंट ही मानी जाएंगी। और अगर फॉरेन कंपनी है बट उसका place of effective management, POEM, place of effective management India में है, तो भी वो रेसिडेंट मानी जाती है। फर्म एओपी वगैरह के बारे में तो सिंपल एचयूएफ की तरह ही होता है, मतलब इसमें फर्म एओपी बीओआई में ऑर्डिनरी नॉट ऑर्डिनरी का कंसेप्ट नहीं होता है, यहाँ पे सिर्फ रेसिडेंट या नॉन रेसिडेंट का कंसेप्ट होता है। अगर 100% कंट्रोल या डिसीजंस वगैरह इंडिया से बाहर हैं तो हम नॉन रेसिडेंट बोलते हैं पार्टनरशिप फर्म एओपी बीओआई को। अगर थोड़ा सा भी इंडिया में है तो हम रेसिडेंट बोलते हैं। ऑर्डिनरी नॉट ऑर्डिनरी उन लोगों के केस में नहीं आता है। स्कोप ऑफ टोटल इनकम के बारे में मैंने डिस्कस ही कर लिया इस क्वेश्चन के थ्रू कि जो भी इनकम इंडिया में अराइज होती है, डीम टू अराइज होती है, तीनों के हाथों में टैक्सेबल होती है, रेसिडेंट, नॉट ऑर्डिनरी हो, ऑर्डिनरी हो या फिर नॉन रेसिडेंट हो। इनकम रिसीव भी होगी तो तीनों के हाथों में टैक्सेबल होगी। कोई भी इनकम अगर इंडिया में रिसीव नहीं हुई हो रही है, अराइज नहीं हो रही है, तो उस केस में ऑर्डिनरी रेसिडेंट के लिए तो रेसिडेंट एंड ऑर्डिनरी रेसिडेंट के लिए तो टैक्सेबल कीजिएगा, बिकॉज ग्लोबल इनकम टैक्सेबल होती है, बट नॉट ऑर्डिनरी के लिए और नॉन रेसिडेंट के लिए मत कीजिएगा, ठीक है। बट नॉट ऑर्डिनरी के लिए डिपेंड करता है, अगर वो इनकम इंडिया से कंट्रोल होकर आ रही है तो येस, अगर इंडिया से कंट्रोल नहीं है तो नो, ठीक है। चलिए अब हम अपने नेक्स्ट चैप्टर पर चलते हैं। Salary चैप्टर में तीन सेक्शंस आते हैं, 15, 16 और 17। Section 15 is charging section. Section 16 में Deductions होती हैं, स्टैंडर्ड डिडक्शन, एंटरटेनमेंट अलाउंस की डिडक्शन, टैक्स ऑन एम्प्लॉयमेंट, तीन Deductions होती हैं। सेक्शन 17 के तीन पार्ट हैं, 17(1, 17(2, 17(3, 17(1 Salary के बारे में बोलता है, 17(2 परक्यूजिट्स के बारे में बोलता है, 17(3 profit in lieu of salary, जो बिल्कुल भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है याद रखना, बट 17(2 परक्यूजिट्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, सेक्शन 15 क्या कहता है? सबसे पहले एक अगर Salary में कोई भी इनकम टैक्सेबल होनी है तो there must be the relationship between the payer, जो पैसे दे रहा है, या it could be in money और it could be in kind, जहां से हमें पैसे मिल रहे हैं वो हमारे एम्प्लॉयर हो या एक्स एम्प्लॉयर भी हो सकता है, ठीक है। अगर हम वहाँ पर पहले काम करते थे, अगर एसएससी को पेंशन मिलती है तो भी Salary में आएगा। तो there is an important, uh, relationship, employer and employ का रिलेशनशिप होगा, तभी इनकम Salary में होती है। जैसे कि आप लोग जानते हैं एमपीज, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स हैं या मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं, इनको गवर्नमेंट की तरफ से हर मंथ Salary मिलती है, तो क्या वो Salary हेड में जाता है? The answer is no, because they are not government employ. उनकी Salary तो IFOS में जाती है, that is the reason. Section 15 कहता है एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय रिलेशनशिप होना जरूरी है। पेंशन मिलेगी अगर, फैमिली पेंशन नहीं, जो एक्स एम्प्लॉय था अगर उसी को पेंशन मिलती है तो अगेन उसके एक्स एम्प्लॉयर से मिल रही है तो भी Salary में आएगा, बट अगर फैमिली पेंशन मिलती है तो IFOS में होगा। याद रहेगी ये बात। दूसरी बात, Salary में हम लोग कहते हैं हमेशा ड्यू, जितना भी Salary इस साल ड्यू हो गई, आपका प्रीवियस ईयर है 2021 के लिए, फर्स्ट अप्रैल 2020 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 के बीच में, ठीक है, दोनों डेट्स इंक्लूसिव हैं। अगर इन दोनों डेट्स के बीच में या कभी भी इस पीरियड में Salary ड्यू हो जाती है तो हम उसको टैक्सेबल कर देंगे, वेदर इट इज रिसीव्ड और नॉट। याद आ गया ये बात भी, ठीक है। तो ड्यू बेसिस पर भी हम टैक्सेबल कर देते हैं। और इनफैक्ट अगर आपको कुछ अमाउंट Advance में रिसीव हो जाता है, जो इस साल ड्यू नहीं हुआ था, जो प्रीवियस ईयर 2021 को बिलोंग नहीं करता था, नेक्स्ट ईयर का था, बट वो एडवांस में आपको पैसा मिल जाता है, तो उसको भी हम इसी साल टैक्सेबल कर देते हैं जिस साल वो रिसीव हुआ। तो जनरली हम लोग सैलरी में कहते हैं कि हम इसको टैक्सेबल कैसे करते हैं, ड्यू और receive which ever is earlier. अगर रिसीव भी हो गया तो भी हम टैक्सेबल कर देंगे। हाँ, अगर हमने पहले से उसको टैक्सेबल कर दिया एडवांस सैलरी को, तो हम दोबारा से उसको बाद में टैक्सेबल नहीं करेंगे क्योंकि वो ऑलरेडी टैक्सेबल हो चुकी है। दूसरी बात, अगर आपका प्रीवियस ईयर 2021 में, हमारा वाला जो प्रीवियस ईयर है, इस साल हमें कुछ पैसे मिल जाते हैं सैलरी के जो किसी पिछले ईयर को रिलेट करते थे, जिसको हम कहते हैं एरियर्स ऑफ सैलरी, जो पहले किसी ईयर को रिलेट करते थे। अगर वो पहले कभी भी टैक्सेबल नहीं हुए थे, फर्स्ट टाइम अब हमें यहाँ पर आके मिल रहे हैं, इनका पहले हमें पता भी नहीं था, हो सकता है रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से हमारी कोई सैलरी वगैरह बढ़ गई हो या डीए बढ़ गया हो, तो अगर ये पहले कभी भी पैसा टैक्सेबल नहीं हुआ था तो इसको भी टैक्सेबल करिएगा, because ये रिसीव हो रहा है इस साल, ठीक है। एरियर्स भी ऑफ सैलरी भी इसी साल रिसीव अगर हो रही है तो टैक्सेबल कर देंगे, ठीक है। सैलरी में हम मेनली जो बातें करते हैं वो अलाउंसेस की बातें करते हैं, मेजरली बातें हम परक्यूजिट्स की करते हैं, रिटायरमेंट बेनिफिट्स की करते हैं, और एक छोटा सा टॉपिक है profit in lieu of salary. तो अलाउंसेस की अगर मैं बातें करता हूँ तो दो तरह के अलाउंसेस होते हैं, एक तो ऑफिशियल अलाउंसेस और एक पर्सनल अलाउंसेस। ऑफिशियल अलाउंसेस का मतलब होता है यहाँ पर एम्प्लॉय का कोई फायदा नहीं हो रहा, कंपनी अपने काम के लिए ये पैसे आपको देती है, कंपनी के अपने काम के लिए, बिजनेस पर्पस के लिए, उसकी ऑफिशियल पर्पस के लिए वो पैसे आपको मिलते हैं, यहाँ पर हमारा कोई फायदा नहीं हो रहा। तो ऑफिशियल अलाउंसेस जनरली एग्जेम्प्ट होते हैं, ठीक है, ऑफिशियल अलाउंसेस जनरली एग्जेम्प्ट होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कंपनी ने आपको बाहर भेजा तो उन्होंने ट्रैवलिंग अलाउंस दिया, या फिर विद इन द सिटी ही आपने ट्रैवल करा कंपनी के काम से तो उन्होंने कन्वेंस अलाउंस दिया, ठीक है, यूनिफॉर्म अलाउंस दिया, एकेडमिक अलाउंस दिया, रिसर्च अलाउंस दिया, ये सब एग्जेम्प्ट होते हैं। तो ऑफिशियल अलाउंसेस जनरली एग्जेम्प्ट होते हैं। बट याद रखिए अगर आप न्यू स्कीम के अकॉर्डिंग कैलकुलेशन कर रहे हैं सैलरी की, तो सिर्फ और सिर्फ कन्वेंस अलाउंस ऑफिशियल आता है वो एग्जेम्प्ट होगा, और ट्रैवलिंग अलाउंस एग्जेम्प्ट होगा, डेली अलाउंस एग्जेम्प्ट होगा। बाकी सारे अलाउंसेस चाहे वो ऑफिशियली क्यों ना हो टैक्सेबल हो जाते हैं। वो मैंने न्यू पेंशन स्कीम में, सॉरी न्यू tax regime में मैंने आपको बता दिया था, ठीक है, मैं गलती से न्यू पेंशन स्कीम बोल रहा था। Okay, personal allowances, personal allowances मतलब जो जिससे हमारा बेनिफिट होता है, जिससे हमारा बेनिफिट होता है वो हमारे टैक्सेबल होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमें लंच अलाउंस मिलता है, लंच फैसिलिटी की बात नहीं कर रहा मैं, लंच अलाउंस मिलता है, ओवर टाइम अलाउंस मिलता है, जो हमें फ़ायदा होता है जिससे, ठीक है, हमें ओवर टाइम अलाउंस मिला, हम अपने घर ले जा सकते हैं वो पैसे, ठीक है, हमें मेडिकल अलाउंस मिला, मेडिकल फैसिलिटी की बातें नहीं कर रहा, I am talking about medical allowance मिला, ठीक है। अलाउंस क्या होता है, आपका कैश कंपोनेंट होता है, सैलरी के साथ मिलता है आपको, तो वो सब कुछ टैक्सेबल खींचेगा। हाँ, कुछ पर्सनल अलाउंसेज एग्जेम्प्ट होते हैं, जैसे कि हाउस रेंट अलाउंस में एक लिमिट तक एग्जेम्प्ट होता है, तीन लिमिट में से एक लिमिट एग्जेम्प्ट होती है, least of the following. Children education allowance hundred rupees per month per child up to two children, hostel allowances three hundred rupees per month per child up to two children, transportation allowances घर से ऑफिस जाने का, ऑफिस से वापस आने का, for those who are physically handicapped including blind, deaf and dumb, उनके लिए मैक्सिमम 3200 पर मंथ तक एग्जेम्प्ट होता है।
ठीक है। बट प्लीज़ मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, अगर आप New tax regime के अकॉर्डिंग करते हैं तो ऑफिशियल अलाउंसेस भी टैक्सेबल कीजिएगा, पर्सनल अलाउंसेस भी टैक्सेबल कीजिएगा। हाँ, बट कुछ बहुत कम अलाउंसेस ऐसे हैं जो वहाँ पर अलाउड होते हैं। Transportation allowance for physically handicapped, conveyance allowance business के लिए आपने ट्रैवल करा विद इन द सिटी, या travelling allowance outside the city business purpose के लिए ट्रैवल करा ऑफिशियल पर्पस के लिए, या डेली अलाउंसेस, ठीक है। हाउस रेंट अलाउंस की बातें कर लेता हूँ जो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में अक्सर आता रहता है। हाउस रेंट अलाउंसेस में हम क्या करेंगे, अगर आप New tax scheme के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो फिर हाउस रेंट अलाउंस पूरा टैक्सेबल होगा। बट अगर आप एग्जिस्टिंग टैक्स स्कीम के रेगुलर नॉर्मल टैक्स स्कीम के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो least of the following exempt होता है। कितना एक्चुअल जितना भी एचआरए मिला उतना rent paid minus ten percent of salary. और Salary में यहाँ पर क्या आता है, Salary में आता है basic salary, DA forming part of retirement benefit, fixed percentage commission on turnover. Fixed percentage होना चाहिए, वो भी कमीशन ऑन टर्नओवर होनी चाहिए, तभी वो हमारा रिटायरमेंट बेनिफिट Salary का पार्ट बनता है, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में आरबीएस Salary भी बोलते हैं। दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, जितना भी आपको एचआरए मिलेगा उसमें से तीन लिमिट आप देखेंगे, least of the following exempt करेंगे, actual HRA, rent paid minus ten percent of salary और forty percent of salary. But अगर रेंट दिया गया है दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई में, यानी कि मेट्रोज में, तो वहाँ पर फोर्टी की प्लेस पर फिफ्टी लेना है आपको, ठीक है। आरबीएस Salary में basic salary, DA forming part plus fix percentage commission on turnover आता है। चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस में मैंने डिस्कस कर लिया, ठीक है। New tax scheme के अकॉर्डिंग करेंगे पूरा टैक्सेबल कीजिएगा। रेगुलर स्कीम, नॉर्मल स्कीम करेंगे तो hundred rupees per month per child up to two children, ठीक है। थर्ड चिल्ड्रन के लिए वगैरह के लिए उन सब के लिए टैक्सेबल हो जाता है, सिर्फ दो चिल्ड्रन के, एनी टू चाइल्ड हो सकता है, सिर्फ दो चाइल्ड के लिए हंड्रेड हंड्रेड माइनस करिएगा। तो जब कभी भी एजु-, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस मिलता है तो मैंने आपको बताया था कि आप अलग-अलग रख दीजिएगा, हर चाइल्ड के लिए अलग-अलग अमाउंट रखिए। दो चाइल्ड के लिए एग्जेम्प्ट करिएगा हंड्रेड हंड्रेड तक, मैक्सिमम हंड्रेड तक, और थर्ड चाइल्ड के लिए फुली टैक्सेबल हो जाएगा। हॉस्टल अलाउंसेस थ्री हंड्रेड रुपीज़ रहता है, ये हंड्रेड वाली लिमिट थ्री हंड्रेड हो जाती है per month per child up to maximum two children. Transport allowances, ठीक है, for physically handicap, blind, deaf and dumb के लिए सिर्फ maximum thirty two hundred per month तक आप एग्जेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात सेक्शन सिक्सटीन की होती है। सेक्शन सिक्सटीन में तीन तरह की Deductions मिलती हैं, ठीक है। फर्स्ट होती है स्टैंडर्ड डिडक्शन, ठीक है। जब भी आपकी, आप सबसे पहले अपनी Salary कंप्यूट करेंगे, जितना भी आपको बेसिक Salary मिली, डीए मिला, बोनस मिला, परक्यूजिट्स वगैरह मिले, वो सब कुछ ऐड करते हैं। फिर ऐड करने के बाद हमें मिलता है ग्रॉस Salary, और ग्रॉस Salary में से हम लोग Deductions देते हैं सेक्शन सिक्सटीन की, सेक्शन सिक्सटीन की Deductions देते हैं, और तीन Deductions होती हैं। बट फर्स्ट डिडक्शन तो काफ़ी कॉमन है, वो होती है स्टैंडर्ड डिडक्शन। कितनी मिलती है स्टैंडर्ड डिडक्शन? जितनी हमारी ग्रॉस Salary है या fifty thousand rupees whichever is lower, मतलब नॉर्मली फिफ्टी थाउजेंड, बट ऐसा नहीं है कि सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड से एग्जैक्ट है। एक्चुअली क्या कितनी होती है स्टैंडर्ड डिडक्शन? जितनी ग्रॉस Salary. फॉर एग्जाम्पल अगर किसी की ग्रॉस Salary ही फोर्टी थाउजेंड है ना, तो स्टैंडर्ड डिडक्शन फिर फोर्टी ही मिलेगी, because fifty या gross salary whichever is lower. Generally हम देखते हैं कि ग्रॉस Salary ज़्यादा ही होती है पचास हज़ार से, इसलिए हम ऐसे ही लिख देते हैं कि पचास हज़ार हम सीधा डिडक्शन दे रहे हैं, बट हमें प्लीज़ याद रखना है जितनी ग्रॉस Salary है या fifty thousand whichever is lower standard deduction होती है। दूसरी डिडक्शन होती है एंटरटेनमेंट अलाउंस की डिडक्शन। एंटरटेनमेंट अलाउंस जब कभी भी हमें मिलता है, सबसे पहले तो उसको आप ग्रॉस Salary का पार्ट बना दीजिए। चाहे गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, प्लीज़ इस पर ध्यान दीजिएगा, चाहे गवर्नमेंट एम्प्लॉय है चाहे नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, सबसे पहले अगर एंटरटेनमेंट अलाउंस मिला, सिंपल अपने ग्रॉस Salary का पार्ट बना दीजिएगा। जब आप बेसिक Salary लिखते हैं, डीए लिखते हैं, बाकी के अलाउंसेस लिखते हैं, तो यहाँ पर एंटरटेनमेंट अलाउंसेस को भी पूरा का पूरा आप पहले ग्रॉस Salary का पार्ट बना दीजिए, whether such employee is a government employee और अ नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय। ठीक है, सबसे पहले तो उसका पार्ट बना दीजिए, बाकी सारी चीज़ें भी सॉल्व कर लीजिए, परक्यूजिट्स वगैरह सब कुछ सॉल्व कर लीजिए। बाद में जब ग्रॉस Salary आ जाए, बाद में जब ग्रॉस Salary आ जाए तब आप डिडक्शन जब दे रहे हो, स्टैंडर्ड डिडक्शन देने के बाद एंटरटेनमेंट अलाउंस की डिडक्शन दीजिएगा, बट सिर्फ किसके लिए, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ओनली, और किसी को डिडक्शन नहीं मिलती है। स्टूडेंट्स क्या करते हैं, ऊपर जब ग्रॉस Salary कंप्यूट कर रहे होते हैं ऊपर ही एंटरटेनमेंट अलाउंस में से माइनस कर देते हैं उस समय, तो उस समय नहीं करना है। देखिए सेक्शन 16 की डिडक्शन हमारी ग्रॉस Salary में से, तो पहले ग्रॉस Salary कंप्यूट कर लीजिए, उसके बाद वो डिडक्शन माइनस करते हैं। ठीक है, तो एंटरटेनमेंट अलाउंस की डिडक्शन अगर नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, central government state government employee नहीं है तो डिडक्शन नहीं मिलेगी, इवन लोकल अथॉरिटी वालों को भी नहीं मिलेगी। It is only and only for central government employee and state government employees. ठीक है, समझ, सब लोग समझ रहे हैं कितनी डिडक्शन मिलेगी, लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग, तीन चीजें हैं उसमें से लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग, जितना भी एक्चुअल एंटरटेनमेंट अलाउंस मिला उतना। दूसरा one by five of basic salary, one by five बोले या ट्वेंटी परसेंट बोले, एक ही बात है। ठीक है, सिर्फ बेसिक Salary का लेना है। ठीक है, one by five of basic salary या twenty percent of basic salary और rupees five thousand, five thousand exact limit है, पर मंथ वगैरह कुछ भी नहीं है, सिर्फ फाइव थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, इन तीनों में से जो भी लोअर होगा एंटरटेनमेंट अलाउंस की डिडक्शन आप दे दीजिएगा। फिर आप दीजिएगा टैक्स ऑन एम्प्लॉयमेंट की डिडक्शन। थर्ड डिडक्शन होती है टैक्स ऑन एम्प्लॉयमेंट की। टैक्स ऑन एम्प्लॉयमेंट जिसको हम प्रोफेशनल टैक्स के नाम से भी जानते हैं, इसकी डिडक्शन सिर्फ तभी मिलती है जब ये एक्चुअली पे हुआ हो during the previous year. Actually pay यानी कि फर्स्ट अप्रैल 2020 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 के बीच में अगर पे हुआ है तभी ये डिडक्शन मिलेगी, अदरवाइज ये डिडक्शन प्लीज मत दीजिएगा अगर ये इस पीरियड में पे नहीं हुआ है तो। ठीक है, दूसरी बात इसकी, अगर टैक्स ऑन एम्प्लॉयमेंट हमारा एम्प्लॉयर पे कर देता है, ठीक है, हमारे बिहाफ पर हमारा एम्प्लॉयर पे कर देता है, तो ये परक्यूजिट हो जाता है एक तरीके से, बिकॉज हमारी ऑब्लिगेशन एम्प्लॉयर ने पे कर दी। तो अगर कोई कुछ भी अमाउंट टैक्स ऑन एम्प्लॉयमेंट का एम्प्लॉयर पे कर देता है तो पहले उसको प्लीज ग्रॉस Salary बनाइएगा, ग्रॉस Salary का पार्ट बनाइएगा, because it is a kind of perquisites, हमारी ऑब्लिगेशन हमारे एम्प्लॉयर ने पे कर दी है। सबको समझ रहे हैं? ठीक है, सिर्फ कितना अमाउंट जितना हमारे एम्प्लॉयर ने पे करा है पहले उसको परक्यूजिट बना दीजिएगा, और जितना भी अमाउंट पे हुआ है फिर बाद में डिडक्शन दीजिएगा। जब आप डिडक्शन दे रहे होंगे सेक्शन 16 की, तो जितना भी अमाउंट पे हुआ है, चाहे वो हमने पे किया हो चाहे हमारे एम्प्लॉयर ने पे किया हो, बट जो एक्चुअली पे हुआ है ड्यूरिंग द ईयर, मतलब कैश बेसिस पर, उसकी डिडक्शन मिल जाएगी। अगर हमारे एम्प्लॉयर ने पे करा है तो भी डिडक्शन मिल जाएगी, बट हाँ अगर एम्प्लॉयर ने पे करा है पहले उसको उस पार्ट को ग्रॉस सैलरी का पार्ट बना दीजिएगा, फिर बाद में डिडक्शन दे दीजिएगा, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल 2000 रुपीज़ हमने पे करें टोटल, टोटल हमारे जो टैक्स ऑन एम्प्लॉयमेंट पे हुआ है वो 2000 रुपीज़ हुआ है, 1500 हमारे एम्प्लॉयर ने पे किए हैं और 500 एम्प्लॉय ने पे किए हैं, ठीक है। तो टोटल तो पे हुए 2000 ना, ठीक है, वेदर पेड बाय एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय, तो टोटल 2000 पे हुए, डिडक्शन हमें जब मिलेगी पूरी 2000 की मिलेगी। बट जब आप ग्रॉस सैलरी का पार्ट बनाएंगे उस परक्यूजिट्स को, प्लीज इस 1500 को बनाइएगा जितना एम्प्लॉयर की तरफ से पे हुआ है, ठीक है। सिंपल सा कंसेप्ट, एक थ्योरेटिकल कंसेप्ट होता है। फॉरगो ऑफ सैलरी क्या होता है, सरेंडर ऑफ सैलरी क्या होता है। सरेंडर ऑफ सैलरी होता है कि आप एम्प्लॉयर को बोलते हैं कि मैं सैलरी ही नहीं लूंगा, ठीक है, हम सैलरी नहीं लूंगा। एम्प्लॉयर कहते हैं इस सैलरी का मैं क्या करूं, आप कहते हैं मुझे पता नहीं है, आप जो कुछ भी कीजिए। तो सरेंडर ऑफ सैलरी टैक्सेबल नहीं होती बिकॉज आपने अपनी सैलरी ही सरेंडर कर दी। फॉरगोइंग ऑफ सैलरी क्या होता है, फॉरगोइंग ऑफ सैलरी का मतलब होता है कि आपने सैलरी बोला कि मुझे मत दो, बट आपने किसी और को डाइवर्ट कर दी सैलरी, कि मेरे मदर के अकाउंट में दे दीजिएगा, इस ऑर्फनेज में दे दीजिएगा, इस चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन में दे दीजिएगा। उसको कहते हैं कि आपने अपनी सैलरी फॉरगो कर दी, मतलब डाइवर्ट कर दी। बट उस केस में वो टैक्सेबल आप ही के हाथों में होगी, वो तो आप डाइवर्ट कर रहे हो ना, आपने अपने एम्प्लॉयर को इंस्ट्रक्शंस दिए मुझे, अ, सैलरी नहीं चाहिए, मेरे मदर के अकाउंट में, मेरे फादर के अकाउंट में आप ट्रांसफर करिए, तो ये आप ही के हाथों में टैक्सेबल होता है। फॉरगोइंग ऑफ सैलरी टैक्सेबल होती है, सरेंडर ऑफ सैलरी टैक्सेबल नहीं होती है। Profit on lieu of salary छोटा सा कंसेप्ट होता है कि अगर आपको, अ, ओवर एंड अबव सैलरी का कुछ अमाउंट मिलता है तो दैट इज टैक्सेबल या एग्जेम्प्ट होता है। जैसे कि हम, हम लोग जानते हैं कि ग्रेचुटी हुआ या रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन हुआ, वी आर एस के पैसे हुए, तो ये सब profit in lieu of salary में आता है, ठीक है। इसको आप छोड़ सकते हैं भी चाहे तो। रेंट फ्री परक्यूजिट्स के बारे में बातें करते हैं। रेंट फ्री और कंसेशनल अकोमोडेशन, ठीक है, इंपॉर्टेंट परक्यूजिट है। दो इंपॉर्टेंट परक्यूजिट्स है मेनली, आरएफए और मोटर कार फैसिलिटी। बाकी परक्यूजिट्स तो इंपॉर्टेंट है बट बहुत ईजी हैं, वो तो बहुत जल्दी कवर हो जाते हैं। रेंट फ्री अकोमोडेशन हम कैसे करते हैं, सबसे पहले हम देखते हैं कि जो रेंट फ्री अकोमोडेशन मिल रही है क्या वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिल रही है। अगर वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिल रही है तो हम इसको कितना टैक्सेबल करते हैं, बहुत ईजी होता है, जितना भी इसका लाइसेंस फीस क्वेश्चन में गिवन होगी वो हम टैक्सेबल कर देते हैं। तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए तो लाइसेंस फीस, ठीक है, as per government rules taxable कर देते हैं। बट अगर ये नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो मेनली हमारे exams में नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय आता है, तो नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए है तो हम ये देखते हैं कि जो हमें घर प्रोवाइड किया गया है, एम्प्लॉयर ने जो घर दिया है हमें, क्या वो एम्प्लॉयर ओन्ड था या एम्प्लॉयर ने इसको हायर करा हुआ था। अगर वो उसका एम्प्लॉयर का खुद का घर था तो हम पॉपुलेशन बेस देखते हैं, ठीक है। अगर उस जगह की पॉपुलेशन 10 लाख तक है, उस जगह की population as per the last census 10 lakh तक है, तो हम 7.5% ऑफ आरएफए सैलरी टैक्सेबल करते हैं। जितना पर प्लीज याद रखिएगा, जितने पीरियड में को आपने ये रेंट फ्री अकोमोडेशन की फैसिलिटी अवेल की है उसी पीरियड का आप 7.5% ऑफ आरएफए सैलरी करते हैं। आरएफए सैलरी में क्या क्या आता है, basic salary. RFA salary में मेनली सारे सभी तरह के टैक्सेबल अलाउंसेज वगैरह आ जाते हैं, परक्यूजिट्स नहीं आते। तो आरएफए सैलरी में बेसिक सैलरी आता है, डीए का फॉर्मिंग पार्ट आता है, plus all taxable portion of allowance, जितने भी टैक्सेबल पोर्शन ऑफ अलाउंसेज हैं वो आते हैं, बट परक्यूजिट्स नहीं आते आर एफ ए सैलरी में। यहाँ पर मैंने लिखा भी हुआ है कि आर एफ ए सैलरी में basic salary, D A forming part, all taxable allowances, bonus, commission सब कुछ आ जाता है, बट परक्यूजिट्स नहीं आते, ठीक है। तो वहाँ की पॉपुलेशन अगर नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, ठीक है, this person is not a government employ, और ये घर जो हमें प्रोवाइड किया गया है ये हमारे एम्प्लॉयर ने प्रोवाइड करा हुआ है, तो वहाँ की पॉपुलेशन बेस्ड होता है। अगर वहाँ की पॉपुलेशन ज़्यादा नहीं है, अप टू 10 लाख तक है तो 7.5 लेना है। 10 लाख से 25 लाख के बीच में अगर पॉपुलेशन है, 10 लाख अप टू 25 लाख तो, अ, 10% लेना है। 25 लाख से ज़्यादा की पॉपुलेशन है तो 15% ऑफ आरएफए सैलरी लेना है, ठीक है। बट अगर वो घर हायर्ड है, ठीक है, हम एम्प्लॉयर का खुद का नहीं था, एम्प्लॉयर ने कहीं से हायर करके हमें दे दिया है, तो उस केस में एक्चुअल हायर चार्जेस या 15% of RFA salary whichever is lower. यहाँ पर आपको एग्जामिनर कंफ्यूज करेगा कि यहाँ पर घर एम्प्लॉयर ने हायर करके दिया है बट वो आपको पॉपुलेशन देगा, ठीक है। अगर वो आपको अ, कंफ्यूज करने की कोशिश करे कि आपको पॉपुलेशन वो दे रहा है, प्लीज़ पॉपुलेशन वहाँ पर मत देखिएगा, क्योंकि पॉपुलेशन आप तभी देखते हैं if the house is owned by the employer. अगर वो घर एम्प्लॉयर का नहीं है, उसने हायर करके दिया है, तो प्लीज़ आप एक्चुअल हायर चार्जेस या 15% of R F salary whichever is lower लीजिएगा, ठीक है। अगर अकोमोडेशन हमें होटल में प्रोवाइड करा गया, अगर होटल में प्रोवाइड करा गया है तो फॉर एग्जांपल, अगर फॉर एग्जांपल हमारा ट्रांसफर हुआ और हमें 15 डेज तक के लिए होटल वगैरह प्रोवाइड किए जाते हैं, वो तो एग्जेम्प्ट होते हैं। बट अगर हमें लंबे समय के लिए घर प्रोवाइड कराया जा रहा है, ठीक है, रेंट फ्री अकोमोडेशन दी जा रही है, वो भी होटल में, तो उस केस में हम होटल चार्जेस लेते हैं, जितने भी होटल के चार्जेस हैं, या 24% ऑफ आरएफए सैलरी, ठीक है, विच एवर इज लोअर, ठीक है, यहाँ पे 24% याद रखिएगा। दूसरी केस, अगर फॉर एग्जाम्पल हमें more than one house provide किया जाता है, मान लेते हैं दो घर प्रोवाइड करा दिए जाते हैं, जनरली ये तब होता है जब ट्रांसफर होके जा रहे हैं और पुराना घर भी आप रिटेन कर रहे हैं, नया घर भी आप रिटेन कर रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, फर्स्ट 90 डेज तक, 90 डेज का मतलब फर्स्ट 3 मंथ्स तक एनी वन, ठीक है, एनी वन टैक्सेबल करते हैं, एनी वन टैक्सेबल करते हैं which has lower perquisite value, जिसकी परक्विजिट वैल्यू लोअर है, बट 90 डेज के बाद भी अगर दोनों घर प्रोवाइड किए जा रहे हैं, ठीक है, उस केस में फिर दोनों ही टैक्सेबल करते हैं, ठीक है, उस केस में आप दोनों ही टैक्सेबल कीजिएगा। अगर घर के साथ साथ फर्नीचर वगैरह भी प्रोवाइड किया गया है, ठीक है, तो यहाँ पर पर, अ, फर्नीचर की वैल्यू भी ऐड कर दीजिएगा या अलग से दिखा दीजिएगा, मतलब उसको भी टैक्सेबल करना है आपको। कितना करते हैं डिपेंड करता है ये furniture owned by the employer है या हायर्ड है। अगर ओन्ड बाय द एम्प्लॉयर है, फर्नीचर एम्प्लॉयर का खुद का था, तो 10% per annum of actual cost लेनी है, एक्चुअल कॉस्ट, डेप्रिशिएटेड वैल्यू नहीं। यहाँ पर स्टूडेंट्स गलती करते हैं, डेप्रिशिएटेड वैल्यू नहीं लेनी है प्लीज, ठीक है, एक्चुअल कॉस्ट लेनी है, जो उसकी ओरिजिनल कॉस्ट थी उसके 10% पर एनम लेनी है। और अगर हायर्ड है, अ, कोई फर्नीचर वगैरह प्रोवाइड किया गया, ठीक है, कोई अप्लायंसेज वगैरह प्रोवाइड करे गए हैं और वो हायर करके दिए गए हैं आपको, तो एक्चुअल हायर चार्जेस लेने हैं, ठीक है।
अगर ये कंसेशनल अकोमोडेशन है तो पहले तो रेंट फ्री अकोमोडेशन की तरह कैलकुलेट कर लीजिएगा, पहले तो रेंट फ्री अकोमोडेशन की तरह कैलकुलेट कर लीजिएगा, उसके बाद जितना भी इंप्लॉय से रिकवर किया जा रहा है वो माइनस कर हो जाएगा। नेक्स्ट परक्यूजिट आता है मोटर कार फैसिलिटी। अब मोटर कार फैसिलिटी में दो ऑप्शंस होते हैं कि क्या ये कार हमारे, हमें एम्प्लॉयर ने प्रोवाइड की है या फिर ये कार एम्प्लॉय की खुद की थी। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि अगर ये कार हमारे एम्प्लॉयर ने प्रोवाइड की गई है, तो अगर एम्प्लॉयर ने हमें गाड़ी, गाड़ी प्रोवाइड की गई और वो हंड्रेड परसेंट ऑफिशियल पर्पस के लिए, हंड्रेड परसेंट ऑफिशियल पर्पस के लिए है, मतलब उसमें तो हमारा कोई फायदा नहीं हुआ ना, क्योंकि गाड़ी जो दी गई है वो कंपनी ने अपने काम के लिए दी गई है, उस केस में तो उसको परक्यूजिट मत बनाइएगा, उस केस में परक्यूजिट मत बनाइएगा। बट हाँ, अगर वो हमारे पर्सनल पर्पस के लिए दी गई है तो उस केस में परक्यूजिट होगा। अब दो यहाँ पर पॉइंट्स आते हैं, क्या वो हंड्रेड परसेंट पर्सनल पर्पस के लिए दी गई है, पार्टली पर्सनल या पार्टली ऑफिशियल के लिए दी गई है। तो पर्सनल पर्पस आ गया इसलिए परक्यूजिट बन रहा है, अदरवाइज ऑफिशियल पर्पस होता तो परक्यूजिट नहीं बनता। ये बात भी समझ गए, ठीक। देखिए सिंपल सी बात है, INCOME TAX पड़ रहा है, जो हमें बेनिफिट हो रहा है उसके बेनिफिट को INCOME TAX अथॉरिटीज बोलती है कि आपका ये फायदा हो रहा है इसलिए हम टैक्सेबल कर रहे हैं इसको। तो ऑफिशियल पर्पस तो आपका फायदा नहीं हो रहा, पर्सनल पर्पस आपका फायदा हो रहा है। तो अगर वो हंड्रेड परसेंट पर्सनल है तो परक्यूजिट तो पूरा का पूरा बनेगा, जितना भी कंपनी खर्चा कर रही है, जितना भी उस गाड़ी के ऊपर खर्चा किया जा रहा है, उसकी रनिंग कॉस्ट है, उसके ड्राइवर की सैलरी वगैरह दी जा रही है, वो सारी चीज़ें उसमें ऐड हो जाती हैं। और गाड़ी की वैल्यू भी, गाड़ी की वैल्यू कैसे करते हैं आप लोग, अगर ये गाड़ी एम्प्लॉयर की खुद की थी तो आप लेते हैं ten percent per annum of original cost, ten percent per annum of original cost. अगर ये कंपनी की हायर थी तो एक्चुअल हायर चार्जेस लेते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर हंड्रेड परसेंट पर्सनल है तो ten percent per annum of actual cost लेंगे, ठीक है, अगर ये गाड़ी एम्प्लॉयर की थी, अदरवाइज हायर चार्जेस ले लेंगे। और जितने भी एक्सपेंसेस पेट्रोल डीजल वगैरह के, जितना भी फ्यूल के, ड्राइवर के, मेंटेनेंस के एक्सपेंसेस एम्प्लॉयर, अ, इनकर कर रहा है, वो सब चीज़ परक्यूजिट की वैल्यू बनती है। अगर आपसे कुछ रिकवर किया जा रहा है तो माइनस कर लीजिएगा, ठीक है। दूसरा केस आता है कि गाड़ी तो एम्प्लॉयर ने प्रोवाइड की थी बट पार्टली पर्सनल और पार्टली ऑफिशियल थी, पार्टली पर्सनल पार्टली ऑफिशियल थी, तो डिपेंड करता है ये वन पॉइंट सिक्स लीटर से अप टू वन पॉइंट सिक्स लीटर तक की, अ, इंजन कैपेसिटी है, वन पॉइंट सिक्स लीटर से ज़्यादा है। अगर ये वन पॉइंट सिक्स लीटर तक की कैपेसिटी थी, यानी कि छोटी गाड़ी है और इसके एक्सपेंसेस भी एम्प्लॉयर मीट आउट करता है, तो आप एटीन हंड्रेड पर मंथ लीजिएगा, एटीन हंड्रेड पर मंथ लीजिएगा। पार्ट ऑफ द मंथ को इग्नोर करना है, पार्ट ऑफ द मंथ को इग्नोर करना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल से लेकर आप फोर्टीन्थ ऑफ मई तक एक महीना बने, बनेगा, ठीक है। अगर फॉर एग्जांपल सिर्फ ये, अ, ट्वेंटियथ मई तक प्रोवाइड की गई थी, फिफ्टींथ अप्रैल से ट्वेंटियथ मई तक, तो फिफ्टींथ अप्रैल से फोर्टीन्थ में एक महीना बना, ठीक है। यहाँ पे डेट वाइज लेते हैं हम लोग, और ये जितना भी, अ, पाँच छः दिन आ रहे हैं एक्स्ट्रा, पंद्रह तारीख से लेकर बीस तारीख तक, इसको इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। तो अगर ये एम्प्लॉयर एक्सपेंसेस मीट आउट कर रहा है तो एटीन हंड्रेड पर मंथ, ठीक है, प्लस ड्राइवर भी प्रोवाइड करा गया तो ड्राइवर के nine hundred per month extra add कर लीजिएगा। बट अगर इसके expenses partly personal partly official थी, गाड़ी एम्प्लॉयर ने दी है बट इसके एक्सपेंसेस एम्प्लॉय मीट आउट कर रहा है, तो आप लेंगे सिक्स हंड्रेड पर मंथ। ड्राइवर भी प्रोवाइड करा गया तो थ्री, अ, नाइन हंड्रेड एक्स्ट्रा ऐड कर दीजिएगा, ठीक है। मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में अब नहीं समझा रहा हूँ, सिर्फ मैं आपको रिवाइज करा रहा हूँ कि इतना इतना अमाउंट लेते हैं। अगर ये बड़ी गाड़ी है और एम्प्लॉयर खर्चा कर रहा है तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड पर मंथ लेंगे, प्लस ड्राइवर के लिए नाइन हंड्रेड एक्स्ट्रा ऐड करेंगे, ठीक है।
अगर ये एम्प्लॉय प्रोवाइड कर रहा है, एम्प्लॉय ने एक्सपेंसेस मीट आउट करे हैं तो 900 प्लस 900 ड्राइवर के आप एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अगर एक से ज़्यादा गाड़ी प्रोवाइड की जा रही है, एक से ज़्यादा गाड़ी प्रोवाइड की जा रही है और सभी गाड़ी को बोला जा रहा है पार्टली पर्सनल पार्टली ऑफिशियल थी, तो सिर्फ आप एक कार को पार्टली पर्सनल पार्टली ऑफिशियल माने और बाकी जितनी भी गाड़ी हैं उसको 100% पर्सनल मानेंगे, ठीक है। क्योंकि आप ऐसा नहीं है कि आप ऑफिस के काम से 2-3 गाड़ियों में जाते होंगे, एक ही गाड़ी में जाते होंगे, तो एक ही गाड़ी को बोला गया पार्टली पर्सनल पार्टली ऑफिशियल और बाकी जितनी भी एम्प्लॉयर ने कहा था कि पार्टली है बट income tax कहता है कि सिर्फ एक कार को पार्टली मानेंगे, बाकी सभी गाड़ियों को 100% पर्सनल मानेंगे। नेक्स्ट पॉइंट आता है कार ओन्ड बाय एम्प्लॉय। अगर एम्प्लॉय की खुद की गाड़ी है, ठीक है, अगर एम्प्लॉय की खुद की गाड़ी है और वो 100% पर्सनल यूज होता है, देखो अब यहाँ पर क्या फायदा हो रहा है एम्प्लॉय को, गाड़ी तो उसकी खुद की है, फायदा क्या हो रहा है, अगर कंपनी इसके फ्यूल के एक्सपेंसेस, इसके ड्राइवर के एक्सपेंसेस अगर आपको मीट आउट करके देती है तो वो परक्विजिट बन जाएगा। तो अगर 100% पर्सनल है तो जितना भी एक्सपेंसेस एम्प्लॉयर मीट आउट कर रहा है वो परक्विजिट बन जाएगा। अगर आपसे कुछ रिकवर किया जा रहा है तो माइनस कर लीजिएगा। बट अगर एम्प्लॉय की खुद की गाड़ी है और पार्टली यूज्ड हो रही है, ठीक है, एम्प्लॉय की खुद की गाड़ी है और पार्टली यूज हो रही है, तो जितना भी खर्चा एम्प्लॉयर मीट आउट कर रहा है उसमें से माइनस कीजिएगा ये 1800। अगर छोटी गाड़ी है तो 1800 माइनस कीजिएगा पर मंथ के, बड़ी गाड़ी है तो 2400 पर मंथ माइनस कीजिएगा, ठीक है। बट साथ साथ अगर ड्राइवर भी है तो क्या माइनस करेंगे, 1800 भी माइनस करेंगे, 900 पर मंथ ड्राइवर का भी माइनस करेंगे। बड़ी गाड़ी है तो 2400 पर मंथ भी माइनस करेंगे और 900 भी माइनस करेंगे, ठीक है। अगर यहाँ पर एम्प्लॉयर कहता है नहीं सर मुझे तो ज़्यादा माइनस कराना है क्योंकि मेरी तो मैक्सिमम गाड़ी ये ऑफिशियल यूज़ हो रही थी, मेरे पर्सनल यूज़ नहीं हो रही थी, तो अगर यहाँ पर एम्प्लॉयर अगर उसको, अ, डॉक्यूमेंट्स मेंटेन वगैरह करवाता है, उसको प्रिस्क्राइब करता है कि आपने लॉग बुक मेंटेन वगैरह करी थी, ठीक है, सारे डॉक्यूमेंट्स मेंटेन किए थे, जर्नी जितनी भी अंडरटेकन की थी, तो आप वो हायर अमाउंट भी माइनस करा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट परक्विजिट होता है डोमेस्टिक सर्वेंट। तो डोमेस्टिक सर्वेंट अगर प्रोवाइड किया गया, और ये प्लीज़ याद कर लीजिएगा, डोमेस्टिक सर्वेंट सिर्फ स्पेसिफाइड एम्प्लॉय के हाथों में टैक्सेबल होता है, नॉन स्पेसिफाइड के हाथों में टैक्सेबल नहीं होता। डोमेस्टिक सर्वेंट हो गया, गैस इलेक्ट्रिसिटी, वाटर इलेक्ट्रिसिटी हो गया, एजुकेशन फैसिलिटी हो गया, ठीक है, ये सारे परक्विजिट्स सिर्फ स्पेसिफाइड एम्प्लॉय के हाथों में टैक्सेबल होते हैं, नॉन स्पेसिफाइड के हाथों में टैक्सेबल नहीं होते। बट मेनली ज़्यादातर एम्प्लॉय स्पेसिफाइड ही होते हैं, पचास हज़ार से तो ज़्यादा की सैलरी होती है ना मेनली। तो स्पेसिफाइड एम्प्लॉय याद आता है? आप अभी वीडियो को पॉज कर सकते हैं, जल्दी से आप स्पेसिफाइड एम्प्लॉय पढ़ाइए, एक मिनट लीजिए और स्पेसिफाइड एम्प्लॉय पढ़ाइए अभी से, ठीक है, थोड़ा ब्रेक भी हो जाएगा बीच में। Okay, domestic servant, domestic servant का ऊपर जितना भी खर्चा कंपनी कर रही है वो परक्विजिट बन जाएगा, आपसे कुछ रिकवर किया जा रहा है तो माइनस कर देंगे। गैस, इलेक्ट्रिसिटी या वाटर, जितना भी खर्चा एम्प्लॉयर करता है, या तो उसकी प्रोडक्शन कॉस्ट होगी या उसकी परचेज कॉस्ट होगी, जितना भी खर्चा एम्प्लॉयर करता है वो आपका परक्विजिट वैल्यू बन जाएगा। अगर आपसे कुछ रिकवर किया जा रहा है तो माइनस हो जाएगा। एजुकेशन फैसिलिटी, अगर एजुकेशन फैसिलिटी इंपॉर्टेंट है, अगर एजुकेशन प्रोवाइड की जा रही है खुद एम्प्लॉय को, ठीक है, कितना भी खर्चा किया जा रहा है बट एम्प्लॉय के ऊपर अगर सिर्फ एजुकेशन फैसिलिटी का पैसा खर्च हो रहा है वो परक्विजिट नहीं होता। वो हम मानते हैं कि कंपनी अपने डेवलपमेंट के लेकर आ रही है, अपने बेनिफिट के लेकर आ रही है, तो एम्प्लॉय को बेनिफिट हो रहा है इनडायरेक्टली या डायरेक्टली, बट हम उसको परक्विजिट नहीं मानते। बट हाँ, उसके फैमिली मेंबर को अगर एजुकेशन प्रोवाइड की जाए तब परक्विजिट मानते हैं।
अगर किड्स के अलावा मान लेते हैं उसके स्पाउस को, ब्रदर या सिस्टर को, अगर उनको एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी तो पूरा का पूरा परक्विजिट मानेंगे, ऑब्वियसली जितना अमाउंट रिकवर किया जा रहा है वो माइनस कर लेंगे। बट अगर उसके बच्चे के लिए एजुकेशन प्रोवाइड की जा रही है, ठीक है, बच्चों के लिए अगर एजुकेशन प्रोवाइड की जा रही है तो अगर उसकी वैल्यू वन थाउजेंड रुपीज़ तक है तो एग्जेम्प्ट कर देंगे, अगर वन थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा है तो फुली टैक्सेबल कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर दो पॉइंट ऑफ व्यू है सर, वन थाउजेंड माइनस करने के बाद टैक्सेबल करें या पूरा टैक्सेबल करें, दोनों ही ठीक है, ठीक है, दोनों ही ठीक है। अगर वन थाउजेंड तक की वैल्यू है तो छोड़ दीजिए, वन थाउजेंड से ज़्यादा है तो या तो आप फुली टैक्सेबल कर दीजिए या इन एक्सेस ऑफ वन थाउजेंड कर दीजिए, दोनों ही ठीक है, ठीक है। अगर एम्प्लॉयर का खुद का इंस्टीट्यूशन है तो सिमिलर इंस्टीट्यूशन की कॉस्ट लेते हैं आप लोग। स्वेट इक्विटी शेयर्स अगर प्रोवाइड किए जाते हैं तो फेयर मार्केट वैल्यू देखते हैं कि जब ये शेयर्स हम एक्सरसाइज कर रहे हैं उसकी फेयर मार्केट वैल्यू क्या थी और माइनस जितना हमसे रिकवर किया जा रहा है वो माइनस कर देंगे, ठीक है। और सिर्फ एलिजिबल स्टार्टअप्स के केस में, एलिजिबल स्टार्टअप्स के केस में इसको हम अभी टैक्सेबल नहीं करते हैं, उसको डिफर कर दिया जाता है। ये बात आप जानते हैं, एलिजिबल स्टार्टअप की बातें आप जानते हैं कि इनके, इसके केस में इस साल की वो इनकम तो बनेगी पर उसके ऊपर टैक्स हम डेफर कर देते हैं। कब तक डेफर कर देते हैं सर? अगले 48 मंथ्स तक, 4 साल तक डेफर कर देते हैं, या फिर अगर एम्प्लॉय ने रिजाइन कर दिया वहाँ तक डेफर कर देते हैं, या फिर अगर एम्प्लॉयज़ ने शेयर्स बेच दिए वहाँ तक, which ever इन तीनों डेट्स में which ever is जो अर्लियर होती है वहाँ तक डेफर कर देते हैं। इंटरेस्ट फ्री और कंसेशनल लोन, ये क्या होता है कि हमें एम्प्लॉयर से लोन मिला, ठीक है, एम्प्लॉयर से हमने लोन लिया और वो बहुत कम रेट पर मिला या फिर फ्री, इंटरेस्ट फ्री था वो, तो उस केस में अगर ये ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ तक का लोन है, मतलब इन एग्रीगेट पूरे साल में बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा का आपने लोन नहीं लिया, ऐसा नहीं कि आपने पंद्रह पंद्रह हज़ार के दस लोन ले लिए, नहीं, ऐसा नहीं, इन एग्रीगेट देखते हैं। तो अगर ये बीस हज़ार रुपये तक का लोन है, याद रख, आ गया बीस हज़ार वाली बात है, अगर ये बीस हज़ार तक का लोन है तो छोड़ दीजिएगा, फिर टैक्सेबल मत कीजिए। बीस हज़ार से ज़्यादा है फिर तो आप पूरा अमाउंट टैक्सेबल कीजिए। कितना, जितना आपने इंटरेस्ट सेव किया, जितना इंटरेस्ट सेव किया। इंटरेस्ट सेव कैसे पता चलता है कि बैंक इस, इसका कितना इंटरेस्ट चार्ज करता और माइनस जितना एम्प्लॉयर चार्ज कर रहा है हमसे, तो जितना हमने इंटरेस्ट सेव किया वो वैल्यू टैक्सेबल हो जाती है। अब बैंक कौन सा लेना है, सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ एसबीआई बैंक। वैसे तो डायरेक्ट आपका क्वेश्चन में सिर्फ बैंक रेट गिवन होगा, बट अगर मैं थोड़ा सा और डिटेल में जाता हूँ तो सिर्फ आपको एसबीआई के रेट लेने होते हैं। और एसबीआई के रेट कौन से, ठीक है, उस सिमिलर लोन के, अगर फॉर एग्जांपल ये व्हीकल लोन था तो व्हीकल लोन के रेट, अगर ये होम लोन था तो होम लोन के रेट, वो भी किस दिन के रेट लेने होते हैं, जिस साल लोन लिया गया था उसका उस प्रीवियस ईयर का फर्स्ट डे, उस, उस प्रीवियस ईयर का फर्स्ट अप्रैल का एसबीआई का रेट क्या चल रहा था। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि अगर लोन लिया गया है एम्प्लॉयर से for medical treatment of specified disease like tuberculosis, cancer, H I V etcetera, तो उस केसेस में ये लोन का अमाउंट, जो इंटरेस्ट का अमाउंट है वो एग्जेम्प्ट रहेगा, ठीक है, फॉर स्पेसिफाइड डिजीज एग्जेम्प्ट रहेगा। जब तक एग्जेम्प्ट रहेगा जब तक आपको ये पैसे हेल्थ इंश्योरेंस अगर था तो अगर इंश्योरेंस कंपनी से नहीं मिलते तब तक एग्जेम्प्ट है। जब ये इंश्योरेंस कंपनी से पैसा रिसीव हो जाएगा उसके बाद ये टैक्सेबल हो जाएगा। Because अगर मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए आपने पैसा लिया था एम्प्लॉयर से, बट अगर बाद में आपको हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी ने आपको ये पैसा दे दिया है तो आप ये पैसा एम्प्लॉयर को वापस कर दीजिए। अगर आपने तभी के तभी कर दिया तो परक्विजिट नहीं बनाएंगे, बट अगर उसके बाद भी आप वो पैसा यूज़ कर रहे हैं तब वो परक्विजिट बन जाता है, ठीक है।
गिफ्ट्स फ्रॉम एम्प्लॉयर, जितने भी हमें गिफ्ट्स मिलते हैं अगर वो कैश गिफ्ट है तो cash gift is like bonus, वो तो फुली टैक्सेबल कर दीजिएगा। बट अगर वो गिफ्ट्स इन काइंड हैं, ठीक है, फॉर एग्जांपल उन, अ, एम्प्लॉयर ने हमें वॉच दे दिया, मोबाइल फ़ोन दे दिया या कुछ भी ऐसा गिफ्ट दे दिया है, तो उस केस में अगर उसकी एग्रीगेट वैल्यू 5000 रुपीज़ तक है, पूरा जितने भी गिफ्ट्स मिले आपको प्रीवियस ईयर में, अगर उसकी एग्रीगेट वैल्यू 5000 रुपीज़ तक है तो एग्जेम्प्ट हो जाएगा, टैक्सेबल मत कीजिएगा। 5000 से एक्सीड कर जाती है एग्रीगेट वैल्यू तब टैक्सेबल हो जाएगा। यहाँ पर भी दो पॉइंट ऑफ व्यू हैं, या तो पूरा का पूरा अमाउंट टैक्सेबल कर दीजिएगा या फिर in excess of 5000 taxable कीजिएगा, दोनों ही ठीक हैं। यूज ऑफ मूवेबल असेट्स, यहाँ पर यह भी इंपॉर्टेंट परक्विजिट्स है जो अक्सर आता रहता है एग्जाम में। अगर आप एम्प्लॉयर का कोई भी असेट यूज करते हैं, सिर्फ यूज, टेम्परेरी आप यूज कर रहे हैं, जब ये कंपनी छोड़ेंगे तो वापस कर देंगे इसका, यानी कि उसने आपको ट्रांसफर नहीं कर दिया वो असेट, सिर्फ आपने यूज करने के लिए इसको लिया है। अगर वो लैपटॉप्स या कंप्यूटर्स हैं तो इसके लिए प्लीज़ परक्विजिट मत बनाइएगा। लैपटॉप और कंप्यूटर के लिए परक्विजिट नहीं बनेगा, चाहे उसको आप घर में यूज़ कर रहे हैं, आपका फैमिली मेम्बर भी यूज़ कर रहा है तो भी आप परक्विजिट मत बनाइएगा, बिकॉज लैपटॉप और कंप्यूटर इसलिए देता है एम्प्लॉयर जिससे वो आपसे घर से भी कुछ काम करा सके, और आजकल तो वर्क फ्रॉम होम है। बट अगर वो आपको दूसरे असेट्स दे देता है, दूसरे असेट्स लाइक अगर एसी दे दिया, रेफ्रिजरेटर दे दिया, या कोई भी दूसरे असेट्स दे दिए, तो उस केस में वो परक्विजिट बनता है। अगर ये एम्प्लॉयर का खुद का ओन था तो 10% per annum of actual cost, original cost का 10% पर एनम लीजिएगा, ठीक है। अगर 6 दिन के लिए यूज़, अ, 6 महीने के लिए यूज़ किया, 7 महीने के लिए यूज़ किया, तो अकॉर्डिंगली 7 मंथ्स या से-, अ, 6 मंथ्स के लिए कीजिएगा। 10% पर एनम लिखा हुआ है। अगर ये एम्प्लॉयर का हायर था, एम्प्लॉयर ने कहीं से हायर करके आपको दिया है, तो उस केस में एक्चुअल हायर चार्जेस लेने हैं आपको, ठीक है। जितना भी अमाउंट एम्प्लॉय से रिकवर किया जाता है वो ऑब्वियसली माइनस करेंगे आप। नेक्स्ट होता है transfer of movable assets. Transfer of movable assets का मतलब होता है कि अगर उन्होंने अपना असेट एम्प्लॉय को बेच दिया है, ठीक है, बहुत कम पैसे लिए एम्प्लॉय से और वो असेट बेच दिया। सर अगर कंप्यूटर ट्रांसफर कर दिया हो, हाँ तो भी परक्विजिट आएगा। यहाँ पर कंप्यूटर यूज करने के लिए नहीं है, अगर कंप्यूटर या लैपटॉप यूज करने के लिए होगा तो परक्विजिट नहीं बनेगा, बट इन केस अगर उसने वो ट्रांसफर कर दिया एम्प्लॉयर ने, आपको दे दिया, तो उस केस में परक्विजिट बन जाता है। अब डिपेंड करता है कि इस समय उसकी डेप्रिशिएटेड वैल्यू क्या थी, तो आपको जो भी असेट मिला है उसकी डेप्रिशिएटेड वैल्यू निकालनी पड़ेगी और माइनस जितना आपसे पैसा रिकवर किया जा रहा है एम्प्लॉय से वो माइनस कर दीजिएगा। डेप्रिशिएटेड वैल्यू कैसे निकालेंगे? अगर वो कंप्यूटर्स, मोबाइल फोन या स्टोरेज डिवाइस दी है तो 50% रिटर्न डाउन वैल्यू का डेप्रिसिएशन का रेट लगेगा, 50% डब्ल्यू डी वी मेथड से। कार्स दी गई हैं तो 20% डब्ल्यू डी वी मेथड से। आई बिलीव ये आपको याद होगी परसेंटेज, याद नहीं है तो प्लीज़ याद कर लीजिएगा। अगर computers, mobile phone, storage facility, sir computers के ऊपर तो 40% रेट था, अरे वो PGBP में रेट है 40% के, ये यहाँ पर हम कौन से रेट्स यूज कर रहे हैं? For the purpose of calculating the value of perquisite. हम परक्विजिट की वैल्यू कंप्यूट करने के लिए रेट यूज कर रहे हैं। तो कंप्यूटर्स, मोबाइल फोन या स्टोरेज डिवाइस दिया गया तो 50% रिटर्न ऑन वैल्यू से आप डेप्रिशिएट करते रहिएगा, जितना भी साल होंगे उस हिसाब से 50% आता रहेगा। सिर्फ कंप्लीटेड ईयर्स लेने हैं आपको, ठीक है, पार्ट ऑफ द ईयर को इग्नोर करना है, ठीक है। तो जितने भी साल कंपनी के पास था कंप्लीटेड ईयर्स लीजिएगा।
कार्स के लिए 20% रिटर्न ऑन वैल्यू मेथड है, बट अगर उन्होंने अदर असेट्स ट्रांसफर करे, फॉर एग्जांपल उन लोगों ने टीवी आपको ट्रांसफर कर दिया, या फिर अगर, अ, कोई भी दूसरे असेट आपको ट्रांसफर कर दिया अदर देन कंप्यूटर्स या कार्स, तो उस केस में 10% एस एल एम मेथड लगाइएगा। ठीक, कंप्लीट ईयर्स लेने हैं। फॉर एग्जाम्पल जब से कंपनी ने इसको यूज़ करना शुरू किया था, जब से कंपनी ने आपको यूज़ करना शुरू किया था और जब तक वो आपको ट्रांसफर किया गया उसके नंबर ऑफ ईयर्स देखिएगा। अगर पार्ट ऑफ द ईयर आ रहा है तो इग्नोर कर दीजिएगा, सिर्फ कंप्लीटेड ईयर्स देखिएगा। और उसका 50% कंप्यूटर्स के केस में, 20% कार्स के केस में डब्ल्यू डी वी मेथड, बट बाकी अदर एसेट्स ट्रांसफर किए गए तो 10% एस एल एम मेथड लगा दीजिएगा। Medical facilities, again this is important. Medical facilities अगर दी जाती हैं, देखिए अगर एम्प्लॉयर मेडिकल फैसिलिटी देता है एम्प्लॉय के लिए या एम्प्लॉय के फैमिली मेंबर्स के लिए, तो उस केस में फैमिली मेंबर्स में कौन आता है? स्पाउस, उसके चिल्ड्रन, ठीक है, पेरेंट्स या ब्रदर एंड सिस्टर अगर वो डिपेंडेंट हैं तो सिर्फ इतने ही लोग आते हैं। इसके अलावा अगर किसी और के लिए दिया गया तो टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है, अगर इन लोगों का ट्रीटमेंट, जो मैंने फैमिली मेंबर्स का नाम लिया है, अगर इनका ट्रीटमेंट गवर्नमेंट हॉस्पिटल में होता है फुली एग्जेम्प्ट। अगर एम्प्लॉयर के खुद के हॉस्पिटल में होता है तो भी फुली एग्जेम्प्ट हो जाएगा। बट अगर किसी दूसरे हॉस्पिटल में होता है which is not a government hospital, which is not an employer hospital, but that that hospital is prescribed by या specified by income tax authorities, commissioner of income tax ने उसको स्पेसिफाइड किया है फॉर स्पेसिफाइड डिजीज, वो भी सिर्फ स्पेसिफाइड डिजीज के लिए तभी एग्जेम्प्ट होगा। ठीक है, अगर कहीं और ट्रीटमेंट हो रहा है, लेट्स से किसी क्लिनिक पे ट्रीटमेंट हुआ और कंपनी इसके पैसे रीइंबर्स करती है तो फुली टैक्सेबल कीजिएगा। ठीक है, अक्सर एग्जाम में कैसे आता है कि मेडिकल फैसिलिटीज के अमाउंट इतना रीइंबर्स करा गया, अब वहां पर ये नहीं लिखा होता कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल, एम्प्लॉयर का हॉस्पिटल या specified disease and approved hospital, ये सब नहीं लिखा होता, तो फिर उस केस में उसको फुली टैक्सेबल कीजिएगा। तो अगर एम्प्लॉयर ने हमें 10,000 की रीइंबर्समेंट की है और ये सब नहीं लिखा हुआ, प्लीज उसको फुली टैक्सेबल कीजिएगा। अगर ट्रीटमेंट आउटसाइड इंडिया होता है, अगर ट्रीटमेंट आउटसाइड इंडिया होता है तो जितना भी ट्रीटमेंट का पैसा एम्प्लॉयर ने खर्च किया है और जितना स्टे का पैसा वहां पर खर्च किया है, अप टू आरबीआई लिमिट एग्जेम्प्ट होता है। स्टे किसका होगा? पेशेंट का स्टे प्लस एक अटेंडेंट अलाउड है, एक से ज़्यादा अटेंडेंट अलाउड नहीं है। अगर एक से ज़्यादा के पैसे दिए गए हैं तो उस केस में बाकी लोगों के तो फुल, वो फुली टैक्सेबल कर देंगे आप, सिर्फ एक अटेंडेंट तक के पैसे आप एग्जेम्प्ट कर सकते हैं। ट्रीटमेंट और स्टे के पैसे अप टू आरबीआई लिमिट तक, बट ट्रैवलिंग के पैसे, for example outside India, let's say New Zealand में इलाज हुआ है, तो जो ट्रैवलिंग का पैसा था क्या वो टैक्सेबल करेंगे या नहीं करेंगे, वो डिपेंड करता है एम्प्लॉय की जीटीआई पर। अगर एम्प्लॉय की जीटीआई 2 लाख रुपीस तक है तो ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस पूरे एग्जेम्प्ट हो जाएंगे। अगर एम्प्लॉय की जीटीआई 2 लाख रुपीस से ज़्यादा है तो ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस फुली टैक्सेबल हो जाएंगे। प्लीज़ ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस पर आरबीआई की लिमिट मत लगाइएगा, यहाँ पर फिर एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करेगा, तो ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस की भी आरबीआई की लिमिट दे देगा, उसको मत लीजिएगा। सिर्फ स्टे के लिए और ट्रीटमेंट के लिए आप ये लिमिट ले सकते हैं। फैमिली में कौन-कौन आता है? सेल्फ, स्पाउस और चिल्ड्रन, और पेरेंट्स हैं तो डिपेंडेंट होने चाहिए, सिबलिंग्स मतलब ब्रदर और सिस्टर्स डिपेंडेंट होने चाहिए। इसके अलावा किसी का ट्रीटमेंट हो रहा है टैक्सेबल कर दीजिएगा। Father in law, mother in law या जो लोग इस, अ, डेफिनेशन में नहीं आते उनके लिए तो फुली टैक्सेबल हो जाएगा, चाहे वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो, एम्प्लॉयर का हॉस्पिटल हो या कैसा भी हो।
ठीक है। कुछ परक्यूजिट्स फुली एग्जेम्प्ट रहते हैं, कुछ परक्यूजिट्स फुली एग्जेम्प्ट रहते हैं, जैसे अगर टेलीफोन या कंप्यूटर की फैसिलिटी, कंप्यूटर की फैसिलिटी अभी मैंने देख, बताया था आपको, कंप्यूटर यूज़ करने के लिए दे दिया गया फुली एग्जेम्प्ट, टेलीफोन यूज़ करने के लिए दिया गया फुली एग्जेम्प्ट है, टेलीफोन का बिल सर कंपनी देती है फुली एग्जेम्प्ट है। हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए अकोमोडेशन एग्जेम्प्ट है। जो इंडियन सिटीजन है, इंडियन सिटीजन है बट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनको आउटसाइड भेजा हुआ है, ठीक है, आउटसाइड इंडिया भेजा हुआ है, तो उनको जो भी परक्यूजिट्स या अलाउंसेस मिलते हैं that is called foreign perquisites या फॉरेन अलाउंसेस, वो एग्जेम्प्ट होते हैं, उनके लिए सिर्फ बेसिक सैलरी टैक्सेबल करेंगे। होम एंड ऑफिस के लिए ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी एग्जेम्प्ट होती है अगर कैब प्रोवाइड की जा रही है, ठीक है, कैब प्रोवाइड की जा रही है अगर, तो कैब फैसिलिटी इज एग्जेम्प्ट, ठीक है। Education facility to employees exempt, employee को अगर मैंने बताया था कि एम्प्लॉय को अगर कोई कोर्स करा, एम्प्लॉय के बच्चों को नहीं, एम्प्लॉय के फैमिली मेंबर्स को नहीं, एम्प्लॉय के लिए अगर कोई भी कोर्स कराया जा रहा है तो फ्री है। Health insurance premium, health insurance premium company, life insurance नहीं, लाइफ इंश्योरेंस को फुली टैक्सेबल कीजिएगा, हेल्थ इंश्योरेंस एम्प्लॉय की या फिर उसके फैमिली मेंबर्स की, ठीक है, एग्जेम्प्ट रहेगी। फैमिली मेंबर्स की भी एग्जेम्प्ट है, प्लीज़ वहाँ पे गलती मत करिएगा एग्जाम में कि आप एम्प्लॉय की एग्जेम्प्ट कर दें, फैमिली मेंबर्स की टैक्सेबल कर दें। Health insurance allowed, health insurance बोलें, मेडिकल इंश्योरेंस बोलें, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस बोलें, एक ही बात है, ये अलाउड होते हैं। लाइफ इंश्योरेंस टैक्सेबल होता है। Recreational facility for employees, employees को कहीं घुमाने ले, ले गए, एक दिन की ट्रिप पे, दो दिन की ट्रिप पे ले गए, वो सब एग्जेम्प्ट होता है। और साथ साथ रिफ्रेशमेंट्स एग्जेम्प्ट होता है, रिफ्रेशमेंट एग्जेम्प्ट होता है। मील फैसिलिटी, मील टैक्सेबल होती है in excess of fifty rupees, fifty rupees तक एग्जेम्प्ट है, फिफ्टी रुपीज़ से एक्स्ट्रा टैक्सेबल कर देंगे, ठीक है। Accommodation provided in remote area या एट माइनिंग साइट और ऑनशोर ऑयल एक्सप्लोरेशन साइट भी एग्जेम्प्ट रहेगा। नेक्स्ट आते हैं रिटायरमेंट बेनिफिट पर, बट रिटायरमेंट बेनिफिट से आने से पहले मैं कुछ आपके साथ कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करना चाहूँगा। आप आ जाइएगा अपनी इस फाइल पर। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर इले-, इलेवन, ठीक है, टेन तक अभी हमने लास्ट चैप्टर तक किए थे। Mister X is employed in ABC limited, getting basic salary of twenty thousand per month. Basic salary fully taxable कीजिएगा। DNS allowance seven thousand per month, seven thousand per month fully taxable कीजिएगा, ठीक है। बट देख लीजिएगा कि क्वेश्चन में कहीं ऐसा तो नहीं है कि employee during the year retire हो रहा है या ड्यूरिंग द ईयर वो जॉब छोड़ रहा है, तो उतने ही मंथ्स की आप लीजिएगा जितने मंथ्स की उसको बेसिक सैलरी, जितना एक्चुअली उसने वहाँ पर काम किया है। Twenty thousand rupees per month fully taxable, seven thousand fully taxable, half of the DNS allowance forms retirement benefit. ये हम आरबीएस सैलरी वगैरह के लिए लेते, लेते हैं कि कितना, या आरएफए सैलरी के लिए कितना फॉर्मिंग पार्ट है, बट अभी तो सेवन थाउजेंड फुली टैक्सेबल करेंगे। Employer has paid bonus of five hundred per month, bonus fully taxable होता है। कमीशन फुली टैक्सेबल होती है, कमीशन किसी भी तरह की हो वो फुली टैक्सेबल होती है, चाहे वो फिक्स्ड हो अमाउंट में, चाहे फिक्स्ड हो परसेंटेज में, फुली टैक्सेबल होती है। और साथ साथ जब आप आरबीएस सैलरी निकालते हैं, रिटायरमेंट बेनिफिट सैलरी निकालते हैं जैसे एचआरए वगैरह के लिए, तो फिर आप ये कमीशन भी लेते हैं जो फिक्स्ड परसेंटेज होती है on turnover, fixed percentage on turnover. तो ट्वेंटी लाख रुपीज़ का वन परसेंट मिला, टैक्सेबल कीजिएगा। और अगर आपको एचआरए वगैरह भी मिल रहा है, जब आपको आरबीएस सैलरी निकालनी पड़ेगी तो आप उसको भी पार्ट बनाइएगा।
The employer paid him house rent allowance of six thousand per month. देखिए सिक्स थाउजेंड पर मंथ का हाउस रेंट अलाउंस मिला है, क्या फुली टैक्सेबल होगा? अगर आप न्यू स्कीम के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो फुली टैक्सेबल होगा, बट अगर आप रेगुलर स्कीम नॉर्मल स्कीम के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो H R A fully taxable मत कीजिएगा। उसमें से तीन पॉइंट मैंने जो डिस्कस किए थे अभी थोड़ी देर पहले, उसमें से वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर सेवन थाउजेंड रुपीज़ का रेंट भी पे हो रहा है, यानी कि एग्जेम्प्ट होने वाला है। कहाँ पर? आगरा में, ठीक है। दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई होता तो फिफ्टी परसेंट लेते, बाकी के लिए forty percent of R B S salary लेते हैं, आपको पता है। तो इस केस में क्या क्या करेंगे, बेसिक सैलरी मिली है फुली टैक्सेबल, ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है कि यहाँ पर कि एम्प्लॉय ने जल्दी वो जॉब छोड़ दी या बीच में वो रिटायर वगैरह हो गया, तो पूरे बारह महीने की हम लोग लेंगे। Basic salary fully taxable, D A fully taxable, bonus fully taxable, commission fully taxable. अब एच आर ए के लिए हम फुली टैक्सेबल नहीं करेंगे, लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग। तो आप लीस्ट पहले देखिएगा कितना हमें एच आर ए मिला है और लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग आप कैलकुलेट करिएगा, ठीक है। और याद रखिए एच आर ए की कैलकुलेशन में यहाँ पर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ड्यूरिंग द ईयर कोई भी एच आर ए का कंपोनेंट चेंज नहीं हुआ है। फॉर एग्जाम्पल अगर एच आर ए का अमाउंट चेंज किया होता, या फिर अगर बेसिक सैलरी चेंज की गई होती, या फिर रेंट पेड चेंज किया गया होता, या फिर प्लेस ऑफ रेंट जहां पर आप रेंट पे करते हो वो प्लेस चेंज किया गया होता, तो आपको एच आर ए की कंप्यूटेशन भी अकॉर्डिंगली करनी पड़ेगी। फिर स्प्लिट करना पड़ता है आपको कि for example basic salary change हो गई पाँच महीने के बाद, तो प्लीज़ एच आर ए की कैलकुलेशन पाँच महीने के लिए सेपरेट करें और बाकी के बाद के पीरियड के लिए सेपरेट करना पड़ेगा। आई बिलीव ये भी आपको याद आ गया होगा, ठीक है। तो हाउस रेंट अलाउंस को लीस्ट द फॉलोइंग आप एग्जेम्प्ट कर देंगे, ये क्वेश्चन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कहता है Mister X is employed with A B limited on monthly salary of twenty five thousand per month, ठीक है। Twenty five thousand rupees basic salary fully taxable होगी। Entertainment allowance and commission one thousand per month each. Entertainment allowance आपको पता है फुली टैक्सेबल होता है। क्या इसकी हमें डिडक्शन भी मिलती है? अगर ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय होंगे बाद में डिडक्शन मिलेगी। अभी तो हम फुली टैक्सेबल करेंगे whether this person is a government employee या नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय। अभी फुली टैक्सेबल कीजिएगा, जब बाद में आप ग्रॉस सैलरी निकाल लेंगे उसके बाद आप डिडक्शन दे सकते हैं एंटरटेनमेंट अलाउंस की गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए। बट यहाँ पर this person is not a government employee, साफ साफ लिखा हुआ है ए बी लिमिटेड में वो काम कर रहे थे, तो entertainment allowance fully taxable, commission fully taxable. अच्छा, क्या आरबीएस सैलरी के लिए जो कमीशन हम लेते हैं वो यहाँ पर ले पाएंगे? The answer is no, no, because ये फिक्स्ड परसेंटेज ऑन टर्नओवर नहीं है, ये फिक्स्ड अमाउंट में है, परसेंटेज में नहीं है, ठीक है। बट कमीशन तो फुली टैक्सेबल तो रहेगा, सिर्फ वो रिटायरमेंट बेनिफिट सैलरी वगैरह के लिए कंप्यूट नहीं करेंगे इस कमीशन को। A company owned accommodation is provided to him in Delhi. अब देखिए कंपनी ओन्ड अकोमोडेशन है, अगर ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते तो लाइसेंस फीस लेते, बट अगर ये नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है यहाँ पर तो कंपनी का ओन्ड घर है दिल्ली में। अब या तो दिल्ली की पॉपुलेशन हमें गिवन होगी, बट हमें पता है कि दिल्ली हाईली पॉपुलेटेड है, तो इस केस पे कितना लेना है हमें, fifteen percent of R F A salary. तो हम आर एफ ए सैलरी में क्या लेते हैं, basic salary, D A forming part plus all type of bonuses, all type of commission plus all taxable allowances, perquisites नहीं लेते। Furniture costing rupees two lakh forty thousand was provided on one eight twenty twenty. अब ध्यान दीजिएगा वन एट अगस्त से प्रोवाइड किया गया है, तो two lakh forty thousand rupees का फर्नीचर भी प्रोवाइड करा गया था। हमें पता है इसका टेन परसेंट पर एनम इसकी वैल्यू बना देते हैं, ट्वेंटी फोर थाउजेंड आएगी, बट प्लीज़ उसको अगस्त से कैलकुलेट करिएगा, ठीक है, पूरे साल का नहीं आएगा, अगस्त ऑनवर्ड्स आएगा। पर्सनल लोन लिया गया है पाँच लाख का वन सेवन ट्वेंटी ट्वेंटी को, on which it charges interest of six point seven five percent, entire loan is outstanding, S B I rate है twelve point seven five percent. S B I का रेट ट्वेल्व पॉइंट सेवन फाइव था, कंपनी हमसे चार्ज कर रही है सिक्स पॉइंट सेवन फाइव, तो कितना सेव कर रहे हैं हम लोग, twelve point seven five minus six point seven five, मतलब सिक्स परसेंट हमारा परक्विजिट बनेगा। फाइव लाख के ऊपर सिक्स परसेंट निकाल लीजिएगा, but one seven twenty twenty को लोन लिया गया था, उसके बाद पूरा आउटस्टैंडिंग है, तो प्लीज़ जुलाई के ऑनवर्ड्स ही, यानी कि, अ, अप्रैल मई जून तीन महीने का नहीं आएगा, नाइन मंथ्स का परक्विजिट बन जाएगा। His son is allowed to use a motorcycle belonging to the company. अब देखो यूज ऑफ असेट आ रहा है, अगर ये कंप्यूटर वगैरह होता, लैपटॉप होता तो छोड़ देते, बट यहाँ पर मोटरसाइकिल है तो हम इसको टैक्सेबल कर देंगे। The company has purchase this motorcycle for rupees sixty thousand on one five two thousand seventeen. तो ये यूज़ कर रहा है इनका बेटा, तो sixty thousand rupees, sixty thousand rupees का टेन परसेंट आप वैल्यू ऑफ परक्विजिट बना देंगे, सिक्सटी थाउजेंड का टेन परसेंट पर एनम, ठीक है, यूज़ है। The motorcycle was finally sold to him on one eight twenty twenty for thirty thousand rupees. देखिए यहाँ पर एक अच्छा पॉइंट दे दिया गया, पहले तो वो यूज़ कर रहा था, पहले तो वो यूज़ कर रहा था, बाद में उसने उसको परचेज भी कर लिया। तो कितने दिन यूज़ आया? यूज़ आया अप्रैल, मई, जून और जुलाई तक, क्योंकि अगस्त में परचेस कर लिया। तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, यानी कि चार महीने का तो यूज़ का परक्विजिट निकालिएगा टेन परसेंट पर एनम, और फिर अगस्त में हमने परचेस कर लिया कितने में, थर्टी थाउजेंड रुपीज़ में। तो अब क्या करेंगे, सबसे पहले देखेंगे कि इस मोटरसाइकिल की डेप्रिशिएटेड वैल्यू कितनी है। कैसे करे-, करेंगे, तो वन फाइव टू थाउजेंड सेवनटीन से लेकर ये कंपनी ने परचेस किया था और हमने कब खरीद लिया इसको, वन एट ट्वेंटी ट्वेंटी को। तो यहाँ पर देखिएगा कितने साल हो रहे हैं, पार्ट ऑफ द ईयर भी आ जाए तो उसको इग्नोर कर दीजिएगा, कंप्लीटेड ईयर्स देखिएगा और उसके ऊपर डेप्रीसिएशन लगाइएगा। क्या डेप्रीसिएशन लगता है सर, अगर कार होती तो twenty percent return on value, computer वगैरह होते तो fifty percent return on value, but ये अदर असेट्स है, other than car, other than computer है, तो ten percent per annum S L M basis पर लगेगा। तो इसकी डेप्रिशिएटेड वैल्यू निकाल लीजिएगा, जितनी भी डेप्रिशिएटेड वैल्यू आएगी, फॉर एग्जांपल इसकी depreciated value for example forty thousand rupees आती है और हमने इसको परचेस कर लिया थर्टी थाउजेंड रुपीज़ में, तो टेन थाउजेंड का परक्विजिट बन जाएगा। अगर इसकी डेप्रिशिएटेड वैल्यू थर्टी थाउजेंड आ जाए और हमने भी इसको थर्टी थाउजेंड में परचेस करा है तो फिर उस केस में कोई परक्विजिट नहीं बन, बन पाएगा क्योंकि जीरो आ गई है। अगर इसकी डेप्रिशिएटेड वैल्यू ट्वेंटी थाउजेंड आ जाए और हमने इसको थर्टी थाउजेंड में खरीदा है तो सर माइनस टेन थाउजेंड का क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे। उसका मतलब है कि हमने ये मोटरसाइकिल महँगी खरीदी है तो उस केस में परक्विजिट नहीं बनेगा, छोड़ दीजिएगा पूरा। Professional tax paid by mister X two thousand rupees, यहाँ पर मिस्टर एक्स नहीं पे किया है, यहाँ पर आपको सिक्सटीन थ्री की डिडक्शन मिल जाएगी tax on employment two thousand rupees जो पे हुए हैं। क्या ये हमें ग्रॉस सैलरी का भी पार्ट बनेगा? नहीं, अगर ये एम्प्लॉयर पे करता तो पहले ग्रॉस सैलरी का पार्ट बनाते फिर बाद में डिडक्शन देते, बट यहाँ पे सिर्फ डिडक्शन मिलेगी क्योंकि मिस्टर एक्स ने खुद पे किया है। तो I believe ये भी आप कर लेंगे क्वेश्चन।
Question number 13, <clears throat> I am so sorry. Mister Nambi, a salaried employee, furnishes the following details for the financial year 2021. Basic salary है 6 लाख रुपीस, आपको 6 लाख पूरे साल की दी गई है, fully taxable. DNS allowance 320 fully taxable, commission 50,000 fully taxable, entertainment allowance fully taxable, ठीक है, fully taxable. Sir government employee है, अभी फुली टैक्सेबल करेंगे अगर, ठीक है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय अगर होता है, यहाँ पर कुछ दिया हुआ नहीं है, ठीक है, आ, यहाँ पे गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं दिया गया है, तो इस केस में आप अजम्पशन ले सकते हैं। इस केस में अगर अजम्पशन लेना चाहें, पहले तो आप फुली टैक्सेबल करेंगे, बट जब 16(2 की डिडक्शन देंगे आप एंटरटेनमेंट अलाउंस की, तो अगर आपको लगता है गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो डिडक्शन दे दीजिएगा, नहीं है तो मत दीजिएगा, तो वहाँ पर अजम्पशन लिख दीजिएगा आप कैसे ट्रीट कर रहे हैं इनको, ठीक है। Medical expenses reimburse by the employer, देखो 21,000 रुपीज़ यहाँ पे लिखा है मेडिकल एक्सपेंस। अगर देखो मेडिकल अलाउंस होता तो फुली टैक्सेबल होता। अब मेडिकल एक्सपेंसेस कहाँ तक एग्जेम्प्ट होते हैं सर? कुछ एग्जेम्प्ट नहीं होते। अगर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में होता है इलाज, या फिर एम्प्लॉयर के हॉस्पिटल में होता, या फिर किसी अप्रूव्ड हॉस्पिटल में फॉर स्पेसिफाइड डिजीज होता, वो भी फैमिली मेंबर्स का, तब एग्जेम्प्ट होता। यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, तो 21,000 रुपीज़ फुली टैक्सेबल कीजिएगा। प्रोफेशनल टैक्स 7,000 है, 50% पेड बाय द एम्प्लॉयर। अब देखिए 7,000 का 50% एम्प्लॉयर ने पे करा, यानी कि 3,500 पहले आप ग्रॉस सैलरी का पार्ट बना दीजिएगा, और जब बाद में जब ग्रॉस सैलरी आ जाए टोटल, जब डिडक्शन देंगे तो पूरा जितना भी अमाउंट पे हुआ 7,000, पूरा 7,000 की डिडक्शन मिल जाएगी। Health insurance premium paid by the employer, sir health insurance taxable नहीं होता। लाइफ इंश्योरेंस होता तो टैक्सेबल करते, हेल्थ इंश्योरेंस एग्जेम्प्ट है। Gift voucher given by the employer on birthday 12,000 है, 12,000 है, 5,000 से ज़्यादा है, फुली टैक्सेबल कर दीजिए। 12,000 फुली टैक्सेबल कर, करिए। अगर कुछ स्टूडेंट्स इन एक्सेस ऑफ 5,000 करना चाहते हैं, 7,000, वो भी ठीक है। Life insurance premium paid, life insurance premium fully taxable होगी। Laptop provided for use at home, actual cost of the laptop इतना, कोई एग्जेम्प्ट रहेगा, कोई परक्विजिट वैल्यू नहीं बनेगी, बिकॉज ये सिर्फ लैपटॉप है, यूज करने के लिए दिया गया, खरीदा नहीं है हमने, सिर्फ यूज करने के लिए दिया गया। Employer company owns a Tata Nano car which was provided by the assessee. Tata Nano car मतलब 1.6 लीटर से ऑब्वियसली कम है, both for official and personal use, no driver was provided, engine capacity 1.6 litre से कम थी। कितना करेंगे हम लोग सर? 1800 पर मंथ, ठीक है, 1800 पर मंथ इंटू 12 कर देंगे। पूरे नहीं पता कि कब से दिया गया तो मानेंगे हमेशा पूरे साल के लिए दिया गया है। अगर ड्राइवर भी होता तो 900 एक्स्ट्रा ऐड करते, यहाँ पे 900 नहीं करेंगे। बड़ी गाड़ी होती तो 2400 पर मंथ लेते, क्योंकि कंपनी किसकी थी, ओ सॉरी गाड़ी किसकी थी, कंपनी की खुद की थी। Annual credit card facility paid by the employer, credit card facility employer ने प्रोवाइड की गई है। Credit card is not use for official official purpose के लिए यूज नहीं होता, ठीक है, पर्सनल पर्पस के, अगर ऑफिशियल पर्पस के लिए यूज होता तो छोड़ देते, पर्सनल पर्पस के लिए यूज हो रहा है तो अब हम टैक्सेबल कर देंगे। तो ग्रॉस सैलरी निकाल दीजिएगा, फिर स्टैंडर्ड डिडक्शन वगैरह, एंटरटेनमेंट अलाउंस की डिडक्शन आप दे सकते हैं अगर ये एजम्पशन ले लें आप कि ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे तो आप एजम्पशन ले सकते हैं, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय मानेंगे तो एंटरटेनमेंट अलाउंस की मत दीजिएगा, टैक्स ऑन एम्प्लॉयमेंट तो आएगा।
ठीक है, आगे रिटायरमेंट बेनिफिट का एक क्वेश्चन है, बट उससे पहले रिटायरमेंट बेनिफिट एक बार डिस्कस कर लेते हैं। मेनली मुझे ग्रेटुटी, पेंशन, प्रोविडेंट फंड और लीव Salary ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ग्रेटुटी, अगर ग्रेटुटी मिलती है ड्यूरिंग द टेन्योर मिलती है, ड्यूरिंग द सर्विस मिलती रहती है, तो उसको हमेशा टैक्सेबल कीजिएगा। बट अगर ग्रेटुटी मिलती है रिटायरमेंट के टाइम पर, ठीक है, या डेथ कम रिटायरमेंट ग्रेटुटी मिल रही है, तब उसको हम एग्जेम्प्ट करते हैं। अगर वो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी के एम्प्लॉयज को मिलती है ग्रेटुटी, ड्यूरिंग द टेन्योर मिलेगी तो टैक्सेबल करिएगा। ये at the time of retirement, resignation या टर्मिनेशन मिल रही है उस समय एग्जेम्प्ट कर देंगे। गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए तो फुली एग्जेम्प्ट होती है, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए कुछ लिमिट होती है, उसके बाद ही हम उसको टैक्सेबल करते हैं। तो वहाँ पर देखते हैं कि क्या वो ग्रेटुटी एक्ट में कवर्ड थे या ग्रेटुटी एक्ट में कवर्ड नहीं थे। तो दोनों में ऑलमोस्ट सिमिलर कैलकुलेशन, बस थोड़ा सा डिफरेंस है। अगर वो कवर्ड अंडर ग्रेटुटी एक्ट थे तो जितना भी ग्रेटुटी मिला उसमें से लेस करेंगे लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग। ठीक है, least of the following, first actual gratuity rupees twenty lakh, twenty lakh fixed amount है, आई बिलीव आपको याद होगा ये बात। ठीक है, actual gratuity twenty lakh, fifteen by twenty six, fifteen by twenty six into last drawn salary into completed year of service और part thereof in excess of six months. यानी कि कवर्ड वाले होते हैं तो हम सिक्स मंथ्स के अगर आगे जा रहा है ईयर तो उसको राउंड ऑफ करते हैं। और यहाँ पे Salary का मतलब क्या होता है, basic salary plus DA, basic salary plus DA, DA forming part क्या नहीं, जो कवर्ड वाले होते हैं उसमें पूरा का पूरा डीए लेते हैं, basic Salary प्लस डीए लेना है सिर्फ फिफ्टीन बाय ट्वेंटी सिक्स। बट जो नॉट कवर्ड अंडर ग्रेटुटी में है उनके लिए एक्चुअल ग्रेटुटी ट्वेंटी लाख, यहाँ तक तो लिमिट सेम है, बट यहाँ पे फिफ्टीन बाय ट्वेंटी सिक्स की जगह वन बाय टू कर देते हैं। ठीक है, यहाँ पे लास्ट ड्रॉन Salary थी, यहाँ पर एवरेज Salary लेते हैं, पिछले दस महीने की एवरेज Salary. पर पिछले दस महीने की Salary में क्या क्या इंक्लूड करना है, basic salary, DA forming part, fix percentage commission on turnover, मतलब RBS salary, retirement benefit salary लेनी है, और सिर्फ और सिर्फ कंप्लीटेड ईयर्स ऑफ सर्विस लेना है आपको। ठीक है, ड्यूरिंग द टेन्योर मिल जाए फुली टैक्सेबल कीजिएगा। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय को भी ड्यूरिंग द टेन्योर मिलती रहती है, हर साल वगैरह मिलती रहती है, तो उसको फुली टैक्सेबल कर दीजिएगा। अगर हमें पहले से भी कोई ग्रेटुटी मिल चुकी थी और पहले हम कहीं और काम कर रहे थे और कुछ हमने एग्जम्पशन ली थी, तो जो हमारी ट्वेंटी लाख की फिक्स लिमिट है उसको कम कर दीजिएगा जितनी आपने पहले एग्जम्पशन कभी ली थी। तो ये ग्रेटुटी के बारे में होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पेंशन, अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय को पेंशन मिलती है तो फुली एग्जेम्प्ट होती है। ये कौन सी पेंशन है? जो कम्यूटेड पेंशन मिलती है। अगर अनकम्यूटेड पेंशन होती है, यानी कि जो रेगुलर पेंशन मिलती है, पर मंथ वाली पेंशन जो मिलती है, उसको फुली टैक्सेबल कीजिएगा। अगर वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय भी है तो भी फुली टैक्सेबल कीजिएगा। जो रेगुलर पेंशन होती है, जो हर महीने पेंशन मिलती है, वो सबके लिए फुली टैक्सेबल होती है। एक तरीके से वो बेसिक Salary की तरह मानिए आप, उसको टैक्सेबल करिएगा। बट जो कम्यूटेड पेंशन है, जो लमसम आपको पेंशन मिलती है, अगर वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो फुली एग्जेम्प्ट कर दीजिएगा। नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो डिपेंड करता है कितना एग्जेम्प्ट करेंगे, वो ग्रेटुटी पर डिपेंड करता है क्या आपको ग्रेटुटी भी मिल रही है। अगर ग्रेटुटी भी मिल रही है तो वन थर्ड एग्जेम्प्ट करते हैं, अगर ग्रेटुटी नहीं मिल रही तो वन अपॉन टू एग्जेम्प्ट करते हैं। वन अपॉन टू किसका? वन अपॉन टू उसका कि अगर ये जो कम्यूटेड पेंशन मिली है अगर ये 100% कम्यूटेड पेंशन होती तो कितनी होती? तो हम इसको कैसे निकालते हैं, one upon two into commuted pension upon percentage of commutation, ठीक है। जितनी भी कम्यूट पेंशन मिली, अब हो सकता है ना कि 60% कंप्यूट हुई हो, 70% कम्यूट हुई हो आपकी, या 100% भी कम्यूट हुई थी, तो जितनी भी कम्यूट पेंशन मिली डिवाइड कर दीजिएगा उसको परसेंटेज ऑफ कम्यूटेशन से। इससे क्या निकलता है आपका कि अगर ये पूरा का पूरा कम्यूट हो जाती तो कितनी ये पेंशन होती, उसका 1/3 या 1/2, ठीक है। समझा नहीं रहा हूँ, सिर्फ आपको याद करा रहा हूँ ये वाली बातें अभी। प्रोविडेंट फंड, ठीक है, प्रोविडेंट फंड अगर ये स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड है तो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन पूरा का पूरा एग्जेम्प्ट होता है, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन पूरा एग्जेम्प्ट होता है, इंटरेस्ट ऑन एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन भी एग्जेम्प्ट होता है। अगर ये आरपीएफ है तो 12% ऑफ आरबीएस Salary तक, basic salary, DA forming part, fix percentage commission on turnover तक एग्जेम्प्ट होता है, तक एग्जेम्प्ट होता है। बट इस पर एक और लिमिट है 7.5 लाख की, याद आ गया आपको, 7.5 लाख की लिमिट है। अगर ये इंटरेस्ट है तो 9.5% तक एग्जेम्प्ट है, इससे ज़्यादा अगर इंटरेस्ट मिल रहा है तो टैक्सेबल कर दीजिएगा। फॉर एग्जाम्पल 10% इंटरेस्ट मिल रहा है तो 0.5% टैक्सेबल कर दीजिएगा। यूआरपीएफ में अभी हम टैक्सेबल नहीं करते, जब जब एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करता है तब तक टैक्सेबल नहीं करते, because पता नहीं अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड है, पैसे कभी मिलेंगे या नहीं मिलेंगे पता नहीं इसके बारे में। कब टैक्सेबल करते हैं? जब ये एक्चुअली पैसे रिसीव हो जाते हैं, मैच्योरिटी पर इसको टैक्सेबल किया जाता है। और आपको याद है अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड के पैसे जब मैच्योरिटी पर मिलते हैं तब टैक्सेबल करेंगे, जितना एम्प्लॉयर का कॉन्ट्रीब्यूशन था और उसके ऊपर का इंटरेस्ट, उस जितना एम्प्लॉयर का कॉन्ट्रीब्यूशन था और उसके ऊपर का इंटरेस्ट, वो तो Salary बनता है, और जो इंटरेस्ट होता है एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन के ऊपर, हमारे कंट्रीब्यूशन के ऊपर, यानी कि हमारी सेविंग्स के ऊपर जो इंटरेस्ट है वो IFOS की इनकम होती है। और जो एम्प्लॉय का अमाउंट मिला है बाद में वो टैक्सेबल नहीं होता, क्योंकि वो तो इनकम होती नहीं है, ठीक है। लीव Salary अगेन इंपॉर्टेंट, अगर लीव Salary मिलती है हर साल, हर साल इन कैश होती है तो फुली टैक्सेबल कीजिएगा, बट अगर रिटायरमेंट पर लीव Salary मिलती है तो एग्जेम्प्ट हो सकती है। अगर वो सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो फुली एग्जेम्प्ट कर दीजिएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट एम्प्लॉय के लिए तो फुली एग्जेम्प्ट होगा, बट अगर अदर एम्प्लॉय के लिए least of the following, least of the following कितना लेना है, जितना एक्चुअल लीव आपको मिलती है, जितनी एक्चुअल लीव इन कैश हुई, या फिर रुपीज थ्री लाख, थ्री लाख यहाँ पर फिक्स लिमिट है, जैसे ग्रेचुटी में लिमिट थी 20 लाख, यहाँ पर फिक्स लिमिट है 3 लाख रुपीस, या फिर 10 इंटू एवरेज Salary, तो 10 into average Salary, average Salary में क्या देखना है आपको, ठीक है, basic salary, DA forming part, fix percentage commission on turnover, ठीक है, ये देखना है, पिछले 10 महीने का एवरेज लेना है आपको, तो पिछले 10 महीने का एवरेज लीजिए, उसको 10 से ही मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। और फिर लास्ट वाला इंपॉर्टेंट है, जितनी लीव्स हमारे पास हैं, लीव्स एट द क्रेडिट, आपको दिख-, देखना है कि आपके पास कितनी लीव्स बची हैं, कितनी लीव्स बची हैं कैसे देखते हैं, जितनी लीव्स हमें ग्रांट होती हैं हर साल वो आपको देखना है, क्योंकि जितना लीव्स हमें एम्प्लॉयर देता है वो जितनी ग्रांट होती हैं माइनस जितनी लीव्स आपने अवेल कर ली थी, जितनी आप छुट्टियां अवेल कर चुके हैं वो आपकी खत्म हो गई हैं। अगर आपने कुछ छुट्टियां इन कैश भी करी थी, लीव्स इन कैश, वो भी आप माइनस कर देते हैं। तो क्या मिलता है हमें, कितनी छुट्टियां हमारे पास हैं। बट दूसरी बात आपको याद रखनी है, अगर एम्प्लॉयर हमें, जब ये आप लीव्स एट द क्रेडिट निकालें, जितनी छुट्टियां हमें एम्प्लॉयर देता है माइनस जितनी हम हर साल ले लेते होंगे, माइनस जितनी हम हर साल इनकैश करा लेते होंगे, उसके बाद बचता है कि हमारे पास कितनी छुट्टियाँ बची हैं। बट जब आप ये लीव्स एट द क्रेडिट निकालें तो अगर एम्प्लॉयर हमें ग्रांट करता है थर्टी डेज लीव्स या उससे कम, तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर वो थर्टी डेज से ज़्यादा करता है तो लीव्स ग्रांटेड मैक्सिमम आप थर्टी लेंगे। अगर फॉर एग्जाम्पल आपका एम्प्लॉयर फोर्टी डेज, फोर्टी फाइव डेज की लीव्स आपको देता है तो आप फोर्टी फाइव माइनस मत वेल और माइनस इन कैश मत करिएगा, मैक्सिमम इसको थर्टी ही लेना है आपको। याद आ गया आपको? ठीक है। वीआरएस और रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन में इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होते, बस दो बातें याद रख लीजिएगा। मैक्सिमम फाइव लाख रुपीस तक की लिमिट होती है, मैक्सिमम फाइव लाख रुपीस तक की लिमिट होती है। रिटायरमेंट बेनिफिट्स एक क्वेश्चन कर लेते हैं। Mister Anand, an employee of X Y Z company limited at Mumbai and covered by the payment of gratuity act. Payment of gratuity act में कवर्ड है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है, ठीक है, X Y Z company limited के एम्प्लॉय थे। सिक्सटी फोर ईयर्स की एज में रिटायर होते हैं after complete thirty three years and seven months. अब देखो, he is covered under payment of gratuity act, यानी कि जब इनके लिए हम लेंगे तो सिक्स मंथ से ज़्यादा हो रहे हैं तो राउंड ऑफ कर देंगे, कितना लेंगे, थर्टी फोर, ठीक है, थर्टी थ्री ईयर्स सेवन मंथ्स यानी कि थर्टी फोर ले लेंगे। At the time of retirement the employer pays twenty lakh fifty one thousand six forty as gratuity, ठीक है, इतना तो ग्रेटुटी मिला, तो लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग एग्जेम्प्ट करेंगे, ठीक है, एक्चुअल ग्रेटुटी ट्वेंटी लाख रुपीज और फिर क्योंकि कवर्ड है फिफ्टीन बाय ट्वेंटी सिक्स इंटू, ठीक है, लास्ट ड्रॉन सैलरी, क्या लेना है लास्ट ड्रॉन सैलरी में, basic salary plus DA into complete year of service और part there of in excess six months, वो आ जाएगा थर्टी फोर, ठीक है। और इनको सिक्स लाख रुपीज मिले हैं accumulated balance of recognise provident fund, RPF के पैसे मिले हैं। अब देखो आरपीएफ के पैसे सिक्स लाख रुपीस मिले हैं, क्या टैक्सेबल करेंगे? द आंसर इज नो, क्योंकि ऑलरेडी आरपीएफ के पैसे कब टैक्सेबल करते हैं, अगर पाँच साल से पहले अगर हम रिटायरमेंट ले लेते हैं, पाँच साल से पहले विड्रॉ करा लेते हैं, तब यहाँ पर टैक्सेबल होता। बट क्योंकि यहाँ पर तो ऑलरेडी इन्होंने thirty three year seven months काम किया है, तो ये सिक्स लाख रुपीज़ तो एग्जेम्प्ट होने वाले हैं, ठीक है। और पाँच साल से पहले आ जाते तो टैक्सेबल हो जाता है, बट उसकी भी कुछ एक्सेप्शन है। For example employee physically handicapped हो जाता है, टर्मिनेट हो गया क्योंकि कंपनी बंद हो गई, उस केस में तभी भी एग्जेम्प्ट कर देते थे। याद आ गया वो बात भी। He is also entitled to monthly pension of eight thousand. Monthly pension मिली है, फुली टैक्सेबल करेंगे एट थाउजेंड। जब से पेंशन मिलना शुरू हुआ आठ हज़ार पर मंथ टैक्सेबल कर दीजिएगा। सेवेंटी फाइव परसेंट इन्होंने कम्यूट करा ली और साढ़े चार लाख रुपए इनको मिले। तो देखिए ये रिटायर हो रहे हैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी से, मतलब पेंशन जनवरी से मिलनी शुरू हुई थी, तो जनवरी में तो एट थाउजेंड पर मंथ मिली, eight thousand per month fully taxable करेंगे, बट फरवरी में और मार्च से अब ये सेवेंटी फाइव परसेंट कम्यूट हो गई, तो यानी कि ट्वेंटी फाइव परसेंट अनकम्यूटेड बची, तो एट थाउजेंड का ट्वेंटी फाइव परसेंट मतलब टू थाउजेंड, टू थाउजेंड। तो फरवरी की जो रेगुलर पेंशन बची वो सिर्फ टू थाउजेंड और मार्च की टू थाउजेंड, तो eight thousand, two thousand, two thousand, ये तो फुली टैक्सेबल होगा। और फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का क्या करेंगे, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड जितना मिला इसमें से लेस करेंगे एग्जेम्प्ट। एग्जेम्प्ट डिपेंड करता है वन अपॉन टू या वन अपॉन थ्री, डिपेंड करता है ग्रेटुटी मिली या नहीं मिली, तो इस क्वेश्चन में मिली थी, यानी कि one upon three of one upon three of कितना, जितना पेंशन मिली है, साढ़े चार लाख जितनी पेंशन मिली है, four lakh fifty thousand divided by percentage of commutation seventy five percent, तो four lakh fifty thousand divide by seventy five percent निकाल दीजिएगा, उसका वन थर्ड एग्जेम्प्ट हो जाएगा।
ठीक है। He receives 8 lakh for leave encashment. अब इनको लीव इनकैशमेंट के भी पैसे मिले हैं, कितना एग्जेम्प्ट करेंगे इसमें से? Actual leave encashment 8 lakh, second rupees 3 lakh, ठीक है, third 10 into average salary, 10 into average salary, fourth leaves at the credit, जितनी इनके पास लीव्स एट द क्रेडिट है उसको पर मंथ में निकाल लीजिएगा, into your average salary into complete year of service, और पार्ट देयर ऑफ लेना है नहीं, ओनली कंप्लीट ईयर्स ही लेने हैं यहाँ पर, ठीक है। और कंपनी ने 40 दिन की छुट्टियाँ प्रोवाइड करती है, पर मैक्सिमम आपको कितना लेना है जब लीव द क्रेडिट निकालें, 30 लेना है मैक्सिमम, जिसमें से 25 डेज की छुट्टियाँ अवेल कर लेते हैं ईच ईयर। तो आप क्या लेंगे, 40 माइनस 25, सर 15 दिन की छुट्टियाँ हर साल बचती हैं, नहीं, आप क्या करेंगे मैक्सिमम 30 लेंगे, 30 माइनस 25 यानी कि 5 दिन की छुट्टियाँ इनके पास रहती हैं हर साल, तो 5 इंटू, ठीक है, ये तो डेज आ गए, 5 डेज, कितने साल लेने हैं आपको, 33 ईयर, 7 मंथ्स, 7 मंथ्स नहीं लेने, सिर्फ 33 ईयर्स लेने हैं, 5 डेज इंटू 33, ये आपके पास इतने डेज आ जाएँगे। पर क्योंकि आपको मंथ में चाहिए तो इसको डिवाइड बाय 30 कर लीजिएगा। याद रखिएगा आपको एवरेज Salary से मल्टीप्लाई करना है और Salary मंथली होगी तो इसलिए आपको ये डेज को भी मंथ्स में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइड बाय 30 कर लीजिएगा, ठीक है। लीव the credit निकाल लेंगे। आगे लिखा हुआ determine the salary chargeable to tax of mister Anand for assessment year 21-22 with the help of the following information. अब देखिए दिसंबर में ये रिटायर हुए हैं तो दिसंबर तक तो बेसिक Salary वगैरह तो मिल ही रही होगी ना, तो उसको भी टैक्सेबल कीजिएगा इस साल। तो बेसिक Salary मिली 80,000 रुपीज़, तो 80,000 इंटू 12 करेंगे दिसंबर तक, दिसंबर तक यानी कि इंटू 9 मंथ्स की करेंगे, 80,000 इंटू, अ, 9 कर देंगे। बोनस थर्टी सिक्स थाउजेंड एग्जैक्ट है तो पर मंथ नहीं है, यहाँ पे 36,000 लेना है। House rent allowance 15,000 per month है, और कहीं पर भी ये रेंट पे कर रहे थे क्या? रेंट पेड तो कहीं पर नहीं था, तो एच आर ए तो फुली टैक्सेबल आने वाला है। और आपको जानते हैं न्यू पेंशन की, अ, न्यू, अ, tax regime के अकॉर्डिंग अगर आप निकाल रहे हैं तो फिर तो फुली टैक्सेबल हो जाता है, और अगर आप रेगुलर स्कीम के अकॉर्डिंग निकाल रहे हैं तो एग्जेम्प्ट करते हैं, बट एग्जेम्प्ट वो तभी हो पाता है अगर रेंट पे हो रहा हो, बट यहाँ पर कोई रेंट वगैरह तो पे हो नहीं रहा। अच्छा रेंट हो रहा है ना, आगे पे लिखा हुआ है कि रेंट इनका पे हो रहा है 10,000 रुपीज़ का, तो एच आर ए भी एग्जेम्प्ट करेंगे, ठीक है, एच आर ए भी एग्जेम्प्ट कर देंगे, लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग आप लोग निकाल लेंगे, ठीक है। Actual H R A, rent paid minus 10% of retirement benefit salary और 40% या 50%, और क्योंकि ये मुंबई में थे यहाँ पर तो 50% निकाल लीजिएगा। Employer contribution towards RPF है 1,10,000 रुपीज़, ठीक है, एम्प्लॉयर कॉन्ट्रीब्यूशन 1,10,000 है, आप क्या देखेंगे 12% ऑफ आरबीएस Salary, तो 12% ऑफ आरबीएस Salary भी निकाल दीजिएगा, अगर ये उससे ज़्यादा है तब आप इसको टैक्सेबल कर दीजिएगा, उससे कम है तो छोड़ दीजिएगा। Professional tax paid by Anand, Anand यहाँ पर ex-, आप डिडक्शन दे देंगे, एक तो, एक तो स्टैंडर्ड डिडक्शन आएगी, दूसरी ये 2000 रुपीज़ की भी डिडक्शन आ जाएगी, ठीक है। तो इसको एक बार आप देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे सारा मैंने H R A, gratuity, computer, commuted pension वगैरह सारी कैलकुलेशन दी है, आप चाहें तो इसको यहाँ पर देख लीजिएगा। यहाँ पर मेरा मेनली Salary ख़त्म होता है, ठीक है, I believe आपका मैक्सिमम रिवीजन हो गया होगा। मैं यहाँ से ना आपको एक स्ट्रांगली एक चीज़ रिकमेंड करूँगा, कि आप यहाँ पर इस वीडियो को स्टॉप कर दें, ठीक है, आधे घंटे के लिए आप इस वीडियो को स्टॉप कर दें। आप लोग सैलरी का चैप्टर पिक करें, आपने जहाँ से भी किया होगा, ठीक है, आपने जिस किसी भी फैकल्टी से आपके पास बुक होगी या स्टडी मटेरियल होगा, चार्ट रिवीजन बुक होगी या समरी रिवीजन बुक होगी, कोई भी बुक होगी जिससे आप पढ़ते हैं मेनली, उसको पिक कीजिए और जल्दी जल्दी से उसके पेजेस रेफर करके देखिए कि मैंने सारी चीज़ें पढ़ ली है, मुझे आती हैं या नहीं आती हैं। थर्टी मिनट्स आप मिक्स ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फाइव मिनट्स का टाइम लीजिए, मैक्सिमम चलिए थर्टी ले लीजिएगा, थर्टी मिनट्स का टाइम लीजिए, थोड़ा ब्रेक लीजिए इस क्लास से भी, ठीक है, और फटाफट वो सैलरी वाले सारे पॉइंट्स देखाइए। आधे घंटे से पहले आई I am sure कि वो आधे घंटे से पहले आप लोग आराम से कंप्लीट कर लेंगे। तो वहाँ से अगर आप कंप्लीट कर लेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो अभी इस वीडियो को यहाँ पर स्टॉप करें और ठीक आधे घंटे बाद दोबारा से रिज्यूम कर दीजिएगा या बंद कर दीजिए, दोबारा से खोल लीजिएगा वीडियो को, ठीक है। पर आधे घंटे बाद आप दोबारा से आइए, फिर हम हाउस प्रॉपर्टी डिस्कस करेंगे। ये एक्सरसाइज ना आपको हर चैप्टर के बाद करनी है, आधे आधे घंटे नहीं होगा। सैलरी थोड़ा सा बड़ा चैप्टर है तो इसलिए थोड़ा सा बड़ा इन द सेंस कि इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं तो कवर करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। जैसे मैंने आधा घंटा भी बोल दिया आपको रिवाइज करने के लिए, हाउस प्रॉपर्टी होगा तो मैं आपको मुश्किल से पंद्रह मिनट बोलूँगा या उससे भी कम बोलूँगा, ठीक है। तो जनरली ये चीज़ ना जैसे जैसे मैं इसके स-, आपको साथ साथ में करा रहा हूँ तो कोशिश कीजिए कि जैसे ही एक चैप्टर मैं ख़त्म करता हूँ अपनी बुक से भी जाकर, आपने किसी भी फैकल्टी से पढ़ा, जिस भी फैकल्टी से आपकी पढ़ा है जिससे आप फेमिलियर हैं, ठीक है, जिससे फेमिलियर हैं, उनके chart book revision, chart book होगी, रिविजन बुक होगी, कोई भी समरी बुक होगी, जिससे भी आप मेजरली पढ़ते थे ड्यूरिंग योर प्रिपरेशन, वो पिक कीजिए जल्दी से, ठीक है। और मैक्सिमम थर्टी मिनट्स लेना, थर्टी मिनट्स के बाद प्रॉमिस में आप दोबारा से रिज्यूम करेंगे इसको, ठीक है। चलिए मिलते हैं हाउस प्रॉपर्टी में आधे घंटे के बाद। नेक्स्ट चैप्टर रिवाइज करते हैं हाउस प्रॉपर्टी। सेक्शन 22 से लेकर 27 तक यहाँ पर डिस्कस होते हैं। सेक्शन 22 चार्जिंग सेक्शन है। कहते हैं that if the assessee has a building, उसके पास एक बिल्डिंग होनी चाहिए, खाली लैंड से फर्क नहीं चलेगा, it must be a building. Land appurtenant thereto हो सकता है, लैंड अगर बिल्डिंग के साथ अटैच्ड है चलेगा, बट वेकेंट लैंड से अगर इनकम आती है तो that is called IFOS income, वो तो IFOS में जाएगी। तो there must be a building, building होना ज़रूरी है। प्लस असेसी अगर इसका ओनर है, ठीक है, he must be the owner या डीम्ड ओनर। डीम्ड ओनर याद आता है आपको, सेक्शन 27 में डीम्ड ओनर के कंसेप्ट्स आते हैं। तो अगर असेसी इसका ओनर है या डीम्ड ओनर है, plus there must be a building, और असेसी इसको खुद के अपने बिजनेस में और प्रोफेशन में यूज नहीं कर रहा, खुद अपने बिजनेस और प्रोफेशन में यूज नहीं कर रहा है, तो that is house property income, section 22 attract हो जाता है चार्जिंग सेक्शन। तो सेक्शन 22 कहता है that there must be a building और land appurtenant thereto, land उसके साथ अटैच्ड हो सकता है, असेसी ओनर हो या डीम्ड ओनर हो, और खुद वो अपने बिजनेस या प्रोफेशन में अगर इसको यूज नहीं कर रहा है, अगर वो खुद अपने बिजनेस या प्रोफेशन में यूज कर रहा है फिर तो बिजनेस इनकम जाती है, फिर उससे रिलेटेड जितने भी एक्सपेंसेस हैं वो फिर तो वो बिजनेस एक्सपेंस माने जाते हैं। बट अगर वो अपने बिजनेस में यूज़ नहीं कर रहा है, अपने प्रोफेशन में यूज़ नहीं कर रहा है, तो हम, हम हाउस प्रॉपर्टी की इनकम बना देते हैं इसकी, ठीक है। सेक्शन 23 कहता है कि कंप्यूटेशन करते हैं, कैसे करते हैं जीएवी वगैरह की। 24 में Deductions होती हैं, Deductions दो डिडक्शन होती हैं सिर्फ 24 ए और twenty four B. Twenty four A standard deduction होती है, सीधा सीधा बस थर्टी परसेंट फ्लैट दे देते हैं of N A V, net annual value का थर्टी परसेंट डिडक्शन है। ट्वेंटी फोर बी होती है इंटरेस्ट ऑन बोरोइंग्स, अगर आपने इस घर के को बनाने के लिए, कंस्ट्रक्शन करने के लिए, परचेज करने के लिए या फिर रिपेयर्स या रिनोवेशन करने के लिए लोन लिया है तो उसका इंटरेस्ट अलाउड होता है, वो ट्वेंटी फोर होता है। ट्वेंटी फाइव होता है Deductions not allowed. अगर आपने लोन लिया और इंटरेस्ट आप पे कर रहे हैं आउटसाइड इंडिया, ठीक है, आउटसाइड इंडिया पे कर रहे हैं बिना TDS डिडक्ट करें, या फिर अगर उस व्यक्ति का एजेंट इंडिया में नहीं है तो उस केस में वो इंटरेस्ट अलाउड नहीं होता, ट्वेंटी फोर बी फिर अलाउड नहीं होता। ट्वेंटी फाइव डबल ए क्या होता है? ट्वेंटी फाइव डबल ए होता है रिकवरी ऑफ अनरियलाइज्ड रेंट। अगर कोई आपका अनरियलाइज्ड रेंट था, बाद में वो रिकवर हो हो जाता है तो फिर वो हाउस property की इनकम बन जाती है। या फिर एरियर्स ऑफ रेंट था, अगर वो रिकवर हो जाता है that is house property income, और हम उसमें से थर्टी परसेंट की डिडक्शन दे देते हैं, और यानी कि सेवेंटी परसेंट हम उसको टैक्सेबल कर देते हैं। For example one lakh rupees की रिकवरी हुई तो सेवेंटी परसेंट यानी कि seventy thousand rupees house property की इनकम बन जाती है। ट्वेंटी फाइव ए याद आ गया। ट्वेंटी सिक्स को ओनरशिप का होता है, अगर एक असेट का कोई एक बिल्डिंग है उसके दो ओनर या तीन ओनर या चार ओनर हैं तो that is called co ownership. कैसे करते हैं? अगर वो let out है, अगर कोई को ओन्ड property अगर वो let out है, ठीक है, let out के लिए अलग ट्रीटमेंट है, सेल्फ ऑक्यूपाइड के लिए अलग है। Let out के लिए कैसे करते हैं? Let out के लिए सबसे पहले आप इसका हाउस property इनकम निकाल लीजिए, एज्यूमिंग कि सिंगल ओनरशिप है, ठीक है, सिंगल ओनरशिप को एज्यूम करते हुए हाउस property की इनकम निकाल लीजिए। जो भी इनकम आएगी, जो भी इनकम आएगी फिर उसको डिवाइड कर दीजिएगा इन द ओनरशिप रेशियो, ठीक है, ओनरशिप रेशियो में डिवाइड कर दीजिएगा। तो first you need to calculate income and then divide that income in the co ownership ratio. अगर वो को ओनरशिप रेशियो असर्टेनेबल नहीं है फिर तो पूरी की पूरी इनकम एज एओपी की तरह टैक्सेबल कर दीजिएगा, बट जनरली आपको ओनरशिप रेशियो गिवन होगा तो उस रेशियो में उसको डिवाइड कर दीजिएगा। इन केस अगर ये को ओन्ड property थी और ये let out नहीं है, ये सेल्फ ऑक्यूपाइड है, तो सेल्फ ऑक्यूपाइड के लिए फिर क्या हम क्या करेंगे, शुरू से ही फिर अलग-अलग कैलकुलेशन करेंगे हर को ओनर के लिए, ठीक है। एनएवी आपको पता है सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो निल मानेंगे, twenty four A thirty percent of NAV वो भी निल हो जाएगा। ट्वेंटी फोर बी की रिडक्शन सभी ओनर्स को, ईच को ओनर को अपनी अपनी लिमिट मिलती है, यानी कि दो लाख की लिमिट होती है वो हर को ओनर को मिलती है। सेक्शन ट्वेंटी सेवन में तो डीम्ड ओनरशिप के कंसेप्ट होते हैं, ठीक है, अगर स्पाउस को ट्रांसफर कर दिया विदाउट एडिक्वेट कंसिडरेशन या माइनर चाइल्ड को ट्रांसफर कर दिया विदाउट एडिक्वेट कंसिडरेशन है, अगर कोई इम्पार्टेबल स्टेट है तो जो भी उसका होल्डर होगा उस स्टेट का, उसके लिए वो डीम्ड ओनरशिप वगैरह कंसेप्ट बनते हैं। अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी थी, वहाँ पर एक आप एक मेंबर थे, एक्चुअली वो घर तो कोऑपरेटिव सोसाइटी के नाम में है बट आपको शेयर्स अलॉट हो जाते हैं उसके, तो फिर वो डीम्ड ओनरशिप बन जाता है, वो कंसेप्ट आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो बहुत ईजी हेड है हाउस property का। चार्जिंग सेक्शन हमने देखा। कंप्यूटेशन कैसे करते हैं हाउस property की, सबसे पहले ग्रॉस एनुअल वैल्यू निकालिए। तो यही मेन काम होता है हाउस property में करने के लिए, हमें सबसे पहले जीएवी निकालनी पड़ती है। जीएवी कैसे निकालते हैं, जो हमारा एक्सपेक्टेड रेंट है और एक्चुअल रेंट, ARR भी बोलते हैं इसको, एक्चुअल रेंट रिसीव्ड या receivable, which ever is higher देखते हैं। तो एक्सपेक्टेड रेंट और actual rent which ever is higher हमारी जीएवी होती है। एक्सपेक्टेड रेंट कैसे निकलता है? जो भी इसकी म्युनिसिपल वैल्यू है या फेयर रेंटल वैल्यू है, whichever is higher, municipal value या fair rental value whichever is higher, और इसको फिर कंपेयर करेंगे स्टैंडर्ड रेंट से, और विच एवर इज लोअर वो हमारा एक्सपेक्टेड रेंट होता है। एक्सपेक्टेड रेंट को एनुअल लेटिंग वैल्यू भी बोल सकता है क्वेश्चन, बात एक ही है, ठीक है। एक्सपेक्टेड रेंट बोले या फिर एनुअल लेटिंग वैल्यू बोले, ठीक है, it's one the same thing. तो सबसे पहले जीएवी निकाल लीजिएगा। जीएवी में से जो भी जीएवी आए उसमें से जो म्युनिसिपल टैक्सेस एक्चुअली पे हुए हैं ड्यूरिंग द ईयर, अगर म्युनिसिपल टैक्सेस पे नहीं हुए हैं इस साल तो अलाउ नहीं करेंगे, यानी कि म्युनिसिपल टैक्सेस हम लोग कैश बेसिस पर अलाउ करते हैं which are actually paid by the owner. अगर वो टेनेंट ने पे किए हैं तो अलाउ मत कीजिएगा, it should be paid by the owner, ठीक है। वो म्युनिसिपल टैक्सेस माइनस करेंगे, एनएवी आएगा, और एनएवी में से सिंपल दो Deductions माइनस होंगे, twenty four A, twenty four B. Twenty four A statutory deduction होती है थर्टी परसेंट ऑफ एनएवी, ठीक है। अगर मान लेते हैं सेल्फ ऑक्यूपाइड property है जहाँ की एनएवी निल है तो ट्वेंटी फोर ए भी निल हो जाता है। Twenty four B interest on borrowing minus कर देते हैं। सेल्फ ऑक्यूपाइड property के लिए रिस्ट्रिक्शन है, ठीक है, टू लाख रुपीस तक अगर रिपेयर या रिनोवेशन के लिए लिया है तो थर्टी थाउजेंड रुपीस तक। बट अगर let out property है, डीम let out property है, फिर तो इंटरेस्ट ऑन बोरोइंग के ऊपर भी कोई लिमिट नहीं होती। जितना भी आपका इंटरेस्ट ड्यू हुआ, जितना भी आपका इंटरेस्ट ड्यू होता है, यहाँ पर पेड बेसिस नहीं है इंटरेस्ट के लिए, जितना भी आपका इस साल इंटरेस्ट ड्यू हुआ वो पूरा का पूरा मिल जाता है। और अगर प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का भी इंटरेस्ट आ रहा है तो उसका भी वन फिफ्थ लेते हैं, उसके बारे में भी मैं डिस्कस कर लूँगा अभी, ठीक है। जीएवी कैसे कंप्यूट करते हैं? एनुअल एक्चुअल रेंट जितना भी मिल, मिला है या मिलना है, A R R actual rent received या रिसीवेबल, ये एक्सपेक्टेड रेंट या annual letting value whichever is higher. Expected rent कैसे निकलेगा? म्युनिसिपल वैल्यू या fair rental value whichever is higher, इसको कंपेयर करेंगे स्टैंडर्ड रेंट से, विच एवर इज लोअर, ये हमारा एक्सपेक्टेड रेंट आता है, ठीक है। अगर in case actual rent is lower than expected rent तो ड्यू टू वैकेंसी, वैकेंसी का कंसेप्ट क्या होता है कि अगर फॉर एग्जाम्पल अगर हमारा घर let out था पर बीच में वो वेकेंट हो गया, ठीक है, किराएदार छोड़कर चला गया, तो उस केस में आप क्या करते हैं, एक्सपेक्टेड रेंट, जनरली हम लोगों को क्या पता है, एक्सपेक्टेड रेंट और एक्चुअल रेंट इन दोनों को कंपेयर किया जाता है। बट अगर फॉर एग्जाम्पल वैकेंसी का पॉइंट है क्वेश्चन में, वैकेंसी है, ये आप तभी करेंगे जब वैकेंसी है। तो अगर वैकेंसी है तो आप क्या देखते हैं कि एक्चुअल रेंट मेरा कम आ रहा है, तो फिर ये चेक करते हैं कि it is due to vacancy, क्या वैकेंसी की वजह से कम आ रहा है। अगर वो वैकेंसी की वजह से कम आ रहा है फिर तो हम एक्चुअल रेंट को ही हम मान लेते हैं यही जीएवी होगा। बट अगर वो वैकेंसी की रीजन से कम नहीं आ रहा है, due to some other reasons होंगे, तो फिर हम एक्सपेक्टेड रेंट को जीएवी मानते हैं। याद आ गया ये बात भी, ठीक है। और वे-, ये कैसे निकालते हैं हम लोग, एक सिंपल तरीका मैंने आपको बताया हुआ है कि जब कभी भी आपको एक्सपेक्टेड रेंट और एक्चुअल रेंट को कंपेयर आप करेंगे, वैसे तो विच एवर इज हायर को हम जीएवी मानते हैं, but in case of vacancy, अगर वैकेंसी की वजह से एक्सपेक्टेड एक्चुअल रेंट कम आ रहा है, ठीक है, वो कैसे करेंगे आप, एक्सपेक्टेड रेंट को प्रोपोर्शनेट कर दीजिएगा, जितना भी इसमें से वैकेंसी का पीरियड है उसको हटाकर देख लीजिएगा, यानी कि प्रोपोर्शनेट एक्सपेक्टेड रेंट निकाल दीजिएगा।
क्योंकि आपका ये एक्सपेक्टेड रेंट मान लेते हैं पूरे बारह महीने का है और इसमें से फॉर एग्जांपल दो महीने की वैकेंसी है तो प्रोपोर्शनेट एक्सपेक्टेड रेंट कितना निकालिएगा, टेन मंथ्स का। तो आप प्रोपोर्शनेटली दो महीने का हटा दीजिए और दस महीने का निकाल लीजिए और प्रोपोर्शनेट रेंट को और एक्चुअल रेंट को उस केस में कंपेयर करें। अगर एक्चुअल रेंट ज़्यादा आ जाता है फिर तो एक्चुअल रेंट ही हमारा जीएवी होगा, बट अगर प्रोपोर्शनेट एक्सपेक्टेड रेंट ज़्यादा आता है अब तो फिर हमारा जीएवी ईआर होगा। पीईआर हम सिर्फ कंप्यूटेशन के लिए देखते हैं, बट हमारा जीएवी या तो ईआर होगा या एआर होगा, इन दोनों में से एक ही होता है, ठीक है। अनरियलाइज्ड रेंट अगर हो जाता है तो अनरियलाइज्ड रेंट एक्चुअल रेंट में से आप माइनस करते हैं, ठीक है। और आपको पता है कि मैक्सिमम दो सेल्फ ऑक्यूपाइड property की एनएवी निल मान सकते हैं, मैक्सिमम दो सेल्फ ऑक्यूपाइड की एनएवी निल मान सकते हैं। दो से ज़्यादा अगर प्रॉपर्टी आपके पास तो फिर मैक्सिमम दो की मानेंगे, थर्ड वाली प्रॉपर्टी तो डीम लेट आउट की तरह मानी जाएगी। 24 की डिडक्शन 24A 24B मिलेगी। इंटरेस्ट ड्यू बेसिस पर अलाउड होता है, 24B ड्यू बेसिस पर अलाउड होता है, अगर आपने पे नहीं भी किया है तो भी अलाउड हो जाएगा। अगर आपने लोन पहले आईसीआईसीआई बैंक से लिया था, बाद में आपने इसको चेंज करके एचडीएफसी से बैलेंस ट्रांसफर करा दिया तो भी अलाउड होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Pre construction period interest five instalments में मिलेगा। प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का मतलब क्या होता है, अगर आपने लोन लिया था फिर बाद में आपका कंस्ट्रक्शन चल रहा था और आपका घर बाद में कंप्लीट हुआ, तो जितना भी प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का इंटरेस्ट है वो हमें कब से मिलना शुरू होता है, जब हमारा ये घर कंप्लीट हो गया था, वहाँ से पाँच साल तक मिलता रहता है, वन फिफ्थ वन फिफ्थ करके मिलता है। अब प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का आप क्या लेते हैं, जिस भी प्रीवियस ईयर में, बहुत सिंपल है, जिस भी प्रीवियस ईयर में आपका ये घर कंप्लीट हुआ था, किसी भी दिन कंप्लीट हुआ, जिस भी प्रीवियस ईयर में, लेट से घर कंप्लीट हुआ है प्रीवियस ईयर 1920 में, लेट से 1920 में घर कंप्लीट हुआ, किसी भी दिन फर्स्ट अप्रैल 19 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 के बीच में कभी भी कंप्लीट हुआ, तो इससे पहले का पीरियड ही, इस प्रीवियस ईयर को हम प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का पार्ट नहीं मानते, इससे पहले का पीरियड यानी कि जिस भी, बहुत सिंपल से तरीके से मैं आपको ये बता सकता हूँ कि जिस प्रीवियस ईयर में घर कंप्लीट होता है उस ईयर को पूरा छोड़ दीजिए, उससे पहले पहले का, यानी कि इससे पहले की जो थर्टी फर्स्ट मार्च आई होगी, इस पे, इस प्रीवियस ईयर से जस्ट पहले की जो थर्टी फर्स्ट मार्च थी, वहाँ तक ही हमारा प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड रहता है, ठीक है, वहाँ तक ही हमारा प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड रहता है। और इस पूरे पीरियड का आप इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे, उसको डिवाइड बाय फाइव करेंगे और फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट से जब से ये घर कंप्लीट हुआ है ये वाला और टोटल आगे के चार साल, मतलब कुल मिला के पाँच साल तक आपको प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड की भी डिडक्शन मिल जाती है साथ साथ में, ठीक है। और अगर ये प्रॉपर्टी एनएवी निल है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू जो इंटरेस्ट की आप लेते हैं वो टू लाख रुपीज़ लेते हैं, रिपेयर या रिनोवेशन के केस में थर्टी थाउजेंड रुपीज़ ले लेते हैं, ठीक है। बट अगर ये let out property है या डीम let out property है फिर वो ट्वेंटी फोर बी की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। डिडक्शन हम अलाउड कब नहीं करते, अगर आपने इंटरेस्ट आउटसाइड इंडिया पे करा है और इसके ऊपर TDS डिडक्ट नहीं हुआ, या फिर इन केस अगर उस व्यक्ति का एजेंट इंडिया में है तो भी अलाउड होता है, बट अगर उसका ना तो TDS डिडक्ट हुआ ना ही उस व्यक्ति का एजेंट इंडिया में है तो फिर हम अलाउ नहीं करते हैं। रिकवरी जब कभी भी होती है तो थर्टी परसेंट की डिडक्शन मिल जाती है, सेवेंटी परसेंट ही आप इसको टैक्सेबल करेंगे। को ओनरशिप के बारे में मैंने डिस्कस कर लिया है।
अगर इनकेस अगर आपके पास आउटसाइड इंडिया में कोई प्रॉपर्टी थी तो उसको भी, अगर आप रेसिडेंट हैं, ठीक है, अगर आप रेसिडेंट हैं, अ, अगर इनकेस अगर आप, अ, ऑर्डिनरी रेसिडेंट हैं फिर तो वो ग्लोबल इनकम टैक्सेबल होती है, तो अगर आउटसाइड इंडिया भी प्रॉपर्टी है उसको भी टैक्सेबल कीजिएगा। अगर आपको वैल्यू डॉलर्स में या फिर किसी और फॉरेन करेंसी में दी होगी तो आपको कन्वर्जन रेट भी गिवन होगा, वो भी आप ले सकते हैं। वहाँ पर जो म्यूनिसिपल टैक्सेस पे हुए थे वो भी माइनस करेंगे। बट इनकेस अगर आप एक नॉन रेसिडेंट है या फिर नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है तो वो उससे इनकम, उससे जो इनकम आती है वो टैक्सेबल तभी होगी अगर वो एक्चुअली रिसीव होती है इंडिया में, बिकॉज इन केस अगर वो अराइज तो हो नहीं रही इंडिया में, बिकॉज वो इंडिया के बाहर है आपकी प्रॉपर्टी और आप, आप एक नॉन रेसिडेंट हैं या फिर नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट हैं, अराइज तो हो नहीं रही, बट अगर वो रिसीव भी इंडिया में नहीं हो रही तो आप उसको छोड़ देते हैं, उसको टैक्सेबल नहीं करते हैं। बट अगर इन केस अगर वो रिसीव इंडिया में होती है तब टैक्सेबल करते हैं। बट अगर ऑर्डिनरी रेसिडेंट है आप, ऑर्डिनरी रेसिडेंट के लिए तो पूरा का पूरा ग्लोबल इनकम टैक्सेबल होती है। मैं कुछ क्वेश्चंस डिस्कस कर लूँ हाउस प्रॉपर्टी से रिलेटेड। एक प्री कंस्ट्रक्शन इंटरेस्ट का क्वेश्चन देख लेते हैं पहले। Mister Ganesh owns a commercial building whose commercial building कोई प्रॉब्लम है क्या सर? रेसिडेंशियल होनी चाहिए? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं, कोई भी बिल्डिंग चलेगी, ठीक है। वहां पर ऐसा कुछ नहीं लिखा कि रेसिडेंशियल बिल्डिंग हो कमर्शियल बिल्डिंग हो। हमारे पास एक कमर्शियल बिल्डिंग थी, हमने उसको किराए पर दे दिया। किसी मॉल में आपके पास एक शॉप थी, आपने उसको किराए पर दे दिया, हाउस प्रॉपर्टी की इनकम आएगी। Mister Ganesh owns a commercial building whose construction got completed in June 2019। अब देखो जून 2019 में घर कंप्लीट हुआ है, मान लेते हैं। अगर प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड होगा भी, अब कौन से प्रीवियस ईयर में कंप्लीट हुआ है सर? जून में हुआ है। नहीं, आप प्रीवियस ईयर बताइए कौन से प्रीवियस ईयर में हुआ है। सर ये प्रीवियस ईयर है 1920, पक्का ना? जून 19 मतलब 1920 में आएगा। तो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड कब तक आएगा? जब से लोन लिया वहां से शुरू हो जाएगा, बट अप टू थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 तक ही आएगा। यानी कि इस प्रीवियस ईयर को पूरा का पूरा छोड़ दीजिए, इससे पहले जो थर्टी फर्स्ट मार्च आया होगा सिर्फ वहां तक ही आपको लेना है। I know टेक्निकली तो जून तक ही आपका प्री कंस्ट्रक्शन है, ठीक है। लेमैन तो ये बोलेगा सर जून तक प्री कंस्ट्रक्शन है, बट जिस प्रीवियस ईयर में हमारा कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाता है हम उस पूरे के पूरे ईयर को छोड़ देते हैं उससे पहले का थर्टी फर्स्ट मार्च में, ठीक है। और फिर जितना भी यहाँ का इंटरेस्ट आता है उसकी डिडक्शन मिल जाती है नेक्स्ट फाइव ईयर्स में इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में। 15 लाख का लोन लिया गया वन एट एटीन को। अब मुझे बताइए वन एट एटीन को लोन लिया गया तो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड कब से आएगा? वन एट एटीन से शुरू हो जाएगा और वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 तक रहेगा। थर्टी फर्स्ट मार्च 2019, जून 19 तक नहीं, थर्टी फर्स्ट मार्च 19 तक। और इसके ऊपर इंटरेस्ट 15% था, ठीक है, 15 लाख का 15%। अगर बीच में अगर हमने कुछ पैसे पे वगैरह कर, कर दिए होंगे तो आप अकॉर्डिंगली इंटरेस्ट कैलकुलेट करिएगा। अब ऐसा नहीं कि सीधा सर 15 लाख पर 15% कर देंगे हम सीधा सीधा। यहाँ पे क्वेश्चन में देख ली, यहाँ पर मुझे लग नहीं रहा चेंज हुआ है, बट अगर आपकी आउटस्टैंडिंग चेंज हुई होगी तो आपका इंटरेस्ट भी अकॉर्डिंगली कैलकुलेट होता है, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन आपने काफ़ी सारे प्रैक्टिस करे होंगे।
Mister Ganesh has let out the commercial building at a monthly rent of forty thousand rupees. Forty thousand पे हमने रेंट फिर दे दिया है, ठीक है, ये हमारा एक्चुअल रेंट हो गया है। He paid municipal taxes of 18,000 each of the financial year of 1920, 2021 on 1/5/20 और 5/4/2021. अब देखो 18,000 के हमने म्युनिसिपल टैक्सेस पे किए, जो 1920 के भी 18,000 थे, 2021 के भी 18,000, 18,000 ईच लिखा हुआ है। बट 1920 वाले म्युनिसिपल टैक्सेस पे हुए इस डेट को, यानी कि हमारे प्रीवियस ईयर में फर्स्ट में 2020 को, तो वो 18,000 ऑल्दो वो लास्ट ईयर को बिलोंग करता है, बट वो हमारे वाले ईयर में पे हुआ है, तो हमें पता है कैश बेसिस पे अलाउ करते हैं, तो वो 18,000 रुपीज़ अलाउड हो जाएँगे। बट जो 2021 के 18,000 रुपीज़ हैं वो पे हुए 5/4/21 को, यानी कि हमारे प्रीवियस ईयर के बाद पे हुए, तो ड्यूरिंग आवर प्रीवियस ईयर वो पे नहीं हुए हैं तो अलाउड नहीं होंगे। यानी कि आपने जो 1920 के 18,000 पे करे होंगे वही अलाउड हैं इस साल, ठीक है, क्योंकि हम लोग कैश बेसिस पर लेते हैं। कंप्यूट हाउस प्रॉपर्टी इनकम तो सिंपल आप कर लेंगे, जेवी आ जाएगा। यहाँ पर एक्सपेक्टेड रेंट तो आएगा नहीं क्योंकि यहाँ पर municipal value, fair rental value या फिर स्टैंडर्ड रेंट वगैरह नहीं दिया गया, तो उस केस में हम एक्चुअल रेंट को ही जेवी मान लेते हैं, क्योंकि विच एवर इज हायर लेना है और वहाँ पर एक्सपेक्टेड रेंट मिला नहीं तो एक्चुअल रेंट को ही हमने ले लिया। फोर्टी थाउजेंड इंटू ट्वेल्व, क्यों, पूरे बारह महीने के लिए हमने हमारे पास ये प्रॉपर्टी थी, तो forty thousand into twelve four eighty, municipal taxes eighteen thousand सिर्फ जो, अ, 1920 के हैं जो इस साल पे हुए हैं, ठीक है। आप इसका नोट दे सकते हैं यहाँ पर, इसको अलाउ करेंगे। एनएवी आएगा हमारा four eighty minus eighteen, NAV में से ट्वेंटी फोर है थर्टी परसेंट और ट्वेंटी फोर भी इंटरेस्ट। इंटरेस्ट कैसे निकालेंगे, अब पूरा का पूरा आउटस्टैंडिंग ही चल रहा है मतलब, तो करंट ईयर का सबसे पहले करंट ईयर का इंटरेस्ट निकालेंगे, प्रीवियस ईयर 2021 का इंटरेस्ट निकालेंगे, 15 लाख का 15%, वो तो पूरा आ जाएगा इस साल का, और प्लस प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का भी 1/5 निकालेंगे, क्योंकि हमारा वाला ईयर जो 2021 हमारा प्रीवियस ईयर है वो 5 साल वाली जो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड है उसमें से एक है, क्योंकि घर कंप्लीट हुआ 1920 को और 2021 ये हमारा सेकेंड ईयर है, ठीक है, सेकेंड ईयर है, अभी वो 5 साल पूरे नहीं हुए हैं, ये हमारा सेकेंड ईयर है, इसका मतलब प्री कंस्ट्रक्शन का भी 1 जो फिफ्थ आने वाला है वो यहाँ पर भी आएगा, ठीक है। तो आई बिलीव ये कर लेंगे आप इस तरीके से, इंटरेस्ट की मैंने कैलकुलेशन की हुई है वो आप इजीली कर लेंगे। नेक्स्ट है Ganesh has a property whose municipal value was 2,50,000, ठीक है, म्युनिसिपल वैल्यू दी हुई है, fair rental value is 2 lakh, आपको पता है 250 और 2 lakh whichever is higher 250, standard rent 210, तो 250 आया, बट इसको कंपेयर करेंगे स्टैंडर्ड रेंट से, whichever is lower 2,10,000, यानी कि हमारा एक्सपेक्टेड रेंट आ रहा है 2,10,000 रुपीज़ का, ये तो हमारा एक्सपेक्टेड रेंट है। The property was let out for rent for 20,000 per month, तो प्रॉपर्टी 20,000 पर मंथ पे लेट आउट थी। However the tenant vacated the property on 31/1/2021, यानी कि जनवरी के एंड में उसने प्रॉपर्टी वेकेट कर दी है, इसका मतलब फरवरी और मार्च में हमारी प्रॉपर्टी वेकेट रही, 2 महीने का वैकेंसी है, अनरियलाइज्ड रेंट भी है साथ साथ में। पहले वैकेंसी की बातें कर लेता हूँ मैं। देखिए हमारा जो एक्सपेक्टेड रेंट आया है वो 2,10,000 आया था, समझ गए 210 कैसे आया होगा, म्युनिसिपल वैल्यू या fair rental value whichever is higher 250 compare to standard rent 2,10,000, तो एक्सपेक्टेड रेंट हमारा 2,10,000 आया, और हमारा जो एक्चुअल रेंट है वो 20,000 इंटू 10, हाँ, ट्वेंटी थाउजेंड इंटू टेन, यानी कि दस महीने ही प्रॉपर्टी लेट आउट हुई थी, क्योंकि फे-, अम, फरवरी और मार्च में वो लेट आउट नहीं थी, वेकेंट थी। ट्वेंटी थाउजेंड इंटू टेन आया टू लाख रुपीज़। अब क्योंकि इस क्वेश्चन में अनरियलाइज्ड रेंट भी है, अनरियलाइज्ड रेंट भी बीस हज़ार का है, तो उसको भी माइनस करेंगे, क्योंकि हम लोग को, हम लोग को नेट ए आर आर निकालना पड़ता है, अनरियलाइज्ड रेंट को माइनस कीजिए तो एक अनरियलाइज्ड रेंट भी माइनस हो जाएगा। तो हमारा एक्चुअल रेंट आया वन लाख एटी थाउजेंड। सब लोग समझ गए, दो महीने की वैकेंसी की वजह से रेंट नहीं आया और एक महीने का तो अनरियलाइज ही हो गया। तो मैं दोबारा से लिख लेता हूँ, एक्सपेक्टेड रेंट आया हमारा टू लाख टेन थाउजेंड और हमारा जो एक्चुअल रेंट आया नेट ऑफ अनरियलाइज्ड रेंट वो आया वन लाख एटी थाउजेंड, दो महीने की वैकेंसी का और एक महीने का अनरियलाइज्ड रेंट। हम लोगों का क्या लेते हैं, विच एवर इज हायर, यानी कि एक्सपेक्टेड रेंट हमारा जीएवी हो गया। नहीं, इस केस में बिकॉज यहाँ पर वैकेंसी भी है, यहाँ पर वैकेंसी भी है, तो मैंने क्या कहा था कि अगर ex-, आपका एक्चुअल रेंट कम आ रहा हो तो आपको ये देखना पड़ता है क्या वो वैकेंसी के रीजन से कम आ रहा है। ये कैसे हम देखेंगे, तो सिंपल है, एक्सपेक्टेड रेंट को प्रोपोर्शनेट कर लें, दो जितने महीने की वैकेंसी है सिर्फ वैकेंसी वाला पीरियड को हटाएंगे आप। तो ये दो लाख दस हज़ार पूरे बारह महीने के थे, तो आप इसके दस महीने का निकाल के देख लीजिएगा। तो दो महीने हटा दीजिए, तो दो लाख दस हज़ार divide by twelve into ten कर लीजिएगा, दस महीने का आपको यहाँ पर प्रोपोर्शनेट एक्सपेक्टेड रेंट मिलेगा। तो प्रोपोर्शनेट एक्सपेक्टेड रेंट आपका मिल रहा है one lakh seventy five thousand, one seventy five मिला, और एक्चुअल रेंट आपका वन लाख एटी थाउजेंड था। अब आपको देखना है विच एवर इज हायर। अगर एक्चुअल रेंट ज़्यादा है तो फिर तो जी ए वी एक्चुअल रेंट ही होगी, तो यहाँ पर तो एक्चुअल रेंट ज़्यादा है। बट इन केस अगर प्रोपोर्शनेट एक्सपेक्टेड रेंट मान लेते हैं वन एटी फाइव होता, लेट से अगर वन एटी फाइव होता तो आप क्या करते हैं वन एटी फाइव जी ए वी मान लेते हैं, नहीं, फिर जी ए वी क्या मानते हैं ई आर। अगर पी ई आर ज़्यादा, याद कर लीजिए ये बात, बात मैं बार बार समझाता हूँ, अगर पी ई आर ज़्यादा है तो आपको पी ई आर को जी ए वी नहीं मानना, किसको मानना ई आर को, जो हमारा ई आर था, ई आर क्या था दो लाख दस हज़ार, इसको फिर आप जी ए वी मानते। बट इस क्वेश्चन में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आई क्योंकि प्रोपोर्शनेट एक्सपेक्टेड रेंट था one lakh seventy five thousand और एक्चुअल रेंट था आपका वन लाख एटी थाउजेंड। तो अगर एक्चुअल रेंट ज़्यादा है तो फिर तो एक्चुअल रेंट ही आपकी जी ए वी बन जाएगा। तो वन लाख एटी थाउजेंड आपकी जी ए वी बन जाएगी। म्यूनिसिपल टैक्सेस पे हुए eight percent, eight percent of what, eight percent of municipal value. तो म्यूनिसिपल वैल्यू टू लाख फिफ्टी थाउजेंड थी, इसका एट परसेंट, ठीक है, एट परसेंट जी ए वी का मत ले लीजिएगा, म्यूनिसिपल वैल्यू का होता है, ठीक है। तो यहाँ पर G A V one eighty, municipal taxes two fifty का eight percent, twenty thousand, N A V आ गई वन सिक्सटी, ठीक है। एन ए वी में से twenty, uh, thirty percent of N A, twenty four A, thirty percent of N A V दे दीजिएगा, twenty four B interest on borrowings दे दीजिएगा। अ, इंटरेस्ट कितना है, सिक्सटी फाइव थाउजेंड डायरेक्टली दिया गया, सिक्सटी फाइव थाउजेंड माइनस कर दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है Mister X owns a house in Delhi for of which three fourth of the house was self occupied. अब यहाँ पर क्या होता है, एक घर है और एक घर के अलग-अलग यूनिट्स हैं, उसके अलग-अलग यूज हो रहे हैं। हो सकता है एक घर, एक पोर्शन सेल्फ ऑक्यूपाइड हो, एक पोर्शन लेट आउट हो, एक पोर्शन अपने बिजनेस में यूज कर रहे हैं। तो अगर कोई भी पोर्शन अपने बिजनेस में यूज कर रहे हैं वो तो हाउस प्रॉपर्टी में आएगा नहीं। इनफैक्ट उससे रिलेटेड जो एक्सपेंसेस होते हैं वो PGBP के एक्सपेंसेस बनेंगे। बट जो प्रॉपर्टी आप सेल्फ ऑक्यूपाइड कर रहे हैं या लेट आउट की है वो आप हाउस प्रॉपर्टी की इनकम बनाइएगा। सेल्फ ऑक्यूपाइड पोर्शन के लिए एन ए वी जीरो मानेंगे, ट्वेंटी फोर ए जीरो हो जाएगा। ट्वेंटी फोर बी की लिमिट इंटरेस्ट रहेगा बट उसकी लिमिट मैक्सिमम टू लाख रहेगी या thirty thousand as the case में भी। और जो let out property है वो तो आप सिंपल House property की तरह कंप्यूट करेंगे, उस पर तो कोई इंटरेस्ट की लिमिट भी नहीं होती है। तो three fourth portion self occupied था, one fourth portion let out था, ठीक है। रेंट वन फोर्थ पोर्शन का था twelve fourteen hundred per month, ठीक है। ये एक्चुअल रेंट आ गया वन फोर्थ पोर्शन का। From one one two twenty twenty one this portion was also use for own residence, मतलब ये वाला जो वन फोर्थ वाला पोर्शन है ये भी अपने घर के लिए यूज कर लिया गया हमने वन वन ट्वेंटी ट्वेंटी वन से, मतलब जनवरी फरवरी मार्च तीन महीने हमने सेल्फ ऑक्यूपाइड यूज किया, नाइन मंथ्स वो let out था। बट इस केस में हम इसको क्या मानेंगे, क्या इसकी एन ए वी निल लेंगे तीन महीने की? The answer is no. जो property throughout the year let out हो, throughout the year self occupied होती है उसकी हम एन ए वी निल लेते हैं, बट इसकी एन ए वी तो निल नहीं लेंगे because ये ड्यूरिंग द ईयर कुछ ना कुछ दिन तो let out था, ठीक है। म्युनिसिपल वैल्यू पूरे घर की बीस हज़ार है, म्युनिसिपल वैल्यू पूरे घर की बीस हज़ार है, तो थ्री फोर्थ की आपको अलग निकालनी पड़ेगी, वन फोर्थ की अलग निकालनी पड़ेगी। जब, जब कभी भी इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं आपके कि आपके मल्टीपल पोर्शन है, अलग-अलग यूज होता है, तो प्लीज़ उसका अलग-अलग सेपरेटली आप कैलकुलेशन करिएगा, ठीक है। आगे लिखा हुआ है, ही incurred the following expenditure in regard to house property. Municipal taxes due, municipal taxes due हुए हैं, पे नहीं हुए, पे नहीं हुए तो अलाउड नहीं करेंगे, ठीक है। ड्यू बेसिस पर तो हम अलाउ करते नहीं है। रिपेयर्स का खर्चा कराए, House property हम ये सब लेते नहीं है रिपेयर्स वगैरह, हम तो एक फ्लैट डिडक्शन देते हैं, थर्टी परसेंट स्टैंडर्ड डिडक्शन दे देते हैं। फायर इंश्योरेंस कुछ नहीं होगा, लैंड रेवेन्यू, ग्राउंड रेंट ये सब नहीं मिलेगा। लोन टू लाख रुपीज़ का था, नाइन परसेंट का इसके ऊपर इंटरेस्ट है, और घर कंप्लीट हुआ twenty eight three two thousand sixteen को। अब मुझे प्लीज़ बताइए प्रीवियस ईयर कौन से ईयर में हुआ ये? फिफ्टीन सिक्सटीन में घर कंप्लीट हुआ, प्रीवियस ईयर फिफ्टीन सिक्सटीन में। इसको तो पाँच साल ऑलरेडी पूरे हो चुके होंगे। अगर प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड इंटरेस्ट मान ले हो, मान लेते होता भी तो वो तो ऑलरेडी पाँच साल पूरे हो चुके हैं ना, पंद्रह सोलह, सोलह सत्रह, सेवनटीन एटीन, एटीन नाइनटीन, नाइनटीन ट्वेंटी, ये तो पाँच साल ऑलरेडी पूरे हो चुके हैं। यानी कि हमारे वाले पीरियड में प्री कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड तो आएगा नहीं क्योंकि ऑलरेडी पाँच साल हमारे पूरे हो चुके हैं। तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन तो इनफैक्ट सिक्स्थ ईयर है, यहाँ पर तो आएगा नहीं। तो आप इस तरीके से निकाल लीजिएगा, प्लीज़ इसको अलग-अलग शो कीजिएगा। Three fourth portion self occupied, one fourth portion let out था, म्युनिसिपल वैल्यू अलग-अलग करिएगा, बट इसकी तो सेल्फ ऑक्यूपाइड पोर्शन की तो एन ए वी ही जीरो आएगी। यहाँ से एन ए वी से शुरू कीजिए zero, twenty four A zero, twenty four B जो इंटरेस्ट आ रहा है उसका आप इंटरेस्ट आ रहा था, कितना लोन था इसका, a loan of two lakh rupees, nine percent का लोन लिया गया है, पूरा आउटस्टैंडिंग है, तो टू लाख का नाइन परसेंट एटीन थाउजेंड हो गया। तो एटीन थाउजेंड का आप थ्री फोर्थ निकाल दीजिएगा, ठीक है। ऑब्वियसली दो लाख से तो कम है तो ये पूरा अलाउड हो जाएगा। यहाँ पर three four, three four thirteen thousand five hundred, और इस केस में हमारे पास actual rent, expected rent whichever is higher, actual rent बारह हज़ार छः सौ हायर है, ठीक है। बारह हज़ार छः सौ कैसे आया होगा आपका, प्रॉपर रेंट था फोर्टीन हंड्रेड इंटू नाइन मंथ्स, क्योंकि जनवरी फरवरी मार्च का तो था नहीं। Fourteen thousand, fourteen hundred into nine.
क्या क्या यहाँ पर वैकेंसी निकलेगी? The answer is no. Vacant नहीं था घर, उसके बाद आपने सेल्फ ऑक्यूपाइड कर लिया तो वैकेंसी का कंसेप्ट यहाँ पर नहीं है। वेकेंट का मतलब क्या होता है? Let out भी नहीं है, सेल्फ ऑक्यूपाइड भी नहीं है। तो यहाँ पर एक्चुअल रेंट ज़्यादा था, ट्वेंटी फोर ए भी मिल जाएगा, ट्वेंटी फोर बी मिल जाएगा, जितना भी इंटरेस्ट था एटीन थाउजेंड उसका वन फोर्थ आप दे दीजिएगा, यहाँ पर आपका अमाउंट आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हाउस प्रॉपर्टी क्वेश्चन होते हैं। कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं, जैसे कि मैंने एक बताया था कि अगर प्रॉपर्टी आउटसाइड इंडिया है तो उसका भी आप निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर वो सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो मैक्सिमम दो प्रॉपर्टी आप सेल्फ ऑक्यूपाइड ले सकते हैं, एनी भी ले लीजिएगा। बट इन केस अगर वो let out property है और अगर आप फॉर एग्जांपल ऑर्डिनरी रेसिडेंट हैं या फिर वो इनकम इंडिया में रिसीव हो जाती है, तब आप टैक्सेबल कीजिएगा, फॉरेन करेंसी को इंडियन करेंसी में कन्वर्ट कर लीजिएगा सिंपल, ठीक है। डॉलर का रेट होगा, आपको हम रुपीज़ में उसको कन्वर्ट कर लीजिएगा, उससे आपकी इनकम आ जाएगी। एरियर्स ऑफ रेंट आया, रिसीव हो गया या फिर अनरियलाइज रेंट रिकवर हो गया, सेवेंटी परसेंट उसको आप टैक्सेबल कीजिएगा, ठीक है। चलिए फिर हम नेक्स्ट चैप्टर पर बढ़ते हैं, PGBP, ठीक है। आप लोग चाहें तो यहाँ पर ना आप दस से पंद्रह मिनट का ब्रेक लीजिएगा, मैक्सिमम पंद्रह मिनट का ब्रेक लीजिएगा। हाउस प्रॉपर्टी अपनी बुक से, ठीक है, जिस भी बुक को आप रेफर करते थे उस बुक से पंद्रह मिनट का टाइम लीजिए, उसको पढ़कर आइए, फिर हम PGBP नेक्स्ट चैप्टर डिस्कस करते हैं PGBP. Again an important chapter, simple chapter, section twenty eight से लेकर फोर्टी फोर तक यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं। सेक्शन ट्वेंटी एट चार्जिंग सेक्शन है, तो सेक्शन ट्वेंटी एट में कुछ छः सात पॉइंट्स लिखे हुए हैं कि ऐसी इनकम हमारी PGBP की इनकम मानी जाती है। तो कौन-कौन सी इनकम होती है? अगर आपका किसी भी तरह का बिजनेस हो या किसी भी तरह के प्रोफेशन करने से जो भी कोई इनकम आती है, पॉजिटिव इनकम या नेगेटिव इनकम भी, मतलब लॉसेस भी आते हैं, तो भी हमारी वो PGBP की इनकम मानी जाती है। तो, अ, बिजनेस, किसी भी तरह का बिजनेस हो या प्रोफेशन हो, PGBP मानिएगा। सेकंड लिखा हुआ है कि अगर आपको गिफ्ट्स या परक्यूजिट्स मिलते हैं, अगर हमारा कोई क्लाइंट है या हमारा कस्टमर है during the course of our business या प्रोफेशन, फॉर एग्जांपल एक लॉयर है, उसका क्लाइंट उसको फीस देता है तो, तो बिजनेस इनकम या प्रोफेशनल इनकम मानी जाती है। और अगर वो क्लाइंट उसको गिफ्ट भी दे देता है, मान लेते हैं उसका केस वो जीत गया और वो गिफ्ट देता है, तो उस केस में वो भी हमारी PGBP की इनकम मानी जाएगी। नॉन कॉम्पिटिंग फीस अगर मिलती है, याद आ गया नॉन कॉम्पिटिंग फीस, कॉम्पिटिशन ना करने के पैसे PGBP की इनकम आएगी। की मैन इंश्योरेंस पॉलिसी का पैसा, की मैन इंश्योरेंस, अ, होता है कि कोई हमारा, हमारी कंपनी में कोई इंपॉर्टेंट पर्सन था, हमने उसके ऊपर इंश्योरेंस ले लिया था, उसको कुछ हो जाता है तो इंश्योरेंस कंपनी से जो पैसे कंपनी को मिलते हैं that is their PGBP income. अगर कंपनी बोलती है कि नहीं ये पैसे हम नहीं रख रहे हैं, हम इसको अपने एम्प्लॉय को दे देते हैं, तो एम्प्लॉय की उस केस में सैलरी इनकम हो जाती है। लेट्स से अगर एम्प्लॉय की डेथ हो गई और उसके फैमिली मेंबर को कंपनी बोलती है कि नहीं इनके फैमिली मेंबर को पैसे दे देते हैं, तो फिर उनकी फैमिली मेंबर्स की IFOS की इनकम बनती है। तो की मैन इंश्योरेंस पॉलिसी आप लोग समझते हैं तीन जगह पर यूज होता है। सैलरी में अगर एम्प्लॉय को पैसे मिल रहे हो, IFOS में अगर उसके एम्प्लॉय के फैमिली मेंबर्स को पैसे मिले हो, और या फिर अगर कंपनी को खुद को पैसे मिले उसने रिटेन करे तो उनके PGBP की इनकम होती है।
Inventory converted into capital asset, अगर हमारे पास स्टॉक था, ठीक है, स्टॉक इन ट्रेड, देखो स्टॉक इन ट्रेड जब बेचा जाएगा PGBP की इनकम, अगर stock in trade capital asset में भी आप कन्वर्ट कर रहे हो तो भी PGBP की इनकम मानी जाएगी, और कितना सेलिंग प्राइस माना जाएगा जो इस समय इसकी फेयर मार्केट वैल्यू थी। इसको हम रिवर्स पढ़ते हैं। अगर हमारे पास एक कैपिटल एसेट था, अगर हम उसको स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट करते थे तो कैपिटल गेन आता था, तो उसको हम कैपिटल गेन में पढ़ते हैं। यहाँ पर हम क्या पढ़ रहे हैं, हमारे पास स्टॉक था, we are converting it into capital asset. Remuneration received by partner from partnership firm, partners को जो पैसे मिलते हैं अपनी पार्टनरशिप फर्म से, like salary from partnership firm, bonus, commission, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, वो पार्टनर की PGBP की इनकम मानी जाती है। शेयर ऑफ प्रॉफिट अगर मिलता है पार्टनरशिप फर्म से, अगर शेयर ऑफ प्रॉफिट मिले तो प्लीज़ उसको एग्जेम्प्ट कीजिएगा, बट अगर आपको बाकी रेम्यूनरेशन मिलती है वो PGBP की इनकम मानी जाती है आपकी, ठीक है। ये बात है नॉन वर्किंग पार्टनर है, वर्किंग पार्टनर, उसके बारे में ऑडिटर में बातें करेंगे जब मैं 40 स्मॉल भी इसी चैप्टर में डिस्कस करूंगा। अगर हमें एक्सपोर्ट असिस्टेंस मिल जाती है, ठीक है, कोई गवर्नमेंट हमें मदद करती है एक्सपोर्ट करने के लिए, या फिर हमारे पास, अ, एक्सपोर्ट इंसेंटिव, हमारे पास एक्सपोर्ट इंटाइटलमेंट लाइसेंस था, उसको बेचने से कोई इनकम आ जाती है, that is again PGBP की इनकम। कोई बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच हो जाता है, उसका कोई कंपनसेशन मिला, PGBP की इनकम आ जाती है। और सेक्शन 35 AD, 35 AD होता है वो स्पेसिफाइड बिजनेस, अगर हम उसके असेट्स को, क्योंकि उसके ऊपर हमने 100% डिडक्शन ले ली होगी 35 AD में, अगर वो असेट्स जब बेचे जाते हैं तो जो भी इनकम होती है वो भी PGBP की इनकम मानी जाती है, ठीक है। सेक्शन 29, 29 था कंप्यूटेशन ऑफ PGBP। हम जब PGBP compute करेंगे तो कैसे, किस तरीके से करेंगे, जो हमें P&L अकाउंट या income and expenditure account given होगा, जो उसका नेट प्रॉफिट है, हम वहाँ से शुरुआत करते हैं। तो हम सबसे पहले अगर ये P&L अकाउंट है और यहाँ पर कुछ एक्सपेंसेस लिखे हैं, यहाँ पर कुछ इनकम लिखी है, and here is net profit या नेट लॉस, कुछ भी हो सकता है, उधर नेट लॉस है दूसरी साइड, या फिर नेट प्रॉफिट ही मैं मान के चलता हूँ। अगर यहाँ पे नेट प्रॉफिट है तो इसको मान लेते हैं कि ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है, नेट प्रॉफिट से स्टार्ट कीजिए। फिर देखिए कि कौन-कौन से एक्सपेंसेस डेबिटेड हैं P&L अकाउंट में। अगर वो expenses allowed, allowed, allowable expenses हैं, 30 से लेकर 37 में आते हैं, तो हम बोलेंगे ठीक है अलाउड है। अगर हमें कोई भी ऐसा एक्सपेंस मिलता है जो P&L अकाउंट में डेबिट है बट उसको अलाउ नहीं होना चाहिए, तो हम उसको एड बैक करते थे। तो फर्स्ट पॉइंट क्या होता है, हम सबसे पहले नेट प्रॉफिट से शुरुआत करते हैं, फिर अपने एक्सपेंसेस को देखते हैं, जो अलाउेबल एक्सपेंसेस हैं वो ठीक हैं, जो गलत एक्सपेंसेस हैं उसको एड बैक करते हैं। फिर अपनी इनकम की साइड देखते हैं, अगर हमें लगता है कि कोई भी इनकम यहाँ पर ऐसी लिखी है जो सेक्शन 28 में आनी चाहिए, ठीक है, PGBP का चार्जिंग सेक्शन, या 41 में आनी चाहिए, डीम्ड बिजनेस इनकम होनी, होनी चाहिए, तो फिर तो ठीक है। बट अगर हमें यहाँ पर इनकम की साइड कुछ ऐसी इनकम मिल जाती है जो दूसरे हेड को बिलोंग करती है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हमें कोई इंटरेस्ट मिला है, तो इंटरेस्ट अगर मिला तो वो IFOS होगा ना, तो उसको फिर हम यहाँ से हटाकर IFOS में ले जाते हैं या दूसरे हेड में ले जाते हैं। या फिर अगर हमारे क्रेडिट साइड में कुछ ऐसी इनकम लिखी हुई है जो एग्जेम्प्ट इनकम है, तो उसको हम यहाँ से हटा देते हैं, और फिर वो क्योंकि एग्जेम्प्ट है, जैसे फॉर एग्जाम्पल एग्रीकल्चर इनकम है, या मान लेते हैं कि असेसी एक पार्टनर था और किसी पार्टनरशिप फर्म से उसको शेयर ऑफ प्रॉफिट मिला, शेयर ऑफ प्रॉफिट भी अंडरस्टैंड एग्जेम्प्ट होता है तो उसको वहाँ से हटा देते हैं। फिर हम क्या देखते हैं, फिर हम अपनी इन्फॉर्मेशन चेक करते हैं कि इन्फॉर्मेशन में कुछ ऐसा तो नहीं लिखा, कोई ऐसा एक्सपेंसेस था जो हमें अलाउ करना चाहिए या फिर कोई ऐसा एक्सपेंस था जो हमें डिसअलाउ करना चाहिए, फिर हम वो एडजस्टमेंट्स देखते हैं। तो कंप्यूटेशन कैसे करेंगे, net profit as per P N L account पहले चूज करेंगे, फिर हमने देखते हैं कि एक्सपेंसेस अगर डेबिटेड हैं बट वो अलाउड नहीं थे तो उसको एड बैक करते हैं। इनकम देखते हैं कि इनकम क्रेडिटेड थी बट वो कवर्ड नहीं होती PGBP में तो उसको हटा देते हैं यहाँ से। फिर अपने एडजस्टमेंट्स देखते हैं कि इन्फॉर्मेशन गिवन क्या है। नेक्स्ट सेक्शन आता है सेक्शन 30। तो 30 से लेकर 37 कौन से एक्सपेंसेस होते हैं, एक्सपेंसेस विच आर अलाउड। हम एक्सपेंसेस की बातें करते हैं सेक्शन 30 से लेकर 37 में कि कौन-कौन से एक्सपेंसेस अलाउड होते हैं। तो सेक्शन 30 में आप अपने जो बिजनेस में या प्रोफेशन में बिल्डिंग से रिलेटेड एक्सपेंसेस करते हैं, यानी कि रेंट ऑफ बिल्डिंग। अगर आपके बिजनेस में कोई बिल्डिंग यूज़ कर रहे हैं, प्रोफेशन में कोई बिल्डिंग यूज़ कर रहे हैं, उसका आपने रेंट अगर देते हैं, रेंट, रिपेयर्स, ठीक है, इंश्योरेंस अगर का खर्चा करते हैं आप उसका, तो वो सारे एक्सपेंसेस सेक्शन 30 में अलाउड होते हैं, ठीक है। कैसे अलाउड होते हैं सर, कैश बेसिस पर या ड्यू बेसिस पर, as per the method of accounting followed by the assessee. जैसे भी अकाउंटिंग असेसी फॉलो कर रहा है, जनरली हम लोग क्या जानते हैं, mercantile system of accounting, that is due basis, accrual basis. तो हम अगर पे भी नहीं किया बट वो इस साल ड्यू हुए थे तो भी अलाउड होते हैं। बट अगर क्वेश्चन में लिखा होता है कि अगर assessee cash system of accounting follow कर रहा था तो प्लीज़ कैश बेसिस पर ही अलाउ करते हैं, जो पे नहीं हुआ फिर अलाउ मत कीजिएगा। बट अगर क्वेश्चन साइलेंट है, कुछ भी नहीं लिखा कि कौन सा मेथड ऑफ अकाउंटिंग है, तो we always assume by default कि अक्रूअल बेसिस है, that is mercantile system basis है। बट आप जानते हैं कि सेक्शन 30 में एक आता है taxes of building. For example हमने अपने बिल्डिंग के टैक्सेस पे किए हैं, तो क्या वो भी हमारे ड्यू बेसिस पर अलाउड होते हैं? The answer is no, because we understand there is an very important section 43B। 43B याद आता है आपको PGBP का? 43B कहते हैं कि बहुत सारे, अ, एक लिस्ट दी हुई है पांच छह एक्सपेंसेस की कि those expenses are allowed only on actual payment. जब आप उसका एक्चुअल पेमेंट करेंगे वो तभी अलाउड होते हैं। वो मैं डिस्कस करूंगा आगे 43B भी, बट फिर भी अभी एक आप यहाँ पर 43B का रेफरेंस एक आ जाता है। जैसे 43B में लिखा हुआ है एनी टाइप ऑफ टैक्सेस, अगर वो कोई भी तरह के टैक्सेस हैं, लेट से म्यूनिसिपल टैक्सेस ही हैं, आप गवर्नमेंट को पे कर रहे हैं, तो वो अलाउड होते हैं अगर आपने उसका एक्चुअल पेमेंट करा हो, या तो आप ड्यूरिंग द ईयर कर दीजिए तो भी अच्छी बात है, या फिर आरओआई की ड्यू डेट तक आपने कर दिया है, रिटर्न जब तक फाइल होती है उसकी ड्यू डेट तक आपने फाइल अगर उसका पेमेंट कर दिया है थर्टी फर्स्ट जुलाई या थर्टी फर्स्ट अक्टूबर जो भी आपकी ड्यू डेट है, इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन तो थर्टीएथ नवंबर, थर्टीएथ नवंबर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट थर्टी फर्स्ट अक्टूबर और थर्टी फर्स्ट जुलाई ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर वो ड्यू डेट तक पेमेंट कर दिया तो इसी साल अलाउड हो जाते हैं, अगर ड्यू डेट तक पेमेंट नहीं किया है तो अभी अलाउड नहीं होंगे। फिर कब अलाउड होते हैं? जब वो एक्चुअली पे हुए हों, फिर वो बाद में अलाउड होते हैं, ठीक है।
और अगर आपका कोई भी रेंट है तो rent should be actual rent, notional rent ना हो। नोशनल रेंट का मतलब क्या होता है? नोशनल रेंट का मतलब क्या होता था कि अगर आप उस बिल्डिंग के खुद ही ओनर हैं और आप एक अपनी बोलते हैं कि सर ये मेरा एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, अगर मैं इसको रेंट पर लेता तो मेरा इतना रेंट आता, तो that is not an actual rent, that is notional rent. तो नोशनल रेंट अलाउड नहीं होता, सिर्फ एक्चुअल रेंट अलाउड होता है कि अगर आपने किस, आप उसके ओनर नहीं है, कोई और ओनर था, आप उसका रेंट पे कर रहे हैं। अगर सर हम अपने फॉर एग्जांपल फैमिली मेंबर को रेंट पे कर रहे हैं क्योंकि वो फैमिली मेंबर ओनर था, कोई बात नहीं, अलाउड है। हाँ, बट उसके ऊपर फिर सेक्शन 48(2 भी लग जाता है कि आप रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, कहीं फेयर मार्केट वैल्यू से ज़्यादा तो नहीं है। मान लेते हैं वो फेयर मार्केट वैल्यू पर ही कर रहे हैं आप, तो अगर आपने फादर को रेंट दिया है तो अलाउड है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बट अपने आप को रेंट देना, असेसी खुद को रेंट दे रहा है, कह रहा है नोशनल रेंट है, वो अलाउड नहीं होगा। Section 31 plant and machinery और फर्नीचर से रिलेटेड खर्चे दो, रिपेयर्स के और इंश्योरेंस के। रेंट ऑफ फर्नीचर नहीं आएगा, रेंट ऑफ फर्नीचर या रेंट ऑफ मशीन 37 में आते हैं। यहाँ पे सिर्फ दो खर्चे आते हैं, रिपेयर्स के और इंश्योरेंस के, प्लांट मशीनरी के ऊपर और फर्नीचर के ऊपर, ठीक है। किसी भी तरह का कैपिटल एक्सपेंडिचर अलाउड नहीं होगा, it should be current repairs, ठीक है। करंट रिपेयर्स का मतलब है रेवेन्यू नेचर के रिपेयर्स होनी चाहिए। अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर हुआ है तो फिर तो वो हमारी कॉस्ट का पार्ट बन जाता है, उसके ऊपर तो डेप्रीसिएशन आता है, you understand. फिर नेक्स्ट सेक्शन आता है सेक्शन 32। 32 काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है सेक्शन डेप्रीसिएशन का। हम लोग PGBP में डेप्रीसिएशन कैसे कैलकुलेट करते हैं, एसएलएम मेथड पर या डब्ल्यूडीवी मेथड पर? तो जनरली डब्ल्यूडीवी मेथड पर। एसएलएम मेथड तो सिर्फ किसके लिए अलाउड है, अगर पावर जनरेटिंग यूनिट्स वाला बिजनेस है तो उसके लिए तो एसएलएम ऑप्शन अलाउड है, बट अदरवाइज सभी बाकी दूसरे एसएससी के लिए डब्ल्यूडीवी मेथड यूज़ करते हैं, और वो भी हम ब्लॉक ऑफ असेट्स के ऊपर चार्ज कर, करते हैं। ब्लॉक ऑफ असेट्स क्या होते हैं सर? सेम कैटेगरी के असेट्स जिसके ऊपर सेम रेट ऑफ डेप्रीसिएशन लगता है उसको ब्लॉक ऑफ असेट्स कहते हैं। जैसे प्लांट एंड मशीनरी है तो 15% का ब्लॉक हो सकता है, 30% का ब्लॉक हो सकता है, 40% का ब्लॉक हो सकता है। बिल्डिंग्स हैं, रेसिडेंशियल टाइप ऑफ बिल्डिंग है, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमारे पास गेस्ट हाउस है या फिर हमारे पास कोई एम्प्लॉय के लिए रेसिडेंशियल फ्लैट्स वगैरह बिजनेस से खरीदे तो 5% है। नॉर्मल बिल्डिंग्स के लिए के ऊपर 10% रेट ऑफ डेप्रीसिएशन है। प्योरली टेम्प्रेरी स्ट्रक्चर्स वगैरह है तो 40%, अ, रेट ऑफ डेप्रीसिएशन है, ठीक है। याद आता है आपको? प्लांट अगर फर्नीचर एंड फिटिंग्स है तो उसके ऊपर 10% रेट ऑफ डेप्रीसिएशन रहता है। तो सब सिर्फ हमें डब्ल्यू डी वी मेथड यूज़ करना है, सिर्फ पावर जनरेटिंग के लिए के लिए एस एल एम मिलता है। अगर वो चाहें तो डब्ल्यू डी वी ले सकते हैं, बट वेरी फर्स्ट ईयर जब वो बिजनेस कमेंस होता है उनको पहले साल में ही जब अपनी रिटर्न फाइल करते हैं पावर जनरेटिंग यूनिट्स वाले लोग, उनको बताना पड़ता है कि क्या वो लोग डब्ल्यू डी वी मेथड यूज़ करना चाहते हैं, अदरवाइज बाय डिफॉल्ट उनको एस एल एम मिलता है, ठीक है। डब्ल्यू डी वी मेथड में हमेशा ब्लॉक ऑफ असेट्स के ऊपर डेप्रिसिएशन चार्ज होता है, और अगर हमने अब कितना डेप्रिसिएशन चार्ज करते हैं, या तो वो कम हमारे पास पता है कि ब्लॉक के ऑफ असेट्स के ऊपर अलग अलग रेट्स, जैसे बिल्डिंग के ऊपर 5 भी है, 10 भी है, ठीक है, 40 भी है, प्लांट मशीनरी के ऊपर जनरली 15 है, अ, फिफ्टीन परसेंट है, थर्टी परसेंट भी है, फोर्टी परसेंट भी है, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि वो किस तरह का ब्लॉक था, उसके ऊपर क्या रेट लगेगा। बट क्या हम ये पूरा का पूरा रेट, फॉर एग्जांपल अगर हमने कोई भी असेट सिर्फ आठ महीने के लिए यूज़ किया, नाइन मंथ्स के लिए यूज़ किया, तो क्या हम उतना डेप्रिसिएशन लगाते हैं? The answer is no. Section thirty two में डेप्रिसिएशन लगाने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है। या तो यहाँ पर फुल डेप्रिसिएशन लगता है, मतलब पूरे साल का डेप्रिसिएशन लगेगा फुल, या फिर हाफ लगता है, या फिर निल लगता है। सिर्फ ये तीन ऑप्शन होते हैं हमारे पास। या तो फुल डेप्रिसिएशन लगाइए, या हाफ लगाइए, या लगाइए मतलब हम लगाते कब नहीं है? अगर फॉर एग्जांपल अभी तक असेट हमने यूज़ ही नहीं किया, पुट टू यूज़ हुआ ही नहीं है, खरीद लिया बट अभी यूज़ ही नहीं किया, अभी उसको पैकेट से बाहर ही नहीं, नहीं निकाला है, तो और पूरा साल खत्म हो गया, तो उसके ऊपर डेप्रिसिएशन नहीं लगता, निल। हाफ कब लगता है? ये इंपॉर्टेंट बात है कि हाफ डेप्रिसिएशन कब लगता है? अगर हमने कोई भी asset during the year purchase करा हो, ड्यूरिंग द ईयर एक्वायर करा हो, और साथ साथ में वो 180 डेज से ज़्यादा कम यूज़ हुआ, 180 डेज से वो ज़्यादा यूज़ नहीं हुआ, 180 डेज से कम यूज़ हुआ है, तो उस केस में हाफ लगता है। एग्जैक्ट 180 डेज यूज़ हुआ है तो फुल लगेगा, 180 डेज से कम यानी कि 179 डेज या उससे कम यूज़ हुआ है तो फिर उस केस में वो हाफ डेप्रिसिएशन। तो हाफ डेप्रिसिएशन की दो कंडीशन है, सेम ईयर में हमने एक्वायर करा हो, सेम प्रीवियस ईयर में जिस साल आप कैलकुलेशन कर रहे हैं इसी साल एक्वायर किया गया हो और 180 डेज से कम यूज़ हुआ हो। अगर सर 180 डेज से कम यूज़ हुआ था बट एक्वायर करा था हमने उसको दो साल पहले, एक साल पहले, फुल लगेगा उस केस में, ठीक है। हाफ की कंडीशन दोनों इंपॉर्टेंट कंडीशन है जो आपको सेटिस्फाई करानी ज़रूरी है, होती है, ठीक है। अगर डेप्रिस अगर कभी भी हमने पुट पुट टू यूज़ किया ही नहीं है तो फिर उसके ऊपर डेप्रिसिएशन नहीं लगाते। हाँ, किसी किसी एसेट का पैसिव यूज़ भी होता है। पैसिव यूज़ का मतलब जैसे कि स्टैंड बाय मशीन्स वगैरह होती हैं या फायर एक्सटिंग्विशर वगैरह होते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप उसको एक्टिवली यूज़ करें, बट अगर आप उसको अपने बिजनेस में ले आते हैं तो हम ये एज्यूम करते हैं कि वो यूज़ हो रहे हैं, ऑल्दो वो एक्टिवली यूज़ नहीं हो रहे बट पैसिवली यूज़ हो रहे हैं। यू अंडरस्टैंड, पैसिव यूज़ वाली बात भी आपको याद आ गई होगी। क्या एडिशनल डेप्रिसिएशन भी मिलता है? हाँ मिलता है, बट सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज को, ठीक है। अगर असेसी मैन्युफैक्चरिंग असेसी है तो उसको एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलता है सिर्फ प्लांट एंड मशीनरी के ऊपर। प्लांट मशीनरी वो न्यू होनी चाहिए, ब्रांड न्यू होनी चाहिए, सेकंड हैंड मशीनरी होगी तो नहीं मिलेगी। दूसरी बात, प्लांट मशीनरी उसको फैक्ट्री में इंस्टॉल कराए वो, ठीक है, फैक्ट्री में अगर इंस्टॉल कराए, व्हीकल्स वगैरह नहीं होने चाहिए, ठीक है, हंड्रेड परसेंट जिसके ऊपर डिडक्शन ना मिले फर्स्ट साल, फर्स्ट ईयर में, वैसे नहीं होने चाहिए। अदरवाइज अगर ये सारी कंडीशन सेटिस्फाइड है तो उसको एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलता है। कितना मिलता है? जो भी उसकी एक्चुअल कॉस्ट है उसका ट्वेंटी परसेंट मिलता है, ठीक है। जब वो एक्वायर करा जाएगा तो उसका ट्वेंटी परसेंट हम उसका डिडक्शन ले लेंगे एडिशनल डेप्रिसिएशन की। बट अगर वो वन एटी डेज से कम यूज़ हुआ है तो टेन परसेंट लेंगे और टेन परसेंट बाकी का नेक्स्ट ईयर भी ले लेंगे। याद आ गया एडिशनल डेप्रिसिएशन भी, ठीक है। किस तरीके से हम लोग ब्लॉक वाइज डेप्रिसिएशन क्या कंप्यूट करते हैं? सबसे पहले ओपनिंग डब्ल्यू देखते हैं कि हमारे पास असेट्स की जो भी प्लांट मशीनरी का फिफ्टीन परसेंट का ब्लॉक था या थर्टी परसेंट का ब्लॉक था या बिल्डिंग का ब्लॉक था, फर्नीचर का ब्लॉक था, उसकी ओपनिंग डब्ल्यू कितनी थी। हमने इस साल उसमें कितना एडिशन करा, एक्विजिशन अगर किया है तो उसको ब्लॉक का पार्ट बनाइएगा। अगर आपने उसमें से कुछ चीज़ें बेच दी हैं या डिस्पोज कर दी हैं तो उसको माइनस कर दीजिएगा, जितने भी पैसे आपको मिले बेचने पर या डिस्पोज करने पर, उसके बाद जो वैल्यू बचती है उसके ऊपर आप डेप्रीसिएशन लगाते हैं। फिर आप देखते हैं कि जो एंड में वैल्यू बची है, क्या वो हमने, क्या इसमें कोई नया असेट था, नया असेट था, कम यूज़ हुआ 180 डेज से तो आधा लगाइए, 180 डेज से ज़्यादा यूज़ हुआ तो पूरा लगाइए। हाफ डेप्रीसिएशन की आप कंडीशन जानते हैं, ठीक है। अगर एक्वायर किया गया during the previous year 180 days से कम यूज़ हुआ तो हम हाफ डेप्रीसिएशन लगाते हैं। पावर जनरेटिंग यूनिट्स के लिए, पावर जनरेटिंग यूनिट्स को लिए बाय डिफॉल्ट उनको एस एल एम मेथड मिलता है, बट अगर वो डब्ल्यू डी वी भी चूज़ करना चाहे तो मिल जाता है। फर्स्ट ईयर ही उनको चूज़ करना पड़ता है। अगर वो फर्स्ट ईयर चूज़ कर लेते हैं at the time of filing their return तो प-, फिर वो परमानेंटली फिर वही मेथड रहता है, फिर ड्यूरिंग द लाइफ टाइम फिर वो चेंज नहीं होगा, ठीक है। बट अगर ये लोग मान लेते हैं इन, इन, इन लोगों को एस एल एम मेथड इनको मिला और ये S L M method use करते हैं और बाद में वो असेट बेच देते हैं, तो फिर कैसे होगा? तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि मैंने नंबर लाइन बनाना आपको सिखाया हुआ था कि सबसे पहले ये देखते हैं कि इसकी ओरिजिनल कॉस्ट कितनी थी। ओरिजिनल कॉस्ट कितनी थी, फॉर एग्जांपल आपने एक मशीन परचेज की थी पावर जनरेटिंग यूनिट ने, उसकी ओरिजिनल कॉस्ट 1 लाख रुपीज़ थी, ठीक है, 1 लाख रुपीज़ इसकी ओरिजिनल कॉस्ट थी और अभी इसकी रिटर्न डाउन वैल्यू हो, हो सकता है इसको 2-3 साल हो गए हों और इसकी return down value for example 60,000 rupees है, ठीक है, अभी इसकी return down value 60,000 rupees है और अगर आप इसको बेच देते हैं और अगर बेच देते हैं 60,000 रुपीज़ से ज़्यादा का तो प्रॉफिट हो जाएगा। तो 60,000 से अगर आप ज़्यादा बेचते हैं 70,000, 80,000, 90,000 या 1 लाख तक, यहाँ तक इतना प्रॉफिट तो आपका PGBP की इनकम होती है, बट 1 लाख से ऊपर जब चला जाता है तो आप कैपिटल गेन आ जाता है। तो इसके ऊपर आपको सेक्शन भी पता है, सेक्शन फिफ्टी ए, फाइव जीरो ए लगता है कैपिटल गेन का, वो कैपिटल गेन में बातें करेंगे, बट ओरिजिनल कॉस्ट से ऊपर बेचा तो कैपिटल गेन की बातें शुरू हो जाती हैं, but up to original cost PGBP की इनकम मानी जाती है। और सेक्शन 41 लगता है, याद है आपको, सेक्शन 41 D in PGBP income. Power generating unit में तो इसको एक स्पेशल नाम देते हैं बैलेंसिंग चार्ज। बट हाँ, अगर आपने इसको डब्ल्यू डी वी से भी कम में बेचा, डब्ल्यू डी वी से कम में बेचा मतलब लॉस हो गया, तो इसको PGBP का लॉस मान लेते हैं और इसको नाम देते हैं टर्मिनल डेप्रीसिएशन यहाँ पर, ठीक है। पावर जनरेटिंग या टर्मिनल डेप्रीसिएशन जैसे वर्ड या बैलेंसिंग चार्ज जैसे वर्ड, ये सिर्फ पावर जनरेटिंग में यूज़ होते हैं और कहीं यूज़ नहीं होते हैं, ठीक है, याद है। तो मैंने यहाँ पर एक नंबर लाइन भी बनाई हुई है कि ये ओरिजिनल कॉस्ट थी, ओरिजिनल कॉस्ट से ऊपर जाएगा तो ये जो पिंक पोर्शन है कैपिटल गेन हो जाएगा पूरा, रिटर्न डाउन वैल्यू से ऊपर जाएगा तो PGBP की इनकम होगी अंडर सेक्शन 41, और ये स्पेशल नाम दिया जाता है इसको बैलेंसिंग चार्ज। बैलेंसिंग चार्ज सिर्फ और सिर्फ पावर जनरेटिंग में ही नाम यूज़ होता है, कहीं और यूज़ नहीं होता। अगर डब्ल्यू डी वी से नीचे गया तो ये रेड एरिया लॉस का एरिया है और इसको टर्मिनल डेप्रीसिएशन कहते हैं हम लोग, ठीक है। मैं नेक्स्ट बताता हूँ, एक काम करते हैं, एक दो क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं पहले डेप्रीसिएशन के, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
अगर आप अपनी क्वेश्चन वाली फाइल पर आएंगे तो लिखा हुआ है from the following data calculate the depreciation admissible to an individual carrying on the trading business. Trading business कर रहा है, मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग नहीं है। अगर यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग लिखा होता या इंडस्ट्रीज लिखा होता तो हम एडिशनल डेप्रिसिएशन यहाँ पर कंसिडर कर सकते थे, बट यहाँ पर ट्रेडिंग बिजनेस लिखा हुआ है। तो इनके पास एक प्लांट मशीनरी थी, 15% का ब्लॉक था, उसमें प्लांट ए और प्लांट बी था और ओपनिंग वैल्यू इसमें 25 लाख थी। W D V at the beginning of the year 25 lakh. Addition किया प्लांट सी का 36 2020 को, फाइव लाख रुपीज़, अ, 15 लाख रुपीज़ का हमने नई मशीन खरीदी, बट 5 लाख रुपीज़ कैश में पे कर दिया। आपको पता है 10,000 रुपीज़ से ज़्यादा अगर आप कैश में पे करते हैं वो एक्सपेंसेस तो हम अलाउ नहीं मानते। तो 15 लाख में से 5 लाख आपने कैश में पे किए, 10 लाख रुपीज़ अकाउंट पे चेक, तो 10 लाख रुपीज़ जो आपने पे किए हैं हम सिर्फ वही कंसिडर करेंगे, 5 लाख का तो एक्सपेंस ही नहीं मानेंगे, चाहे वो रेवेन्यू हो या कैपिटल हो। आपको पता है एक सेक्शन होता है फोर्टी ए थ्री जो ये बोलता है कि 10,000 से ज़्यादा का खर्चा तो हम मानते ही नहीं है। तो हम addition during the year all दो 15 लाख किया है, बट हम सिर्फ 10 लाख ही ले पाएंगे। सबको समझ में आया, 10 लाख ही ले पाएंगे। प्लांट डी इन्होंने एक्वायर करा है 31/12/2020 को, 12 लाख रुपीस का, four lakh eighty thousand cash में पे कर दिए हैं, seven twenty R T G S के थ्रू किए। तो आर टी जी एस के थ्रू करे हैं, ठीक है, बैंकिंग ट्रांजेक्शन है, तो 720 ही अलाउ करेंगे, 480 अलाउ नहीं करेंगे बिकॉज वो अगेन कैश में पे हो गया है। और एक प्लांट ए बेच भी दिया है 6 लाख रुपीज़ का। तो हम इसका, अ, के ऊपर डेप्रिसिएशन कैसे निकालते हैं, सबसे पहले ओपनिंग डब्ल्यू डी वी लिखते हैं। ओपनिंग डब्ल्यू डी वी block की थी हमारे पास 25 लाख, एडिशन किया गया, एडिशन किया गया कितना, 15 और 12, नहीं 15 नहीं लेना है यहाँ पे, हमें सिर्फ 10 लाख लेना है। 10 लाख की एक मशीन एक्वायर की गई और 12 नहीं लेना, सिर्फ 720 लेना है, जो हमने कैश में पे किया उसको नहीं करेंगे। तो आपने टोटल 17.2 लाख का एडिशन किया, तो 25 लाख प्लस 17.2 लाख, ठीक है। इसमें से less money received on sale, तो सेल कितना कर दिया, 6 लाख रुपीज़ का, तो 6 लाख रुपीज़ को आप माइनस कर देंगे मनी रिसीव्ड ऑन सेल। अब जो आपके पास वैल्यू बचेगी उसके ऊपर डेप्रिसिएशन लगाना है। अब उस, आपको ये देखना है कि जो आपके पास वैल्यू बची है क्या उसमें कोई नया असेट थे, the answer is yes sir, उसमें प्लांट डी और सी नया असेट था। क्या उसमें से कोई ऐसा असेट है जो लेट, सबसे पहले हमेशा ये देखिए कि जो बिल्कुल लास्ट में आपने एक्वायर किया था, जो लेटेस्ट असेट है आपके पास वो देखिए क्या उसमें था। हाँ सर प्लांट डी था वहाँ पर, कितने का, सेवन ट्वेंटी, सर 12 लाख का, 12 लाख का तो है ही नहीं, वो 720 का है, ठीक है, 480 तो हमने माना ही नहीं है। तो 720 का हमने एक्वायर किया गया था, इसके ऊपर कितना डेप्रिसिएशन लगाएंगे, 15% पूरा, नहीं सर, ये इस साल हमने एक्वायर किया गया और 180 डेज से वो कम यूज़ था, यहाँ पे पुट टू यूज़ की डेट नहीं दी गई है, तो अगर पुट टू यूज़ की डेट नहीं है तो हमेशा क्या मानते हैं, जो हमारी एक्विजिशन डेट है उसी को फिर पुट टू यूज़ मान लेते हैं। तो ये क्योंकि 180 डेज से कम ही यूज़ हुआ है, क्योंकि 31 दिसंबर से अनश, अ, यूज़ करना शुरू किया होगा इसको, तो ये 180 डेज से कम है, तो प्लीज़ 720 के ऊपर आप हाफ डेप्रिसिएशन लगाइएगा। फिर प्लांट सी के ऊपर क्योंकि ये 36 2020 को परचेस किया, पुट टू यूज़ की डेट भी सेम ही मान लेते हैं क्योंकि अलग से गिवन नहीं है, बट इसके ऊपर तो आप फुली डेप्रिसिएशन लगाएंगे बिकॉज ये 180 डेज से ज़्यादा है, और जो बाकी जो रिमेनिंग आएगा उसके ऊपर तो फुल रहेगा क्योंकि वो पुरानी मशीन्स हैं।
तो यहाँ पर सॉल्यूशन भी दिया गया है। Opening W D twenty five lakh था, एडिशन ड्यूरिंग द ईयर किया गया टेन लाख और सेवन ट्वेंटी, जितना हमने कैश में पे किया था वो अलाउ नहीं किया होगा। तो four lakh twenty thousand minus money received on sale six lakh, तो हमारे पास W D V at the end आ गया for charging depreciation thirty six lakh twenty thousand. तो इसमें देखेंगे कौन कौन सी नई मशीन है, क्या इसमें नई मशीन्स थी, तो हाँ पता चला कि इसमें नई मशीन्स थी, और कौन सी वन एटी डेज से कम थी, जो वन एटी डेज से कम थी उसके ऊपर हाफ डेप्रीसिएशन, तो सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर हाफ, फिफ्टीन का हाफ कर देंगे सेवन पॉइंट फाइव, बाकी के ऊपर फिफ्टीन परसेंट, तो टोटल डेप्रीसिएशन आ रहा है four lakh eighty nine thousand rupees का। ठीक है, क्या इस मशीन के ऊपर जो हमने एक्वायर किया गया था उसके ऊपर एडिशनल डेप्रीसिएशन भी आएगा? नहीं, क्योंकि वो एक ट्रेडिंग बिजनेस है, मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस तो है नहीं। एक और पॉइंट आता है apportionment of depreciation. Apportionment of depreciation का मतलब ये होता है कि फॉर एग्जांपल अगर आपका एक बिजनेस था और ड्यूरिंग द ईयर आपने उसका ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर चेंज कर, कर लिया। फॉर एग्जांपल पहले एक पार्टनरशिप फर्म थे, अब मान लेते हैं एक कंपनी बन गए, या फिर एक फॉर एग्जांपल एक कंपनी थे, बाद में आपने एलएलपी में कन्वर्ट करा लिया। तो उस केस में क्योंकि ड्यूरिंग द ईयर एक तरीके से दो एंटिटी हो गई थी, तो आपने क्योंकि आपके बिजनेस तो वही चल रहा था। फॉर एग्जांपल आप लोग पंद्रह पार्टनर्स हैं, ठीक है, पंद्रह पार्टनर्स हैं, तो पार्टनरशिप फर्म का बिजनेस था, ठीक है, पार्टनरशिप फर्म की रिटर्न जाती होगी, बट आपने सोचा कि एक काम करते हैं हम इसको कंपनी में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो अगर आपने इसको कंपनी में कन्वर्ट कर लिया तो इस साल पार्टनरशिप फर्म भी आई और एक टाइम के बाद कंपनी आ गई, तो जितने भी एक्सपेंसेस हो रहे हैं, जितने भी इनकम हो रही है वो स्प्लिट हो जाएंगे। इसी तरह से डेप्रीसिएशन को भी हमें अपोर्शन करना पड़ता है। तो हम लोग क्या करते हैं, जो भी हमारा असेट, जो भी हमारा असेट अगर वो शुरू से यूज़ हो रहा था, शुरू से यूज़ हो रहा था और बीच में हमारा यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर चेंज हुआ, तो उसको हम स्प्लिट कर देते हैं। जो भी उसके से रिलेटेड डेप्रीसिएशन है पूरे साल का, उसको स्प्लिट कर देते हैं number of days used by each of them. कितने दिन वो पार्टनरशिप फर्म के पास था, या फिर ऐसा मैं बोल सकता हूँ कितने दिन उसको प्रीडिसेसर ने और कितने दिन उसको सक्सेसर ने यूज़ किया था, उसमें डिवाइड कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने कोई नया असेट परचेज किया था और वो सिर्फ और सिर्फ सक्सेसर ने यूज़ किया, उसको अपोर्शन मत कीजिएगा, उसको अपोर्शन मत कीजिएगा, उसको उससे रिलेटेड डेप्रीसिएशन सिर्फ सक्सेसर को ही दीजिएगा। फॉर एग्जाम्पल आपने ड्यूरिंग द ईयर जब परचेस किया, जब प्रीडिसेसर था और थोड़े दिन के बाद सक्सेसर चेंज हो गया, तो फिर प्लीज़ जितने दिन वो यूज़ किया, नंबर ऑफ डेज यूज, उसमें स्प्लिट कीजिएगा उस डेप्रीसिएशन को। जैसे कि लिखा हुआ है Sai limited has a block of assets carrying fifteen percent rate of depreciation whose written down value as on one four twenty twenty was forty lakh, मतलब फोर्टी लाख इनकी ओपनिंग वैल्यू है। It purchase another asset for the same block on one eleven twenty twenty for rupees fourteen point four lakh, fourteen point four lakh का एक और असेट परचेज किया गया and put to use on the same date. ठीक है, Sai limited was amalgamated with Shirdi limited with effect from one one twenty twenty one. अब देखिए ये जो फोर्टी, शुरू में फोर्टी लाख के असेट्स थे, ये पूरे साल यूज हुए, पूरे साल यूज हुए और कुछ दिन पहले साई लिमिटेड ने फिर शिरडी लिमिटेड ने, तो इनको फोर्टी लाख के ऊपर जो डेप्रीसिएशन आएगा, ठीक है, लेट्स से फिफ्टीन परसेंट रेट है, तो फोर्टी लाख के ऊपर फिफ्टीन परसेंट का जो रेट आएगा उसको साई लिमिटेड और शिरडी लिमिटेड को स्प्लिट कीजिएगा in the number of days used by them. तो 365 डेज पूरा यूज हुआ है, 365 को डेज को डिवाइड कीजिएगा। बट यहाँ पर एक दूसरी मशीन परचेज की गई है 1/11/2020 को 14.4 लाख रुपीस की। सबसे पहले 14.4 लाख के ऊपर कितना डेप्रिसिएशन आएगा? हाफ। क्यों? क्योंकि 1/11/2020 आप नवंबर से अगर काउंट करेंगे तो 180 डेज से कम आएंगे, तो इसके ऊपर हाफ डेप्रिसिएशन आएगा। और वो कितना स्प्लिट कीजिएगा? साइन लिमिटेड ने, प्रीडिसेसर ने कितना यूज़ किया होगा इसको, नवंबर यूज़ किया होगा और दिसंबर यूज़ किया होगा। फर्स्ट जनवरी से तो ये शिरडी लिमिटेड हो गया, सक्सेसर हो गया। तो शुरू के डेज आएंगे नवंबर के 30 डेज, दिसंबर के 31 डेज, तो 61 डेज प्रीडिसेसर के होंगे और बाकी जनवरी फरवरी मार्च के डेज आप प्रीडिसेसर में इसको अपोर्शन किए करेंगे। कंप्यूट द डेप्रिसिएशन कितना आप करेंगे, और मान लेते हैं जब हमने ये, अ, शिरडी लिमिटेड में हम इसमें चेंज हुए तो हमने इसको ट्रांसफ़र किया at a value of 60 lakh, तो हमें ये वैल्यू नहीं देखनी, हम ये वैल्यू चेंज नहीं कर सकते, जो इसकी प्रीडिसेसर की वैल्यू थी वही वैल्यू को हमें आगे इसको कैरी करना है, इस वैल्यू को इग्नोर करना है। ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता कि आप, क्योंकि लोग क्या करेंगे अगर वो फॉर एग्जांपल अपना ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर चेंज कर रहे हैं, वो क्या बोलेंगे हमने इसकी अपनी असेट्स की वैल्यू बढ़ा लेते हैं जिससे हम ज़्यादा डेप्रिसिएशन ले सकें, उतना अलाउ नहीं करेंगे उसको, वो वैल्यू हम चेंज नहीं करने देंगे आपको। तो इस तरीके से ओपनिंग वाले के ऊपर डेप्रिसिएशन टोटल पूरे साल का 6 लाख था, total number of days use 365 हुआ। आप देख लीजिए प्रीडिसेसर कितना है, सक्सेसर कितना है, इसमें अपोर्शन कीजिएगा two seventy five is to ninety के रेशियो में। जो आपने एडिशन किया था 1,08,000 का, उसके ऊपर डेप्रिसिएशन आया था हाफ, ठीक है, वो टोटल यूज़ हुआ 151 डेज, क्योंकि वो आपने नवंबर ऑनवर्ड्स यूज़ करना शुरू किया था। 61 डेज प्रीडिसेसर का और 90 डेज सक्सेसर का, ठीक है, उस रेशियो में आप डिवाइड कर देंगे। चलिए मैं वापस आता हूँ पहले। ओके, ये कुछ सेक्शंस हैं 33 A B, 33 A double B, 33 A B A और thirty, thirty three A B और 35 A B A, sorry. ये सभी सेक्शंस ना CMA स्टूडेंट्स के लिए हैं, not for CA inter students. Uh, 12th को दोनों का ही एग्जाम है, CA स्टूडेंट्स का भी है और CMA स्टूडेंट्स का भी है। इसको मैं एक काम करता हूँ, इसको मैं ना अभी और भी कुछ 2-3 सेक्शंस और हैं जो CMA स्टूडेंट्स के लिए हैं, उसको मैं अभी इस चैप्टर के एंड में डिस्कस करता हूँ। अभी मैं सबके लिए कॉमन सेक्शंस डिस्कस कर रहा हूँ जिससे कि, अ, CA inter के स्टूडेंट्स का भी टाइम वेस्ट ना हो। वो डायरेक्टली जब मैं लास्ट में ये डिस्कस करूँगा तो मैं बोल दूंगा कि आप डायरेक्टली कैपिटल गेन पे जंप कर जाइएगा, और CMA, अ, स्टूडेंट्स के साथ मुझे 5-6 मिनट थोड़ा सा और टाइम देना पड़ेगा जब मैं ये सेक्शंस डिस्कस करूँगा तो, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल के लिए मैं इस सेक्शंस को स्किप कर लेता हूँ अगले 15-20 मिनट के लिए। सेक्शन 35 पर आ जाइएगा, साइंटिफिक रिसर्च।
साइंटिफिक रिसर्च क्या होता है, यहाँ पर हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलती है अगर हम इन हाउस रिसर्च कर रहे हैं, ठीक है। इन हाउस रिसर्च के ऊपर एक्सपेंसेस किए गए हमने, यानी कि हम खुद अपने बिजनेस के लिए अगर कोई खर्चा करते हैं related to scientific research, whether it is revenue research और इट इज़ कैपिटल एक्सपेंडिचर, हमें हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाती है। बट हाँ, अगर हमने लैंड के ऊपर खर्चा किया तो उसके ऊपर हमें डिडक्शन नहीं मिलती है। तो इन हाउस रिसर्च हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाएगी वेदर इट इज़ रेवेन्यू या कैपिटल, दोनों के ऊपर, एक्सेप्ट लैंड, लैंड के ऊपर नहीं मिलेगी डिडक्शन। इतनी बात समझ में आती है। जो before commencement of business expenses, अगर हमने कमेंसमेंट करने से पहले भी कोई एक्सपेंसेस करे थे तो पिछले तीन साल के एक्सपेंसेस हम ले सकते हैं, ठीक है। रेवेन्यू एक्सपेंसेस में कौन-कौन से एक्सपेंसेस ले सकते हैं, सिर्फ सैलरी का एक्सपेंसेस और रॉ मटेरियल के खर्चे, कोई और एक्सपेंसेस हम नहीं ले सकते, ठीक है। आफ्टर कमेंसमेंट के तो आप सारे रेवेन्यू ले सकते हैं, बट बिफोर कमेंसमेंट में सिर्फ सैलरी और रॉ मटेरियल का खर्चा। कैपिटल एक्सपेंडिचर आप ले सकते हैं पिछले तीन साल के भी सभी, लैंड को छोड़कर, लैंड तो लेना ही नहीं है आपको। ये तो होता है इन हाउस रिसर्च। दूसरा होता है आउटसाइड रिसर्च। आउटसाइड रिसर्च का मतलब ये होता है कि आपका ये बिजनेस से रिलेटेड शायद नहीं भी थे, हो सकता है रिलेटेड हो या हो सकता है ना भी हो, बट आपने अगर किसी आईआईटी को पैसा दिया है, नेशनल लेबोरेटरी को पैसा दिया है, किसी भी किसी अप्रूव्ड जगह पर पैसा दिया है, तो हंड्रेड परसेंट अलाउड है, ठीक है। चाहे सोशल रिसर्च हो, साइंटिफिक रिसर्च हो, अब तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, सबके लिए हंड्रेड परसेंट ही रहेगा। बट अगर आपने किसी ये नॉन रिकॉग्नाइज जगह पर पैसा दिया, अनअप्रूव्ड जगह पर पैसा दिया, हम उसको अलाउ नहीं करते। बट जब अगर, प्लीज़ ध्यान दीजिएगा, अगर जब आपने पैसा दिया वो जगह अप्रूव्ड थी, बाद में वो जगह का अप्रूवल विड्रॉ कर लिया गया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, because at the time when you have given the contribution, उस समय तो वो अप्रूव्ड थी ना, तो हम हंड्रेड परसेंट इसको अलाउ कर देते हैं, ठीक है। और याद रखिए, अगर आप न्यू, न्यू स्कीम के अकॉर्डिंग, New tax regime के अकॉर्डिंग कर रहे हैं, तो सेक्शन थर्टी फाइव में आउटसाइड रिसर्च अलाउड नहीं होती, वहां पर सिर्फ इन हाउस रिसर्च अलाउड होती है। बट अगर आप इसको एग्जिस्टिंग स्कीम के, जो नॉर्मल स्कीम होती है हमारी, उसके अकॉर्डिंग कर रहे हैं, तो इन हाउस भी अलाउड है और आउटसाइड रिसर्च भी अलाउड है, ठीक है। दूसरी बात होती है sale of scientific research asset. आप लोगों को पता है कि जो हम एसआर पर्पस के लिए असेट्स यूज करते हैं उसके ऊपर हम हंड्रेड परसेंट डिडक्शन क्लेम कर लेते हैं। फर्स्ट ईयर में हंड्रेड परसेंट डिडक्शन क्लेम कर लेते हैं, क्योंकि सेक्शन थर्टी फाइव कहता है इन हाउस के ऊपर कैपिटल एक्सपेंडिचर अलाउड है। तो फॉर एग्जाम्पल आपने एक ओरिजिनल असेट खरीदा टेन लाख रुपीज़ का और उसकी हंड्रेड परसेंट डिडक्शन क्लेम कर लिया होगा, उसकी ओरिजिनल कॉस्ट है जीरो। अब फर्दर अगर आप बाद में आप इसको कभी भी बेचेंगे, कभी भी एक साल, दो साल, तीन साल के बाद कभी भी बेचेंगे, तो फॉर एग्जाम्पल आपने इसको दो लाख का बेचा या तीन लाख का बेचा या चार लाख का बेचा, अप टू टेन लाख आपने जितनी भी वैल्यू का बेचा, तो जितनी भी आपका यहाँ पर प्रॉफिट आने वाला है, बिकॉज इसकी रिटर्न ऑन वैल्यू तो जीरो है। फॉर एग्जाम्पल आपने दो लाख का बेचा तो two lakh minus zero, two lakh, two lakh आपकी बिजनेस इनकम आ जाएगी। फॉर एग्जाम्पल आपने इसको आठ लाख का बेचा तो आठ लाख आपकी बिजनेस इनकम आ जाएगी। दस लाख का बेचा तो दस लाख बिजनेस इनकम आ जाएगी। बट अगर आपने ग्यारह लाख का बेचा, ओरिजिनल कॉस्ट से भी, ओरिजिनल कॉस्ट से भी ज़्यादा बेचा, तब कैपिटल गेन आता है। अब डिपेंड करता है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है, वो बातें हम कैपिटल गेन में देखते हैं। सेक्शन फिफ्टी ए होता है, बट आपको याद होगा, ये बहुत ईजी बातें होती हैं।
अगर ये asset for example short term था, ठीक है, फॉर एग्जांपल आपने 12 लाख का बेचा और इसके ओरिजिनल कॉस्ट थी 10 लाख, और अगर ये शॉर्ट टर्म था तो शॉर्ट टर्म में तो इंडेक्सेशन होती नहीं है 10 लाख की, तो सीधा 12 माइनस 10 आ जाएगा, 2 lakh short term capital gain. But in case अगर ये लॉन्ग टर्म असेट था, लेट्स से 4 साल 5 साल 6 साल के बाद आपने बेचा 12 लाख का, तो 12 माइनस 10 करना है या 10 का फिर इंडेक्सेशन करेंगे, फिर 10 का तो इंडेक्सेशन करेंगे। फिर ये बातें हम कैपिटल गेन में पढ़ते हैं और इसके ऊपर स्पेशल सेक्शन भी है फिफ्टी ए, ठीक है। तो जो पावर जनरेटिंग के असेट्स होते हैं वो भी सेम इसी तरह के बेचे जाते हैं, जो, अ, साइंटिफिक रिसर्च जिसके ऊपर हमने एस एल एम निकाला था वो भी इसी तरीके से बेचे जाते हैं। पावर जनरेटिंग असेट में ये जीरो नहीं होती, वहाँ पर वो डेप्रिशिएट कर, करते करते लेकर आते हैं, बट, अ, यहाँ पर साइंटिफिक रिसर्च में ये जीरो होती है। एक क्वेश्चन भी देख मैं आपसे के साथ डिस्कस कर लूँ। अगर आप आए इलस्ट्रेशन नंबर 20 पे, मेनली पावर जनरेटिंग वाला असेट्स हैं ये, तो इसकी डब्ल्यू डी वी जीरो नहीं होगी बट कुछ कम होगी, ठीक है, क्योंकि डेप्रिसिएशन यहाँ पर लगा होगा एस एल एम बेसिस के हिसाब से। X Y Z company and undertaking establish in two zero one one for generation and distribution of power, ठीक है, ऑप्टेड एस एल एम बेसिस, यानी कि इंडिविजुअल असेट्स के ऊपर एस एल एम बेसिस की लगा रहे हैं। रिटर्न ऑन वैल्यू इस मशीन की इस साल की थी 6.6 लाख और मशीनरी हमने ये बेच दी गई है 4,60,000 रुपीज़ की, ठीक है, ऑन 1/5/2020। और ये हमने कितने की खरीदी थी ये नहीं बताया, ठीक है, ये नहीं बताया, बट मुझे पता है कि इसमें तो लॉस आने वाला है, बिकॉज कैसे, क्योंकि ओरिजिनल कॉस्ट इसकी नहीं पता हमें, बट इसकी रिटर्न डाउन वैल्यू थी, रिटर्न डाउन वैल्यू थी अभी इस साल five, sorry, six point six lakh, six point six lakh इसकी रिटर्न डाउन वैल्यू थी और आपने इसको 4.6 का बेच दिया, यानी कि रिटर्न डाउन वैल्यू से भी कम का बेच दिया, तो कितना लॉस हो गया यहाँ पर, 2 लाख का। That is called terminal depreciation, वो टर्मिनल डेप्रिसिएशन होगा। बी पॉइंट है इसका, ABC company power generating unit opted S L M purchase machinery on 1/5/2020 for 10 lakh. अब बताया गया है कि इन्होंने एक मशीनरी खरीदी थी 10 लाख रुपीस की, which is destroyed by fire on 15/10/2020 को, ठीक है, ये सेम ईयर में ही, ये सेम ईयर में ही डिस्ट्रॉय हो गई और इंश्योरेंस कंपनी से हमें 8.8 लाख रुपीस मिले, 8.8 लाख। अगर यहाँ पर पावर जनरेटिंग यूनिट का ये एसेट था, इसकी ओरिजिनल कॉस्ट कितनी थी, इसी साल हमने इसको परचेज किया था 10 लाख रुपीस का, और अगर ये सेम ईयर में ही डिस्ट्रॉय हो जाती है, सेम ईयर में डिस्ट्रॉय हो जाती है, सर यहाँ पर लॉस हो गया, सर इंश्योरेंस कंपनी से हमें 8.8 लाख मिले, यानी कि 1.2 लाख का लॉस हो गया। अगर वो सेम ईयर में डिस्ट्रॉय हो जाती है तो हम इसको टर्मिनल डेप्रिसिएशन नहीं बोलते हैं इस केस में, इस केस में हम इसको शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस बोलेंगे, ठीक है, इस केस में शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस हो जाता है। तो अगर वो सेम ईयर में डिस्ट्रॉय हो जाए तो कैपिटल गेन आएगा, ठीक है, लॉस या गेन जो भी होगा, ठीक है, इस केस में लॉस आ रहा है, बट इस केस में सेक्शन 32 का टर्मिनल डेप्रिसिएशन नहीं आता होता। टर्मिनल डेप्रिसिएशन अगर होता, अगर हमारा किसी और साल में डिस्ट्रॉय हुआ होता, बट अगर सेम ईयर में हो जाए तो प्लीज़ आप कैपिटल गेन ही बनाइएगा, और वो भी शॉर्ट टर्म ही होगा क्योंकि सेम ईयर में हो रहा है। नेक्स्ट है X and company and undertaking establish in 2017 for generation of power has opted for S L M basis. Company purchase a machinery of 5 lakh, written down value इस मशीन की थी 3.5 लाख और हमने इसको बेच दिया 7.65 लाख का। इस केस में क्या होगा, इसकी ओरिजिनल कॉस्ट, इसकी ओरिजिनल कॉस्ट थी 5 लाख, इसकी रिटर्न डाउन वैल्यू कितनी है 3.5 लाख, और हमने इसको 7.65 का बेच दिया, 7.65 का बेच दिया है, ठीक है। तो 3.5 लाख से 5 लाख के बीच में इतना पोर्शन, यानी कि 1.5 लाख तो हमारी बिजनेस इनकम है, ये तो सेक्शन 41 में डीम्ड बिजनेस इनकम होगी, ठीक है। और 5 लाख से जो ऊपर बिका है ये कैपिटल गेन होगा, कितना सर, 7.65 माइनस 5 कैपिटल गेन होगा। बट डिपेंड करता है कि ये शॉर्ट टर्म है या लॉन्ग टर्म है। अगर ये शॉर्ट टर्म है तो 7.65 माइनस 5 सीधा आ जाएगा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन 2.65। बट क्योंकि ये लॉन्ग टर्म है, क्योंकि हमने टू, अ, वन ट्वेल्व ट्वेंटी ट्वेंटी को इसको बेचा है और ख़रीदा कब था, 2017 को ख़रीदा था, पर डेट नहीं दी हुई एग्जैक्ट यहाँ पर, ठीक है। अगर यहाँ पर क्वेश्चन में आपको डेट दी होगी क्वेश्चन पेपर में, ठीक है, अगर वो डेट दी होगी तो आप देख लीजिएगा कि इस मशीन, मशीन्स के लिए मेरे 3 साल लेते हैं, तो 3 साल से अगर ये ज़्यादा डेप्रिशिएबल असेट है, पर ये डब्ल्यू डी वी मेथड वाला नहीं है, सेक्शन 50 के अकॉर्डिंग नहीं होगा, ये जो कैपिटल गेन का सेक्शन 50 होता है उसके अकॉर्डिंग नहीं होगा, ये 50 ए के अकॉर्डिंग होगा। तो वहाँ पे तो इंडेक्सेशन भी होता है। तो अगर ये 3 साल से ज़्यादा है तो 5 लाख का आपको इंडेक्सेशन करना पड़ेगा, अगर ये 3 साल से कम है तो 5 लाख का इंडेक्सेशन नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। वो बात हम कैपिटल गेन में देख लेंगे। 35 एडी डिस्कस कर लेता हूँ पहले मैं। 35 एडी स्पेसिफाइड बिजनेस होता है। यहाँ पर क्या, अ, खास बात होती है, 100% डिडक्शन मिल जाती है आपको अपने कैपिटल एक्सपेंडिचर की, जो भी हमने कैपिटल एक्सपेंडिचर किया था, एक्सेप्ट लैंड के ऊपर नहीं मिलती है, गुडविल के ऊपर नहीं मिलती है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के ऊपर नहीं मिलती है, ठीक है। इन सब के ऊपर कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी। बट इसके अलावा अगर आपने फॉर एग्जांपल बिल्डिंग के ऊपर खर्चा किया, मशीन्स के ऊपर खर्चा, खर्चा किया, फर्नीचर के ऊपर खर्चा किया है, जो भी कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है, अगर आपका स्पेसिफाइड बिजनेसेस हैं तो आपको 100% डिडक्शन मिल जाती है फर्स्ट ईयर में ही, ठीक है। स्पेसिफाइड बिजनेस क्या होते हैं, तो एक लिस्ट है, लगभग 14 टाइप्स ऑफ बिजनेसेस होते हैं। एक बार मैं लिस्ट जल्दी से पढ़ देता हूँ। क्रॉस कंट्री और इनके डेट्स ऑफ कमेंसमेंट भी है, और जनरली डेट ऑफ कमेंसमेंट अगर आपको याद है तो ठीक बात है, नहीं है तो इट्स ओके, ठीक है, अब मत याद करने बैठ जाइएगा, ठीक है। Cross country pipeline network, cold chain facility मतलब cold storage, warehouse for agriculture produce, warehouse for agriculture produce, 2 star और अबव कैटेगरी होटल, ठीक है, 2 स्टार, 3 स्टार, 5 स्टार वगैरह। हॉस्पिटल कम से कम 100 बेड्स या उससे ज़्यादा के hospital, housing scheme for slum redevelopment, housing scheme for affordable housing, fertiliser production का बिजनेस, आईसीडी या सीएफएस, इनलैंड कंटेनर डिपो या custom freight station, bee keeping business, warehouse for sugar, सिर्फ वेयर हाउस फॉर शुगर, ऊपर था वेयर हाउस फॉर एग्रीकल्चर, यहाँ पर है warehouse for sugar, iron ore slurry pipeline, semiconductor wafer fabrication या डेवलपिंग और maintenance of new infrastructure facility. तो इस तरह के बिजनेस हैं, एक दो बार आप लिस्ट पढ़ सकते हैं। ये स्पेसिफाइड बिजनेस होते हैं, जितना भी ये कैपिटल एक्सपेंडिचर करेंगे उनको 100% डिडक्शन मिल जाएगी, और जो भी अगर इनके लॉसेज आ जाते हैं इस वजह से तो वो कैरी फॉरवर्ड हो सकते हैं अनलिमिटेड ईयर्स तक, अनलिमिटेड ईयर्स तक वो कैरी फॉरवर्ड हो सकते हैं। बट अगर आप न्यू स्कीम ऑफ टैक्सेशन फॉलो कर रहे हैं, थर्टी फाइव ए डी नहीं मिलता। Thirty five A D new scheme के लिए नहीं मिलेगा, एग्जिस्टिंग स्कीम के लिए मिलेगा। अगर आपका कोई भी खर्चा पहले का भी हुआ है, कमेंसमेंट करने से पहले का भी हुआ है, तो अगर वो आपने बुक्स में कैपिटलाइज करके दिखाया है तो हम उसको डिडक्शन दे देते हैं। उसको जब आपका कमेंस होता है बिजनेस तब हम आपको डिडक्शन दे देते हैं, ठीक है। अ, दस हज़ार से ज़्यादा का तो कैश में आप पे नहीं कर सकते। दूसरी बात, जो लोग थर्टी फाइव ए डी लेते हैं उनको टेन डबल ए की डिडक्शन या फिर चैप्टर सिक्स ए की डिडक्शन, एटी सी से जो एटी यू वाली Deductions होती हैं उसमें से जो स्पेशल Deductions होती हैं eighty I A, I, I B वगैरह वाली Deductions नहीं मिलती हैं, ठीक है। नॉर्मल Deductions एटी सी, एटी डी वगैरह मिल जाती है, बट जो हमारा इनकम बेस्ड Deductions होती है ना एटी आई वाले सेक्शंस, वो नहीं मिलती हैं इनको। तो टेन डबल ए नहीं मिलता है, चैप्टर सिक्स ए नहीं मिलता है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, अगर थर्टी फाइव ए डी का हमने कोई असेट खरीदा था, उसके ऊपर हमने हंड्रेड परसेंट डिडक्शन ले ली थी, उसको आप नॉर्मल बिजनेस में ट्रांसफर मत कीजिए अगले आठ साल तक। अगले आठ साल तक आप ट्रांसफर मत कीजिए। अगर आपने आठ साल से पहले पहले उसको नॉर्मल बिजनेस में ट्रांसफर कर दिया तो यहाँ पर इनकम टैक्स ऑफिसर क्या बोलेगा, अरे आपने हंड्रेड परसेंट डिडक्शन इसके ऊपर ले ली और बाद में आपने इसको नॉर्मल बिजनेस में ट्रांसफर कर दिया है, तो हम आपकी जो डिडक्शन है वो वापस ले लेते हैं। बट असेसी क्या बोलेगा, सर ठीक है सर आप डिडक्शन अपनी वापस ले लीजिए, बट नॉर्मल बिजनेस में तो मैं इसको यूज़ करता ना, तो उससे रिलेटेड मुझे डेप्रिसिएशन तो कम से कम दे दीजिए। तो इसका मतलब है कि अगर हमने इसको आठ साल से पहले अगर हमने नॉर्मल बिजनेस में ट्रांसफ़र कर दिया तो हम हमारे, हमारी कितनी इनकम बनेगी, जितनी भी हमने थर्टी फाइव ए डी में डिडक्शन ली थी माइनस जितना भी हमें डीम्ड डेप्रीसिएशन मिलता, अगर हम इसको शुरू से ही अपने नॉर्मल बिजनेस में यूज़ करते तो कितना डेप्रीसिएशन मिलता उसको हटा दीजिएगा, माइनस कर दीजिएगा, जितना भी अमाउंट अब आएगा उतनी वापस आपकी इनकम बन जाएगी, ठीक है। मतलब आपने इतनी ज़्यादा डिडक्शन ले ली थी थर्टी फाइव ए डी की हंड्रेड परसेंट, तो इनकम टैक्स ऑफिसर बोलेगा थर्टी फाइव ए डी हम वापस ले रहे हैं, बट असेसी बोलेगा सर मुझे कम से कम डेप्रीसिएशन तो दीजिए, तो आप अपना डेप्रीसिएशन क्लेम करिए, कितना डेप्रीसिएशन बनता है, माइनस करने के बाद इतनी आपकी इनकम हम लोग बना देंगे, ठीक है। अगर आपने आठ साल से आठ साल के बाद ट्रांसफर कराया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इसके ऊपर एक क्वेश्चन मैं देख लेता हूँ पहले। When Limited commenced the business of operating a 3-star hotel in Tirupati, uh, Tirupati on 1/4/2020, ठीक है। Cost of the land, land के ऊपर कोई डिडक्शन नहीं मिलती, लैंड, गुडविल, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के ऊपर कोई डिडक्शन नहीं मिलती है। Cost of construction of hotel 1920 में खर्चा किया गया 30 लाख रुपीस का, 2021 में खर्चा किया गया 150 लाख रुपीस का, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कमेंसमेंट से पहले के भी खर्चे अलाउड होते हैं। तो ये बिल्डिंग के ऊपर खर्चा है 30 और 150, यानी कि 180 की डिडक्शन हमें मिल जाएगी। पर यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो 150 की, अ, आपने खर्चा किया गया था उसमें से 1.5 लाख कैश में पे किए गए इस डेट पर और 50,000 रुपीज़ कैश में पे किए गए इस डेट पर, बैलेंस अकाउंट पे चेक, यानी कि 1.5 है और 50,000, यानी कि 2 लाख का तो आपने कैश पेमेंट कराया, वो तो डिडक्शन नहीं मिलेगी। तो इसमें से जो 150 में से इसमें से 2 लाख हटा दीजिएगा, तो 148, इसको लीजिएगा 148 और इसको ले लीजिएगा 30, यानी कि टोटल 178 लाख की डिडक्शन तो आपको मिल जाएगी।
प्लांट एंड मशीनरी एक्वायर की गई है 30 लाख की, इसकी भी मिल जाएगी, ठीक है, इसकी भी डिडक्शन ले लीजिएगा। All the above expenditure were capitalise in the books, ठीक बात है। Net profit before 35 AD is 80 lakh, तो नेट प्रॉफिट बिफोर 35 एडी 80 लाख आ रहा है, तो 80 लाख का हमारा प्रॉफिट आ रहा है, बट इसमें से आप डिडक्शन दे सकते हैं, 30 लाख की दीजिए, 150 की मत दीजिएगा, 2 लाख माइनस करने के बाद दीजिएगा 148 की, और 30 लाख की दे दीजिएगा। लॉसेज आ जाएँगे मेरे ख्याल से, तो ये लॉसेज स्पेसिफाइड बिजनेस के होते हैं और ये इनफाइनाइट पीरियड तक कैरी फॉरवर्ड भी हो सकते हैं। और स्पेसिफाइड बिजनेस के लॉसेज सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफाइड बिजनेस की इनकम से ही सेट ऑफ होते हैं, आपको शायद याद होगा, ऑल्दो सेट ऑफ के चैप्टर में भी मैं इसको करा दूँगा, ठीक है। चलिए वापस आते हैं। सेक्शन 35D preliminary expenses का। प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस अलाउड होते हैं बट सिर्फ 1/5। जितने भी आपने प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस करे उसका 1/5 अलाउ करते हैं 5 इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में, 5 इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में आप इसको अलाउ करिएगा। बट मान लेते हैं कि आपको प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस के साथ साथ कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट भी दिया गया है। अगर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट भी दिया गया है तो आप क्या कीजिए, जितने भी प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस हैं उसको कंपेयर कीजिए पहले कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट का 5% से, 5% of cost of the project निकालिएगा, उन दोनों में से विच एवर इज लोअर, ठीक है, इस इतने आपके हम प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस मानेंगे और इसको डिवाइड बाय करेंगे, डिवाइड बाय 5, इसको 5 इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में करेंगे, ठीक है। जनरली अगर आपको सिर्फ प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस दिया गया हो तो डिवाइड बाय 5 करके दीजिएगा, या फिर ऐसा दिया हुआ, दिया गया हो कि आपके पीएनएल अकाउंट में लिखा हुआ है प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस, ठीक है, 35 डी में अलाउड होते हैं, लिखा हुआ है 1 लाख, बट आप क्या कीजिएगा, सिर्फ इसमें से 1/5 अलाउड है, यानी कि 20,000 अलाउड है, 80,000 को एड बैक कर दीजिएगा। मान लेते हैं कि आपके क्वेश्चन में, ठीक है, एक स्टेप थोड़ा सा आगे दिया हुआ है, फॉर एग्जांपल आपको प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस भी दिए गए हैं 1 लाख और आपको कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट भी दिया गया है, तो सबसे पहले कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट का 5% निकाल लीजिए और उसको 1 लाख प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस से कंपेयर कीजिए, जो भी लोअर आएगा उसको डिवाइड बाय 5 की इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में हम अलाउ करते हैं। अगर कंपनी असेसी है, कंपनी असेसी जनरली नहीं आना चाहिए, बट इन केस अगर कंपनी असेसी है तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट और कैपिटल एम्प्लॉयड, इन दोनों में से जो भी ज़्यादा है पहले उसको देखते हैं। तो cost of the project, capital employed company assessee के लिए, बाकी अदर असेसी के लिए तो कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट ये देखना है, बट कंपनी असेसी के लिए cost of the project, capital employed whichever is higher देखिए, उसका 5% निकालिए, ठीक है, उसका 5% निकालिए और फिर एक्चुअल प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस से उसको कंपेयर कीजिए, विच एवर इज लोअर देखना उस केस में, ठीक है। तो कंपनी असेसी के लिए मैंने देखा हुआ, लिखा हुआ है कि पहले कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट या capital employed whichever is higher निकालेंगे, या तो पहले से ही फाइव फाइव परसेंट करके रखिए या डायरेक्ट भी निकाल देंगे, पहले दोनों का में से हायर ले लीजिए फिर उसका 5% कर लीजिए, या फिर एक काम कीजिए दोनों को अलग अलग फाइव फाइव परसेंट कर लीजिए, बात एक ही है, तो वो तो सिर्फ मैथमेटिक्स है। तो पहले इन दोनों में से हायर और फिर वो जो कंपेयर करेंगे एक्चुअल प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस से विच एवर इज लोअर, और इस लोअर को 5 इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में आप डिवाइड करते हैं। 35 डबल डी अमलगमेशन एक्सपेंसेस हैं, ये भी 5 इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में जाते हैं, बट ये सिर्फ CMA स्टूडेंट्स के लिए है section, amalgamation expenses CA inter के लिए नहीं है।
Thirty five D D A common section है सबके लिए, ठीक है। वी आर एस एक्सपेंसेस अगर हुए हैं ये भी फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में होते हैं। देखिए सेक्शन है thirty five D, thirty five double D, D D A, D की फैमिली के सेक्शंस हैं ये, वन फिफ्थ ही, अ, इंस्टॉलमेंट्स में ये अलाउड होते हैं। एक छोटा सा क्वेश्चन देख लेते हैं इसका। इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेंटी टू देखिएगा। Win Limited Jardine is an existing Indian company which sets up a new industrial unit. It incurs the following expenses. Preparation of project report, project report preparation, feasibility report है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है, प्रोस्पेक्टस की प्रिंटिंग कराई है, ये सब प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस माने जाते हैं। तो फोर लाख के preliminary expenses, market survey five lakh का किया है, लीगल एक्सपेंसेस टू लाख के किए हैं, मतलब टोटल एक्सपेंसेस इलेवन लाख के हैं, ठीक है। अब देखिए कंपनी है ये विन लिमिटेड जार्डाइन लिमिटेड, ठीक है। तो लिखा हुआ है the following further data is given, cost of the project thirty lakh, capital employed forty lakh. तो सबसे पहले क्या देखना है, थर्टी लाख या forty lakh, whichever is higher, forty lakh. Forty lakh का फाइव परसेंट निकाल लीजिएगा, ठीक है। फोर्टी लाख का फाइव परसेंट टू लाख आएगा। टू लाख और eleven lakh whichever is high, whichever is lower, तो टू लाख आएगा। तो टू लाख को आप डिवाइड कर दिएगा फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट में, मतलब चालीस हज़ार, ठीक है। आगे लिखा हुआ है कि अगर फॉर एग्जाम्पल ये कंपनी नहीं होती, ये सिर्फ एक इंडिविजुअल असेसी होता, तो फिर आप कैपिटल एम्प्लॉयड नहीं लेते, फिर आप कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट देखते थर्टी लाख का, थर्टी लाख का फाइव परसेंट देखते, थर्टी लाख का फाइव परसेंट आता है one lakh fifty thousand rupees. One fifty और eleven lakh, whichever is lower one fifty, तो वन फिफ्टी को डिवाइड बाय फाइव करके थर्टी थाउजेंड ईच ईयर में आप लोग ये डिडक्शन दे देते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, सेक्शन थर्टी सिक्स वन, थर्टी सिक्स वन होता है अदर Deductions का। अदर Deductions में आता है जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने स्टॉक का इंश्योरेंस कराया है या लाइफ स्टॉक का, आपने लाइफ स्टॉक है आपके पास उसका इंश्योरेंस कराया है, वो अलाउड है। एम्प्लॉयज़ का हेल्थ इंश्योरेंस का खर्चा किया है बिजनेस ने, वो अलाउड है, उनकी फैमिली मेम्बर्स का अलाउड है। एम्प्लॉयज़ को बोनस दिया है, कमीशन दिया है, अलाउड होता है, पर बोनस और कमीशन फोर्टी थ्री बी, याद है फोर्टी थ्री बी क्या होता है? Expenses allowed only on actual payment. थोड़ी देर पहले भी मैंने डिस्कस किया था कि अगर इनकेस टैक्सेस हैं, किसी भी तरह के टैक्सेस हैं, वो INCOME TAX वगैरह तो अलाउड नहीं होता, आपको पता है, सेक्शन भी आएगा फोर्टी स्मॉल ए, बट अगर फॉर एग्जाम्पल म्यूनिसिपल टैक्सेस है या किसी और तरह का जीएसटी का पेमेंट करा है, कस्टम्स का पेमेंट करा है, अलाउड होता है सब्जेक्ट टू फोर्टी थ्री बी। फोर्टी थ्री मतलब इसका एक्चुअली पेमेंट हो गया हो ड्यू डेट ऑफ आरओआई तक। उसमें क्या क्या आता है फोर्टी थ्री बी में और भी कुछ खर्चे आते हैं, जैसे कि बोनस और commission, interest to financial institutions या बैंक्स वगैरह भी आता है, वो बताऊंगा मैं अभी आगे। बट बोनस और कमीशन भी अलाउड होता है under section thirty six one other deduction में, but subject to forty three B. Salary भी यहाँ पर आता है नहीं, सैलरी सेक्शन थर्टी सेवन में जाता है, यहाँ पर बोनस कमीशन वगैरह आता है। इंटरेस्ट ऑन बोरोइंग, अगर आपका बिजनेस है, आपने कहीं से लोन लिया है, ठीक है, कहीं से आपका लोन लिया, जो आपका इंटरेस्ट है दैट इज अलाउड, वो इंटरेस्ट अलाउड होता है। या फिर आपकी कंपनी है उसने डिबेंचर्स इशू करे हैं, डिबेंचर इंटरेस्ट है, अलाउड है। जीरो कूपन बॉन्ड्स के ऊपर जो इंटरेस्ट होता है, क्योंकि उसके ऊपर इंटरेस्ट तो नहीं जाता, ठीक है, हर साल नहीं जाता, बट आपने जब मैच्योर होता है तो उसकी आपको फेस वैल्यू देनी पड़ती है। जीरो कूपन बॉन्ड्स याद है, डिस्काउंट में इशू होते हैं, डिस्काउंट में इशू होते हैं, रिडीम होते हैं फेस वैल्यू पर। तो डिस्काउंट में फॉर एग्जांपल दस रुपये के प्राइस पर आपने इशू कर दिया, इसका फेस वैल्यू थी सौ रुपये, जब रिडीम होंगे तो सौ रुपये पे होंगे, अभी आपने इसको दस रुपये पे इशू कर दिया, यानी कि कंपनी जब वापस करेगी ये पैसे तो 90 रुपीज़ ज़्यादा करेगी, एक्स्ट्रा पैसे उसको देने पड़ेंगे, यानी कि 100 रुपीज़ पर रिडीम करेगी वो। इशू करे थे उसने 10 रुपीज़ पर, याद आता है ये बातें। तो 90 रुपीज़ का कंपनी के एक्सपेंसेस माने जाते हैं। इसको डिवाइड करते हैं जितनी लाइफ थी इस बॉन्ड्स की, तो हम मानते हैं ये 90 रुपीज़ इंटरेस्ट है और ड्यूरिंग द लाइफ इसको हम प्रोपोर्शनेट कर देंगे तो हर साल की हमें हमारे इंटरेस्ट के एक्सपेंसेस आ जाते हैं, तो उसको एक्सपेंसेस को भी हम सेक्शन 36(1 में मान लेते हैं। दूसरी बात याद रखिएगा, अगर आपने कोई असेट खरीदने के लिए, असेट खरीदने के लिए लोन लिया है, ठीक है, तो लोन तो जैसे ही आपने लिया वहाँ से लोन का आपका इंटरेस्ट शुरू हो गया, बट अगर वो अभी तक वो असेट पुट टू यूज़ नहीं किया है, तो जब तक ये पुट टू यूज़ नहीं किया है उस पीरियड तक का इंटरेस्ट कैपिटलाइज करेंगे। याद आता है, उस पीरियड तक का इंटरेस्ट कैपिटलाइज होगा, पुट टू यूज़ के बाद का इंटरेस्ट सेक्शन 36(1 में रेवेन्यू एक्सपेंस माना जाएगा। ठीक है, employer contribution to statutory provident fund या रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड अलाउड होता है, ठीक है, अगर एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूट करा है, बट ये जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट कर रहा है ये पैसे एसपीएफ में या आरपीएफ के अकाउंट में डिपॉजिट करा दें। अगर उन्होंने डिपॉजिट नहीं कराए हैं तो फिर हम डिडक्शन नहीं देते, और डिपॉजिट कब तक करा दें, फोर्टी थ्री बी ये कहता है ड्यू डेट ऑफ आरओआई तक करा दें। ठीक है, employer contribution to pension scheme भी अलाउड होता है, डिपॉजिट करा दीजिएगा, बट पेंशन स्कीम के ऊपर एक अपनी लिमिट भी है, मैक्सिमम 10% ही अलाउड होता है ये। ठीक है, जितना भी एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूट करा है पेंशन स्कीम में अलाउड होता है, but maximum 10% of basic salary और डीए फॉर्मिंग पार्ट तक ही होता है। बैड डेट्स अलाउड होते हैं, provision for doubtful debts allowed नहीं होते, provision for doubtful debts allowed नहीं है, सिर्फ बैड डेट्स अलाउड है। प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स सिर्फ और सिर्फ बैंक्स को अलाउड होते हैं। ठीक है, बैंक्स को अलाउड होते हैं, उनका ये भी CA Inter के कोर्स में नहीं है, बट CMA Inter के कोर्स में है। ठीक है, ये मैंने CMA और सीए स्टूडेंट्स के लिए लिखा हुआ है कि provision for doubtful debts allowed होते हैं सिर्फ बैंक्स के लिए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के लिए। कितना, 7.5% या फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए 5%। फैमिली प्लानिंग के एक्सपेंसेस सिर्फ कंपनी एसएससी को अलाउड होंगे, सिर्फ कंपनी एसएससी को अलाउड होंगे। Capital expenditure 5 equal instalments, revenue expenses allowed होते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर 5 इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में। अगर ये इंडिविजुअल एसएससी, आपको क्वेश्चन में ही आ सकता है कि एक इंडिविजुअल एसएससी है, उसके पीएनएल अकाउंट में फैमिली रिलेटेड एक्सपेंसेस लिखे हैं, फैमिली प्लानिंग एक्सपेंसेस लिखे हुए हैं, प्लीज़ वो अलाउ मत कीजिएगा, वो अलाउ मत कीजिएगा। It is only and only for company assessee. STT allowed होता है जो इन लोगों का बिजनेस है शेयर्स खरीदने बेचने का, यानी कि ब्रोकर्स के लिए एसटीटी अलाउड होता है। जो लोग इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, जब शेयर्स वगैरह बेचते हैं तो उनकी कैपिटल गेन की इनकम आती है, और कैपिटल गेन में आपको पता है एसटीटी का खर्चा अलाउड नहीं किया जाता। बट अगर कोई ब्रोकर है तो उसका अगर ये बिजनेस है, अ, सिक्योरिटीज़ का या कमोडिटीज़ का, तो एसटीटी या सीटीटी अलाउड होता है। नेक्स्ट सेक्शन है 37। 37 एक जनरल डिडक्शन है। यहाँ पर ये नहीं, 37 में ये नहीं लिखा होता कि कौन-कौन से एक्सपेंसेस हैं, यहाँ पर हमें सिर्फ कंडीशंस दी होती हैं कि कौन-कौन सी कंडीशंस अगर सेटिस्फाइड होती हैं तो वो सेक्शन 37 में आता है। मेन कंडीशन ये है कि अगर आपका कोई भी खर्चा सेक्शन 30 से लेकर 36 में कवर नहीं हो पाया, ठीक है, तो सबसे पहले 36, अ, 30 से लेकर 36 में अगर वो कवर हो गया तो वो उसी सेक्शन में अलाउड होगा, अगर वो कवर नहीं हो पाया तो फिर वो 37 में अलाउड होता है। दूसरा एक्सपेंस वो रेवेन्यू एक्सपेंसेस होना चाहिए, कैपिटल एक्सपेंस, एक्सपेंसेस नहीं होना चाहिए। लीगल एक्सपेंस होना चाहिए, इलीगल प्रोहिबिटेड बाय लॉ नहीं होना चाहिए।
ठीक है, किसी भी तरह का पर्सनल एक्सपेंसेस नहीं होना चाहिए। तो ये 37(1 कहता है। कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के एक्सपेंसेस अलाउड नहीं होते, ऑल्दो कंपनी लॉ ये कहता है कि आपको खर्चा करना चाहिए, बट INCOME TAX मना कर देता है because it is not related to business. C S R expenses allowed नहीं होते। पॉलिटिकल पार्टी के यहाँ पर अगर आपने कॉन्ट्रीब्यूशन किया है, पॉलिटिकल पार्टी के ब्रोशर्स में, कैटलॉग्स में, एडवर्टीजमेंट में आपने कोई खर्चा किया है तो वो अलाउड नहीं होता PGBP में। उसकी एक डिडक्शन मिलती है eighty G G B, eighty G G C में, वो बातें हम डिडक्शन के चैप्टर में पढ़ेंगे। But while calculating your PGBP income, PGBP income जब आप कैलकुलेट करें, पॉलिटिकल पार्टी को जो भी एक्सपेंसेस करें, चाहे आपने भले ही अपने बिजनेस का एडवर्टीजमेंट करा रहे हो वहाँ पर, वो अलाउड नहीं होते हैं। ठीक है, सेक्शन 38 सिंपल सेक्शन है प्रोपोर्शनल डिडक्शन का। ये कहता है जो भी सेक्शन में जो भी एक्सपेंसेस हमने 30 से लेकर 37 में डिस्कस किए थे, जो भी एक्सपेंसेस हमने 30 से लेकर 37 में डिस्कस किए थे, अगर वो पार्टली ऑफिशियल हैं पार्टली पर्सनल हैं, तो जितने पर्सनल हैं हम उतने अलाउ नहीं करेंगे, सिर्फ जितना ऑफिशियल है उतना ही हम एक्सपेंसेस अलाउड करते हैं। सबको समझ में आती है बात ये? नेक्स्ट सेक्शन है 40 small A, expenses not allowed. Expenses not allowed काफी इंपॉर्टेंट सेक्शन है 40 स्मॉल ए। अगर आपने कोई भी interest, royalty, fees for technical services या कोई भी ऐसी इनकम जो सामने वाले की इनकम बनती है और वो आउटसाइड इंडिया बैठा हुआ है, कोई नॉन रेसिडेंट है या आउटसाइड इंडिया बैठा हुआ है, तो जब आप उसको इंटरेस्ट दें, फीस फॉर टेक्निकल सर्विसेज दें, रॉयल्टी दें, तो उसका TDS डिडक्ट कर लें। अगर आपने उसका TDS डिडक्ट नहीं करा है तो हम आपका ये एक्सपेंस डिसअलाउ कर देते हैं, पूरा का पूरा 100% डिसअलाउ कर देते हैं। TDS कब डिडक्ट कर लेना चाहिए? आपको प्रीवियस ईयर में TDS डिडक्ट करने, कर लेना चाहिए और इसको आरओआई की ड्यू डेट तक डिपॉजिट करा देना चाहिए। अगर आपने ऐसा करा तो अलाउड है, अदरवाइज ये 100% डिसअलाउ कर देंगे। बट अगर आपने किसी रेसिडेंट्स को कुछ पेमेंट की है जिसके ऊपर TDS डिडक्ट होना था, जिसके ऊपर TDS डिडक्ट होना था, फॉर एग्जांपल आपने रेसिडेंट को रेंट पे कर दिया, रेसिडेंट को इंटरेस्ट पे कर दिया, ठीक है, या कॉन्ट्रैक्टर को किसी को पैसे दे दिए बिना TDS डिडक्ट करे, बिना TDS डिडक्ट करे, ठीक है, या तो आपने इस साल TDS डिडक्ट नहीं किया और उसको आरओआई की ड्यू डेट तक डिपॉजिट नहीं कराया, तो हम उस केस में 30% डिसअलाउ करते हैं। याद रखिए अगर आउटसाइड इंडिया पेमेंट कर रहे हैं नॉन रेसिडेंट को तो 100% डिसअलाउ हो जाता है। अगर आपको रेसिडेंट को पेमेंट करनी थी और TDS डिडक्ट के प्रोविजंस आपने नहीं लगाए, इसके ऊपर लगने थे TDS के प्रोविजंस फिर भी नहीं लगाए, तो हम 30% डिसअलाउ कर देते हैं। सैलरी अगर आपने आउटसाइड इंडिया पे करी है तो 100% डिसअलाउ कर देते हैं बिना TDS डिडक्ट करे, ठीक है। INCOME TAX या प्रोविजन फॉर INCOME TAX का खर्चा अलाउड नहीं होता। देखो हम INCOME TAX ही निकाल रहे हैं तो हम ऐसा नहीं बोलेंगे कि अगर हमारे पीएनएल अकाउंट में किसी भी तरह का INCOME TAX दिखे या प्रोविजन फॉर INCOME TAX दिखे, that is not allowed. Tax paid by the employer on non monetary perquisites again allowed नहीं होते, ठीक है। इससे रिलेटेड एक पहले सबसे पहले मैं एक इलस्ट्रेशन लेना चाहूँगा, फिर आगे डिस्कस करते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर 23 कहते हैं following is the PNL account of mister A. चलिए देखते हैं। रिपेयर्स ऑफ बिल्डिंग अलाउड होता है सेक्शन 30 में, वी अंडरस्टैंड। उसके बाद एडवर्टीजमेंट सेक्शन 37 में अलाउड होता है। अगर सेक्शन याद है तो ठीक है, otherwise it's okay, you should know the provisions के एडवर्टीजमेंट अलाउड होता है।
Amount paid to scientific research section 35 में अलाउड है, तो अगर ये अप्रूव्ड जगह पर दिया गया है तो here it is written कि अप्रूव्ड जगह पर है तो it is allowed. 1 lakh rupees allowed होता है, 100% डिडक्शन अलाउड है, 1 लाख रुपीज लिखे हुए कोई प्रॉब्लम नहीं है। इंटरेस्ट का एक्सपेंस अलाउड होता है, ट्रैवलिंग अगेन अलाउड है, इंटरेस्ट सेक्शन 36 में होता है, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस 37 में कवर्ड हो जाएंगे। मिसलेनियस एक्सपेंडिचर अगर ये बिजनेस नेचर के तो अलाउड हो जाएगा। नेट प्रॉफिट इतना दिया गया, ठीक है। ग्रॉस प्रॉफिट है 6,01,000 रुपीज का बाय इनकम टैक्स रिफंड। अब देखिए इनकम टैक्स रिफंड मिला है, this is not an income, income tax refund income नहीं है, इसको यहां से हटा दीजिएगा। कौन से हेड की इनकम है? इनकम टैक्स रिफंड इनकम नहीं होती। अगर ये होता interest on income tax refund, that is income under IFOS। Interest from company deposits, इसको यहां से हटा दीजिएगा, PGBP की इनकम नहीं है, ये IFOS की इनकम है। Dividend income again it will be not be PGBP income, it will be your IFOS. Okay, repairs on building includes 95,000 rupees being cost of raising a compound wall for the own business premises. अब देखिए जो हमने repairs of building 1,30,000 rupees का expense लिखा हुआ है, अब ये पता चला कि 95,000 rupees का ना एक्चुअली वहां पर एक वॉल कंस्ट्रक्ट कराई थी, तो it means that this is a capital expenditure, ये रेवेन्यू एक्सपेंसेस नहीं है। तो आप 1,30,000 में से 95,000 को डिसअलाउ कर दीजिएगा, 95,000 डिसअलाउ हो जाएंगे because it is a capital expenditure. Interest payment includes interest of 12,000 payable to a resident Indian on which tax has not been deducted and penalty of 24,000 for contravention of goods and services tax. अभी जो इंटरेस्ट एक्सपेंस का 1,10,000 रुपीज गिवन है, इसमें से 12,000 रुपीज हमने किसी रेसिडेंट को इंटरेस्ट पे किया है और उसके ऊपर TDS डिडक्ट नहीं करा है, यानी कि 12,000 का 30%, ठीक है, रेसिडेंट को गया था, ठीक है, नॉन रेसिडेंट को होता, आउटसाइड इंडिया होता तो 100% डिसअलाउ करते, इस केस में तो ये 30% डिसअलाउ हो जाएगा। तो 12,000 का 30% यानी कि 3,600 रुपीज आप एड बैक कर दीजिएगा। दूसरा 24,000 रुपीज का एक्चुअली जीएसटी लॉ का कॉन्ट्रावेंशन किया था, उसका एक्सपेंस दिया है, तो अगर जीएसटी लॉ को कॉन्ट्रावीन किया था मतलब this is something which is prohibited by law, तो इसको भी हम अलाउ नहीं करेंगे। तो 24,000 भी एड बैक होगा जो इसी का पार्ट है इंटरेस्ट का, 24,000 एड बैक कीजिएगा और इसमें से 30% एड बैक कर दीजिएगा। Compute the income under the head PGBP, तो आप आराम से निकाल लेंगे। Net profit as per P&L account 93,950। Repairs of building में से जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है उसको एड बैक कीजिएगा। एडवर्टीजमेंट ठीक है, साइंटिफिक रिसर्च ठीक है। इंटरेस्ट में से एक तो ये हमारा 3600 और दूसरा 24,000 पूरा का पूरा एड बैक कर देंगे आप। 24,000 और 3600 आपने एड बैक कर दिए थे। और इनकम के साइड में जो हमारी इनकम PGBP की नहीं थी उसको भी यहाँ से हटा दीजिएगा। यहाँ पर हमें सिर्फ PGBP इनकम निकालनी है, अगर हमें दूसरे हेड की इनकम निकालनी होती तो IFOS की इनकम भी आती, बट हम लोग इनकम टैक्स रिफंड यहाँ से हटा देंगे, वो कोई इनकम नहीं होती, किसी भी हेड में नहीं जाएगी। डिविडेंड इनकम होती है बट IFOS की यहाँ से हटाई जाएगी, और इंटरेस्ट ऑन कंपनी डिपॉजिट्स भी IFOS की इनकम होगी, यहाँ से हटा दी जाएगी। तो इस तरीके से PGBP इनकम आपकी आ जाएगी। चलिए वापस चलते हैं।
Let me discuss section forty B with you, ठीक है। फोर्टी बी होता है रेम्यूनरेशन टू पार्टनर्स। अब हम लोगों को पता है कि हम लोग अपने पार्टनर्स को इंटरेस्ट दे सकते हैं, whether the partner is working partner, partner अगर वर्किंग पार्टनर है या नॉन वर्किंग पार्टनर है, दोनों ही केस में हम इंटरेस्ट अलाउड है। जितना एज पर पार्टनरशिप डीड बोलता है उतना अलाउड है, but maximum 12% per annum. Simple interest 12% per annum से ज़्यादा कभी भी अलाउड नहीं होता, but it is allowed to both working and non working partner. But other remuneration like bonus to partners है या फिर कमीशन टू पार्टनर्स है या सैलरी टू पार्टनर्स है, वो सिर्फ और सिर्फ वर्किंग पार्टनर्स को अलाउड होता है, नॉन वर्किंग पार्टनर्स को हम अलाउ नहीं करेंगे, ठीक है। और वर्किंग पार्टनर्स को भी कितना अलाउड होता है वो डिपेंड करता है बुक प्रॉफिट्स के ऊपर। तो जितना भी हमारे बुक प्रॉफिट्स आते हैं, ठीक है, याद है आपको बुक प्रॉफिट्स, बुक प्रॉफिट जितने भी आएँगे उसमें से फर्स्ट 3 लाख का, फर्स्ट 3 लाख का हम लोग लेते हैं 90% और 1,50,000 which ever is higher, ठीक है। 3 लाख का 90% होता है 2.7 लाख और 1,50,000 which ever is higher हम लोगों को देना होता है, और बाकी के रिमेनिंग बुक प्रॉफिट्स का 60% तक इतनी रेम्यूनरेशन अलाउड होती है only and only to working partners, non working partners को अलाउड नहीं होती है। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अलाउड होता है as per partnership deed, but maximum 12% तक, और remuneration to non working partners तो अलाउड नहीं होती, ठीक है। Remuneration to working partners allowed है और बुक प्रॉफिट्स आप लोग को निकालने हैं। फर्स्ट 3 लाख का 90% और 150 whichever is higher, balance book profits का 60%। बुक प्रॉफिट्स कैसे कैलकुलेट करते हैं? सबसे पहले नॉर्मली PGBP की इनकम कंप्यूट कर लीजिए, नॉर्मली PGBP की इनकम कंप्यूट, कंप्यूट कर लीजिए जैसे कि आप इंडिविजुअल की कर रहे हैं, उसमें से आप इंटरेस्ट जितना अलाउड होता है वो माइनस कीजिए, आपके पास बुक प्रॉफिट्स मिल जाएगा। तो इस बुक प्रॉफिट्स का फर्स्ट 3 लाख अलग कीजिए, बाकी का अमाउंट अलग कीजिए। फर्स्ट 3 लाख का 90% और 150 which ever is higher, बाकी के बैलेंस का 60%, ठीक है। नेक्स्ट है forty A two. Forty A two होता है कि अगर आपने रिलेटेड पार्टी को पेमेंट की है फेयर मार्केट वैल्यू से ज़्यादा, जितना आपने एक्स्ट्रा पेमेंट की है वो अलाउड नहीं करते, ठीक है। रिलेटेड पार्टी को अगर आपने पेमेंट की है, फर्म्स के लिए पार्टनर या उनके रिलेटिव्स रिलेटेड पार्टी माने जाते हैं, एच यू एफ के लिए मेंबर्स और देयर रिलेटिव्स, कंपनी के लिए डायरेक्टर और देयर रिलेटिव्स, या फिर अगर किसी का सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है वो रिलेटेड पार्टी मानी जाता है। और रिलेटेड में कौन-कौन आता है रिलेटिव्स में? स्पाउस, सिबलिंग्स, सिबलिंग्स मतलब ब्रदर और सिस्टर, लीनियर असेंडेंट और डिसेंडेंट। लीनियर असेंडेंट का मतलब क्या होता है? हमारे ऊपर पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स, डिसेंडेंट मतलब चिल्ड्रन या ग्रैंड चिल्ड्रन। तो ये सब रिलेटेड पार्टी की डेफिनेशन में आते हैं। अगर आपने इनको कुछ पेमेंट की है, अलाउड है, बट फेयर मार्केट वैल्यू से एक्स्ट्रा अलाउड नहीं होगी। फोर्टी ए थ्री काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कैश में payment, cash payment in a single day to a single party, ठीक है। अगर आपने किसी सिंगल डे टू सिंगल पार्टी को पेमेंट की है तो 10,000 रुपीज़ से ज़्यादा मत कीजिएगा, 10,000 तक अलाउड है, 10,000 से ज़्यादा किया तो पूरा का पूरा डिसअलाउ कर देंगे, फिर पूरा उस केस में डिसअलाउ हो जाता है। बट हाँ, गुड्स ट्रांसपोर्टेशन के लिए आप 35,000 रुपीज़ तक की पेमेंट कर सकते हैं। और इस 10,000 की एक्सेप्शन भी है, ठीक है, अकाउंट पे चेक वगैरह से तो कर ही सकते हैं आप लोग, यूपीआई से कीजिए, वॉलेट से कीजिए, पेटीएम वगैरह वो सब कर सकते हैं आप, आरटीजीएस, एनईएफटी सब कर सकते हैं। दूसरी एक्सेप्शंस क्या है, अगर किसी दिन बैंकिंग हॉलीडे है उस दिन आप पेमेंट कर सकते हैं टेन थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा की। ठीक है, अगर आप किसी बैंक्स को या गवर्नमेंट को पेमेंट कर रहे हैं तब आप कर सकते हैं। एग्रीकल्चर, अ, प्रोड्यूस खरीदने के लिए या फिश प्रोडक्ट्स खरीदने के लिए, मीट या पोल्ट्री प्रोडक्ट्स खरीदने के लिए आप पेमेंट कर सकते हैं। ये याद रखिएगा, ये एक्सेप्शन थोड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं कि एग्रीकल्चर प्रोड्यूस खरीदने के लिए या पोल्ट्री, डेयरी प्रोडक्ट्स या फिर, अम, फी-, फिश या मीट प्रोडक्ट्स खरीदने के लिए आप कर सकते हैं payment. Uh, purchase of products made without power, ठीक है, विदाउट एड ऑफ पावर, अगर आपने कुछ चीज़ जैसे हैंडीक्राफ्ट जैसी चीज़ें हैं उसके लिए आप पेमेंट कर सकते हैं। किसी ऐसे विलेजर को पेमेंट करनी है कि वो ऐसे विलेज में रहता है जहाँ पर कोई बैंकिंग फैसिलिटी नहीं है तो आप उसको कर सकते हैं। मान लेते हैं उसका बैंक अकाउंट नहीं है बट वो ऐसी जगह पर रहता है जहाँ पर बैंकिंग फैसिलिटी है, फिर तो आप उसको पेमेंट चेक के थ्रू ही कीजिए, अकाउंट पे चेक वगैरह के थ्रू। बट अगर वहाँ पर उसको बोलिए कि आप अपना अकाउंट खुलवा लीजिए, बट अगर वो अपना अकाउंट ओपन नहीं करा सकता because उसके विलेज में बैंकिंग फैसिलिटी नहीं है, तो आप उसको पेमेंट कैश में कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपका कोई एम्प्लॉय है उसके रिटायरमेंट पे आप फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का पेमेंट कर सकते हैं, और payment by authorised dealer for purchase of foreign currency भी वो लोग कैश में पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, प्रोविजन फॉर ग्रेट्यूटी अलाउड होता है अगर ये अप्रूव्ड ग्रेट्यूटी फंड में जा रहा है, अगर ये अनअप्रूव्ड में जा रहा है तो अलाउड नहीं होगा। डीम्ड बिजनेस इनकम क्या होती है, अगर आपने कुछ पहले बेड डेट्स, कभी भी पहले बेड डेट्स हमने एक्सपेंस माना था और बाद में वो रिकवर हो जाते हैं, जो आपने एक्सपेंस माना था एक्चुअली पहले और बाद में अगर वो रिकवर हो जाता है तब वो हमारी डीम्ड बिजनेस इनकम बन जाती है। या फिर हमारी कोई ट्रेडिंग लायबिलिटी थी, अगर अब वो, अ, सेसेशन हो गया उसका, यानी कि वो अब, अ, अभी हमें पे नहीं करनी है। फॉर एग्जाम्पल आपने किसी से लोन लिया था तो लोन लेना कोई इनकम नहीं होती, बट अगर आपने लोन लिया था और बाद में आप इसको पे नहीं करना है आपको, ठीक है, वो लायबिलिटी सीज हो गई है, ठीक है, that is called cessation of trading liability. आपने चीज़ें कुछ उधार ली थी और अब आप वो पैसा नहीं देंगे कभी भी, तो that is your, that becomes your income, वो आपकी सेक्शन 41 में इनकम बनती है। और साथ साथ में जो पावर जनरेटिंग वाले एसेट्स होते हैं या फिर हमने देखे थे साइंटिफिक रिसर्च वाले एसेट्स होते हैं जिसके ऊपर हम डिडक्शन ले लेते हैं पूरी और बाद में उसको बेचा जाए अप टू ओरिजिनल कॉस्ट, ये हमारी PGBP इनकम होती है। ओरिजिनल कॉस्ट से ऊपर तो कैपिटल गेन होता है। याद आ गया आपको ये सारी बातें। सेक्शन 43 भी अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, एक दो बार मैंने अभी पहले भी डिस्कस किया, जैसे कि बोनस आपने दिया है, किसी भी तरह का टैक्स आपने दिया है, इंटरेस्ट अगर आप पे कर रहे हैं बैंक्स को या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, या फिर employer contribution to recognise provident fund या स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड, ये सब अलाउड होते हैं कि जब आपने एक्चुअली में पेमेंट करा है। अगर आपने बोनस का पे, बोनस अलाउड होता है सेक्शन 36 में, बट आपने एम्प्लॉय को पे कर दिया हो up to due date of ROI तक। जैसे municipal taxes of building allowed होते हैं सेक्शन 30 में, टैक्सेस ऑफ बिल्डिंग अलाउड होते हैं सेक्शन 30 में, बट 43 भी ये कहता है कि उनका पेमेंट हो गया हो आरओआई की ड्यू डेट तक, क्योंकि जनरली हम लोग ये जानते हैं कि सारे एक्सपेंसेस सर अगर हमारा असेसी ड्यू बेसिस पर अकाउंटिंग कर रहा है, मर्केंटाइल सिस्टम पर अकाउंटिंग कर रहा है, तो उसके सारे एक्सपेंसेस भी मर्केंटाइल सिस्टम पर अलाउ कर देंगे।
But we understand there are certain expenses which are covered under this section. 43B में कुछ ऐसे एक्सपेंसेस आते हैं जो सिर्फ और सिर्फ अलाउड होते हैं only when they are actually paid, या तो वो ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर आप पे कर दें तो भी ठीक है, या इनफैक्ट आरओआई की ड्यू डेट तक भी पे कर दें तो भी वो इसी साल अलाउड हो जाएँगे। अगर आरओआई की ड्यू डेट के बाद पे करते हैं तो फिर इस साल तो अलाउड नहीं होंगे, पर जब बाद में आपने पेमेंट करा फिर उस साल अलाउड हो जाते हैं वो। तो किसी भी तरह का टैक्स या cess payable to government, bonus या commission to employees, interest to any bank या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। अगर आपने किसी प्राइवेट व्यक्ति से इंटरेस्ट लिया है तो वो 43B में नहीं आता। अगर आपने पे नहीं भी करा है तो वो ड्यू बेसिस पर अलाउड हो जाएगा, बट अगर आपने बैंक से या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन लिया है that interest is allowed only when they are actually paid. ठीक है, interest to any NBFC, payment of leave salary, अगर आपने लीव सैलरी का पेमेंट करा है अपने एम्प्लॉयज को तो उसका एक्चुअली पेमेंट कर दिया हो up to due date of ROI तक। या अगर आपको इंडियन रेलवेज को पेमेंट करना था क्योंकि आप इंडियन रेलवेज के कुछ एसेट्स यूज कर रहे थे, जैसे कि उनकी ट्रेन या रेल्स वगैरह का आप यूज कर रहे थे, तो आपने इंडियन रेलवेज को पेमेंट कर दिया up to due date of ROI तक। 43 सी ए इंपॉर्टेंट है, इनफैक्ट इसका बिल्कुल एक सिमिलर सेक्शन होता है कैपिटल गेन में 50 सी। 50 सी क्या होता है, जो लोग रियल एस्टेट अगर बेचते हैं, लैंड या बिल्डिंग बेचते हैं जिसकी स्टैम्प वैल्यू होती है, तो 43 सी ए ये कहता है कि फॉर एग्जांपल अगर किसी का बिजनेस है और वो अपना लैंड या बिल्डिंग बेचता है as a stock in trade, जब कभी भी वो बेचेगा तो उसका जो सेलिंग प्राइस वो बोल रहा है स्टैम्प वैल्यू से कम नहीं लेना। जब वो रजिस्ट्रेशन करा रहा है तो उसकी स्टैम्प वैल्यू उस समय क्या थी, अगर वो उससे कम वैल्यू बता रहा है तो हम उसको नहीं मानेंगे। बट आपको पता है इसमें 10% का ग्रेस अलाउड है, ठीक है, 10% का डिफरेंस अलाउड होता है। अगर वो उसका डिफरेंस 10% से ज़्यादा नहीं आ रहा है तो फिर हम तो उसका सेलिंग प्राइस ही मान लेते हैं, बट अगर डिफरेंस 10% से ज़्यादा है तो फिर हम स्टैम्प वैल्यू को ही कंसिडर मानते हैं कि उसकी को हम डीम्ड सेलिंग प्राइस मानेंगे। दूसरी बात, जब आप मान लेते हैं कि आपने कोई असेट, कोई लैंड या बिल्डिंग बेचा था, बट उसका एक पहले से एग्रीमेंट किया हुआ था बेचने के लिए, पहले से 2 साल पुराना एग्रीमेंट या 3 साल पुराना एग्रीमेंट था, ठीक है, यानी कि जब रजिस्ट्रेशन डेट पर हम लोग स्टैम्प वैल्यू देखते हैं तो वो ज़्यादा दिखती है, बट असेसी बोलता है कि सर नहीं, ये मैंने कम प्राइस पर ही बेचा था क्योंकि एक्चुअली ये एग्रीमेंट पुराना था, 2 साल पुराना था या 3 साल पुराना था। तो अगर ये वो प्रूव कर देता है वो एग्रीमेंट 2-3 साल पुराना था, वो कैसे प्रूव करता है, एक एग्रीमेंट होना चाहिए। दूसरी बात, उस समय उसने कुछ ना कुछ पैसे लिए हों अदर देन कैश, कैश में पैसे ना लिए हों, अकाउंट पे चेक वगैरह के थ्रू अगर उसने लिए होंगे पैसे, चाहे वो थोड़ी बहुत ही कंसिडरेशन होगी, तो अगर वो किसी प्रायर डेट पर ली गई होगी तो अब हम स्टैम्प वैल्यू फिर रजिस्ट्रेशन डेट की नहीं दे-, देखते, फिर हम वो 1 साल 2 साल 3 साल जो भी है केस एग्रीमेंट डेट की वहाँ की वैल्यू देखते हैं। तो दिस इज इंपॉर्टेंट। तो sale consideration should not be less than stamp value, और हम लोग 10% तक, यानी कि हम ऐसा बोल सकते हैं जो सेलिंग प्राइस का अगर 110% तक ही हमारी अगर स्टैम्प वैल्यू है तो फिर तो हम सेलिंग प्राइस ही, एक्चुअल सेलिंग प्राइस ही ले लेते हैं। बट अगर हमारी स्टैम्प वैल्यू इससे भी ज़्यादा है, 110% करके भी देखा उससे भी ज़्यादा निकली स्टैम्प वैल्यू, यानी कि डिफरेंस 10% से ज़्यादा था, उस केस में तो फिर हम एक्चुअल सेलिंग प्राइस नहीं देखते, स्टैम्प वैल्यू देखते हैं at the time of registration. But अगर प्रायर डेट का एग्रीमेंट है तो फिर हम एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग देखते हैं, प्रोवाइडेड आपने जब पैस-, पहले कुछ पैसे लिए हों, थोड़े बहुत आपने चाहे, चाहे थोड़े ही पैसे लिए हों, पार्ट ऑफ द कंसिडरेशन ही ली हो, but it should be by Any mode other than cash और बेरर चेक। तो ऐसा होना चाहिए अकाउंट पे चेक वगैरह के थ्रू, एनईएफटी वगैरह के थ्रू लिया होगा तब आप प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। 44 double A books of accounts. तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने के लिए इसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, प्रोफेशनल्स और बिजनेसमैन। एक्चुअली प्रोफेशनल्स में भी दो पार्ट हैं, नोटिफाइड प्रोफेशनल्स और अदर प्रोफेशनल्स। तो अगर ये नोटिफाइड प्रोफेशनल्स हैं लाइक मेडिकल प्रोफेशनल, मतलब doctors, engineer, lawyers, chartered accountants, cost accountants, company secretaries, architect, interior decorator, film artist, तो इन लोगों को बुक्स ऑफ अकाउंट्स हमेशा मेंटेन करने होंगे। इन लोगों को बुक्स ऑफ अकाउंट्स हमेशा मेंटेन करने हैं, मिनिमम बुक्स ऑफ अकाउंट्स तो मेंटेन करने ही हैं। बट अगर इनका लास्ट ईयर का टर्नओवर, अगर इनका लास्ट ईयर का टर्नओवर पिछले तीन सालों का, पिछले लास्ट जिस प्रीवियस ईयर में ये अकाउंट्स मेंटेन करना चाहते हैं उससे पहले के आप तीन साल देखिए, अगर तीनों ही सालों का टर्नओवर, ऑल थ्री इयर्स का टर्नओवर 1.5 लाख से ज़्यादा है, अगर इनकी ग्रॉस रिसिप्ट्स 1.5 लाख से एक्सीड करती है फॉर ऑल थ्री इयर्स, तब इनको prescribed books of accounts maintain करनी पड़ेंगी, ठीक है। Prescribed books of accounts, books of accounts में क्या होता है, कैश बुक, जनरल लेजर्स, जितने भी इन्होंने बिल इशू किए हैं टेन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ से ज़्यादा के, और जितने भी इनको बिल रिसीव हुए हैं उसकी ओरिजिनल कॉपी फिफ्टी रुपीज़ से ज़्यादा के थे, वो इनको मेंटेन करके रखने होते हैं। और वो, वो भी कितने साल के, सिक्स ईयर्स तक हमें इसको मेंटेन करना पड़ता है, ठीक है। तो इनको हमेशा बुक्स ऑफ अकाउंट्स हमेशा बनाने पड़ेंगे। बट अगर इनका टर्नओवर ऑल थ्री इयर्स का one point, all three years का वन पॉइंट फाइव लाख से ज़्यादा था तो प्रिस्क्राइब्ड बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाने हैं। तो कोई हमसे क्वेश्चन पूछता है क्या इन लोगों को बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने हैं, तो आंसर इज येस, इन लोगों को हमेशा बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने हैं। बट अगर इनका लास्ट ईयर का, लास्ट थ्री इयर्स का टर्नओवर 1.5 लाख से ज़्यादा का था, टर्नओवर का मतलब ग्रॉस रेसिट्स, क्योंकि जितनी भी इनको अपने क्लाइंट्स वगैरह से फीस मिली है, अगर वो 1.5 लाख से ज़्यादा की थी फॉर ऑल थ्री इयर्स, तो उस केस में प्रिस्क्राइब्ड बुक्स ऑफ अकाउंट्स रहेंगे, ठीक है। और अगर डॉक्टर वाला प्रोफेशन है, मेडिकल प्रोफेशनल है, तो उनको डेली केस रजिस्टर और इन्वेंट्री की डिटेल्स भी बनानी होंगी। दूसरी बात आती है जो बिजनेसमैन हो गए, क्या उनको बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने हैं या फिर अदर प्रोफेशनल। अदर प्रोफेशनल का मतलब होता है जो इस प्रोफेशन में नहीं आते, दूसरे प्रोफेशनल्स। तो उन लोगों के लिए बोला गया कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स आपको कब बनानी है, तो उसके लिए इंडिविजुअल और एचयूएफ को अलग रखा गया और अदर देन इंडिविजुअल और एचयूएफ को अलग रखा गया। सबसे पहले इंडिविजुअल और एचयूएफ की बातें करते हैं। अगर उनकी इनकम, इनकी, उनकी इनकम लास्ट थ्री इयर्स में से किसी भी एक ईयर की, लास्ट थ्री ईयर में से प्रीवियस ईयर से पहले के तीन साल देखेगा, किसी भी एनी, ठीक है, अभी नोटिफाइड प्रोफेशनल्स के लिए था ऑल थ्री इयर्स, बट इनके लिए एनी, अगर इनकम लास्ट थ्री ईयर में से किसी भी ईयर में 2.5 लाख से ज़्यादा है तो इनको बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाने होते हैं, अदरवाइज नहीं बनाने होते। बट इनकम के साथ साथ मान लेते हैं किसी भी पिछले तीन साल की इनकम में से किसी भी एक साल की 2.5 लाख से ज़्यादा है तो हम बोलेंगे येस आपको बनाने हैं बुक्स ऑफ अकाउंट्स।
बट अगर इनकम का क्राइटेरिया फुलफिल ना हो पाए, मान लेते हैं तीनों साल की 2.5 लाख से ज़्यादा नहीं थी, तो फिर टर्नओवर चेक कीजिए। यानी कि इनकम के बाद आप सीधा ये नहीं बोल सकते कि डिसीजन दे दें कि आपको बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाने या नहीं बनाने हैं, बट आप उसके बाद टर्नओवर भी चेक करें, ठीक है। अगर मान लेते हैं ये पता चला कि इनकम तो नहीं थी, इनकम वाला क्राइटेरिया फेल हो गया, तो आप टर्नओवर चेक करें कि हमारा लास्ट थ्री इयर्स का किसी भी ईयर का टर्नओवर 25 लाख से एक्सीड किया था क्या। अगर 25 लाख से एक्सीड किया था तब आपको बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने पड़ेंगे। यानी कि इधर इनकम का क्राइटेरिया सेटिस्फाई हो जाए और टर्नओवर का क्राइटेरिया सेटिस्फाई हो जाए तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाने पड़ते हैं। बट अगर फॉर एग्जांपल लास्ट थ्री इयर्स का टर्नओवर या इनकम नहीं थी क्योंकि नया बिजनेस था, तो हम यहाँ पर असेसी से पूछते हैं कि आपको लगता है कि आपके इनकम 2.5 लाख से एक्सीड कर जाएगी या टर्नओवर 25 लाख से एक्सीड कर जाएगा, तो उस केस में आपको भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने पड़ेंगे। अगर मान लेते हैं इंडिविजुअल और एचयूएफ नहीं, अदर्स का केस है, तो पिछले तीन साल की इनकम 2.5 लाख की जगह 1.2 लाख देखनी है आपको, ठीक है। अदर्स के केस में वन, 1.2 लाख देखनी है, मान लेते हैं कोई पार्टनरशिप फर्म है या कोई भी other assessee other than individual और एचयूएफ, तो उनके लिए इनकम 2.5 ना देख के 1.5 देखेगा, सॉरी 1.2 लाख देखेगा। और दूसरी बात, उनका टर्नओवर इंडिविजुअल और एचयूएफ के लिए तो टर्नओवर 25 लाख है, बट इनके लिए टर्नओवर फिर 10 लाख देखेगा। तो इनके लिए टर्नओवर 10 लाख की लिमिट या फिर इनकम की 1.2 लाख की लिमिट, कोई भी एक क्राइटेरिया वेदर इनकम और टर्नओवर कोई भी एक सेटिस्फाइड हो जाएगा, वो भी तीन साल में से किसी भी साल का, any of the 3 years, ठीक है। नेक्स्ट है 44 ए बी टैक्स ऑडिट के लिए, ठीक है। टैक्स ऑडिट के लिए, टैक्स ऑडिट के लिए अगर प्रोफेशनल असेसी, सबसे पहले प्रोफेशन का समझ लेते हैं। अगर प्रोफेशन वो कैरी आउट कर रहा है, किसी किस तरह का प्रोफेशन सर, नोटिफाइड प्रोफेशनल नहीं, एनी प्रोफेशन, अगर वो प्रोफेशनल असेसी है और उनका टर्नओवर 50 लाख को एक्सीड कर जाता है, ठीक है, प्रीवियस ईयर में, क्योंकि ऑडिट कब कराना पड़ता है, जब प्रीवियस ईयर एंड हो जाता है उसके बाद ऑडिट कराना पड़ता है, तो हम प्रीवियस ईयर का ही टर्नओवर देखते हैं कि अगर आपकी जो ग्रॉस रिसिप्ट्स है, आपका टर्नओवर है 50 लाख को एक्सीड करता है, तो आपको टैक्स ऑडिट कराना जरूरी हो जाएगा। बट इन केस अगर बिजनेसमैन है तो क्या उनको ऑडिट कराना पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? जनरली हम लोग जानते हैं कि 1 करोड़ के ऊपर ऑडिट कराना पड़ता है। 1 करोड़ के ऊपर अगर आपका टर्नओवर 1 करोड़ से ऊपर है तो ऑडिट कराना पड़ेगा। बट इन केस अगर मान लेते हैं कि आपकी मिनिमम कैश ट्रांजैक्शंस हैं, मिनिमम कैश ट्रांजैक्शंस हैं, यानी कि आपकी ज़्यादा जो, ज़्यादातर जो ट्रांजैक्शंस होती हैं आपके बिजनेस में वो मेनली बैंकिंग ट्रांजैक्शंस होती हैं। आप अकाउंट पे चेक के थ्रू, एन ई एफ टी के थ्रू, आर टी जी एस के थ्रू, यू पी आई के थ्रू, भीम के थ्रू, इस तरीके से पेमेंट्स वगैरह लेते हैं। जितने भी पेमेंट्स करते हैं या जितने भी पैसे मिलते हैं आपके, अगर बैंकिंग ट्रांजैक्शंस के थ्रू मैक्सिमम होती हैं तो फिर आपका टर्नओवर 5 करोड़ की लिमिट होगी। यानी कि अगर 5 करोड़ से ऊपर जाता है तब आपको ऑडिट की जरूरत होगी। 5 करोड़ से अगर 5 करोड़ तक या उससे कम अगर टर्नओवर है उस केस में ऑडिट की जरूरत नहीं होती है। तो ये मैक्सिमम ये कितन-, कैसे देखा जाएगा कि कितना परसेंट देखा जाएगा, तो 95% अगर आपकी 95% से ज़्यादा ट्रांजैक्शंस, ठीक है, 95% तक ट्रांजैक्शंस अगर आपकी बैंकिंग ट्रांजेक्शन्स हैं तो आपके लिए टर्नओवर देखा जाएगा पाँच करोड़। बट अगर आपकी कैश ट्रांजेक्शन्स भी हैं, ठीक है, कितनी कैश ट्रांजेक्शन, मतलब 95 का मतलब 95% बैंकिंग है तो 5% कैश है। बट अगर आपकी ट्रांजेक्शन 5% से ज़्यादा कैश में हो गई, अगर 5% से ज़्यादा अगर आपकी कैश में हो गई, वेदर रिसिप्ट्स और वेदर पेमेंट्स, तो उस केस में वन करोड़ की लिमिट देखी जाएगी। अदरवाइज अगर आपकी मैक्सिमम ट्रांजेक्शन्स इवन 95% या 95% से भी ज़्यादा ट्रांजेक्शन्स अगर आपकी बैंकिंग के थ्रू है तो पाँच करोड़ के बाद ऑडिट कराना पड़ेगा। प्रोफेशंस के लिए कुछ ऐसी है 95 5% वाला कुछ भी क्राइटेरिया नहीं है, वहां सिर्फ 50 लाख की लिमिट है, ठीक है। हाँ, हम लोग ये एक बात और जानते हैं, जो 44 एडी जो प्रिजम्पटिव स्कीम में आते हैं, 44 एडी जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं, 8% ऑफ टर्नओवर या 6% ऑफ टर्नओवर, जो 44 एडी में आते हैं, अगर उनके लिए तो 2 करोड़ तक अगर उनका टर्नओवर है तो वो प्रिजम्पटिव इनकम ले सकते हैं, उनके लिए तो ऑडिट कराने की जरूरत नहीं होती, उनके लिए तो ऑडिट कराने की जरूरत नहीं होती, ठीक है। 44 एडी प्रिजम्पटिव इनकम, तो प्रिजम्पटिव इनकम के लिए अगर कोई इंडिविजुअल है, एचयूएफ है या फिर पार्टनरशिप फर्म है, not LLP, LLP को नहीं मिलता, ये सिर्फ पार्टनरशिप फर्म को मिलता है, कंपनी भी प्रिजम्पटिव इनकम नहीं ले सकती है। जिनका टर्नओवर 2 करोड़ तक है वो अपनी इनकम प्रिजम्पटिव बेसिस पर बोल सकते हैं कि सर जितना भी हमारा टर्नओवर है it should not be more than 2 crore, 2 crore से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, उसका 8% हम इनकी प्रिजम्पटिव इनकम मान लेते हैं, उसका 8% प्रिजम्पटिव इनकम मान लेते हैं। बट अगर फॉर एग्जाम्पल ये जो टर्नओवर है इसमें से कुछ भी अगर बैंकिंग ट्रांजेक्शन है, अगर कुछ भी बैंकिंग ट्रांजेक्शन है तो बैंकिंग ट्रांजेक्शन का 6% लेंगे, कैश ट्रांजेक्शन का 8% लेंगे, ठीक है। जो प्रिजम्पटिव इनकम लेनी है वो 6% भी लेनी है या 8 भी ले सकते हैं। अगर कैश ट्रांजेक्शन है तो 8 लेंगे, ठीक है, या जितनी कैश ट्रांजेक्शन है उतना उसका 8% लेंगे, बैंकिंग ट्रांजेक्शन का 6% लेंगे, ठीक है। और 44 एडीए जो प्रोफेशनल्स होते हैं, ठीक है, जो नोटिफाइड प्रोफेशनल्स होते हैं, वो 44 एडीए जैसे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, कंपनी सेक्रेटरीज हैं, कॉस्ट अकाउंटेंट्स हैं, ठीक है, वो लोग 44 एडीए में प्रिजम्पटिव इनकम ले सकते हैं। जितना भी उनका टर्नओवर है 50 लाख से ऊपर अगर नहीं है तो 44 एडीए में आ सकते हैं और 50% उनकी प्रिजम्पटिव इनकम मानी जाएगी। जो इतना भी उनकी ग्रॉस एसेट्स है उसका 50% फ्लैट उनकी इनकम मानी जाएगी। गुड्स कैरिंग व्हीकल्स के लिए, गुड्स कैरिंग व्हीकल्स के लिए अगर ये लाइट गुड्स व्हीकल है, ठीक है, तो उसके लिए तो 7500 पर मंथ, 7500 पर मंथ की इनकम लेनी है पर व्हीकल। बट अगर वो हैवी गुड्स व्हीकल है, अब हैवी गुड्स व्हीकल की कैटेगरी क्या है? हैवी गुड्स व्हीकल कहते हैं कि जिसका ग्रॉस व्हीकल वेट, जिसका ग्रॉस व्हीकल वेट 12 टन से ज़्यादा है, 12,000 केजी, 12,000 केजी से ज़्यादा है, 12 टन से ज़्यादा है, उसको हैवी गुड्स व्हीकल माना जाता है। इसके लिए कितनी प्रिजम्पटिव इनकम लेनी है अब डिपेंड करता है। अगर वो फॉर एग्जांपल थर्टीन टन्स का है तो इसके लिए थर्टीन थाउजेंड पर मंथ हो जाएगा, यानी कि हर टन के लिए वन थाउजेंड रुपीज़ की प्रिजम्पटिव इनकम है। अगर फॉर एग्जांपल वो फिफ्टीन टन्स का ग्रॉस व्हीकल वेट है उसका, तो fifteen thousand per month पर व्हीकल हो जाएगा, ठीक है। बट अगर वो व्हीकल फॉर एग्जांपल सिर्फ इलेवन टन्स का है या ट्वेल्व टन्स का है, ट्वेल्व टन्स तक हम उसको मीडियम गुड्स व्हीकल या लाइट गुड्स व्हीकल बोलेंगे, उसके लिए तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड रहेगा। बट अगर जैसे ही ट्वेल्व टन्स को क्रॉस करता है वो उसका व्हीकल वेट, तो उस केस के लिए वन थाउजेंड पर टन वाली इनकम मानी जाती है, ठीक है। एग्रीकल्चर इनकम, एग्रीकल्चर इनकम आपको पता है एग्जेम्प्ट होती है। तो मेनली ऐसा क्वेश्चन जनरली exams में पूछा जाता है कि फॉर एग्जांपल अगर किसी का टी बिजनेस है, ठीक है, tea manufacturing, growing of tea का बिजनेस है, फिर वो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं टी, तो उसमें से पार्टली इनकम एग्रीकल्चर मानी जाती है, पार्टली इनकम बिजनेस की मानी जाती है। तो जितनी एग्रीकल्चर की मानी जाती है उसको एग्जेम्प्ट करेंगे, जो बिजनेस की मानी जाती है उसको टैक्सेबल करेंगे। तो जितना भी टी अगर बिजनेस है तो हम इसमें से फोर्टी परसेंट तो बिजनेस की मानते हैं, सिक्सटी परसेंट एग्रीकल्चर की मानेंगे। रबर का बिजनेस है थर्टी फाइव परसेंट बिजनेस है, सिक्सटी फाइव परसेंट एग्रीकल्चर है। ये बातें I believe आपको याद होंगी, ठीक है, ये आपको याद करने की ज़रूरत रहेगी, ये आप याद कर लिया करें प्लीज़, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, exams में अक्सर आती है ये। तो टी के लिए फोर्टी सिक्सटी एक आसान तरीका बस इसका ये हो सकता है, जो कम परसेंटेज रखनी है ना, क्योंकि आपको एग्जाम में सिक्सटी और फोर्टी तो याद रहेगा, अब ये समझ में नहीं आता कि सिक्सटी किसकी तरफ या फोर्टी किसकी तरफ। मैं आपको बता दूं जो ज़्यादा परसेंटेज है ना वो एग्रीकल्चर की तरफ है, कम परसेंटेज बिजनेस की तरफ है। जैसे बिजनेस की तरफ फोर्टी देखिए बिजनेस की तरफ है, सिक्सटी परसेंट एग्रीकल्चर की तरफ है। रबर के बिजनेस में थर्टी फाइव परसेंट बिजनेस की तरफ है, सिक्सटी फाइव परसेंट एग्रीकल्चर की तरफ है। कॉफ़ी, कॉफ़ी अगर सिर्फ ग्रो या क्योर कर रहे हो तो twenty five percent seventy five percent है, बट अगर ग्रो, क्योर, रोस्टेड और ग्राउंडेड भी है तो फिर फोर्टी और सिक्सटी परसेंट है, ठीक है। और आप देख रहे हैं ज़्यादा परसेंटेज एग्रीकल्चर की तरफ जा रही है, कम परसेंटेज बिजनेस की तरफ आ रही है, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं एक बार जल्दी से। लिखा हुआ है mister Ramesh, a property dealer, purchased a building on fifteen July twenty twenty for a sum of rupees sixty five lakh. तो एक property डीलर है, इन्होंने एक बिल्डिंग परचेज की थी सिक्सटी फाइव लाख रुपीस की। The said building was sold by him during the course of his business to his friend who is also dealer in cosmetic goods. मतलब इन्होंने अपने बिजनेस कोर्स में इसको बेच दिया नाइन्टी लाख रुपीस का। तो ये बोल रहे होंगे कि सर मेरा जो PGBP इनकम आ रही है वो नाइन्टी लाख में मेरा सेलिंग प्राइस है, मैंने इसको खरीदा था सिक्सटी फाइव लाख में, तो twenty five lakh is my PGBP। अब देखते हैं कि इसकी स्टैम्प वैल्यू कितनी थी। तो लिखा हुआ है कि इसकी stamp value on this date was one eighty five lakh. अब देखिएगा टेन परसेंट से भी ज़्यादा का डिफरेंस आ रहा है, तो उस केस में तो फिर हम एक्चुअल सेलिंग प्राइस नहीं ले सकते, हम वन एटी फाइव लेंगे। टेन परसेंट निकालना आता है आपको, सिंपल है, नाइन्टी लाख में टेन परसेंट ऐड करके देख लिया कीजिए, या फिर ऐसा कहते हैं हम लोग एक सौ दस परसेंट देख लीजिए नाइन्टी लाख रुपीज़ का जो एक्चुअल सेलिंग प्राइस है। तो अगर हम उसका टेन परसेंट ऐड करेंगे या वन वन टेन परसेंट करेंगे, which is one the same thing, तो नाइन्टी नाइन लाख आएगा। स्टैम्प वैल्यू तो उससे भी ज़्यादा आ रही है, तो फिर तो हम इसको नहीं लेंगे, तो हम वन एटी फाइव लाख को ही हम इसकी सेलिंग प्राइस मानेंगे। तो क्या टैक्स इंप्लीकेशंस आएंगी, वन एटी फाइव लाख का इनका सेलिंग प्राइस आएगा, सिक्सटी फाइव लाख का इनका कॉस्ट प्राइस आ जाएगा और हमारी PGBP इनकम उसके अकॉर्डिंग आएगी।
आगे लिखा हुआ है what would be your answer if the agreement was entered into on 1/7/2020, अगर पहले से एक प्रायर डेट का एग्रीमेंट था, अगर मान लेते हैं प्रायर डेट का एग्रीमेंट था और आपने कुछ भी कंसिडरेशन प्राइस लिया है वेदर फुल और पार्ट इन अकाउंट पे चेक या फिर N, N E F T, R T G S से, मतलब बैंकिंग ट्रांजेक्शन्स ली है, तो उस केस में तो फिर हम आपकी पिछली वाली स्टैम्प वैल्यू ले सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि पहले जब एग्रीमेंट हुआ था उस समय स्टैम्प वैल्यू 120 लाख रुपीस की थी, तो क्या हम आंसर इज, क्वेश्चन इज कि 120 लाख यहाँ पर ले सकते हैं या नहीं ले सकते। तो हम देखते हैं कि क्या एग्रीमेंट तो था बट पहले से कुछ पेमेंट 15 लाख की इन्होंने डाउन पे-, पेमेंट ली थी चेक के थ्रू, ठीक है। चेक का मतलब हम मानेंगे अकाउंट पे चेक, ठीक है, बेरर चेक इसको या क्रॉस चेक नहीं मानेंगे, ठीक है, अकाउंट पे चेक ही मानेंगे, क्योंकि कैश अलाउड नहीं है, बेरर चेक अलाउड नहीं है, क्रॉस चेक अलाउड नहीं है, अकाउंट पे चेक अलाउड है, ठीक है, क्योंकि बेरर चेक या क्रॉस चेक तो नेगोशिएबल होते हैं और इसको तो हम एज गुड एज कैश ही मानते हैं, तो उसको तो हम मानेंगे नहीं। तो अकाउंट पे चेक के थ्रू अगर इन्होंने पैसे लिए हैं, चाहे 15 लाख ही लिए हैं, कोई बात नहीं, 1 लाख भी लेते तो को-, तो भी कोई बात नहीं होती। तो उस केस में तो हम 120 लाख की इनकी स्टैम्प वैल्यू मानते हुए इसी को सेलिंग प्राइस माने 120 लाख को, और कॉस्ट प्राइस इनका 65 लाख था, तो टैक्स इम्प्लीकेशन इतनी आती। Will your answer change if the said sum of 15 lakh has been received by cash? हाँ जी, बिल्कुल चेंज हो जाता आंसर। अगर ये 15 लाख रुपीस वाला यहाँ पर अगर ये 15 लाख रुपीस कैश में लिए गए होते तो फिर तो हम एग्रीमेंट डेट की कुछ भी वैल्यू पिक नहीं करते, फिर तो हम रजिस्ट्रेशन डेट की स्टैम्प वैल्यू 185 लाख ही करते, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है 43 सी ए का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, लिखा हुआ है Vinod is a person carrying on a profession as a film artist, मतलब वो नोटिफाइड प्रोफेशन में से आ रहा है कोई ये। तो लिखा हुआ है his gross assets from the profession are as under, पिछले 3 साल की ग्रॉस एसेट्स दी गई हैं, what is your obligation regarding the maintenance of books of accounts. तो पिछले 3 सालों की, पिछले, पिछले तीनों साल की हमारे पास बुक्स ऑफ अकाउंट्स में अगर हमारा ग्रॉस एसेट्स 1.5 लाख को एक्सीड कर रहा था तीनों साल का, ऑल 3 ईयर्स का, तो prescribed books of accounts maintain करनी पड़ती है, otherwise minimum books of accounts तो नोटिफाइड प्रोफेशनल्स को तो करनी करनी पड़ती है। अगर हम पिछले 3 साल का देखें टर्नओवर, इनका ग्रॉस एसेट्स तो यहाँ पर 1.5 से ऊपर था, यहाँ पर 1.5 से ऊपर था, बट इधर 1.5 लाख से ऊपर नहीं था। तो इस केस में तो इनको प्रिस्क्राइब्ड बुक्स ऑफ अकाउंट्स तो मेंटेन करने की जरूरत नहीं है, but he has to maintain minimum books of accounts, ठीक है, नॉर्मल बुक्स ऑफ अकाउंट्स इनको मेंटेन तो करनी करनी पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रिजम्पटिव इनकम का एक क्वेश्चन है। Praveen engage in retail trade, reports a turnover of one lakh, one crore fifty eight lakh fifty thousand rupees का, ठीक है, 2 करोड़ से ज़्यादा का नहीं है, अच्छी बात है। Out of which 1 crore is received through account pay cheque. अब देखिए, अगर मान लेते हैं प्रिजम्पटिव इनकम अगर ले रहे हैं तो इनका one point five eight, uh, one crore fifty eight lakh fifty thousand का जो टर्न, टर्नओवर है उसमें से 1 करोड़ का टर्नओवर तो इनका बैंकिंग बेस्ड है, तो इसका तो 6% ले सकते हैं, और बाकी का जो 58,50,000 का टर्नओवर है उसका 8% ले सकते हैं। तो ये इनकी प्रिजम्पटिव इनकम बन जाएगी।
लिखा हुआ है his income from the said business as per books of accounts. अच्छा, अगर ये प्रिजम्पटिव इनकम नहीं निकालेंगे, as per books of accounts बोलेंगे, तो इनकी इनकम आ रही है 6.9 लाख रुपीस की। तो इनको क्या दिखानी चाहिए? तो सबसे पहले प्रिजम्पटिव इनकम के अकॉर्डिंग निकालने हैं और अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अकॉर्डिंग निकालने हैं। जो भी लोअर होगी वो दिखानी चाहिए। अगर प्रिजम्पटिव इनकम वाली लोअर आती है फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, बट अगर बुक्स ऑफ अकाउंट्स वाली लोअर आती है और अगर ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स वाले दिखाना चाहते हैं तो उस केस में तो इनको अपने अकाउंट्स बनाने भी पड़ेंगे और ऑडिट भी कराना पड़ेगा, ठीक है। तो लिखा हुआ है is Mister Praveen eligible to opt for presumptive income? हाँ जी एलिजिबल हैं, 2 करोड़ से ऊपर का टर्नओवर नहीं है, इंडिविजुअल हैं, एलिजिबल हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। डिटरमाइन कर दीजिए, प्रिजम्पटिव इनकम कर देंगे, 1 करोड़ के ऊपर आप 6% निकाल दीजिएगा, 58,50,000 के ऊपर आप 8% निकाल दीजिएगा। आगे लिखा हुआ है क्वेश्चन में, in case Mister Praveen does not opt for presumptive taxation of income what are the obligations. अब जरा देख लें, प्रिजम्पटिव इनकम के अकॉर्डिंग जब हमने 6% और 8% निकाला तो, अ, 10,68,000 आने लगा इनकी इनकम, बट इनके बुक्स ऑफ अकाउंट्स कहते हैं कि ये 6,90,000 आ रहा है। तो अगर ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स लेना चाहते हैं तो इनकी ऑब्लिगेशन क्या आएगी, इनको बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने पड़ेंगे as per section 44 double A और ऑडिट भी कराना पड़ेगा, ठीक है। और आगे लास्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि due date filing of return की क्या होगी अंडर बोथ, बोथ द ऑप्शंस। देखो अगर ऑडिट कराना पड़ेगा इनको, ठीक है, अगर ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अकॉर्डिंग जाएँगे तो फिर इनकी ड्यू डेट हो जाएगी 31 अक्टूबर, ठीक है, 2021, 31 अक्टूबर। बट अगर ये प्रिजम्पटिव इनकम के थ्रू जाएँगे जहाँ पर ऑडिट वगैरह की जरूरत नहीं है इनके बुक्स ऑफ अकाउंट्स की, तो वहाँ पर डेट हो जाएगी हमारी 31 जुलाई, ठीक है। क्लियर हो गया। तो यहाँ पर आपका PGBP खत्म होता है, बट CMA स्टूडेंट्स अभी 2 मिनट के लिए मेरे साथ रहिएगा, ठीक है, मुझे 2-3 आपको सेक्शंस कराने हैं। सीए स्टूडेंट्स आप कैपिटल गेन पर जा सकते हैं, कैपिटल गेन पर जा सकते हैं, बट फिर भी मैं यहाँ पर कहूँगा कि आप थोड़ा ब्रेक ले लीजिए यहाँ पर, ठीक है, ऑलमोस्ट आधे घंटे का या 45 मिनट्स का यहाँ पे ब्रेक लीजिए। ब्रेक में करना क्या है आपको, ठीक है, चाय वाय पी लीजिएगा। और दूसरी चीज़ आपको ब्रेक में करनी है कि जहाँ पर, जहाँ से आपने पढ़ाई की, की है, अ, PGBP की, एक बार उसको जल्दी से देख लीजिए, ठीक है, कि सारी चीज़ें मुझे समझ में आ गई हैं, कोई पॉइंट है जो रिवाइज होने से रह गया है तो वो कर, कर, आ, करिए आप, और फिर आधे घंटे बाद या 45 मिनट बाद दोबारा से रिज्यूम कीजिए और आ जाइए वापस कैपिटल गेन पर। CMA स्टूडेंट्स अभी मेरे साथ रहिएगा, आप थोड़ी देर बाद जाइएगा ब्रेक पर। हाँ जी, CMA स्टूडेंट्स देखिएगा, section 44B non resident shipping business, non resident shipping business का इनके लिए हमेशा प्रिजम्पटिव इनकम लेते हैं। कितनी इनकम लेते हैं? जो भी इनकम इंडिया में अराइज होती है, जो भी इनकम इंडिया में अराइज हो रही है या रिसीव हो रही है उसका 7.5%। तो इंडिया में, अ, रिसीव तो इनकम तो सब लोग, सब लोग समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अ, आउटसाइड इंडिया से, आउटसाइड इंडिया से अगर वो इंडिया आ रहा है शिप, ठीक है, इंडिया शिप आ रहा है और वो पैसे यहाँ पर लिए जाते हैं, तो इसका मतलब वो रिसीव तो इंडिया में है। बट अगर इंडिया से बाहर जब, जब जाते हैं, इंडिया से जब बाहर जब जाते हैं तो वो इंडिया में अराइज मानी जाती है। तो आपको कौन सी इनकम का 7.5% लेना है?
कौन सी प्रिजम्पटिव इनकम बनानी है? अगर आउटसाइड इंडिया से इंडिया की तरफ आ रही है शिप, अगर वो रिसीव हुई है इंडिया में, वो लेना है। और इंडियन पोर्ट से जब पैसेंजर्स या फिर गुड्स वगैरह जा रहे हैं इंडियन पोर्ट से, तो ये पूरा का पूरा फ्रेट लेना है। तो उसका टोटल फ्रेट का 7.5% करना है, वो आपकी प्रिजम्पटिव इनकम बनती है। Forty four, forty four double B A के लिए non resident aircraft business almost same provision से, बस सिर्फ सेवन पॉइंट फाइव परसेंट नहीं लेना आपको, शिपिंग बिजनेस के लिए लेना है, यहाँ पर 5% लेना है, ठीक है। तो ये बात थी आपके लिए। और थे कुछ ये सेक्शंस थर्टी थ्री ए बी और thirty three A B A, पहले तो ये दोनों सेक्शंस देखेगा। ये होता है टी कॉफ़ी रबर अकाउंट का। तो यहाँ पर जो assessee engage in manufacturing tea coffee या रबर में से किसी में भी एक, तो उसको एक डिडक्शन मिलती है। कितनी, जितना भी उसका प्रॉफिट आता है, इंपॉर्टेंट नहीं है सेक्शन ये वाले, बट फिर भी ठीक है, हमारे कोर्स में इसलिए मुझे करने पड़ रहे हैं। तो forty percent of the profit, जितना भी आपके प्रॉफिट्स आते हैं उसका 40%, और जितना भी आपने टी सी आर अकाउंट में डिपॉजिट कराया अमाउंट विद इन 6 मंथ्स, ठीक है, विच एवर इज लोअर, ये डिडक्शन मिलती है। और thirty three A B A में जितना भी प्रॉफिट्स आ रहे हैं उसका 20% और amount deposited which ever is lower. तो यहाँ पर प्रॉफिट्स का 40% है, यहाँ पर 20% है, ठीक है। टेलीकॉम लाइसेंस और spectrum fees thirty three A double B और thirty three A B A, ये दोनों सिमिलर सेक्शंस होते हैं। फॉर एग्जांपल असेसी एंगेज है टेलीकॉम बिजनेस में, तो जो भी वो टेलीकॉम लाइसेंस खरीदता है, जितने भी पैसे उसने खर्च किए हैं उसकी डिडक्शन मिल जाती है during the life of the licence. जो, जो भी लाइफ है उसकी, उसके अकॉर्डिंग उसको डिडक्शन मिल जाती है। फॉर एग्जाम्पल 10 साल के लिए उसने लाइसेंस परचेज किया तो डिवाइड बाय आप 10 कर सकते हैं। बट ये डिडक्शन तभी मिलती है जब आपने लाइसेंस फीस के पैसे पे किए होते हैं। अगर आपने पे नहीं किए तो डिडक्शन नहीं मिलेगी। अगर आपने इंस्टॉलमेंट्स में पे किए हैं, फॉर एग्जांपल वो लाइसेंस 20 लाख रुपीस का था और 10 साल की उसकी लाइफ थी, बट आपने फर्स्ट ईयर सिर्फ आपने 15 लाख रुपीस पे किए, तो आपको 15 लाख के अकॉर्डिंग डिडक्शन मिलेगी डिवाइडेड बाय 10 करके। तो 15 लाख डिवाइडेड बाय 10 यानी कि 1.5 लाख की डिडक्शन मिलेगी अगले 10 साल तक। बट बाकी के जो 5 लाख रुपए थे वो आपने सेकंड ईयर पे किए, सेकंड ईयर से पे किए, मतलब अभी आपके 9 ईयर्स टोटल रिमेनिंग है, सेकंड ईयर और बाकी के टाइम 9 ईयर्स रिमेनिंग है, तो 5 लाख की डिडक्शन आपको अगले 9 साल तक के लिए मिल जाएगी, ठीक है। तो 5 लाख डिवाइड बाय 9 कर दीजिएगा। तो फर्स्ट ईयर तो आपको जो डिडक्शन मिलेगी तो 15 लाख डिवाइड बाय 10 मिलेगी, बट सेकंड ईयर जो डिडक्शन मिलेगी वो 15 लाख डिवाइड बाय 10 भी मिलेगी और 5 लाख डिवाइड बाय 9 भी मिलेगी, ठीक है। और जब कभी भी आप ये लाइसेंस वगैरह, स्पेक्ट्रम फीस वाली चीज़ें सेल आउट करते हैं तो सेम नंबर लाइन बनती है जैसे कि एक पावर जनरेटिंग यूनिट्स वगैरह के बारे में बनती थी इंडिविजुअल लाइसेंस के बारे में। रिटर्न डाउन वैल्यू से ऊपर बेचा तो, बेचा तो PGBP की इनकम, कैप ओरिजिनल कॉस्ट से भी ऊपर बेचा तो कैपिटल गेन, और रिटर्न डाउन वैल्यू से नीचे बेचा तो लॉस माना जाता है PGBP का loss under section 35 A double B telecom के लिए और थ-, या 35 A B A spectrum fees के लिए आप क्लेम कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये बातें थी। तो बहुत मैंने अभी सुपर फास्ट रिविजन PGBP का लिया है, ठीक है, क्योंकि टाइम बिल्कुल लास्ट डे पर ये रिवीजन हो रहा है, लास्ट डे रिवीजन बचा हुआ है। अदरवाइज, अ, जो मेरे लास्ट राउंड रिविजन्स थे वहाँ से भी आपने I believe आपने देख लिया होगा, जहाँ पर मैंने थोड़ा सा डिटेल में बातें की थी इनकी।
चलिए फिर आप लोग अब यहाँ पर ब्रेक लीजिएगा, ठीक है। आपने जो भी बुक से, जो भी स्टडी मटेरियल से, जहाँ से भी पढ़ाई की है, प्लीज़ एक बार जल्दी से उसको दो गो थ्रू कर लीजिए। आधा घंटा या 45 मिनट्स लीजिए, ठीक है। चाय कॉफ़ी वगैरह जो भी आपको पीना है वो पी लीजिए और वापस आ जाइए आधे घंटे के बाद, जब हम कैपिटल गेन शुरू करते हैं, ठीक है। शुरू करते हैं नेक्स्ट चैप्टर कैपिटल गेन का। सेक्शन 45 से लेकर 55 तक हम लोग बातें करते हैं कैपिटल गेन की। बहुत ज़्यादा ईजी चैप्टर है, जल्दी से रिवाइज भी हो जाता है, ठीक है। और एग्जाम में अक्सर इसके क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। कैपिटल गेन तो अक्सर ऑन मतलब रेगुलरली आता रहता है एग्जाम्स में। सेक्शन 45(1, 45(1 is a charging section of capital gain कि कैपिटल गेन हमारा अराइज कब होता है। तो बहुत सिंपल सी बातें हैं। If there is a capital asset, अगर एक कैपिटल असेट है प्लस उसका ट्रांसफर हो रहा है तो कैपिटल गेन आने वाला है in the year in which it, it is getting transferred, ठीक है। जिस साल उसको ट्रांसफर किया गया उस साल हमारा कैपिटल गेन आएगा। किसके हाथों में टैक्सेबल होगा? Transferor, the one who is transferring that capital asset, ठीक है। ये 45(1 कहते हैं कि कैपिटल असेट हो प्लस उसका ट्रांसफर हो रहा हो तो जो भी आपके प्रॉफिट्स गेन्स आ रहे हैं, इनफैक्ट अगर लॉसेस भी आ रहे हैं तो भी हम उसको कैपिटल गेन में ही लाएँगे, मतलब कैपिटल लॉस बोल देंगे उसको, but in the hands of transferor. याद रखिएगा ट्रांसफरर के हाथों में in the year in which the transfer took place, उस साल हम कैपिटल गेन लाते हैं जनरली। 45(1 ये कहता है। ऑल्दो इसकी कुछ एक्सेप्शंस भी होती हैं, कुछ चीज़ों के ऊपर हम जिस साल उसको ट्रांसफर किया गया उस साल कैपिटल गेन टैक्सेबल नहीं करते, उसको डेफर भी करते हैं, उसकी कुछ एक्सेप्शंस भी होती है, वो भी हम डिस्कस कर लेंगे। कैपिटल एसेट क्या होता है? सेक्शन 214 ने बोला कि कैपिटल एसेट्स ट्रांसफर, क्योंकि आपको पता है कैपिटल एसेट ट्रांसफर होगा तभी कैपिटल गेन माना जाता है। अब कैपिटल एसेट की डेफिनेशन 214 में गिवन है। ये कहते हैं कि all kinds of assets are capital assets, सभी तरह के असेट्स कैपिटल एसेट्स होते हैं। यानी कि सभी तरह के असेट्स से पता चलता है कि जो हमारे बिजनेस के असेट्स हैं वो भी सभी कैपिटल एसेट्स होते हैं, जो पर्सनल असेट्स हैं वो भी कैपिटल एसेट्स होंगे क्या? द आंसर इज यस, क्योंकि लिखा हुआ है all kinds of assets are capital assets, but उसमें कुछ एक्सेप्शंस दे दी गई कि कुछ असेट्स ऐसे हैं कि उनको हम कैपिटल असेट्स नहीं मानेंगे, देयरफॉर अगर ऐसे असेट्स का ट्रांसफर होगा तो उसके ऊपर कैपिटल गेन नहीं आएगा। तो कौन-कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो कैपिटल असेट्स नहीं होती? फर्स्ट बोला गया स्टॉक इन ट्रेड। अगर आपके पास कोई असेट है और वो आपके लिए स्टॉक इन ट्रेड है, आपके लिए वो स्टॉक इन ट्रेड है, तो अगर आप उसका ट्रांसफर करेंगे, stock in trade could be your raw material, W I P, finish goods, ये सारी चीज़ें आएंगी उसमें, तो आपके लिए वो स्टॉक इन ट्रेड था, जब आप उसका ट्रांसफर करोगे तो उस केस में वो आपका कैपिटल असेट नहीं माना जाएगा, therefore be no, therefore there would be no capital gain. उसके ऊपर तो फिर आपकी PGBP की इनकम आती है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ज्वेलरी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे पास गोल्ड है, डायमंड वगैरह ज्वेलरी है, मैं अगर उसको बेचता हूं तो मेरे लिए तो कैपिटल गेन आएगा, बिकॉज मेरे लिए तो वो कैपिटल असेट है, बट फॉर अ ज्वेलर अगर वो ज्वेलर के लिए तो वो स्टॉक इन ट्रेड है ना, अगर वो ज्वेलर कोई अपनी ज्वेलरी बेचता है तो उस केस में तो उसकी PGBP की इनकम आएगी। तो वी अंडरस्टैंड कि stock in trade is not a capital asset. दूसरी बात, पर्सनल मूवेबल असेट्स। अगर आपके पास कुछ पर्सनल असेट्स हैं, जैसे कि मूवेबल के एग्जाम्पल्स ले लेते हैं, कार, हमने कार अपनी पर्सनल कार बेची है, पर्सनल लैपटॉप बेचा है, मोबाइल फ़ोन बेचा है, ठीक है, कोई भी चीज़ है जो हमारे घर में हम यूज़ करते हैं, that is are, that are movable, उसके ऊपर कैपिटल गेन नहीं आएगा। Those are not capital assets. तो आप personal car, personal music system, personal TV, refrigerator बेचने पर कोई कैपिटल गेन नहीं आएगा। हाँ, बट अगर ये पर्सनल इमूवेबल हैं, जैसे कि हमारे घर के, अ, बिल्डिंग है, लैंड है, अगर हम उसको बेचेंगे तो that will arise in capital gain, ठीक है, उसके ऊपर तो कैपिटल गेन आने वाला है। पर्सनल मूवेबल असेट्स को साइड में रखा गया कि उनके ऊपर कैपिटल गेन नहीं आएगा। बट पर्सनल मूवेबल असेट्स की भी एक्सेप्शंस हैं। कुछ ऐसे पर्सनल मूवेबल असेट्स होते हैं उसके ऊपर कैपिटल गेन आएगा। जनरली गवर्नमेंट की इंटेंशन ये है कि एस जनरली जो पर्सनल मूवेबल होते हैं उसकी वैल्यू डेप्रिशिएट होती रहती है। जैसे कि आपने कोई कार खरीदी, उसकी वैल्यू कम होती रहती है, तो अगर उसको कैपिटल गेन में ले आएँगे तो हमेशा लॉसेस दिखाएगा असेसी। तो जनरली जो पर्सनल मूवेबल असेट्स होते हैं उनकी वैल्यू कम होती रहती है, बट कुछ ऐसे असेट्स होते हैं जिनकी वैल्यू बढ़ती है, ठीक है, लॉजिक ये था, बट अभी लॉजिक में नहीं जाते, अभी तो एग्जाम ओरिएंटेड हो जाता है पूरा का पूरा। तो पर्सनल मूवेबल असेट्स में कुछ एक्सेप्शंस हैं कि इनकेस अगर आप ज्वेलरी, प्रेशियस या सेमी प्रेशियस स्टोन्स का ट्रांसफर करते हैं तो कैपिटल गेन आएगा। These are capital assets. Paintings, drawing, sculptures capital assets होते हैं, ठीक है, पेंटिंग्स, महँगी पेंटिंग्स, महँगी ड्राइंग, स्कल्पचर्स, ठीक है, archaeological collection, any work of art और सिक्योरिटीज, शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड्स वगैरह के ऊपर भी कैपिटल गेन आता है। तो ऐसे असेट्स ऑल्दो पर्सनल हो सकते हैं, आपके मूवेबल भी हो सकते हैं, तो इनके ऊपर तो कैपिटल गेन आएगा, बट अदर देन दीज जो आपके मूवेबल असेट्स हैं जैसे कि लैपटॉप, कार वगैरह, उसके ऊपर कोई कैपिटल गेन नहीं आएगा। रूरल एग्रीकल्चर लैंड, ठीक है, जनरली हम लोग जानते हैं कि लैंड के ऊपर तो कैपिटल गेन आएगा, और अगर एग्रीकल्चर लैंड भी बेचते हैं तो that is not agriculture income. Agriculture income क्या होती है कि अगर आप उसके ऊपर लैंड के ऊपर कल्टीवेशन करते हैं तब एग्रीकल्चर इनकम होती है, बट यहाँ पर तो आपने लैंड ही बेच दिया, तो agriculture land is a capital asset. But अगर वो रूरल एग्रीकल्चर लैंड है, अब रूरल एग्रीकल्चर लैंड की हम डेफिनेशन देखते हैं कि अगर वो किसी भी म्यूनिसिपल लिमिट से या कंटोनमेंट बोर्ड से दो किलोमीटर दूर हो या फिर छः किलोमीटर दूर हो या फिर आठ किलोमीटर दूर हो और उसकी पॉपुलेशन टेन थाउजेंड, वन लाख, टेन लाख, ये बात याद आ गई आपको, तो याद रखिएगा रूरल एग्रीकल्चर लैंड के ऊपर कैपिटल गेन नहीं आता, but if it is a urban agriculture land उसके ऊपर कैपिटल गेन आएगा। गोल्ड डिपॉजिट बॉन्ड और स्पेशल बियरर बॉन्ड्स, इनको भी ऑल्दो बॉन्ड्स, डिबेंचर्स, सिक्योरिटीज वगैरह पर कैपिटल गेन आता है, but specifically gold deposit bond और स्पेशल बियरर बॉन्ड्स को बोल दिया गया, इनके ऊपर कैपिटल गेन नहीं आएगा, ठीक है। ये तो ये कैपिटल असेट की डेफिनेशन।
फिर बात आती है कि अगर हमारे पास ये पता चल गया कि कैपिटल एसेट है प्लस उसका ट्रांसफर हो रहा है तो कैपिटल गेन आएगा, ठीक है। अब ये लॉन्ग टर्म होगा या शॉर्ट टर्म होगा तो डिपेंड करता है उसके पीरियड ऑफ होल्डिंग पर। पीरियड ऑफ होल्डिंग पर डिपेंड करता है कि हमने वो असेट कितने दिन तक अपने पास रखा और फिर कितने टाइम के बाद हम इसको ट्रांसफर कर रहे हैं। तो अगर ये लॉन्ग टर्म की बात कर रहे हैं तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कम कर रहे हैं, जल्दी ट्रांसफर कर रहे हैं तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। ये, ये जल्दी और देर की क्या डेफिनेशन बोली गई, जनरली तीन साल, ठीक है। अगर आप तीन साल के अंदर अंदर उसको ट्रांसफर करते हैं तो शॉर्ट टर्म आ जाता है, बट अगर तीन साल के बाद करते हैं तो लॉन्ग टर्म आता है, ठीक है। जनरली तो तीन साल लिए जाते हैं, बट कुछ एसेट्स के लिए ये तीन साल के प्लेस पर हम लोग दो साल भी देखते हैं और कुछ चीज़ों के लिए एक साल भी देखते हैं, ठीक है। तो जनरली हम लोग तीन साल देखते हैं, ठीक है, तीन साल तक देखेंगे, तीन साल के बाद बेचा तो long term, otherwise short term आ जाएगा। बट इन सम केसेस, कुछ कुछ केसेस में हम एक साल भी देखते हैं और दो साल भी देखते हैं। एक साल किसके लिए देखते हैं? लिस्टेड सिक्योरिटीज़ के लिए। अगर आपने लिस्टेड सिक्योरिटीज़ बेची है, ठीक है, जो भी किसी भी स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड है, ठीक है, जैसे कि आपने लिस्टेड शेयर्स, लिस्टेड डिबेंचर्स वगैरह बेचे तो उसको एक साल के बाद ही हम लोग बोलेंगे लॉन्ग टर्म, ठीक है। एक साल तक, एग्जैक्ट एक साल तक शॉर्ट टर्म, जैसे ही एक साल क्रॉस होगा तो लॉन्ग टर्म हो जाएगा। Equity oriented units of mutual fund, ठीक है, आपको पता है इक्विटी ओरिएंटेड क्या होते हैं। म्यूचुअल फंड्स कुछ डेट ओरिएंटेड होते हैं, कुछ इक्विटी ओरिएंटेड होते हैं, मेनली जो 65% या उससे ज़्यादा कॉर्पस इक्विटी की तरफ लगाए, अभी समझा नहीं रहा हूँ बट याद कर लीजिएगा। इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड्स को एक साल के बाद ही लॉन्ग टर्म्स बोलेंगे। यूनिट्स ऑफ यूटीआई को एक साल के बाद और जीरो कूपन बॉन्ड्स को। Again I am repeating, listed securities, listed shares, listed debentures एक साल के बाद, ठीक है। Units of equity oriented units, ठीक है, इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड्स की यूनिट्स को एक साल के बाद लॉन्ग टर्म बोलेंगे। यूनिट्स ऑफ यूटीआई और फिर जीरो कूपन बॉन्ड्स को एक साल के बाद ही लॉन्ग टर्म बोल दीजिएगा। एक साल तक या एक साल से कम में बेचा तो शॉर्ट टर्म आएगा। कुछ चीज़ों के लिए दो साल लेने हैं जो अनलिस्टेड शेयर्स होते हैं। देखो लिस्टेड शेयर्स के लिए तो एक साल, अनलिस्टेड शेयर्स के लिए दो साल। अनलिस्टेड शेयर्स अगर दो साल के बाद अगर आप बेचेंगे तो लॉन्ग टर्म आ जाएगा। सर अनलिस्टेड डिबेंचर्स तीन साल, यहाँ पे सिर्फ अनलिस्टेड शेयर्स लिखा है। देखिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर लिखा था लिस्टेड सिक्योरिटीज, सिक्योरिटीज में शेयर्स डिबेंचर्स वगैरह सब कुछ आ गया, बट यहाँ पर लिखा हुआ है अनलिस्टेड शेयर्स, यानी कि शेयर्स अनलिस्टेड हो, यानी कि शेयर्स के लिए तो हमेशा एक साल या दो साल होगा। अगर वो लिस्टेड होंगे तो एक साल, अनलिस्टेड होंगे तो दो साल। डिबेंचर्स वगैरह के लिए अगर वो लिस्टेड है तो एक साल, अगर वो अनलिस्टेड हैं तो तीन साल आएगा उनके लिए, वो दो साल में नहीं आएंगे। तो अनलिस्टेड शेयर्स चाहे वेदर इक्विटी और प्रेफरेंस, लैंड और बिल्डिंग इंपॉर्टेंट है, लैंड बेचें या बिल्डिंग बेचें, ठीक है, कोई घर वगैरह कोई भी बेचे, ठीक है, बिल्डिंग बेच रहा है या लैंड बेच रहा है, दो साल के बाद लॉन्ग टर्म हो जाएगा, ठीक है, एग्जैक्ट दो साल तक शॉर्ट टर्म रहेगा, ठीक है। ये काउंट कैसे करते हैं, जिस दिन हमने एक्वायर किया उस दिन को इंक्लूड करते हैं, और जिस दिन वो असेट ट्रांसफर हो गया, ट्रांसफर हो गया तो मतलब सामने वाले को का हो गया वो असेट, उससे ठीक एक दिन पहले तक हम लोग देखते हैं कि हमारा पीरियड ऑफ होल्डिंग कितना है, ठीक है। ऑल्दो कुछ इस पर, अ, जुडिशियल केसेस भी हैं, वो कहते हैं कि जिस दिन ट्रांसफ़र हुआ उस दिन को भी इंक्लूड करना चाहिए, बट वो जुडिशियल केसेस हैं, लॉ भी यही कहता है कि एक दिन पहले तक हम लोग पीरियड ऑफ होल्डिंग मानेंगे। आप भी एग्जाम के लिए एक दिन पहले तक, ठीक है, जिस दिन ट्रांसफ़र किया उस दिन काउंट मत कीजिए, उससे ठीक एक दिन पहले तक पीरियड ऑफ होल्डिंग हमारा माना जाता है।
Section 48 computation of capital gain. देखो 45 वन में करा रहा था, 45 के से, अ, वाले, अ, पॉइंट में हम लोग कुछ 45 वाले सेक्शन में हम कुछ और भी चीज़ें डिस्कस करते हैं। देखिए जैसे 45 1 है, 45 2, 45 3, 45 4 वगैरह अभी डिस्कस करेंगे। फिर 46 भी आएगा, फिर 47 भी आएगा, but right now I am jumping on 48। ठीक है, 48 होता है कंप्यूटेशन ऑफ कैपिटल गेन का, कि हम अपनी कंप्यूटेशन कैसे करते हैं कैपिटल गेन की। तो बहुत ईजी है, मैं सिंपल कहता हूँ जैसे अपनी क्लासेस में selling price minus cost price, simple definition है, selling price minus cost price, ये हमारा कैपिटल गेन आ जाता है। ठीक है, प्रॉफिट यही तो था, सीखा था हमने क्लास 6 से, selling price minus cost price, यही करना है। सेलिंग प्राइस को बस क्या बोल देंगे हम, full value of consideration. Selling price को फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बोलेंगे, कॉस्ट प्राइस को कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बोल देंगे। ठीक है, और कॉस्ट में और क्या इंक्लूड हो सकता है, कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट भी हो सकता है और एक्सपेंसेस ऑन ट्रांसफर भी हो सकता है, मतलब टोटल जो आपकी कॉस्ट आई है उस असेट के ऊपर। तो सिंपल है, full value of consideration minus cost of acquisition, cost of improvement और एक्सपेंसेस ऑन ट्रांसफर। कुछ स्टूडेंट्स पहले एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर माइनस कर देते हैं, फिर नेट कंसिडरेशन बोलते हैं, फिर ये दोनों चीज़ें माइनस करते हैं, बात एक ही है। ठीक है, कुल मिला के तीनों चीज़ें माइनस ही होनी है। ठीक है, तो this is how you calculate your capital gain. But अगर ये लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है तो हम कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट का, इन दोनों का इंडेक्सेशन करते हैं। ठीक है, समझ में आ गया ना, इंडेक्सेशन याद आ गया? ठीक है, अब मैं सिखा नहीं रहा हूँ कि इंडेक्सेशन कैसे करते हैं, you know understand. ठीक है, तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन इतनी होती है, लॉन्ग टर्म में ये कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट का इंडेक्सेशन करेंगे। एक्सपेंसेस ऑन ट्रांसफर तो अभी आपने किए होंगे तो उसका वो इंडेक्सेशन नहीं होता है। ठीक है, इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का फॉर्मूला क्या होता है, C I I of the year of transfer, जिस साल भी आपने ट्रांसफर करा उस साल का सी आई आई। देखिए जैसे कि जनरली हमारे पास प्रीवियस ईयर 2021 आएगा जनरली, तो इस साल का सी आई आई जैसे 301 है, divided by C I I of the year of acquisition, जब ये आपने एक्वायर किया था उसका सी आई आई डिनोमिनेटर में लेना है। ठीक है, जब असेसी ने इसको एक्वायर करा था तब उसका सी आई आई, जब असेसी के पास पहली बार कब आया उसका सी आई आई लेना है। But you understand there is also a famous landmark case of Manjula J Shah. अगर हमारे प्रीवियस ओनर से हमें आया है, फॉर एग्जांपल असेसी के फादर ने दिया है या ग्रैंडफादर ने दिया है, तो उनकी डेट भी एक्विजिशन की वाला सी आई आई ले सकते हैं। ठीक है, तो जनरली क्या होता है, C I of the year of transfer divide by C I of the year in which it is first held by assessee. Assessee के पास ये पहली बार कब आया, ठीक है, but there is a landmark judgment Manjula J Shah, जो जनरली हम लोग यूज़ करते हैं। अगर आपका डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आए तो प्लीज़ मंजुला जे शाह को ही यूज़ कीजिएगा। इनकेस अगर एमसीक्यू आए तो फिर आप एग्जैक्ट फॉर्मूला ही यूज़ कीजिएगा। दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, अगर डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन में अगर आपको इंडेक्सेशन लगाना हो तो जनरली मंजुला जे शाह को ही प्रेफरेंस आप लोग देंगे, मंजुला जे शाह को प्रेफरेंस देंगे, यानी कि प्रीवियस ओनर का सी आई आई ले लेंगे। ठीक है, जैसे फादर से मिला असेसी को या ग्रैंडफादर से मिला तो आप उन्होंने जब एक्वायर करा वो सी आई आई लेंगे। बट अगर ये एमसीक्यू में आ जाता है, कभी-कभी आपको इंडेक्सेशन निकालना पड़ जाए, तो फिर आप यही फॉर्मूला पर जो आज पर लॉ है फॉर्मूला उसी पर स्टिक रहिएगा कि असेसी के पास पहली बार कब आया। ठीक है, असेसी के पास पहली बार कब आया वहाँ का सी आई ले लीजिएगा into cost of acquisition. Index cost of improvement का फॉर्मूला क्या था, वो तो सिंपल फॉर्मूला होता है, C I of the year of transfer divide by C I of the year of improvement into cost of improvement.
बट इंप्रूवमेंट में याद रखिए one four two thousand one से पुरानी इंप्रूवमेंट को नहीं लेना होता, याद आ गया? One four two thousand one से अगर पुरानी इंप्रूवमेंट है वो नहीं लेना होता। और अगर one four two thousand one, two thousand one से पहले का अगर एक्विजिशन है तो उसका सी आई हंड्रेड आता है, ये भी याद आ गया। और दूसरी बात, हम उसकी फेयर मार्केट वैल्यू लेते हैं जो उसकी एक्चुअल कॉस्ट होती है, एक्चुअल कॉस्ट और fair market value as on one four two thousand one, ठीक है, which ever is obviously higher ही लेंगे ना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉस्ट लेना चाहेगा असेसी यहाँ पर। तो अगर कोई भी asset one four two thousand one से पहले का एक्वायर होता है तो उसकी एक्चुअल कॉस्ट देखते हैं और उसको कंपेयर करते हैं उसकी फेयर मार्केट वैल्यू से as on one four two thousand one, which ever is higher वो आप ले लेते हैं, ठीक है। बट एक यहाँ पर एक छोटी सी अमेंडमेंट आई है लैंड और बिल्डिंग के केस में। अगर लैंड और बिल्डिंग one four two thousand one से पुराना है और मान लेते हैं आप इसकी फेयर मार्केट वैल्यू ले रहे हैं one four two thousand one की, तो आप इसको, इसकी अगर स्टैम्प वैल्यू अवेलेबल है इस दिन की one four two thousand one की, तो प्लीज़ स्टैम्प वैल्यू भी चेक कर लीजिएगा, क्योंकि ये fair market value should not exceed stamp value. मतलब मैं ऐसा कह सकता हूँ कि अगर आपको फेयर मार्केट वैल्यू और स्टैम्प वैल्यू दोनों गिवन हो ना, तो please which ever is lower ही लीजिएगा, which ever is lower ही लीजिएगा, ठीक है। तो फिर सबसे पहले पूरा लिखवा दूं, अगर मान लेते हैं ये लैंड एंड बिल्डिंग है, let's say land and building है one four two thousand one से, one four two thousand one से पुरानी, तो इसकी जो एक्चुअल कॉस्ट होगी, एक्चुअल कॉस्ट को तो जनरली आप कंपेयर करते हैं कि फेयर मार्केट वैल्यू से as on one four two thousand one, ठीक है, इस विच एवर इज हायर लेते हैं ना, लेना यही है, विच एवर इज हायर ही लेना है। बट अब इसकी फेयर मार्केट वैल्यू के साथ साथ एक काम कीजिएगा, इसकी स्टैम्प वैल्यू और देख लीजिएगा। अगर आपको स्टैम्प वैल्यू गिवन नहीं है, से ये सिर्फ लैंड एंड बिल्डिंग के केस में होगा, और वैसे भी लैंड एंड बिल्डिंग की स्टैम्प वैल्यू होती है, बाकी चीज़ों की तो नहीं होती। तो अगर स्टैम्प वैल्यू भी इसकी one four two thousand one की अगर गिवन है, तो पहले फेयर मार्केट वैल्यू और स्टैम्प वैल्यू में से विच एवर इज लोअर लेना, ठीक है, इन दोनों में से जो भी लोअर आएगा उसको फिर कंपेयर करना एक्चुअल कॉस्ट से विच एवर इज हायर, ठीक है। तो सिंपल, अ, टर्म्स में ये बोला गया, अमेंडमेंट ने के बोला गया कि अगर आप land building one four two thousand one से पुरा-, पुरानी है और आप फेयर मार्केट वैल्यू ले रहे हैं, but that fair market value should not exceed stamp value, stamp value से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये मैंने डिस्कस कर लिया। सी आई इस साल का है 301, अगर 2001 से पुराना असेट एक्वायर करा हुआ है तो सी आई आप 100 लेते हैं। लैंड बिल्डिंग के लिए आप फेयर मार्केट वैल्यू लेंगे, but it should not exceed stamp value, अगर स्टैम्प वैल्यू अवेलेबल है तो। 2001 से पुराने इंप्रूवमेंट कॉस्ट हम लोग नहीं लेते। और डिबेंचर्स के केस में या बॉन्ड्स के केस में हम इंडेक्सेशन भी नहीं करते, ठीक है, याद आ गया। डिबेंचर्स और बॉन्ड्स के केस में सर क्यों नहीं, क्यों नहीं करते, अब मैं नहीं बता रहा हूँ, डिटेल क्लास में हम लोग डिस्कस करते हैं, अभी नहीं, बट अभी सिर्फ याद कर लीजिएगा, बॉन्ड्स और डिबेंचर्स में नहीं करते। सिर्फ एक तरह के बॉन्ड्स होते हैं, कैपिटल इंडेक्स बॉन्ड्स, ठीक है, सी आई बीज के लिए इंडेक्सेशन हो जाती है।
नेक्स्ट है 45 वन है इंश्योरेंस क्लेम का, ठीक है। इंश्योरेंस क्लेम का ये कहते हैं कि अगर फॉर एग्जांपल हमारा असेट डिस्ट्रॉय हो गया, अगर हमारा असेट डिस्ट्रॉय हो गया और हमें इंश्योरेंस कंपनी से क्लेम मिलता है, तो इसको भी हम कैपिटल एसेट की डेफिनेशन में ही मानते हैं कि कैपिटल एसेट था और वो डिस्ट्रॉय हो गया। डिस्ट्रॉय होना कभी डिस्ट्रक्शन होना भी ट्रांसफर की डेफिनेशन में माना जाता है। तो अगर इंश्योरेंस कंपनी ने क्लेम फॉर एग्जांपल अगर वो डिस्ट्रॉय हुआ है लेट्स से प्रीवियस ईयर 1920 में, तो यहाँ पर ट्रांसफर हो गया, बट उसका कंपनसेशन यहाँ पर नहीं मिला है। फॉर एग्जाम्पल 1920 में उसका अभी तक क्लेम नहीं मिला है, सॉरी, ठीक है, इंश्योरेंस क्लेम अभी तक नहीं मिला है, क्लेम मिला है हमें प्रीवियस ईयर 2021 में जाकर। तो ये एक्सेप्शन है, मैं बोल रहा था ना कि कुछ एक्सेप्शंस हैं उस पर्टिकुलर रूल की कि जनरली कैपिटल गेन आता है in the previous year when it is transferred, but इसकी कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, क्योंकि यहाँ पर हम लोग सहमत हैं असेसी से कि सर एक तो आपका असेट डिस्ट्रॉय हो गया, ऊपर से इंश्योरेंस कंपनी ने अभी तक आपको पैसे नहीं दिए हैं, तो अभी हम आपका कैपिटल गेन डिफर कर रहे हैं। तो इस केस में कैपिटल गेन की लायबिलिटी डिफर हो जाती है जब एक्चुअली हमें इंश्योरेंस क्लेम मिलता है। तो अगर इंश्योरेंस क्लेम यहाँ पर मिला है तो आप इस ईयर इसको टैक्सेबल करते हो। हाँ, बट इंडेक्सेशन जो जब आप करोगे, जब आप देखोगे ना कि मेरे पास कब तक था, जब इंडेक्सेशन करते हैं तो इंडेक्सेशन तो 1920 तक ही होगी, बट कैपिटल गेन की जो टैक्सेबिलिटी होगी वो जब आप कैलकुलेशन करोगे तो प्रीवियस ईयर 2021 में, कुल मिला के मैं ऐसे बोल सकता हूँ in the year when such compensation is received, ठीक है। ये 45 वन ए बोलता है। 45 टू ये बोलता है कि अगर आपके पास एक कैपिटल एसेट था, अगर आपके पास एक कैपिटल एसेट था और आपने उसको स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है, तो इसको भी हम ट्रांसफर माना जाता है, ठीक है। If you have a capital asset you are converting it into stock. देखो स्टॉक को कैपिटल एसेट में कन्वर्ट करना PGBP में बोला था, ठीक है। अगर आपके पास स्टॉक था और आपने उसको कैपिटल एसेट में कन्वर्ट कर लिया, जिस समय इसकी फेयर मार्केट वैल्यू थी वो उसका सेलिंग प्राइस माना जाता है और इसको PGBP में मानेंगे हम लोग। बट नाउ मैं उसका रिवर्स डिस्कस कर रहा हूँ। अगर आपके पास एक कैपिटल एसेट था and you are transferring it, you are converting it into stock in trade, अगर आप स्टॉक इन ट्रेड में इसको कन्वर्ट कर रहे हो तो उसको हम कैपिटल गेन मानेंगे। बट हम जिस साल आप कैपिटल गेन में 45(2 में क्या लिखा हुआ है, बताया हुआ है कि किस तरीके से आपको प्रोसीजर फॉलो करना है। जिस साल कन्वर्ट हुआ उस साल कैपिटल ट्रांसफर तो मान लेंगे, बट इस साल अभी हम कैपिटल गेन की लाइबिलिटी आपकी नहीं बनाएंगे, इस साल आपकी नहीं बनाएंगे। बट जब ये एक्चुअली स्टॉक बेचा जाएगा, जब ये एक्चुअली स्टॉक बेचा जाएगा उस साल हम आपकी टैक्सेबिलिटी बनाएंगे और उस समय दो इनकम आएगी, एक तो PGBP और दूसरी कैपिटल गेन। तो याद कर लीजिए मैंने कुछ ऐसा समझाया था। फॉर एग्जाम्पल इस डेट को आपने कैपिटल एसेट परचेज किया, ठीक है, इस डेट को आपने कैपिटल एसेट परचेज किया और यहाँ पर इस डेट पर आपने स्टॉक इन ट्रेड में इसको कन्वर्ट कर दिया, तो इस डेट पर हम कैपिटल गेन की टैक्सेबिलिटी नहीं बनाते हैं, इसको डेफर कर देते हैं। जब आपने एक्चुअली बेचा, जब आपने इसको एक्चुअली बेचा, यहाँ पर बेचा मान लेते हैं, तो यहाँ पर आपकी PGBP की इनकम भी आएगी, ठीक है, ऑफकोर्स क्योंकि आप स्टॉक बिक रहा है, और यहाँ पर कैपिटल गेन भी जो हमने इस पॉइंट पर डेफर किया था आपका कैपिटल गेन भी आएगा। तो कैपिटल गेन कंप्यूट कैसे करते हैं इस समय, ठीक है, जितनी भी इसकी कॉस्ट थी वो तो कॉस्ट ले लेंगे, और जिस समय आपने कन्वर्ट किया था उसकी फेयर मार्केट वैल्यू क्या थी, तो फेयर मार्केट वैल्यू लेनी होती है at the time of conversion. Fair market value लीजिए माइनस ये कॉस्ट, इतना तो पोर्शन कैपिटल गेन का आता है, और इससे आगे वाला पोर्शन आपकी PGBP आती है। यानी कि PGBP क्या होगी, जब आपने बेचा कितने का था वो आपकी सेलिंग प्राइस, कॉस्ट क्या मानेंगे, फेयर मार्केट वैल्यू, क्योंकि इस पॉइंट तक तो ऑलरेडी आपका कैपिटल गेन आ चुका है ना, तो इसकी कॉस्ट फेयर मार्केट वैल्यू हो जाती है। तो ये P, अ, सेक्शन 45(2 कहता है conversion of capital asset into stock in trade. 45(2A, ठीक है, इंडेक्सेशन कब तक का करेंगे, जितना टाइम वो कैपिटल एसेट रहा था, ठीक है, वहाँ तक ही इंडेक्सेशन करेंगे। एक बार वो पी, अ, स्टॉक बन गया उसके बाद तो इंडेक्सेशन होगा नहीं। 45(2A सिंपल है, जो भी, अ, सिक्योरिटीज़ आपकी डीमैट फॉर्म में होती हैं, जो जनरली आजकल होती हैं हमारे शेयर्स वगैरह डीमैट फॉर्म में, तो अगर ये बेचे जाएँगे तो हमेशा फर्स्ट इन फर्स्ट आउट को ही फॉलो किया जाएगा। 45(3 ये कहता है कि अगर आपके पास कोई कैपिटल एसेट है, किसी व्यक्ति के पास कैपिटल एसेट है और अगर वो अपना कैपिटल एसेट अपनी पार्टनरशिप फर्म को as, as his capital contribution दे दे, तो यहाँ पर भी ट्रांसफर माना जाएगा, बिकॉज अगर किसी पार्टनर, किसी इंडिविजुअल के पास एक अपना एसेट था, वो अपनी पार्टनरशिप फर्म को दे रहा है, तो यहाँ पर भी कैपिटल गेन आएगा ट्रांसफर के हाथों में। ट्रांसफर कौन है यहाँ पर, वो इंडिविजुअल जो अपना एज अ पार्टनर अपनी कैपिटल एसेट को ट्रांसफर कर रहा है फर्म के हाथों में। तो उस समय वैल्यू क्या ली जाएगी, किस वैल्यू पर फेयर मा-, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन माना जाएगा, बुक वैल्यू, जिस, जिस वैल्यू पर वो रिकॉर्ड किया जाता है फर्म्स की बुक्स में, तो बुक वैल्यू यहाँ पर फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बनती है। 45(4 ट्रांसफर ऑफ, बिल्कुल रिवर्स बातें कर रहा हूँ। अगर फॉर एग्जाम्पल एक, अ, पार्टनरशिप फर्म डिसॉल्व हो जाती है, पार्टनरशिप फर्म डिसॉल्व हो जाती है और वो अपने डिसोल्यूशन पर अपने असेट्स को ट्रांसफर करती है पार्टनर्स को, तो फर्म के हाथों में कैपिटल गेन आने वाला है और फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या ली जाएगी, मार्केट वैल्यू। जिस समय वो डिस्ट्रीब्यूट कर रही है उस समय मार्केट वैल्यू क्या थी, ये कहता है 45(4। 45(5 काफ़ी इंपॉर्टेंट है, exams में अक्सर आता रहता है 45(5 के बारे में, कंपल्सरी एक्विजिशन। अगर फॉर एग्जांपल एसएससी के पास एक कैपिटल एसेट था और उसका कैपिटल एसेट कंपल्सरी एक्विजिशन हो जाता है, उसका गवर्नमेंट को वहाँ पर रोड, ठीक है, फ्लाईओवर, ट्रेन वगैरह कुछ भी बनाना था और वहाँ पर गवर्नमेंट, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी वगैरह, अगर वहाँ पर कंपल्सरी एक्विजिशन करते हैं तो भी अगर फॉर एग्जांपल किसी का घर था कंपल्सरी एक्वायर हुआ तो उसको कंपनसेशन दिया जाता है, ठीक है, उसका कंपनसेशन दिया जाता है। तो यहाँ पर भी उस व्यक्ति का जिसका घर एक्वायर किया गया है वो ट्रांसफर कर रहा है अपना घर, तो उसके हाथों में भी कैपिटल गेन आएगा। बट यहाँ पर स्पेशल बात सिंपल सी इतनी है कि हम कैपिटल एसेट की टैक्स, टैक्सेबिलिटी को डिफर कर देते हैं। जब आपको फर्स्ट टाइम कंपनसेशन मिला, जब आपको कंपनसेशन मिलता है हम उस साल उसको टैक्सेबल करेंगे, बट इंडेक्सेशन कब तक का करेंगे, कंपल्सरी एक्विजिशन तक का, ठीक है, याद, याद आता है। तो कैपिटल गेन हम टैक्सेबल करते हैं when the compensation is first received, ठीक है, जब भी पहली बार कंपनसेशन मिलती है, चाहे वो फुल कंपनसेशन मिले या फिर पार्शियल कंपनसेशन मिले, हम पूरे अमाउंट से जितना भी आपकी कंपनसेशन फिक्स्ड हुई है, चाहे वो भले ही पार्शियल मिल रही है अभी, बट इस समय हम टैक्सेबल कर देते हैं। और टैक्सेबिलिटी जनरली तो एक साथ ही मिल जाती है कंपनसेशन, बट अगर वो पार्ट्स में भी मिल, में मिले ना, अगर वो इंस्टॉलमेंट्स में भी मिले तो आप पूरे अमाउंट को कंसिडर करिएगा और जिस साल वो फर्स्ट टाइम मिलती है उस साल टैक्सेबिलिटी आपकी आएगी।
ठीक है, तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या आ जाएगा, जितना आपका कंपनसेशन का अमाउंट फिक्स हुआ था, चाहे वो पार्शियल मिल रहा है या कंप्लीट मिल रहा है, जितना भी आपका फिक्स हुआ है वो आपकी फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बन जाती है। इंडेक्सेशन कब तक का करेंगे, जब तक वो कंपल्सरी एक्वायर हुआ था। अगर बाद में हमें इन्हेंस कंपनसेशन भी मिल जाता है, इन्हांस अगर कंपनसेशन मिलता है, यानी कि पहले हम लोग कह, हम लोग को कम कंपनसेशन मिला, हमने इसके कोर्ट में केस कर दिया, नहीं मुझे कम, कम कंपनसेशन मिला है, बाद में हमें कुछ एक्स्ट्रा कंपनसेशन मिल जाता है, तो उस साल दोबारा से कैपिटल गेन आएगा। ठीक है, लॉन्ग टर्म होगा शॉर्ट टर्म होगा, ठीक है, डिपेंड करता है ओरिजिनल कैपिटल गेन कितना था। जितना भी इन्हांस कंपनसेशन था वो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मानिए, कॉस्ट आपकी जीरो होगी क्योंकि ऑलरेडी आप पहले से कैपिटल गेन निकाल चुके थे, तो इस केस में कॉस्ट जीरो होती है। इनहेंस, अ, कंपनसेशन के केस में cost of acquisition, cost of improvement zero. Expenses on transfer ले सकते हैं, अगर कोई आपके लीगल एक्सपेंसेस हुए हैं वो एक्सपेंसेस ऑन ट्रांसफर मान लिया जाता है। अगर कंपनसेशन रिड्यूस हो जाती है, अगर कंपनसेशन रिड्यूस हो गई तो फिर दोबारा से बैक कैलकुलेशन की जाती है वापस। बैक कैलकुलेशन मतलब जब हमारा ओरिजिनल कैपिटल गेन आया था वहाँ पर अब रिकैलकुलेट किया जाता है अगर कंपनसेशन रिड्यूस हो जाती है तो। दूसरी बात, अगर कंपनसेशन लेट मिली और उसके चलते एक्स्ट्रा इंटरेस्ट भी मिला, तो जो इंटरेस्ट मिला है that is IFOS, वो इन, वो इंटरेस्ट की इनकम IFOS की होती है, बट उसमें से फ्लैट 50% की डिडक्शन मिल जाती है। ठीक है, फॉर एग्जांपल कंपनसेशन 10 लाख था, वो लेट मिला, उसके चलते 1 लाख एक्स्ट्रा मिले एज इंटरेस्ट, तो जो 1 लाख मिले, ठीक है, that is IFOS की इनकम, बट उसमें से 50% की फ्लैट डिडक्शन दे देते हैं, वो IFOS में हम लोग पढ़ते हैं, तो बाकी का सिर्फ 50,000 ही आपके हाथों में टैक्सेबल होता है। ठीक है, बट अगर कंपलसरी एक्विजिशन हो जाए अर्बन एग्रीकल्चर लैंड का, अर्बन एग्रीकल्चर लैंड का कंपलसरी एक्विजिशन हो जाए तो उसको एग्जेम्प्ट करते हैं, ठीक है, उसको टैक्सेबल नहीं करते। 45(5 है जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट, ठीक है, जहाँ पर असेसी के पास एक, अ, फॉर एग्जांपल लैंड था या कोई पुराना घर था जिसको तोड़कर बिल्डर यहाँ पर फ्लैट्स वगैरह बनाता है और उसमें से कुछ फ्लैट्स और कुछ पैसे असेसी को दे देता है, तो यहाँ पर भी कैपिटल गेन आएगा। ठीक है, यहाँ पर भी कैपिटल गेन आएगा। फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन कितनी होगी, जितना भी आपको असेसी को फ्लैट्स वगैरह जो भी चीज़ें मिल रही हैं इन काइंड में, उसकी स्टैम्प वैल्यू प्लस कैश, अगर वो बिल्डर उसको कैश दे रहा है तो full value of consideration total होती है। लिखा हुआ है full value of consideration will be the stamp duty value as on the date of completion certificate plus जो भी उसको चीज़ें मिल रही हैं बदले में, तो उसकी स्टैम्प वैल्यू क्या है, and any monetary consideration received, अगर कुछ एक्स्ट्रा पैसे भी मिल रहे हैं जो कि जनरली मिलते हैं उसको भी ऐड कर, कर दीजिएगा। यहाँ पर कैपिटल गेन इंडिविजुअल और एचयूएफ के लिए कब निकालिएगा, जिस साल उसका कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिलता है, ठीक है, उस साल कैपिटल गेन आ जाएगा। सेक्शन 46 ए बायबैक ऑफ शेयर्स और सिक्योरिटीज, ठीक है, अगर हमारे, हम अपने शेयर्स डायरेक्टली उसी कंपनी को बेच देते हैं जिससे, जिन्होंने इशू किए थे, जिसको हम बायबैक भी बोलते हैं, तो यहाँ पर भी कैपिटल गेन आता है। ठीक है, buyback of specified securities and shares के बारे में, तो बायबैक ऑफ स्पेसिफाइड सिक्योरिटीज होता है तो सिंपल है, मान लेते हैं मिस्टर ए के पास कोई सिक्योरिटीज थी, मिस्टर ए के पास सिक्योरिटीज थी, ये अगर बेचते हैं तो मिस्टर ए के ऊपर तो ही तो कैपिटल गेन आएगा, बट अगर ये डायरेक्टली उसी कंपनी को बेचते हैं जिसने ये इशू करा था तो इसको हम बायबैक बोलते हैं कि कंपनी ने खुद ही खरीद लिया, तो भी मिस्टर ए के हाथों में ही कैपिटल गेन आता है। बट इन केस ऑफ शेयर्स, ठीक है, इन केस ऑफ शेयर्स चाहे वो लिस्टेड हो या अनलिस्टेड हो, उस केस में कैपिटल गेन शेयर होल्डर के हाथों में नहीं आता। उस केस में यहाँ पर स्पेशल प्रोविजन है, यहाँ पर कंपनी के हाथों में कैपिटल गेन लगाते हैं at a special rate twenty percent plus surcharge twelve percent plus four percent cess, ठीक है। It is only in case of shares, listed और अनलिस्टेड शेयर्स। बट अगर वो शेयर्स नहीं है, नॉर्मल सिक्योरिटीज हैं, तो उसके लिए तो शेयर होल्डर के हाथों में कैपिटल गेन आता है। शेयर होल्डर नहीं कहना चाहिए, सिक्योरिटी होल्डर बोलना चाहिए मुझे। Section 46, distribution of assets by company on liquidation. For example, एक एबीसी लिमिटेड एक कंपनी थी, ठीक है, एबीसी लिमिटेड एक कंपनी थी और इसके कुछ शेयर होल्डर्स थे। मान लेते हैं इसमें से एक कोई शेयर होल्डर था मिस्टर एक्स। मिस्टर एक्स के पास दस हज़ार शेयर्स हैं, ठीक है, मिस्टर एक्स के पास दस हज़ार शेयर्स हैं। ABC limited for example liquidate हो जाती है, वाइंड अप हो रही है, ठीक है, लिक्विडेट हो रही है, और मिस्टर एक्स को ये बोलती है कि मिस्टर एक्स आप अपने दस हज़ार शेयर्स हमारे पास वापस ले आइए और हम आपको पैसे दे देते हैं, या जो भी हमारे पास असेट्स हैं वो दे देते हैं। क्योंकि आपको पता है लिक्विडेशन क्या होता है, वो कंपनी लॉ में आप लोग पढ़ते हैं कि लिक्विडेशन वाइंडिंग अप का क्या प्रोसेस होता है। तो पहले कंपनी अपने आउटसाइडर्स वगैरह को सबको पैसे देती है, बाद में अल्टीमेटली शेयर्स, शेयर होल्डर्स का नंबर आता है। तो फॉर एग्जाम्पल एबीसी लिमिटेड अपने शेयर होल्डर से बोलेगी, जिसमें से फॉर एग्जाम्पल एक शेयर है मिस्टर एक्स, मिस्टर एक्स के पास टेन थाउजेंड शेयर्स थे जो इन्होंने आज से दो साल पहले, तीन साल पहले जब कभी भी खरीदे थे, जितने के भी खरीदे थे वो तो मिस्टर एक्स की कॉस्ट है, ठीक है। मिस्टर एक्स ये शेयर्स वापस अब एबीसी लिमिटेड को दे रहे हैं और एबीसी लिमिटेड इसके कुछ पैसे दे रही है, हो सकता है कुछ पैसे दे रही हो या फिर कुछ एसेट्स भी दे रही हो साथ में। तो यहाँ पर भी मिस्टर एक्स के हाथों में कैपिटल गेन आता है, मिस्टर एक्स के हाथों में कैपिटल गेन आता है बिकॉज इनके शेयर्स ट्रांसफर हो रहे हैं, ठीक है। एक तरीके से ये अपने शेयर्स डायरेक्टली उसी कंपनी को बेच रहे हैं, ठीक है, इन द, बट ये बायबैक नहीं है, but in the course of liquidation है एक्चुअली। तो यहाँ पर जितना भी इनको यहाँ से चीज़ें मिलती है, कंसिडरेशन मिलती है, ठीक है। कंसिडरेशन क्या मिलती है, यहाँ से अगर कैश मिलता है तो कैश पहली कंसिडरेशन हो जाएगी, बट यहाँ से अगर अदर असेट्स मिलते हैं तो उसकी मार्केट वैल्यू, ठीक है। टोटल ले लीजिएगा कि इस टेन थाउजेंड के बदले हमें क्या क्या मिल रहा है, तो वो हमारी फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन हो जाती है, माइनस कॉस्ट कितनी, जितना मिस्टर एक्स ने ये शेयर्स खरीदे थे, लॉन्ग टर्म थे तो इंडेक्सेशन भी करिएगा, ठीक है। बट इसमें एक बात ध्यान रखिएगा, अगर एबीसी लिमिटेड, एबीसी लिमिटेड के पास उस समय कुछ एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स भी पड़े हुए हैं, ठीक है, इफ उस समय जिस समय लिक्विडेशन हुआ अगर एबीसी लिमिटेड के पास कुछ रिजर्व्स या एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स पड़े हुए हैं, और क्योंकि वो भी उसका भी तो पोर्शन जब वो अपने शेयर होल्डर को डिस्ट्रीब्यूट कर रही है तो एक तरीके से प्रॉफिट्स भी तो डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं ना, तो जब ये प्रॉफिट्स डिस्ट्रीब्यूट होते हैं तो we understand this is dividend, और इसको नाम दिया गया deemed dividend under section two twenty two C. तो जब ये एबीसी लिमिटेड फॉर एग्जांपल अपने मिस्टर ए शेयर होल्डर है जिसके पास टेन थाउजेंड शेयर्स थे, जब इनको पैसे दे रही है या दूसरे एसेट्स दे रही है तो देखना पड़ेगा कि मिस्टर ए का इसमें कितना शेयर है, ठीक है, इस एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में उसका कितना हिस्सा है। फॉर एग्जांपल इस कंपनी के पास टोटल वन लाख शेयर्स इसने इशू किए हुए थे और मिस्टर ए के पास दस हज़ार शेयर्स हैं, इसका मतलब टेन परसेंट वाला शेयर मिस्टर ए के पास है। तो जितने भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट होंगे उसका टेन परसेंट तो एक तरीके से मिस्टर ए का डिविडेंड हो गया, तो मिस्टर ए का डिविडेंड हो गया। तो जितने भी जब आपको पैसे मिले, अगर आप देखें क्या वहाँ पर कुछ एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स थे, रिजर्व्स वगैरह थे, तो अगर उसका रिजर्व्स का पोर्शन मिल रहा है हमें या फिर एक्यूमुलेटेड रिजर्व्स या का पोर्शन मिल रहा है हमें तो इसको डिविडेंड माना जाएगा। वो तो डिविडेंड माना जाएगा, शेयर होल्डर इसके ऊपर टैक्स देगा एज डिविडेंड IFOS की इनकम। बट उसके अलावा जो पैसे मिल रहे हैं, ठीक है, उसके अलावा जो पैसे मिल रहे हैं वो आपके शेयर्स की कंसिडरेशन मिल रही है। तो इसको सिंपल शब्दों में एक बार पढ़ लेता हूँ मैं। Capital gain will arise in the hands of share holder because उसके शेयर्स ट्रांसफर हो रहे हैं। फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या लेंगे, जितनी भी हमारे पास जो असेट्स मिल रहे हैं या तो उसकी market value plus any money received, ठीक है, जो भी मिल रहा है हमें पैसा एज रिड्यूस, उसको रिड्यूस कर लीजिएगा, क्योंकि अगर उसमें कुछ डिविडेंड का पोर्शन है उसके ऊपर तो आप IFOS के अंदर टैक्स देंगे, ठीक है, शेयर होल्डर ही टैक्स देगा डिविडेंड के ऊपर, ठीक है, बट उसको कैपिटल गेन मत मानिएगा, ठीक है। जितना भी चीज़ें मिली हैं आपको market value of those assets plus cash जितना भी मिला है उसका टोटल करिए, उसमें से जितना भी आपका डिविडेंड का पोर्शन है उसको हटा दीजिए, जितना बचेगा that is your full value of consideration. और कॉस्ट कितनी आएगी, जितने के आपने शेयर्स खरीदे थे, ठीक है। और जो डीम्ड डिविडेंड है वो 222 सी में आता है, वो भी शेयर होल्डर के हाथों में ही टैक्सेबल होगा। क्लियर है। Section 47 again important section, transactions not regarded as transfer. ठीक, कुछ ऐसी ट्रांजेक्शन्स होती हैं जिसको हम ट्रांसफर नहीं मानते। अगर हम ट्रांसफर नहीं मानेंगे तो there would be no capital gain, उसके ऊपर कोई कैपिटल गेन भी नहीं आएगा। जैसे कि distribution of capital assets on the total और पार्टीशन और partial partition of H U F. For example अगर कोई एक एच यू एफ, ठीक है, फुल उसका कंप्लीट पार्टीशन हो रहा है या पार्शियल पार्टीशन हो रहा है, तो हम एच यू एफ के हाथों में कोई कैपिटल गेन नहीं मानते। इवन रिसीवर के हाथों में भी कोई IFOS की इनकम नहीं होती उस समय, क्योंकि एक फैमिली थी वही अपना बस अपने असेट्स को डिस्ट्रीब्यूट कर रही है इस समय, तो उसके हाथों में कोई कैपिटल गेन नहीं माना जाएगा। अगर कोई भी व्यक्ति अगर किसी को कैपिटल एसेट अपना एज गिफ्ट दे देता है विल में या इरिवोकेबल ट्रस्ट के थ्रू, ठीक है, वो वापस नहीं लेगा, परमानेंटली आपको दे दिया गया वो असेट गिफ्ट में, विल में या इरिवोकेबल ट्रस्ट के थ्रू, तो उसके ऊपर कोई कैपिटल गेन नहीं आता ऑब्वियसली, मतलब बहुत लॉजिकल है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास कोई कैपिटल एसेट है, ठीक है, लेट्स से मेरे पास कोई गोल्ड, मेरे पास कोई गोल्ड या डायमंड वगैरह की चीज़ें और मैं आपको एज अ गिफ्ट दे दूँ, तो अगर मैं आपको एज अ गिफ्ट दे दूँ तो मैं ट्रांसफ़र हूँ, मेरे पास कैपिटल एसेट था, मैंने ट्रांसफ़र भी करा, बट मैंने आपको एज अ गिफ्ट दिया, तो मेरे लिए तो कोई इनकम नहीं हुई ना। हाँ, आपके लिए इनकम होती है, ठीक है, वो आपके लिए इनकम होती है, आपकी इनकम IFOS में जाती है, वो हम लोग जानते हैं, गिफ्ट्स वगैरह IFOS की इनकम होगी। हाँ, बट अगर आप मेरे रिलेटिव्स हैं तो फिर वो फिर भी IFOS में एग्जेम्प्ट हो जाता है, बट अगर रिलेटिव नहीं है तो फिर आपकी इनकम टैक्सेबल हो जाती है IFOS में, और वो 50,000 वाली लिमिट भी लगा देंगे। नेक्स्ट है transfer of capital assets by a holding company to its 100% subsidiary company, ठीक है, प्रोवाइडेड रिसीवर जो होना चाहिए वो एक इंडियन कंपनी होना चाहिए। देखिए, अगर वो हमारी 100% सब्सिडरी है तो कोई और नहीं है, हम अपने आप को ही एक तरीके से असेट्स ट्रांसफर कर रहे हैं, तो there should be no capital gain, उसके ऊपर कोई ट्रांसफर नहीं माना जाएगा। सिमिलरली अगर कोई 100% सब्सिडरी है, अगर वो अपनी होल्डिंग कंपनी को, जो कि एक इंडियन कंपनी है, होल्डिंग कंपनी, रिसीवर एक इंडियन कंपनी होना चाहिए। अगर वो फॉरेन कंपनी है तो फिर ये प्रोविजंस नहीं लगेंगे। अगर रिसीवर एक इंडियन कंपनी है, हमारी 100% होल्डिंग कंपनी है, वो उसको ट्रांसफर करें कैपिटल एसेट, कोई कैपिटल गेन नहीं आएगा। सिमिलरली अगर अमलगमेशन हो रहा है, ठीक है, अमलगमेशन हो रहा है, एक कंपनी दूसरी कंपनी में अमलगमेट हो रही है, तो if this company, first company is transferring its, its capital assets to other company, no capital gain will arise. Demerger के केस में कोई कैपिटल गेन अराइज नहीं होगा। ये जो अमलगमेशन करते समय अगर हमारे पास पहले अमलगमेटिंग कंपनी के शेयर्स थे, उसके बाद हमारे पास अमलगमेटेड कंपनी के शेयर्स आ जाते हैं, तो हमारे पास जो शेयर्स, नए शेयर्स आए हैं अमलगमेटेड कंपनी के, उस पर भी कोई कैपिटल गेन नहीं आएगा। हाँ, जब ये एक्चुअली नए शेयर्स बेचे जाएँगे तो कॉस्ट कौन सी मानी जाएगी? पुराने शेयर्स की, क्योंकि हमने अपने पुरानी कंपनी के शेयर्स खरीदे होंगे और होल्डिंग पीरियड भी शुरू से काउंट होगा। तो ऐसी कुछ बातें करते हैं सेक्शन 47 में। कन्वर्जन ऑफ डिबेंचर्स और bonds into shares, convertible debentures होते हैं। और transfer of rupee denominated bonds, जिसको हम मसाला बॉन्ड्स भी, अ, बोलते हैं, by one non resident to another non resident अगर वो ट्रांसफर करता है तो कैपिटल गेन नहीं आएगा। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है, transfer of paintings, drawing, sculptures. हम लोग जानते हैं अगर पेंटिंग्स, ड्राइंग, स्कल्पचर्स वगैरह बेचा जाता है तो कैपिटल गेन आता है, बट अगर हम इसको ट्रांसफर करते हैं टू द गवर्नमेंट या फिर to national museum, national archives में, तो यहाँ वहाँ पर गवर्नमेंट ने बोला हुआ है कि हम आपके ऊपर कैपिटल गेन नहीं लगाएँगे। और लास्ट है transfer in the scheme of reverse mortgage. तो रिवर्स मॉर्गेज आप लोग समझते हैं, सीनियर सिटीजन को ये फैसिलिटी मिलती है कि वो अपना प्रॉपर्टी बैंक को दे देते हैं, बैंक उनको कुछ पैसे देता है, मंथली भी कुछ पैसे देता है, तो you understand what is reverse mortgage. तो रिवर्स मॉर्गेज में भी जो सीनियर सिटीजन ने अपना घर वो ट्रांसफर कर रहे हैं बैंक को, उसके ऊपर भी कोई कैपिटल गेन नहीं आएगा। <clears throat> Sorry, section 50, capital gain in case of depreciable assets. ठीक है, इसके ऊपर हम कैपिटल गेन कैसे कैलकुलेट करते हैं? बिल्कुल सिमिलर, सिमिलर है जैसे कि सेक्शन 32 में हम लोग कैलकुलेशन करते थे डेप्रीसिएशन की। सबसे पहले हम लोग करते थे ना ब्लॉक वाइज हम लोग कैलकुलेशन करते थे W D V at the beginning of the year की बिगिनिंग ऑफ द ईयर में हमारे पास कितना डब्ल्यू डी वी है, add acquisition during the year, ठीक है, हमने कुछ इसमें ऐड करा, ठीक है, for example opening W D V 10 lakh था, हमने कुछ उसमें नए और असेट ऐड करे 2 लाख रुपीज़ के, टोटल 12 लाख हो गया है। इसमें से मान लेते हैं कि हमने कोई भी एक असेट बेच दिया, मान लेते हैं इस ब्लॉक में से कोई भी एक पार्ट बेच दिया, पूरा एक पार्ट बेच दिया, और वो कितने का बेचा, लेट से हमने 14 लाख का बेच दिया, तो यहाँ पर आपने ज़्यादा अमाउंट का बेच दिया है, तो आपके पास टोटल ब्लॉक की वैल्यू तो 12 लाख थी, ओपनिंग वैल्यू प्लस अगर एडिशन किया है ड्यूरिंग द ईयर उसको मिलाकर <clears throat> सॉरी टोटल वैल्यू 12 लाख थी, और आपने इसको ज़्यादा अमाउंट में बेच दिया, तो यहाँ पर आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आ जाता है। और आपको पता है हमेशा सेक्शन 50 में शॉर्ट टर्म ही आता है in case of depreciable asset, तो यहाँ पर 2 लाख का कैपिटल गेन आ जाएगा। क्या कैपिटल लॉस भी आ सकता है? आ सकता है उस केस में अगर आपने सारा का सारा पूरा का पूरा ब्लॉक बेच दिया, लेट से 12 लाख का टोटल ब्लॉक था, आपने इसको 5 लाख का बेच दिया पूरा ब्लॉक, उसमें कोई असेट्स ही नहीं बचे, तो उस केस में शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस भी हो सकता है।
सेक्शन 50 ए होता है जिस असेट के ऊपर आप इंडिविजुअल या तो डेप्रीसिएशन क्लेम कर रहे थे या फिर कोई डिडक्शन क्लेम कर रहे थे, जैसे कि पावर जनरेटिंग यूनिट्स वाले असेट्स होते हैं जिसके ऊपर एस एल एम बेसिस पर आप लोग, अ, डेप्रीसिएशन लगाते हैं, या फिर सेक्शन 35 वाले असेट्स होते हैं, अ, साइंटिफिक रिसर्च वाले, इसके ऊपर 100% डिडक्शन आप ले लेते हैं। ये बातें हमने PGBP में भी की थी। तो फॉर एग्जाम्पल अगर कोई भी एसेट, लेट से पावर जनरेटिंग वाला असेट है, लेट से आपने 20 लाख रुपीस का खरीदा था, उसकी ओरिजिनल कॉस्ट 20 लाख रुपीस थी और आप उसको एस एल एम बेसिस पर डेप्रिशिएट कर रहे हैं, तो लेट से मान लेते हैं कि उसको डेप्रिशिएट करते हुए 4-5 साल हो गए और अभी इसकी return down value let से 14 लाख रुपीस है, तो अभी 14 लाख रुपीस उसकी वैल्यू है, ओरिजिनल वैल्यू उसकी 20 लाख रुपीस थी। अब मान लेते हैं कि आपने ये एसेट बेच दिया, ठीक है, फॉर एग्जांपल ये आपने एसेट बेच दिया, फॉर एग्जांपल ये आपने 15 लाख रुपीस का बेचा, तो 14 लाख से ज़्यादा का बेचा, यानी कि इनकम तो हो रही है, बट 14 से लेकर आपको पता है 14 से जब वो ऊपर बिकेगा अप टू 20 लाख तक, ये तो PGBP की इनकम मानी जाती है। बट अगर वो ओरिजिनल कॉस्ट से भी ऊपर जाता है, अगर वो 20 लाख से भी अगर आप ऊपर बेच दें उसको, तो उस केस में वो Capital Gain आने वाला है, ठीक है। और डिपेंड करता है होल्डिंग पीरियड के ऊपर ही आपने कितने टाइम तक होल्ड करके रखा था। अगर ये 3 साल से ज़्यादा होल्डिंग था तो उसके ऊपर लॉन्ग टर्म Capital Gain आता है। लेट से आपने फॉर एग्जाम्पल 26 लाख का बेच दिया इसको, तो 26 लाख का बेचा, अगर ये शॉर्ट टर्म है सिंपल आएगा 26 लाख माइनस कॉस्ट कितनी 20, ठीक है, ओरिजिनल कॉस्ट आएगी, क्योंकि इससे पहले तो PGBP की इनकम थी, तो 26 माइनस 20 आ जाएगा अगर शॉर्ट टर्म है तो 6 लाख का short term Capital Gain. In case अगर ये 3 साल से ज़्यादा का होल्डिंग पीरियड था तो 26 लाख का अगर आपने बेचा तो 20 लाख मत लीजिएगा, 20 लाख का इंडेक्सेशन कीजिएगा फिर, ठीक है, 20 लाख का फिर इंडेक्सेशन कीजिएगा, जो भी आपका Capital Gain आ जाए इंडेक्सेशन करने के बाद फिर आप माइनस करेंगे उसको, तो आपका लॉन्ग टर्म Capital Gain आएगा, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है सेक्शन 50 बी स्लम सेल का। स्लम सेल क्या होता है, जब आप अपनी पूरी की पूरी undertaking for a lump sum consideration बेच देते हैं, ठीक है। अगर आपने पूरी की पूरी undertaking for a lump sum consideration बेच दी है तो उस केस में लेट्स से पूरी यूनिट बेच दी है, पूरी कंपनी बेच दी है और आपने एक लमसम कंसिडरेशन ली उसकी, तो उसको कहते हैं हम स्लम सेल, जहाँ पर हम अलग-अलग असेट्स को या अलग-अलग लाइबिलिटीज़ को अलग-अलग नहीं करते, एक साथ बेच देते हैं। तो जितना भी आपको पैसे मिले that is full value of consideration minus cost कितनी लेते हैं इसमें, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट आप उसके प्लेस पर नेटवर्थ लेते हैं कि उस अंडरटेकिंग की नेटवर्थ कितनी थी। और नेटवर्थ कैसे निकालते हैं, उसके टोटल असेट्स कितने थे, ठीक है, total assets obviously fictitious assets मत देखिएगा, total assets minus outside liabilities, ठीक है, इससे आपकी नेटवर्थ निकल आती है। दूसरी बात ध्यान रखिएगा, अगर टोटल असेट जब आप ले रहे हैं, अगर किसी भी असेट का रिवैल्यूएशन हुआ है तो उस रिवैल्यूएशन का अफेक्ट आप वहाँ से नलीफाई करते हैं, वहाँ से वो अफेक्ट हटाते हैं और उसकी ओरिजिनल वैल्यू देखते हैं कि उसकी ओरिजिनल वैल्यू क्या थी रिवैल्यूएशन से पहले, ठीक है। जितने जो कोई भी आप डेप्रिशिएबल असेट्स अगर हैं वहाँ पर तो उस पर depreciation as per section 32 calculate हो जाना चाहिए, ठीक है। कभी-कभी क्वेश्चन ये आता है स्लम सेल का कि उसके ऊपर कोई डेप्रिशिएबल एसेट था बट आपने depreciation as per income tax act calculate नहीं किया है या फिर डेप्रिसिएशन ही कैलकुलेट नहीं किया है, तो उसके ऊपर आप अकॉर्डिंगली पहले डेप्रिसिएशन कंप्यूट कीजिए, फिर उसकी जो भी वैल्यू आती है वो रखिएगा। तो यहाँ पर हम नेटवर्थ लेते हैं, एक्सपेंसेस ऑन ट्रांसफर ले सकते हैं, और इसके ऊपर लॉन्ग टर्म आएगा शॉर्ट टर्म आएगा, डिपेंड करता है ये अंडरटेकिंग कितनी पुरानी थी। अगर ये तीन साल से ज़्यादा पुरानी थी तो फिर लॉन्ग टर्म आएगा, और तीन साल से ज़्यादा पुरानी नहीं थी तो शॉर्ट टर्म आएगा। और नेटवर्थ का कभी भी इंडेक्सेशन नहीं होगा, स्लम्प सेल में हम लोग इंडेक्सेशन नहीं करते हैं। नेक्स्ट सेक्शन है फिफ्टी सी। फिफ्टी सी अगेन काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है रियल एस्टेट ट्रांजेक्शन्स का। अगर असेसी ने अपना लैंड बेचा है या बिल्डिंग बेची है और वो अपना सेलिंग प्राइस स्टैम्प वैल्यू से भी कम बोल रहा है, अगर वो अपना सेलिंग प्राइस स्टैम्प वैल्यू से भी कम बोल रहा है तो हम उसका स्टैम्प वैल्यू को ही बोलते हैं कि हम स्टैम्प वैल्यू को ही आपका deemed, uh, full value of consideration बना देते हैं। बट अगर मान लेते हैं कि डिफरेंस टेन परसेंट से ज़्यादा का नहीं है, सेम सिमिलर सेक्शन है जैसे कि अभी हमने PGBP में फोर्टी थ्री सी ए डिस्कस किया था, तो अगर ये डिफरेंस टेन परसेंट से ज़्यादा का नहीं है तो फिर उसका एक्चुअल सेलिंग प्राइस को ही ले लेंगे, बट अगर डिफरेंस टेन परसेंट से ज़्यादा है तो उसकी स्टैम्प वैल्यू ले लेंगे। ठीक है, जब भी वो रजिस्ट्रेशन हो रहा है उसकी स्टैम्प वैल्यू। क्या हम stamp value at the date of agreement की भी ले सकते हैं? वही बात है जो फोर्टी थ्री सी ए में थी। हाँ, at the time of agreement की भी ले सकते हैं अगर एक पुरानी डेट का एग्रीमेंट था प्लस उस समय कुछ ना कुछ आपके पास कंसिडरेशन आई थी in the form of banking transaction, मतलब अदर देन कैश से कंसिडरेशन आई थी, तो वो ले सकते हैं हम लोग। ठीक है, fifty C A consideration for unlisted shares, तो actual selling price should not be less than fair market value. अगर आप अनलिस्टेड शेयर्स बेच रहे हैं तो उसकी actual selling price fair market value से कम नहीं होना चाहिए। फिफ्टी डी बहुत सिंपल सा सेक्शन है, अगर full value of consideration unascertainable हो तो उस समय उसकी जो फेयर मार्केट वैल्यू थी उसको हम फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मान लेंगे। फिफ्टी वन एक again it's an important section, fifty one advance money forfeited का। इनकेस अगर एडवांस मनी फोरफिट हुआ है वन फोर टू थाउजेंड फोर्टीन से पहले का, अगर एडवांस मनी फोरफिट हुआ है वन फोर टू थाउजेंड फोर्टीन से पहले का, तो जिस साल वो फोरफिट होता था उस साल हम कोई टैक्स लायबिलिटी नहीं बनाते थे। जिस in the year of forfeiture कुछ नहीं होता था अगर वो फोरफीचर है वन फोर टू थाउजेंड फोर्टीन से पहले का, ठीक है। बट जब कभी भी असेसी अपना असेट बेचेगा, जब कभी भी असेसी अपना असेट बेचेगा तो जितनी भी उसने कोई भी अमाउंट फोरफिट किया था वो अपनी कॉस्ट में से रिड्यूस करता है। तो वन फोर फोर्टीन से पुरानी अगर कोई भी अमाउंट फोरफिटेड है उस समय in the year of forfeiture कुछ मत कीजिएगा। जब कभी भी वही असेसी जिसने फोरफिट करा था, जिसने वही असेसी जिसने फोरफिट किया था, अगर वो अपना असेट बेचता है तो उसकी कॉस्ट में से रिड्यूस कीजिएगा वो वो जो अमाउंट उसने फोरफिट किया था। बट अगर ये फोरफीचर हुआ है वन फोर फोर्टीन के बाद, ठीक है, ऑन और आफ्टर वन फोर फोर्टीन, तो उस केस में तो in the year of forfeiture में ही उसकी IFOS की इनकम बनती है। वो तो सेक्शन फिफ्टी सिक्स में लिखा है कि इसको अब हम IFOS की इनकम बनाने लगे हैं।
सेल्फ जनरेटेड असेट्स के लिए अगर गुडविल ऑफ अ बिजनेस है, राइट टू मैन्युफैक्चर, प्रोड्यूस और process any article, right to carry on any business, cost of acquisition क्या कितनी लेनी है, अगर ये परचेज है तो एक्चुअल परचेज प्राइस, और कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट इनकी ऐसे असेट्स की बिल्कुल नहीं लेंगे। बट अगर ये टेनेंसी राइट्स है, ट्रेडमार्क है, brand name, trademark, brand name associated with business, route permit से, लूम आर्ट्स है, उनकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन तो अगर सेल्फ जनरेटेड है तो निल, अगर परचेज है तो एक्चुअल परचेज प्राइस, ठीक है। और इनकी कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट ले सकते हैं जो भी आपकी कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट हुई थी। बट प्लीज़ याद रखिएगा, goodwill of a business, right to manufacture, produce any article और thing, right to carry on any business, इनकी कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट नहीं लेनी है। नेक्स्ट है 55 है रेफरेंस टू वैल्यूएशन ऑफिसर। क्या असेसिंग ऑफिसर वैल्यूएशन ऑफिसर की मदद ले सकता है? The answer is yes. अगर उसको लगता है कि नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन इस तरह की, की है कि मुझे वैल्यूएशन ऑफिसर की मदद लेनी चाहिए, तो ही can go and take the help of valuation officer also. वो रेफर कर सकता है ये केस वैल्यूएशन ऑफिसर को भी। दूसरी बात, यहाँ पे एक मॉनेटरी लिमिट भी दे, दी गई है कि अगर असेसिंग ऑफिसर को लगता है कि जो असेसी वैल्यू क्लेम कर रहा है, असेसी कहते हैं कि मैंने इसको इतनी वैल्यू पर बेचा, बट एओ को लगता है नहीं, इसकी फेयर मार्केट वैल्यू तो ज़्यादा है, इसकी फेयर मार्केट वैल्यू ज़्यादा है, असेसी झूठ बोल रहा है यहाँ पर, तो भी वो वैल्यूएशन ऑफिसर का रेफरेंस ले सकता है। यहाँ पर कितना एक मॉनेटरी अमाउंट दिया गया है, अगर उसको लगता है कि जो डिफरेंस है, जो फेयर मार्केट वैल्यू में और जो एक्चुअल प्राइस असेसी बोल रहा है, उन दोनों में डिफरेंस है, कितना डिफरेंस है, 15% ऑफ द क्लेम्ड वैल्यू, जितना असेसी बोल रहा है उसका 15% या 25,000, इन दोनों में से which ever is lower choose कीजिएगा। अगर एओ को लगता है कि इससे ज़्यादा डिफरेंस है तो वो वैल्यूएशन ऑफिसर की मदद ले पाएगा। मुझे सेक्शन 54 भी अभी डिस्कस करना है, 54 एग्जम्पशंस का, कि फैमिली है 54, 54B, 54EC, 54F वगैरह, थोड़ी देर में डिस्कस करता हूँ। पहले थोड़ा सा शेयर्स के बारे में डिस्कस करना चाहूँगा मैं, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट रहता है शेयर्स के लिए भी। दो तीन चीज़ें बात डिस्कस करता हूँ। सबसे पहले बोनस शेयर्स। बोनस शेयर्स अगर 1/4/2001 या उसके बाद अगर आपको मिले हैं तो ऑब्वियसली आपको पता है कि बोनस शेयर्स तो फ्री में मिलते हैं, तो इसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जीरो लेनी है, ठीक है। बोनस शेयर्स की याद कर लीजिए, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जीरो होती है क्योंकि फ्री में मिले हैं आपको, ठीक है, जितने भी आपने बेचा minus cost of acquisition nil. But अगर ये बोनस शेयर्स 1/4/2001 से पुराने हैं, अगर ये 1/4/2001 से पहले अलॉट हुए थे, ऑल दो फ्री में ही हुए होंगे, बट आप इसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या लेंगे, fair market value as on 1/4/2001। तो याद रखिएगा, if they are allotted before this date तो आप इसकी फेयर मार्केट वैल्यू लीजिए, अगर 1/4/2001 या उसके बाद अलॉट हुए तो निल वैल्यू लेनी है। दूसरा, राइट शेयर्स की भी बातें कर लेते हैं। राइट शेयर्स क्या होता है सर? हमारे पास कुछ एग्जिस्टिंग शेयर्स थे, ऑलरेडी हमारे पास कुछ एग्जिस्टिंग शेयर्स थे, और कंपनी कभी-कभी हमें कुछ शेयर्स दोबारा से कहती है कि आपको हम ऑफर दे रहे हैं कि आप कुछ शेयर्स खरीद सकते हैं कुछ पर्टिकुलर रेशियो में, ठीक है, आप ये शेयर्स ले सकते हैं और हम आपको थोड़ा कंसेशन अमाउंट में देंगे, ठीक है। अगर फॉर एग्जांपल असेसी के पास पहले से ओरिजिनल शेयर्स थे, फिर उसको राइट शेयर्स भी ऑफर होते हैं और वो शेयर्स खरीद लेता है कम अमाउंट में, तो उसकी कॉस्ट कितनी बनेगी, जितना उसने खरीदे, जितना भी कम अमाउंट के खरीदे, जितना भी उसने पैसे दिए होंगे वो उसकी कॉस्ट बनेगी, ठीक है। दूसरी बात, अगर उसको ये राइट नहीं लेना है, उसको थर्टी डेज़ का टाइम पीरियड दिया जाता है कि थर्टी डेज़ के अंदर आप हमें, कंपनी बोलती है कि आप हमें बता दीजिए आप ये जो हम आपको सब्सिडाइज प्राइस दे रहे हैं कि आप इसको खरीदना चाहते हैं या नहीं चाहते। फॉर एग्जाम्पल वो नहीं चाहता इसको खरीदना तो लैप्स हो जाएगा, फिर कुछ नहीं होगा। और उसमें एक और उसका पॉइंट है कि वो चाहे तो अपना ये राइट जो वो कम अमाउंट में खरीदने का जो राइट है उसको, उसको किसी और को भी ट्रांसफ़र कर सकता है, वो किसी और को भी ट्रांसफ़र कर सकता है। बट जिसको वो ट्रांसफ़र करेगा उससे पैसे भी लेगा ना, थोड़े बहुत पैसे लेगा कि हम अपना राइट आपको दे रहे हैं, ठीक है। अब जिसको ट्रांसफ़र करेंगे वो भी सस्ते में खरीद पाएगा, बट उससे वो बदले में कुछ पैसे ले लेता है। किस चीज़ के वो पैसे ले रहा है? वो राइट ट्रांसफ़र कर किया, इसके पैसे ले लेता है, उसको भी हमने कैपिटल एसेट माना। तो जितने पैसे आपको मिलते हैं उस राइट को ट्रांसफ़र करने के लिए, वो जो ऑफर लेटर आपको मिला था उसको ट्रांसफ़र करने के लिए जितने पैसे मिलते हैं उसके ऊपर भी हम कैपिटल गेन लगा देंगे, ठीक है। तो जितना भी पैसे मिले full value of consideration, cost कितनी थी सर, वो लेटर तो हमारे पास फ्री में आया था, तो लेटर की कॉस्ट कुछ नहीं होती, तो उसको कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जीरो और हमारा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आ जाएगा। शॉर्ट टर्म क्यों सर, थर्टी डेज का टाइम पीरियड मिलता है, उसी के बीच हमें ये ट्रांसफर करना पड़ेगा, तो इसलिए वो शॉर्ट टर्म आ जाएगा, ठीक है। तीसरी बात, जिस व्यक्ति ने को हमने ये ट्रांसफ़र कर दिया, ठीक है, अब उसने वो कंपनी को पैसे दे देगा, वो सब्सिडाइज्ड अमाउंट, और वो शेयर्स खरीद लेगा। यानी कि उस व्यक्ति का कितना खर्चा हो गया, एक तो उसने कंपनी को पैसे दिए, प्लस उसने वो राइट खरीदने के लिए हमें पैसे दिए, तो जो टोटल उसने पैसे दिए वो उसकी कॉस्ट आ जाती है उस शेयर्स की। तो अगर फॉर एग्जांपल जिसको हमने ट्रांसफ़र किया, अगर मान लेते हैं वो बाद में कभी शेयर्स बेचता है तो उसके लिए कॉस्ट क्या लेंगे, जितना उसने कंपनी को पे किया था और जितना उसने हमें पे किया था वो उसकी कॉस्ट हो जाती है, ठीक है। इस तरीके से राइट शेयर्स की बातें होती हैं। मेन डिस्कस मैं करूंगा वन वन टू ए के बारे में। वन वन टू ए के बारे में तो सबसे पहले आप लोग जानते हैं कि ये स्पेशल टैक्स रेट है, इसके ऊपर टेन परसेंट, और जितना भी हमारे पास वन वन टू ए में कैपिटल गेन आता है उसमें से वन लाख रुपीज़ को हटाने के बाद फिर हम टैक्स लगाते हैं टेन परसेंट का। ये होता क्या है वन वन टू ए सर, जब हम इक्विटी शेयर्स बेचते हैं, इक्विटी ओरिएंटेड यूनिट्स बेचते हैं, या units of business trust, units of business trust तो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, इक्विटी शेयर्स या इक्विटी ओरिएंटेड यूनिट्स जब हम ट्रांसफर करते हैं जिसके ऊपर एस टी टी लगता है, सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स लगता है, ठीक है, स्टॉक एक्सचेंज पर हम इसको ट्रांसफर करते हैं, तब हमारा जो कैपिटल गेन आता है उसको हम वन वन टू ए कहते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आती है। पहले ये कभी एग्जेम्प्ट होते थे लॉन्ग टर्म शेयर्स, बट अब ये इसके ऊपर टेन परसेंट रेट लगने लगा है टैक्स का।
एक जो आपको इंपॉर्टेंट बात इसको पर ध्यान रखनी है कि इसकी कॉस्ट कितनी लेनी है। फॉर एग्जांपल किसी के पास आज से छः साल पुराने, सात साल पुराने, आठ साल पुराने शेयर्स थे, तो उसकी कॉस्ट कितनी लेनी है। तो फॉर एग्जांपल क्योंकि ये कंसेप्ट आए थे 2018 से, अगर आपने जो शेयर्स जो बेचे हैं अगर वो आपने एक्वायर करे थे फर्स्ट फरवरी 2018 या उसके बाद, तो फिर तो जो आपकी कॉस्ट है वही लेंगे, ठीक है। और इसका इंडेक्सेशन भी नहीं करने देते हैं क्योंकि हमारा रेट ऑफ टैक्स कम कर दिया, टेन परसेंट रेट कर दिया, तो हम इसका इंडेक्सेशन भी मना कर देते हैं कि इसका भाई इंडेक्सेशन अलाउड नहीं होता है। याद रखिएगा वन वन टू ए में इंडेक्सेशन नहीं होता। दूसरी बात, अगर ये 2018 के जब ये अमेंडमेंट आई थी वन टू एटीन के बाद अगर हमने शेयर्स खरीदे थे तो इसकी एक्चुअल कॉस्ट तो फिर वही आएगी जित-, जित-, जितना हमने खरीदा था, जितना हमने पैसे खर्च करे थे इसके ऊपर। बट अगर फॉर एग्जांपल हमने ये थर्टी फर्स्ट जनवरी 2018 या उससे पहले के अगर शेयर्स खरीदे हुए हैं तो इसकी कॉस्ट कितनी लेनी है, ठीक है। For example assets acquired on और बिफोर, मेनली किसकी बातें कर रहा है सर, वो इक्विटी शेयर्स की, इक्विटी ओरिएंटेड यूनिट्स की। अगर ये हमने एक्वायर करे थे थर्टी फर्स्ट जनवरी 2018 या उससे पहले, तो हमें इसकी एक्चुअल कॉस्ट कितनी, किसकी कॉस्ट कितनी लेनी है, जो भी इसकी एक्चुअल कॉस्ट होगी और fair market value as on thirty one one two thousand eighteen whichever is higher, ठीक है। दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, जो भी इसकी एक्चुअल कॉस्ट होगी, जो भी इसकी एक्चुअल कॉस्ट होगी या fair market value as on thirty one one eighteen whichever is higher. ये बात मैंने लास्ट राउंड ऑफ रिवीजन में भी डिस्कस करा था इसके बारे में अच्छे से, अगर थोड़ा सा और डिटेल में आप समझना चाहते हैं तो आप उस वीडियो पर भी जा सकते हैं, ठीक है। आ, आपको मिल जाएगी, आ, अभी मैंने इसी मंथ में अपलोड मैंने की थी एक वीडियो, ठीक है, last round revision on capital gain, आप वहाँ पर भी देख सकते हैं। विच एवर इज़ हायर, तो आपको एक्चुअल कॉस्ट या फेयर मार्केट वैल्यू लेनी है which ever is higher. But आपको इससे पहले आप क्या देख लीजिएगा, जब आप fair market value as on thirty one one eighteen देख रहे होंगे, thirty one one two thousand eighteen की देख रहे होंगे, तो इसको ये देख लीजिएगा आप बेच कितने में रहे हैं, आप इसका सेलिंग प्राइस भी देख लीजिएगा। तो आपको देखना क्या है, जो fair market value as on two thousand eighteen और इसका selling price whichever is lower लेना है, विच एवर इज लोअर लेना है, फिर इसको कंपेयर करना है एक्चुअल कॉस्ट से और विच एवर इज हायर, फिर आपको विच एवर इज हायर करना होगा, ठीक है। और आपको पता है कि इसमें से जो स्पेशल इनकम होती है हमारी, चाहे वो वन वन टू ए हो या ट्रिपल वन वगैरह ए हो, उसके ऊपर कोई चैप्टर सिक्स ए की Deductions वगैरह तो आप ले नहीं सकते हैं, ठीक है। और एटी सेवन ए की भी rebate triple one one two A से अलाउड नहीं होती, ट्रिपल वन ए से अलाउड होती है बट इससे अलाउड नहीं होती। यानी कि अगर आपकी फॉर एग्जांपल ये वाली इनकम ही है सिर्फ और पाँच लाख से ज़्यादा की इनकम नहीं है और आप बोलें सर मुझे रिबेट दे दीजिए, तो आपको रिबेट नहीं मिलेगी, वन वन टू ए से रिबेट नहीं मिलती एटी सेवन ए की, ट्रिपल वन ए से मिल जाती है। ट्रिपल वन ए क्या होता है? नेक्स्ट है triple one A. Triple one A क्या होता है? बिल्कुल सिमिलरली, बिल्कुल वन वन टू जैसे ही होता है, और यहाँ पे तो इनफैक्ट इंडेक्सेशन वगैरह भी नहीं होता।
सिंपल रहेगा यहाँ पर फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन जितने में भी आपने बेचा लेस कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, जो भी आपकी कॉस्ट थी, ठीक है, वो रहेगा आपका। वैसे भी तो ये शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है, एक साल से ज़्यादा के तो वो शेयर्स होंगे नहीं यहाँ पर, तो यहाँ पर कोई ऐसा नहीं है कि 2018 वगैरह वाले इस तरीके से बातें होंगी। सिंपल रहेगा, जो आपकी कॉस्ट है वो आपकी मानी जाएगी। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इंप्रूवमेंट होती नहीं शेयर्स की, एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर आप माइनस कर सकते हैं। प्लीज़ याद रखिएगा, सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स एक्सपेंसेस नहीं माना जाता अंडर कैपिटल गेन। हाँ, अगर किसी की PGBP की इनकम होती है शेयर्स वगैरह बेचने से तो उसके लिए एसटीटी अलाउड होता है, बट यहाँ पर एसटीटी अलाउड नहीं होता, ब्रोकरेज आप माइनस कर सकते हैं। और ट्रिपल वन ए का टैक्स रेट क्या रहता है, 15%। नेक्स्ट आते हैं सेक्शन 54 की फैमिली की बातें कर लेते हैं, एग्जेम्पशंस। सबसे पहले होता है 54, जो काफ़ी आता रहता है रेसिडेंशियल property के बारे में कि अगर कोई इंडिविजुअल या एचयूएफ ने अपनी रेसिडेंशियल property को ट्रांसफ़र किया है और बदले में रेसिडेंशियल property ही खरीदी है तो उसको 54 की एग्जम्पशन मिल जाती है, ठीक है। It should be a long term, जो भी रेसिडेंशियल property बेची है वो लॉन्ग टर्म property बेची हो। खरीदना क्या है, एक रेसिडेंशियल property ही खरीदनी है या कंस्ट्रक्ट करानी है। कितना टाइम मिलता है सर, खरीदने के लिए एक साल पहले भी खरीद सकते हैं, 2 साल के आगे तक भी खरीद सकते हैं, पर अगर कंस्ट्रक्शन करानी है तो 3 साल का टाइम पीरियड मिलता है। और क्योंकि अगर आपको इतना ज़्यादा टाइम पीरियड मिला तो कैपिटल गेन स्कीम भी एप्लीकेबल है। अगर फॉर एग्जांपल आरओआई की ड्यू डेट तक आप नई प्रॉपर्टी खरीद या कंस्ट्रक्ट नहीं कर पाए तो उस केस में आप कैपिटल गेन स्कीम में पैसे डिपॉजिट करा दीजिएगा, वहाँ पर भी अलाउड होता है सीजी स्कीम में डिपॉजिट कराना, ठीक है। और अगर आपका यहाँ पर कैपिटल गेन 2 करोड़ से ज़्यादा का नहीं आ रहा है तो आप 2 प्रॉपर्टी भी खरीद सकते हैं, ठीक है, याद आ गया, 2 प्रॉपर्टी भी खरीद सकते हैं। 54 बी होता है अगर एग्रीकल्चर लैंड, असेसी ने कोई एग्रीकल्चर लैंड बेचा, ऑब्वियसली अर्बन एग्रीकल्चर लैंड बेचा तभी तो वो एग्जम्पशन चाहता है। तो अगर असेसी ने कोई इंडिविजुअल या एचयूएफ ने कोई एग्रीकल्चर लैंड बेचा और बदले में फिर एग्रीकल्चर लैंड ही खरीदता है, चाहे वो रूरल खरीदे या अर्बन खरीदे, 2 साल के अंदर उसको खरीदना है तो उसका कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट हो सकता है। कितना एग्जेम्प्ट होगा, जितना कैपिटल गेन आ रहा है या amount invested whichever is lower, जितना भी उसका उसको 2 साल के अंदर खरीदना है, अमाउंट इन्वेस्टेड या capital gain whichever is lower, उसका यहाँ पर हम एग्जम्पशन दे देंगे। 54 EC, 54 EC में अगर असेसी ने, किसी भी असेसी को मिल जाता है, not only for individual HUF, ये किसी भी असेसी को मिल जाता है। यहाँ पर हमें एनएचएआई के या आरईसीएल के बॉन्ड्स खरीदने होते हैं। मैक्सिमम जो बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं आप 50 लाख रुपीस तक कर सकते हैं, 50 लाख रुपीस तक कर सकते हैं। और जो भी आप बॉन्ड्स खरीदेंगे 5 साल तक उसको आपके आपको रखना पड़ेगा, यानी कि minimum lock in period 5 years है। कितनी एग्जम्पशन मिलेगी, जो भी आपका लैंड या बिल्डिंग बेचने पर, ठीक है, लैंड या बिल्डिंग बेचने पर कैपिटल गेन आ रहा होगा उतना अमाउंट या अमाउंट इन्वेस्टेड, जो भी अमाउंट इन्वेस्ट कर रहा है within 6 months of the date of transfer, जो भी आपने एसेट ट्रांसफर किया था, ठीक है, लैंड या बिल्डिंग, उसके 6 महीने के अंदर आप इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। अगर 6 महीने के बाद करा है तो डिडक्शन नहीं मिलती है, अक्सर आता है exams में, याद रखिएगा 6 महीने के बाद अगर इन्वेस्टमेंट हो रही है तो डिडक्शन नहीं मिलेगी, और 50 लाख से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट नहीं, नहीं होनी चाहिए। अगर इन्वेस्टमेंट है भी तो मैक्सिमम रिस्ट्रिक्टेड रहता है 50 लाख तक। 54 EC जैसे ही एक सेक्शन है 54 डबल ई, बट यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस क्या है, यहाँ पर हमने ईसी में बेचा था लैंड या बिल्डिंग, बट यहाँ पर कोई भी लॉन्ग टर्म असेट बेचा हो, ठीक, कोई भी लॉन्ग टर्म असेट बेचा हो और हमने स्पेसिफाइड यूनिट्स के में स्टार्टअप्स में पैसे लगाए हों, ठीक है, स्पेसिफाइड यूनिट्स में जो नोटिफाइड यूनिट्स हैं यहाँ पर हमने पैसे लगाए हों विद इन सिक्स मंथ्स, छः महीने की बात बिल्कुल सेम रहेगी, पचास लाख मैक्सिमम आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। Fifty four F, fifty four F मिलता है अगर असेसी ने रेसिडेंशियल property के अलावा कोई भी लॉन्ग टर्म असेट बेचा, रेसिडेंशियल property के अलावा, रेसिडेंशियल हाउस के अलावा लैंड बेच सकता है कि हाँ, लैंड बेचा, ज्वेलरी बेची, शेयर्स बेचा, फिफ्टी फोर एफ की एग्जम्पशन मिल सकती है, but it is only for individual और एच यू एफ। और ये उसी इंडिविजुअल और एच यू एफ को मिलता है जिसके पास पहले से या तो कोई घर नहीं था या फिर मैक्सिमम एक ही घर था, ठीक है, पहले से याद आता है ये सारी बातें, पहले से एक भी घर नहीं था या मैक्सिमम एक ही घर था और आपने कोई भी लॉन्ग टर्म असेट बेचा हो other than residential house, residential house के अलावा लैंड बेचा हो तो भी चलेगा। खरीदना क्या है आपको, यहाँ पर रेसिडेंशियल property खरीदनी है। और एक इंपॉर्टेंट बात है, आपको कितनी एग्जम्पशन मिलती है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको एग्जम्पशन मिलती है जितना आपने अमाउंट इन्वेस्ट करा upon net consideration into capital gain. Amount invested, amount invested मतलब नए घर में कितने में आपने इन्वेस्ट करा, सीजी स्कीम में भी आप पैसे डिपॉजिट करा सकते हैं, divide by net consideration. Net consideration क्या होती है, जितने में आपने वो असेट बेचा था minus expenses on transfer, that's called net consideration into gross capital gain. Please ये फॉर्मूला याद रखिएगा, फिफ्टी फोर एफ की एग्जम्पशन फॉर्मूला बेस्ड है। फिफ्टी फोर डी जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, कंपलसरी एक्विजिशन मेनली जो ये लोग होते हैं वो हैं जो लोग अपना इंडस्ट्रियल यूनिट्स जिनकी है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स जिनकी है, उनके पास कोई फैक्ट्री थी, उनकी लैंड या बिल्डिंग कंपलसरी एक्वायर कर ली गई फैक्ट्री की, तो इनको अगर कंपलसरी एक्वायर कर ली गई तो इनका जो भी कैपिटल गेन आ रहा है उसको दोबारा से ये चाहें तो लैंड और बिल्डिंग खरीद कर अपना एग्जाम्पशन ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक तो CA Inter के स्टूडेंट्स के लिए था। सी, CMA स्टूडेंट्स के लिए फिफ्टी फोर जी, जी ए और जी बी तीन एक्स्ट्रा सेक्शन भी हैं, इसको भी मैं डिस्कस कर लूँ, बहुत छोटे छोटे सेक्शंस हैं ये। फिफ्टी फोर जी ये कहता है कि अगर कोई भी व्यक्ति, ठीक है, CA Inter वाले अभी दो मिनट आगे स्किप कर दीजिए, जब मैं कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा इसके साथ, मैं दो मिनट में ये वाले सेक्शंस और डिस्कस कर लेता हूँ। बहुत रेयर सेक्शंस हैं, कम आते हैं, इतने इंपॉर्टेंट नहीं हैं, बट फिर भी CMA स्टूडेंट्स के लिए ये कोर्स में हैं। फिफ्टी फोर जी ये बोलता है कि अगर आपके पास एक अर्बन एरिया में, ठीक है, इंडस्ट्रियल यूनिट थी और आप उसको रूरल एरिया में शिफ्ट करते हैं, तो अर्बन एरिया में आपके पास इंडस्ट्रियल यूनिट थी तो आपने लैंड बेचा होगा या बिल्डिंग बेची होगी या प्लांट मशीनरी बेची होगी। दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, लैंड, बिल्डिंग या प्लांट मशीनरी बेची होगी अर्बन एरिया में, और उससे जो कैपिटल गेन आ रहा होगा आप उसको नलिफाई करा सकते हैं, उसको आप एग्जेम्पशन ले सकते हैं अगर आप रूरल एरिया में लैंड, बिल्डिंग या प्लांट मशीनरी खरीदें, ठीक है। रूरल एरिया में लैंड, बिल्डिंग या प्लांट मशीनरी खरीदने कितने टाइम पीरियड में खरीदनी है, एक साल पहले, क्योंकि जब शिफ्ट हो रहे होंगे तो जनरली लोग ऐसा नहीं करते कि एकदम पहले शिफ्ट हो जा, पहले शिफ्ट हो जाते हैं फिर जहाँ पर जाके खरीदते हैं। आप पहले से भी, अगर आपने एक साल पहले भी खरीदा है या तीन साल के बाद तक भी खरीदा है तो भी अलाउड है। इसका मतलब कैपिटल गेन स्कीम भी अलाउड है। कितनी एग्जम्पशन मिलेगी, जितना आपने अमाउंट इन्वेस्ट करा या gross capital gain whichever is lower.
सिमिलरली 54 जी ए भी होता है। जी ए सिंपल क्या होता है, अगर आप अर्बन एरिया से एस ई जेड में जा रहे हैं। और सिमिलरली यहाँ पर होता है अगर आपने जितना अमाउंट इन्वेस्टेड में क्या माना जाता है, जितना आपने नया लैंड खरीदा, बिल्डिंग खरीदी, प्लांट मशीनरी खरीदी, इवन शिफ्टिंग एक्सपेंसेस भी, जो शिफ्ट होने के एक्सपेंसेस थे वो भी हम एलिजिबल इन्वेस्टमेंट मानते हैं उसको भी। 54 जी बी एक इंडिविजुअल और एच यू एफ को मिलता है अगर उन लोगों ने अपनी रेसिडेंशियल property बेची, अगर उन्होंने अपनी रेसिडेंशियल property बेची है। रेसिडेंशियल property में रेसिडेंशियल हाउस भी आ सकता है या लैंड भी आ सकता है। 54 जी बी कहता है कि अगर इंडिविजुअल और एच यू एफ ने कोई रेसिडेंशियल property बेची है लॉन्ग टर्म और उनका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आ रहा है, अगर वो एक एलिजिबल कंपनी में इन्वेस्टमेंट करते हैं, एक एलिजिबल कंपनी में इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो एक नई कंपनी होनी चाहिए जो कब फॉर्म हुई हो, जिस साल आपका कैपिटल गेन आ रहा है उस साल वो फॉर्म हुई हो, उसके फर्स्ट डे से, यानी कि first April of that previous year से जब तक उसकी ड्यू डेट फाइल होती है उसके बीच में अगर वो कंपनी फॉर्म हुई है और आपने वहाँ पर इन्वेस्टमेंट की है और उस कंपनी को अल्टीमेटली प्लांट एंड मशीनरी खरीदनी है, it should be new plant and machinery, second hand plant and machinery नहीं होनी चाहिए, तो आपको एग्जम्पशन मिल जाती है। और यहाँ पर भी एग्जम्पशन बिल्कुल 54 एफ की तरह है, ठीक है। अमाउंट इन्वेस्टेड, जितना आपने अमाउंट इन्वेस्टमेंट किया है upon net consideration into capital gain. अब मैं बातें करना चाहूँगा, ठीक है, थोड़ा सा मैं इसमें बहुत ज़्यादा क्विकली चला हूँ क्योंकि इसमें वरना बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता, मैं नहीं चाहता इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगे इस समय। तो आ, आ जाइएगा जल्दी से कुछ इलस्ट्रेशन डिस्कस करते हैं कैपिटल गेन की। Mister Martin sold his residential house property on 8/6/2020 for rupees 70 lakh, which was purchased by him for 20 lakh on 5/5/2006। तो ठीक है, इन्होंने एक property बेची है 70 लाख रुपीज़ की, परचेज की गई थी 20 लाख का। He paid 1 lakh as brokerage, ठीक है, एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर है ये। The stamp duty was 80 lakh. अब देखो स्टैम्प ड्यूटी इसकी 80 लाख रुपीज़ थी, 70 लाख की ये बोल रहे हैं कि इन्होंने बेचा और इसकी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 80 लाख है, तो हमें क्या लेना पड़ेगा सर? पहले सबसे पहले देखिए कि 10% इसमें ऐड करके देख लीजिए। 70 लाख में अगर हम 10% ऐड करेंगे तो 77 ही बनता है, उससे भी ज़्यादा की स्टैम्प वैल्यू है, तो यानी कि हमें स्टैम्प वैल्यू ही लेनी पड़ेगी। Full value of consideration 80 lakh लेंगे। He bought another house for rupees 15 lakh, उन्होंने एक नया घर खरीदा 15 लाख रुपए का, ठीक है। अगर उन्होंने नया घर खरीद लिया तो इसकी 54 में, वो 54 में एग्जम्पशन ले सकते हैं क्योंकि रेसिडेंशियल property बेची, रेसिडेंशियल property खरीदी है। He deposited 10 lakh on 10/11/2020 को देख लीजिएगा, 6 महीने के अंदर इन्होंने इन्वेस्टमेंट करी की है कि हाँ 6 महीने के अंदर की है, अ, 10 लाख रुपीज़ एन एच आई में, तो यहाँ पर 54 ई सी की भी एग्जम्पशन ले सकते हैं, तो 54 ई सी की भी एग्जम्पशन मिल जाएगी। He deposited another 10 lakh on 10/7/21 in capital gain deposit scheme with SBI. Capital gain deposit scheme में, यानी कि यहाँ पर ये fifth capital gain deposit scheme में क्यों इन्होंने, अ, इन्वेस्ट किए होंगे, जनरली कंस्ट्रक्शन कराना चाहते होंगे, तो ये भी, तो इनकी टोटल सेक्शन 54 की जो एग्जम्पशन आएगी, 54 की रेसिडेंशियल property खरीदनी, खरीदने की 15 लाख और यहाँ पर 10 लाख भी इन्होंने इन्वेस्टमेंट की है सीजी स्कीम में, टोटल हो जाएगा 15 लाख प्लस 10 लाख, 25 लाख हो जाएगा टोटल 54 में, और 54 ईसी में कितना हो जाएगा 10 लाख की एग्जम्पशन। ठीक है, इस तरीके से आप लोग ये कर लेंगे आराम से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है स्लम्प सेल का, ठीक है। यहाँ पर स्लम्प सेल में mister Kaushal a proprietor has transferred unit C to mister Prashant. इन्होंने अपनी यूनिट सी बेच दी है by way of slump sale, और टोटल कंसिडरेशन कितनी ली है, 1540 लाख इन्होंने कंसिडरेशन ली है। आप कैसे निकालेंगे फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन, तो 1540। अब यूनिट सी की नेटवर्थ देखनी पड़ेगी आपको, नेटवर्थ कितनी थी यूनिट सी की, और अगर एक्सपेंसेस ट्रांसफर हुए हैं वो भी आप माइनस कर सकते हैं। नेटवर्थ कैसे देखते हैं, तो असेट्स में unit C 950 plus other assets 490 minus liabilities unit C की 340। तो हम नॉर्मली हम अगर हम करें, बाकी अगर मैं अभी इंफॉर्मेशन नहीं पढ़ रहा हूँ, तो यूनिट सी की नेटवर्थ थी 950 प्लस 490 माइनस 340। बट अगर कोई रिवैल्यूएशन हुआ है तो उसका इफेक्ट नलिफाई कीजिए, कोई रिवैल्यूएशन हुआ है तो उसका इफेक्ट हटा दीजिएगा। दूसरी बात, अगर आपने इसमें कोई भी ऐसा असेट है जो ठीक से डेप्रिशिएटेड नहीं था तो उसको एज पर सेक्शन 32 भी डेप्रिशिएट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है fixed assets of unit C includes land which was purchased for 90 lakh in the year 2008 and was revalued at 180 lakh. यानी कि आपका जो ओरिजिनल लैंड था वो 90 लाख का था और आपने उसको रिवैल्यू करके 180 कर दिया। इसका मतलब 90 लाख का आपने रिवैल्यूएशन करा हुआ है। तो जब आप असेट्स लेंगे तो 950 के जब आप असेट्स लेंगे तो इसमें से 90 जो रिवैल्यूएशन वाला अमाउंट है वो हटा दीजिएगा। तो 950 माइनस 90 करके देखिएगा। आगे लिखा हुआ है other fixed assets are reflected at 770 lakh which represents written down value of those assets. वो तो बाकी के असेट्स तो बिल्कुल ठीक हैं। The written down value of these assets are 630 lakh. अच्छा, इन्होंने क्या बोला कि बाकी के जो 950 है, सबसे पहले 950 के मैं पार्ट्स देख लेता हूँ। 950 में से 180 का तो लैंड था और बाकी का 770 के अदर असेट्स थे। तो ये हमें जो लैंड है उसको 180 नहीं लेना, उसका ओरिजिनल वैल्यू पर लेना है। कितनी थी वो 90 लाख रुपीस। जो बाकी का जो 90 लाख का रिवैल्यूएशन किया था, 90 लाख का रिवैल्यूएशन किया था उसको माइनस कर दीजिए और इसको 90 लाख लीजिए। और ये जो 770 के लाख के असेट्स थे, एक्चुअली इसकी जो रिटर्न डाउन वैल्यू होनी चाहिए एज पर income tax act वो 630 लाख होनी चाहिए, 630 लाख। तो आप प्लीज़ 950 मत लीजिएगा, जब टोटल असेट्स करेंगे तो 630 प्लस 90 लीजिएगा, ये दोनों वैल्यू सही है, ठीक है। तो जो 770 था उसकी एक्चुअल रिटर्न डाउन वैल्यू होनी चाहिए 630, और जो 180 का लैंड दिख रहा था उसको रिवैल्यूएशन का इफेक्ट हटाएँगे, रिवैल्यूएशन का इफेक्ट हटाने के बाद 90 आता है। तो 630 प्लस 90 लीजिएगा, प्लस 490 लीजिएगा अदर असेट्स, माइनस लाइबिलिटीज 340, ठीक है। और ये 2006 में बनी थी, इसका मतलब तो इसके ऊपर लॉन्ग टर्म capital गेन आने वाला है, 3 साल पुरानी थी, ठीक है। और नेटवर्थ का इंडेक्सेशन मत कीजिएगा, ठीक है।
ये सेक्शन 112 ए का क्वेश्चन था। कहते हैं कि Mister Saurabh provides you the following details with regard to the sale of certain securities by him. Sold 10,000 shares of A limited on 5/4/2020 at 650 per share. साढ़े छः सौ रुपये का इन्होंने शेयर बेच दिए, दस हज़ार शेयर्स। दस हज़ार शेयर्स बेचे हैं सिक्स फिफ्टी के, ठीक है, ये तो उसका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आ जाएगा। A limited is a listed company, these shares were acquired by Mister Saurabh on 2016 को इन्होंने खरीदे थे, यानी कि फर्स्ट फरवरी 2018 से पहले का परचेज है, ठीक है, उससे पहले का परचेज है, हंड्रेड रुपीज़ के खरीदे थे। तो इस केस में हम क्या लेते हैं, जो उसकी एक्चुअल कॉस्ट होती है, जो उसकी एक्चुअल कॉस्ट होती है उसकी, उसको फेयर मार्केट वैल्यू से, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन से, फुल फेयर मार्केट वैल्यू से as on one thirty one one two thousand eighteen compare करते हैं, ठीक है। इसकी फेयर मार्केट वैल्यू 31/1/2018 को कितनी थी, तो यहाँ पे दिया हुआ है कि इसको 31/1/2018 को इसकी शेयर्स की ट्रेडेड की वैल्यू क्या कितनी थी। हाईएस्ट प्राइस दे रखा है 300, एवरेज प्राइस दे रखा है, लोएस्ट प्राइस दे रखा है। आपको क्या लेना होता है, हाईएस्ट प्राइस, ठीक है, हाईएस्ट प्राइस लेना होता है 300। तो हम लोग क्या करेंगे, इसकी एक्चुअल कॉस्ट थी, एक्चुअल कॉस्ट थी 100 और इसकी fair market value as on January 2018 थी 300, विच एवर इज हायर लेना होता है, तो विच एवर इज हायर कितना आएगा 300। पर प्लीज़ ध्यान रखिएगा जब आप फेयर मार्केट वैल्यू ले रहे हो एक बार इसका सेलिंग प्राइस भी देख लीजिए। सेलिंग प्राइस कितना 650, क्योंकि आपको सेलिंग प्राइस देखना पड़ेगा कि फेयर मार्केट वैल्यू ज़्यादा तो प्राइस नहीं है, बिकॉज इन दोनों में से विच एवर इज लोअर लेना है पहले आपको। फेयर मार्केट वैल्यू है selling price whichever is lower कितना है 300, फिर इसकी एक्चुअल कॉस्ट 100, इन दोनों में से which ever is higher 300, ठीक है। आई बिलीव ये आप कर लेंगे आराम से, एक बार सॉल्यूशन देख लीजिएगा, ठीक है। ये मैंने डिटेल में, ये वाला क्वेश्चन डिटेल में मैंने लास्ट राउंड रिवीजन में भी डिस्कस किया था। अगर किसी भी स्टूडेंट को डाउट हो रहे हैं, ये फॉर एग्जांपल सॉल्व समझ नहीं आया क्योंकि अभी तो मैंने बहुत जल्दी करा दिया है इसको, तो प्लीज़ आप वो वीडियो भी देख लीजिए। मैं आई बटन में प्रोबेबली दे दूंगा, अदरवाइज आपको वो मिल जाएगी वीडियो आराम से, ठीक है। Last round revision for capital gain, ठीक है। जिन स्टूडेंट्स को समझ में आ गया ऑलरेडी, ठीक है, वो तो आ गया होगा, मतलब वन वन टू ए आपने बहुत बार कर लिया होगा, तो आगे बढ़ जाइएगा। अगर किसी को नहीं समझ में आया तो प्लीज़, अ, 10-15 मिनट के लिए वो वीडियो देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं, IFOS। काफ़ी ज़्यादा छोटा चैप्टर है, इनफैक्ट IFOS हो गया, नेक्स्ट चैप्टर Clubbing और सेट ऑफ कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, मुझे लगता है कि बहुत ईजी भी है और स्टूडेंट्स को बहुत अच्छे से ही आते हैं, तो इसका तो बहुत सुपर फास्ट रिविजन करेंगे, बिल्कुल ओवरव्यू देखेंगे बस, ठीक है। 56 से लेकर 59 तक सेक्शंस आते हैं IFOS में। 56 चार्जिंग सेक्शन है IFOS का। एक्चुअली 56 के दो पार्ट्स होते हैं, 56(1 एंड 56(2। 56(1 एक जनरल चार्जिंग सेक्शन IFOS का, जो सिंपल बातें कहते हैं कि अगर कोई भी इनकम रेवेन्यू नेचर की इनकम है, any income which is of revenue nature, और वो किसी भी दूसरे हेड में, बाकी चारों हेड में से किसी में भी कवर नहीं हो पाती, और वो सेक्शन 10 में एग्जेम्प्ट भी नहीं है, यानी कि टैक्सेबल भी है, रेवेन्यू नेचर भी है और चारों हेड्स कवर नहीं कर पाते, तो आप उसको IFOS में ला सकते हैं। इसीलिए हम लोग IFOS को रेसिडरी हेड भी बोलते हैं कि रिमेनिंग हेड है, बाकी चारों हेड्स में नहीं आ पाया तो IFOS में आ जाएगा। 56(2 स्पेसिफिक IFOS का चार्जिंग सेक्शन है। कुछ इनकम ऐसी है जो स्पेसिफिकली IFOS ने बोली है कि इसको आप IFOS की इनकम ही बनाइएगा। जैसे कि डिविडेंड की इनकम हो गई, हमेशा IFOS की इनकम बनाएंगे। Casual income, lottery, game show, quiz वगैरह से अगर इनकम आती है तो ये भी IFOS की इनकम बनेगी। गिफ्ट्स मिल, मिलते हैं जब हमें, ठीक है, रिलेटिव्स को मिलते हैं तो एग्जेम्प्ट होते हैं, बाकी दूसरे लोगों से जब गिफ्ट्स मिलते हैं तो again it is taxable, covered under IFOS। Advance money forfeited, जिसकी बातें हम कैपिटल गेन में करते थे, एडवांस मनी फोरफीट किया तो डायरेक्टली आप IFOS की इनकम बनाइएगा। इंटरेस्ट की इनकम हो रही है अगर आपका बिजनेस नहीं है, फॉर एग्जांपल अगर आप बैंकिंग वगैरह बिजनेस में हैं तो ऑब्वियसली इंटरेस्ट की इनकम हमारी बिजनेस इनकम बन जाती है, बट अगर वो बिजनेस नहीं है हमारा तो फिर उसको हम IFOS की इनकम बना लेते हैं। या फिर इंटरेस्ट ऑन डिलेड कंपनसेशन, जब कंपनसेशन हमारा किसी चीज़ को गवर्नमेंट ने कंपलसरी एक्वायर किया और उसको बोला कि अब आपको हम कंपनसेशन देंगे, बट उसको डिले कर दिया, तो जो उसके ऊपर इंटरेस्ट मिलता है that is also covered under IFOS। और हमारा जो सेक्शन 57 है Deductions अंडर IFOS, उसमें से 50% फ्लैट डिडक्शन भी दे देता है। तो ऐसी बातें हम कुछ चार्जिंग सेक्शन और 56(2)(1 और 56(2 में करते हैं। <clears throat> रुकना नहीं चाहिए। 1 2 3। चलिए नेक्स्ट चैप्टर डिस्कस करते हैं IFOS का। कंपैरेटिवली काफ़ी इजी चैप्टर है ये IFOS। इनफैक्ट आगे का चैप्टर Clubbing और Setoff, मुझे लगता है कि स्टूडेंट्स इसमें बहुत ज़्यादा सुपर कंफर्टेबल होते हैं बिकॉज बहुत छोटे-छोटे चैप्टर्स हैं, सबको ईजिली समझ में आते हैं, तो हम लोग भी इसको बहुत कम समय लगाएंगे और जल्दी से रिविजन करके आगे बढ़ जाएंगे। IFOS में ना चार सेक्शंस आते हैं, 56, 57, 58 और 59। इनफैक्ट मैं ना IFOS को मिनी PGBP भी कहता हूँ, बिल्कुल बिल्कुल PGBP जैसे नेचर का ये सेक्शन, ये चैप्टर होता है। 56 यहाँ पर चार्जिंग सेक्शन है। चार्जिंग सेक्शन बताता है कि कब इनकम हमारी IFOS की जाती है। 56 के एक्चुअली दो पार्ट हैं, 56(1 और 56(2। 56(1 एक जनरल चार्जिंग सेक्शन है, वो कहता है कि हमारी इनकम IFOS की तब बन जाती है अगर वो किसी भी चार हेड्स में कवर्ड नहीं हो पाई, ठीक है, Salary, House property, PGBP और कैपिटल गेन में कवर नहीं हो पाई। दूसरी बात, वो रेवेन्यू नेचर की इनकम थी, ठीक है, और वो सेक्शन 10 में एग्जेम्प्ट भी नहीं है, मतलब टैक्सेबल इनकम है, रेवेन्यू नेचर की इनकम है, किसी दूसरे हेड में कवर नहीं हो पाई है, तो उसको आप IFOS की इनकम बना दीजिएगा। इसीलिए हम लोग ना IFOS को रेसिडरी हेड भी बोलते हैं, रिमेनिंग हेड है, जहाँ जो बाकी जगह पर टैक्सेबल नहीं हो पाया उसको IFOS में कर दीजिए आप टैक्सेबल। इसी यहाँ पर 56(2 भी है, 56(1 तो जनरल चार्जिंग सेक्शन है, बट 56(2 स्पेसिफिक चार्जिंग सेक्शन है। स्पेसिफिक का मतलब ये है कि यहाँ पर 56(2 में कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, कुछ इनकम लिखी हुई है और उसको स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि आप IFOS की इनकम ही होते हैं, जैसे कि डिविडेंड की इनकम, ठीक है, डिविडेंड की इनकम आती है तो आप कहीं और देखे ही मत, उसको सीधे सीधा IFOS में रख दीजिए। इनफैक्ट जो लोग, अ, स्टॉक ब्रोकर्स होते हैं, स्टॉक ब्रोकर्स का काम होता है कि शेयर्स खरीदना फिर बेचना, तो उनकी इनकम PGBP की होती है, बट अगर उनका डिविडेंड इनकम आए तो वो भी IFOS में ही जाती है। याद कर लीजिए, डिविडेंड इनकम IFOS में जाती है। इनफैक्ट अगर हमें गिफ्ट्स मिल जाते हैं, ठीक है, गिफ्ट्स मिल जाते हैं, अगर वो हमें एम्प्लॉयर से मिलते हैं तो आपको पता है सैलरी इनकम होती है। इनकेस अगर in the course of business या प्रोफेशन मिल जाते हैं तो PGBP 28 ने बताया था, बट बाकी लोगों से जब गिफ्ट्स मिलते हैं तो IFOS में आते हैं। हाँ, ये बात अलग है जो रिलेटिव से मिलते हैं वो एग्जेम्प्ट होते हैं, या फिर आपकी जो कैजुअल इनकम होती है, लॉटरी, गेम शो वगैरह से जो इनकम मिलती है, यहाँ पर IFOS की इनकम ही मानी जाती है। कोई भी आपको इंटरेस्ट रिसीव हुआ है डिलेड कंपनसेशन पर, किस कोई चीज़ कंपलसरी एक्वायर हुई थी, गवर्नमेंट ने उसको कंपनसेशन दिया बट लेट कर दिया, उसको डिले कर दिया, तो जो भी इंटरेस्ट मिलता है वो भी IFOS में जाता है, आपको पता है। बट इसमें से 50% फ्लैट डिडक्शन भी मिलती है। 57 जो Deductions का चैप्टर सेक्शन है वो कहता है कि उसमें से 50% फ्लैट डिडक्शन भी दे देगा। एडवांस मनी फोरफीटेड, जो हमने कैपिटल गेन में भी बातें की थी कि वन फोर टू थाउजेंड फोर्टीन से पहले तो तक वो IFOS में नहीं था, but one four two thousand fourteen onwards अब जो भी एडवांस मनी फोरफीटेड होगा वो यहाँ पर ही टैक्सेबल होता है, ठीक है। अगर आपने प्लांट एंड मशीनरी रेंट पर दिया है, फर्नीचर रेंट पर दिया है, या तो अगर आपका बिजनेस है रेंट पर देने का तब तो अलग बात है, बट अगर आपका बिजनेस नहीं है फिर भी आपने रेंट पर दे दिया तो उसको यहाँ पर ही लाइएगा। तो इस तरह की इनकम हमारी IFOS की इनकम आती है। गिफ्ट्स की बातें कर लेते हैं सबसे पहले। कैश गिफ्ट अगर मिलते हैं, अच्छा सबसे पहले ये मैं बातें कर लेता हूँ कि गिफ्ट्स कब कब एग्जेम्प्ट होते हैं, किन लोगों से अगर मिले या फिर किसी पर्टिकुलर डे पर जब गिफ्ट मिलते हैं, शादी वाले दिन, तो वो एग्जेम्प्ट होते हैं। तो अगर ये गिफ्ट्स हमें रिलेटिव से मिलते हैं तो एग्जेम्प्ट होते हैं। रिलेटिव का मतलब, रिलेटिव की डेफिनेशन में काफ़ी लोग आते हैं, जो हमारे आसपास के रिश्तेदार हैं वो सब लोग रिलेटिव की डेफिनेशन में आते हैं। स्पाउस ऑफ द इंडिविजुअल, ठीक है, इंडिविजुअल को अपने स्पाउस से, ठीक है, हस्बैंड को वाइफ से गिफ्ट मिले या वाइफ को हस्बैंड से गिफ्ट मिले, एग्जेम्प्ट कर दीजिएगा। अपने ब्रदर या सिस्टर से गिफ्ट मिले, एग्जेम्प्ट कर दीजिएगा। स्पाउस के ब्रदर या सिस्टर से गिफ्ट मिले, ठीक है, स्पाउस के ब्रदर या सिस्टर से गिफ्ट मिले तो भी एग्जेम्प्ट कर दीजिएगा। आ, चाचा चाची से गिफ्ट मिले मिलेगा, ठीक है, पेरेंट्स के ब्रदर जो सिस्टर हैं, बुआ जी से गिफ्ट्स मिल, मिलेंगे तो एग्जेम्प्ट कर देंगे। मौसी से गिफ्ट मिलेगा तो एग्जेम्प्ट कर देंगे। लीनियर असेंडेंट और descendant of the individual, lineal ascendant descendant क्या होगा कि इंडिविजुअल के ऊपर उसके पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स से गिफ्ट मिले तो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। बच्चों से, चिल्ड्रन या ग्रैंड चिल्ड्रन से गिफ्ट्स मिले तो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। Lineal ascendant descendant of the spouse of the individual, ठीक है, स्पाउस के पेरेंट्स से गिफ्ट मिले, ठीक है, या उनके ग्रैंड पेरेंट्स से गिफ्ट मिले तो भी एग्जेम्प्ट हो जाएगा। मतलब father in law, mother in law से भी गिफ्ट मिले तो एग्जेम्प्ट कर दीजिएगा। और जिनकी बातें भी हमने ऊपर की है उनके स्पाउस से भी गिफ्ट मिले, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अंकल से, मतलब चाचा जी से गिफ्ट मिल रहा है तो उनके स्पाउस चाची से भी गिफ्ट मिले तो भी एग्जेम्प्ट रहेगा। मामा जी से गिफ्ट मिलेगा तो भी एग्जेम्प्ट है, उनकी वाइफ मामी जी से गिफ्ट मिलेगा तो भी एग्जेम्प्ट रहेगा, ठीक है। रिलेटिव से गिफ्ट्स एग्जेम्प्ट होंगे on the occasion of marriage, ठीक है, शादी वाले दिन जिसकी शादी है उसको गिफ्ट मिल रहा है तो एग्जेम्प्ट होगा। ऐसे नहीं कि शादी किसी और की है, गिफ्ट किसी और को मिल रहा है तो एग्जेम्प्ट कर दीजिएगा, नहीं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मिस्टर ए की शादी है और मिस्टर ए के फादर को अगर गिफ्ट मिलता है तो टैक्सेबल हो जाएगा, उसके फादर की शादी थोड़ी है, ठीक है, मिस्टर ए की शादी है तो मिस्टर ए या उस उनकी जो ब्राइड है या ठीक है, ब्राइड को या ब्राइड ग्रूम को गिफ्ट जब गिफ्ट मिलता है तब एग्जेम्प्ट करेंगे हम लोग। एनिवर्सरी वाले दिन गिफ्ट मिलेगा, बर्थडे वाले गिफ्ट दिन गिफ्ट मिलेगा तो टैक्सेबल हो जाएगा। It is only on marriage, ठीक है, मैरिज ऑफ द इंडिविजुअल, ठीक है। अंडर अ विल और बाय वे ऑफ इनहेरिटेंस, ये विल नहीं है, विल है ये, ठीक है। अंडर अ विल और बाय वे ऑफ इनहेरिटेंस, ठीक है, विल में जब हमें पैसे या कोई भी गिफ्ट मिलते हैं from any local authority, from any fund और फाउंडेशन और university as referred in section ten twenty three C, या फ्रॉम एनी ट्रस्ट और institution registered under section twelve A, यहाँ से जब हमें पैसे मिलते हैं तो ये एग्जेम्प्ट हो जाएंगे, ठीक है। मेनली आप याद रखिएगा रिलेटिव से और on the occasion of marriage, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ही आता रहता है। इसके अलावा बाकी लोगों से जब आपको गिफ्ट्स मिलते हैं तो टैक्सेबल कर देते हैं, मतलब फ्रेंड्स वगैरह से गिफ्ट्स मिलते हैं तो टैक्सेबल हो जाएगा। अब जितने भी हमें गिफ्ट्स मिलते हैं उसकी हम तीन कैटेगरी बनाते हैं कि कैश गिफ्ट क्या था और बाकी अदर गिफ्ट्स को अलग करते हैं, ठीक है। अदर गिफ्ट्स में भी मूवेबल गिफ्ट्स अलग करेंगे और इमूवेबल गिफ्ट्स को अलग करेंगे, ठीक है। तो कैश गिफ्ट्स जितने भी मिले आपको ड्यूरिंग द ईयर, जितने भी कैश गिफ्ट मिले, जितने भी लोगों से मिले हैं, टोटल उसका एग्रीगेट कीजिए। अगर एग्रीगेट फिफ्टी थाउजेंड तक आता है, बस उससे ज़्यादा नहीं जाता तो छोड़ दीजिए, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। बट फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर चला गया, अगर फॉर एग्जाम्पल फिफ्टी वन थाउजेंड हो गया, उस केस में फिर पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। तो कैश गिफ्ट्स अगर पचास हज़ार से ज़्यादा मिल रहे हैं फिर एंटायरली टैक्सेबल हो जाएगा, फिर फिफ्टी वन थाउजेंड पूरा का पूरा IFOS की इनकम बना दीजिएगा। अगर आपको मूवेबल गिफ्ट्स मिलते हैं, अब मूवेबल गिफ्ट्स में क्या होगा सर, अगर हमें कार मिली, वॉच मिली, मोबाइल फ़ोन मिला, नहीं, आपको कौन से गिफ्ट्स लेने हैं जो एक्चुअली कैपिटल असेट नेचर के होते हैं, ठीक है। यहाँ पर जब मैं मूवेबल गिफ्ट्स की बातें कर रहा हूँ तो जो कैपिटल असेट्स नेचर के गिफ्ट्स हैं हम वो देखेंगे, जैसे ज्वेलरी मिली, प्रेशियस स्टोन या सेमी प्रेशियस स्टोन मिला, महंगी पेंटिंग्स, आर्कोलॉजिकल कलेक्शंस मिले, हम उसकी बातें कर रहे हैं। अगर आपको लैपटॉप, देखो लैपटॉप मूवेबल गिफ्ट होता है, लैपटॉप, कार वगैरह ये सब मिले तो प्लीज़ उनको मत लीजिएगा, बिकॉज वो कैपिटल असेट्स नहीं होते, ठीक है, वो कैपिटल असेट्स नहीं होते। तो अगर वो आपको गिफ्ट में मिलते हैं तो जितने भी आपको मूवेबल गिफ्ट्स मिले हैं उनका एग्रीगेट कीजिएगा। अगर एग्रीगेट फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड कर जाए तो टैक्सेबल कर दीजिएगा, फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा ना आए, फिफ्टी थाउजेंड तक रहे तो छोड़ दीजिएगा, ठीक है। कैश गिफ्ट्स को अलग रखिएगा, मूवेबल गिफ्ट्स को अलग रखिएगा। इनकेस अगर आपने मूवेबल गिफ्ट्स खरीदे हैं सस्ते में, ठीक है, यानी कि आपने उनको एक्चुअली परचेज किया है बट वो सस्ती अमाउंट में किया है, तो भी वो टैक्सेबल हो जाता है, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि आपको कितना सस्ता मिला, यानी कि आ, उनकी फेयर मार्केट वैल्यू कितनी थी और आपने इसका कितना पैसा पे किया है, इसको अलग रखना है। यानी कि हम लोग क्या करते हैं, जो मूवेबल गिफ्ट्स हमें फ्री में मिलते हैं उसको अलग कीजिए, और जो आपको विद कुछ ना कुछ आपने कंसिडरेशन उसकी पे की है, कम पे की है बट कुछ ना कुछ आपने की है, उसको प्लीज़ सेपरेट रखिएगा। यानी कि हम लोगों को क्या करना है, कैश गिफ्ट्स को अलग रखना है, मूवेबल को अलग रखना है, इमूवेबल को अलग रखना है, ठीक है। कैश गिफ्ट का अपना पचास हज़ार देखना है। मूवेबल गिफ्ट्स के भी दो पार्ट्स हो जाते हैं कि वो गिफ्ट जो आपको एक्चुअली गिफ्ट की तरह मिले, जिसके बदले में आपने कुछ पैसे नहीं दिए, उसको अलग रखिएगा विदाउट कंसिडरेशन, उसका एग्रीगेट अलग कीजिएगा फिफ्टी थाउजेंड। बट जिसके आपने कुछ ना कुछ पैसे दिए, मैं ऐसा कह सकता हूँ कि आपने उसको खरीदा सस्ते अमाउंट में, ठीक है, बट आपके लिए वो कैपिटल एसेट नेचर का होना चाहिए, ये याद रखिएगा, आपके लिए वो कैपिटल एसेट नेचर का होना चाहिए, तभी यहाँ पर आएगा।
तो फॉर एग्जाम्पल आपने, आपको ज्वेलरी आपने खरीदी और वो jewellery for example one lakh rupees की फेयर मार्केट वैल्यू थी, बट आपको मिल गई वो फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ में, तो कितना सस्ता मिल गया आपको? सिक्सटी थाउजेंड का सस्ता ये मिल गया है, ठीक है। तो ऐसा जितना भी आपको ऐसे गिफ्ट्स मिले हैं जो एक्चुअली आपने गिफ्ट्स नहीं बोलना चाहिए इसको, इसको आपको आपने परचेज किया है बट विद लेस कंसिडरेशन, तो आपको देखना पड़ेगा कि मुझे कितना फ़ायदा हुआ है। अगर ये टोटल फ़ायदा आपको पचास हज़ार को एक्सीड कर जाता है तभी आपकी इनकम बन जाएगी, ये फ़ायदा आपकी इनकम बन जाएगी। बट अगर इसका डिफरेंस पचास हज़ार तक आता है, उससे कम आता है, फिर आप छोड़ दीजिएगा इसको, ठीक है। तो जितना भी आपकी एग्रीगेट फेयर मार्केट वैल्यू, ये देखा जाएगा कि इसकी फेयर मार्केट वैल्यू इतने सारे गिफ्ट्स, इतने सारी असेट्स की कितनी थी और आपने उसको कितना पैसा पे किया है, ठीक है। अगर ये फ़ायदा पचास हज़ार से ऊपर हो जाए तो टैक्सेबल कर दीजिएगा, अदरवाइज छोड़ दीजिएगा, ठीक है। बट वो याद रखिए, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, ऐसे गिफ्ट्स आपके कैपिटल नेचर के होने चाहिए। इनकेस आपको इमूवेबल गिफ्ट्स मिलते हैं, इमूवेबल गिफ्ट्स के बारे में आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले वही देखेंगे कि विदाउट कंसिडरेशन आपको कितने इमूवेबल गिफ्ट्स मिले, लैंड या बिल्डिंग मिले जिसके बदले में आपने कुछ पैसे पे नहीं किए हैं। सबको अलग-अलग रखना है। यहाँ पर आप एग्रीगेट करते थे बट यहाँ पर सबको अलग-अलग रखना है। और किसी की भी स्टैम्प वैल्यू जो आपको फ्री में मिली है इमूवेबल प्रॉपर्टी, अगर उसकी स्टैम्प वैल्यू पचास हज़ार से ज़्यादा है, ईच इंडिविजुअली देखना है आपको, अगर किसी की भी स्टैम्प वैल्यू पचास हज़ार से ऊपर है तो उसको आप इनकम बना देंगे, अगर किसी की वैल्यू पचास हज़ार या उससे कम है तो उसको छोड़ दीजिएगा। प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, इमूवेबल प्रॉपर्टी तो पचास हज़ार से तो ऊपर होगी ही होगी। दूसरा केस, अगर आपको इमूवेबल प्रॉपर्टी सस्ते में मिली, आपने उसके पैसे तो दिए हैं बट बहुत कम पैसे दिए हैं, तो जितना आपको फ़ायदा हुआ है वो आपकी इनकम बना देंगे। तो कैसे देखना पड़ेगा कि उस इमूवेबल प्रॉपर्टी की स्टैम्प वैल्यू कितनी थी और आपने कितनी कंसिडरेशन पे की है, उसको माइनस करके देखिए, मतलब आपको फ़ायदा कितना हुआ। अगर ये फ़ायदा फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा का है तो इनकम बन जाएगी, अगर ये फ़ायदा फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ या उससे कम का है तो छोड़ दीजिएगा, फिर आप इनकम मत बनाइएगा, ठीक है। ये बात समझ में आती है। दूसरी बात, इंडिविजुअली देखना है आपको, एग्रीगेट नहीं करना है यहाँ पर। तीसरी बात, क्योंकि आपको पता है एक टेन परसेंट की रिलैक्सेशन भी होती है, जैसे हमने फिफ्टी सी वगैरह में पढ़ा था, फोर्टी थ्री सी ए में पढ़ा था, टेन परसेंट की रिलैक्सेशन है, तो यहाँ पर भी वो टेन परसेंट की रिलैक्सेशन भी चलेगी। तो जितना भी कंसिडरेशन आपने पे की है उसका टेन परसेंट ऐड करके देख लीजिएगा, या मैं ऐसे बोल सकता हूँ उसका हंड्रेड एंड टेन परसेंट करके देख लीजिएगा। अगर स्टैम्प वैल्यू उससे एक्सीड ना, ना करे तो फिर भी वो फिर हमारा गिफ्ट नहीं बनेगा। तो इस एक, अ, तरीके से मैं सिंपल तरीके से ये बता सकता हूँ कि जो आपका डिफरेंस आ रहा है उसको फिफ्टी थाउजेंड से कंपेयर करें और ten percent of actual consideration जो आपने पे की है, whichever is higher, whichever is higher, ठीक है, उसको देखना है, उसको आप अपनी इनकम बना दीजिएगा। सिंपल शब्दों में तो मैं ये कह सकता हूँ आपसे, ठीक है। क्या हम, हमें जो स्टैम्प वैल्यू देखनी है वो कौन से दिन की देखनी है, जिस दिन रजिस्ट्रेशन होता है उस दिन की देखनी है। बट क्या हम सर पुरानी स्टैम्प वैल्यू भी देख सकते हैं एग्रीमेंट डेट की? हाँ जी बिल्कुल दे सक-, देख सकते हैं। अगर आपका पुराना डेट का एग्रीमेंट है प्लस आपने कुछ ना कुछ कंसिडरेशन आपने पे की थी other than cash, other than cash, bearer cheque, cross cheque के अलावा, मतलब अकाउंट पे चेक वगैरह के थ्रू बैंकिंग ट्रांजेक्शन हुई थी, तो आप पुरानी स्टैम्प वैल्यू भी ले सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट आ जाइएगा सेक्शन 57 Deductions. क्या क्या हमें Deductions मिलती हैं? तो एक इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा डिडक्शन है डिविडेंड की। जब भी अभी आपकी डिविडेंड की इनकम आ रही है, ठीक है, आपकी डिविडेंड की इनकम आ रही है अपने शेयर्स के ऊपर या म्यूचुअल फंड्स के ऊपर आपकी इनकम आ रही है, तो उसमें से एक्सपेंस अलाउड है। कौन सा एक्सपेंस? अगर आपने शेयर्स में इन्वेस्ट किया था और उसके बदले में आपने जो इन्वेस्टमेंट की थी, ये इन्वेस्टमेंट का पैसा आपने उधार लिया था, मतलब लोन लिया था, तो उसके ऊपर का आप इंटरेस्ट जो आप पे कर रहे हैं वो अलाउ हो सकता है, but maximum 20% of such income. जितनी आपकी ये डिविडेंड इनकम आ रही है ना, उसका सिर्फ 20% तक अलाउड है, इसके अलावा कोई और डिडक्शन नहीं मिलेगी डिविडेंड में से, ठीक है। ये बात समझ में आती है। फैमिली पेंशन जब मिलती है, ठीक है, अगर मान लेते हैं कि आप New taxation scheme follow कर रहे हैं तो फैमिली पेंशन से कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगी, बट अगर आप एग्जिस्टिंग स्कीम फॉलो कर रहे हैं तो जितनी भी फैमिली पेंशन मिलती है उसका 1/3 ऑफ सच पेंशन या 15,000 which ever is lower, उसकी डिडक्शन आपको मिल जाती है। इंटरेस्ट ऑन डिलेड कंपनसेशन मैंने अभी बताया था आपको, 50% फ्लैट डिडक्शन मिलती है। पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट से, पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट से जब इंटरेस्ट मिलता है तो उसमें से 3500 यहाँ से डिडक्शन मिल जाएगी। अगर वो जॉइंट अकाउंट है तो 7000 मिल जाएगी। ये 7000 है, 7500 नहीं है, ठीक है, 7000 मिलेगी, ठीक है। और बाकी जो दूसरी इनकम होती है IFOS की, उसमें से जो भी कोई रेवेन्यू एक्सपेंसेस है वगैरह वो आप माइनस कर सकते हो। कैपिटल नेचर के एक्सपेंसेस माइनस नहीं होंगे, रेवेन्यू नेचर के होने चाहिए। कोई भी प्रोहिबिटेड है, इलीगल एक्सपेंस है, वो सब माइनस नहीं होंगे। वो बातें 58 में भी लिखी हुई हैं। कोई भी आपने एक्सपेंस करा है, एक दिन में 10,000 से ज़्यादा पे कर दिया, अलाउड नहीं होगा। किसी रिलेटेड पार्टी को फेयर मार्केट वैल्यू से ज़्यादा पे कर दिया, वो सब अलाउड नहीं होते हैं। अगर आपने इंडिया के बाहर कोई पेमेंट करी है इंटरेस्ट वगैरह की, तो TDS डिडक्ट करके की हो तभी अलाउड होगी, TDS डिडक्ट नहीं करा है तो आपकी अलाउड नहीं होगी। सेक्शन 59 बहुत सिंपल सेक्शन है। वो कहते हैं कि अगर आपने कोई भी IFOS में एक्सपेंस माना था और बाद में ये आपकी रिकवरी हो जाती है, मान लेते हैं एक्सपेंस आपका रिकवर हो जाता है बाद में, तो ये आपकी डीम्ड IFOS की इनकम बन जाती है। तो एक छोटा सा चैप्टर था IFOS का। नेक्स्ट पर आते हैं Clubbing of income. Clubbing of income बिल्कुल बहुत ज़्यादा इजी चैप्टर है और I believe कि आप सबको अच्छे से आता होगा ये चैप्टर और इंपॉर्टेंट है। Exams में आप इसमें से क्वेश्चंस देख सकते हैं Clubbing of income में, कहीं ना कहीं इसका रेफरेंस आ ही जाता है। सबसे पहले अगर आपने कोई किसी भी इंडिविजुअल ने अगर या किसी भी पर्सन ने अपना असेट ट्रांसफ़र नहीं किया, सिर्फ इनकम ट्रांसफ़र करी, सिर्फ इनकम ट्रांसफ़र की है तो हमेशा Clubbing होगी। सिर्फ विदाउट ट्रांसफ़र ऑफ असेट हमेशा Clubbing होगी। दूसरा, अगर आपने परमानेंट बेसिस पर अपना असेट ट्रांसफ़र नहीं किया, सिर्फ टेम्परेरी बेसिस पर किया, रिवोकेबल ट्रांसफ़र किया है असेट का, ठीक है, और आप कहते हैं कि अपनी इनकम डाइवर्ट करने के लिए सिर्फ कुछ टाइम के लिए आपने असेट ट्रांसफ़र किया, तो हम मानेंगे कि Clubbing होगी, उस केस में भी Clubbing होगी। थर्ड वाला पॉइंट ये कहता है कि अगर आपने कोई भी असेट ट्रांसफ़र किया विद अ कंडीशन कि ये मैं रिवोक कर सकता हूँ, but not until the life time of the transferee, जब तक उस वो जिंदा रहेगा तब तक मैं इसको वापस नहीं ले सकता, तो इसको हम ऑलमोस्ट परमानेंट ट्रांसफर मानते हैं, तो इस केस में Clubbing नहीं होती है। मतलब ऑल्दो ये रिवोकेबल ट्रांसफर है, but revocable with the condition कि जब तक उसका लाइफ टाइम रहेगा तब तक हम रिवोक नहीं कर सकते, तो एक तरीके से ये परमानेंट ही हो जाता है, तो उस केस में Clubbing आप नहीं करेंगे। प्रोविजंस रिलेटेड टू स्पाउस या सन्स वाइफ के बारे में प्रोविजंस है, दोनों के ऑलमोस्ट सेम सिमिलर प्रोविजंस होते हैं। पहले स्पाउस के बारे में बातें कर लेते हैं कि अगर फॉर एग्जाम्पल किसी भी इंडिविजुअल का किसी कंसर्न में सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है और उसके स्पाउस को वहाँ से कोई भी रेम्यूनरेशन मिलती है, तो जो उसको रेम्यूनरेशन मिल रही है स्पाउस को, उसको Clubbing आप कर देंगे, उसको वापस Clubbing कर देंगे उस इंडिविजुअल के हाथों में जिसका सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है। बट अगर स्पाउस के पास उस टेक्निकल स्किल्स थे, वो पर्टिकुलर नॉलेज थी, या फिर वो अपनी सैलरी जस्टिफाई करती हैं, तो फिर Clubbing नहीं होगी। बट अगर वो ऐसा कुछ जस्टिफाई नहीं करते तो वो Clubbing हो जाएगी, ठीक है। इनकेस अगर दोनों ही हस्बैंड वाइफ का सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है तो किसके हाथों में आप Clubbing करेंगे, जिसकी अदर इनकम ज़्यादा है, जिसकी भी other income before such clubbing ज़्यादा है, आप उसके हाथों में Clubbing करेंगे। और नेक्स्ट ईयर भी आप आगे के सब्सिक्वेंट ईयर में भी उन्हीं के हाथों में Clubbing करते रहेंगे जब तक असेसिंग ऑफिसर इसको चेंज नहीं करता है। तो असेट ट्रांसफर टू स्पाउस, अगर कोई भी इंडिविजुअल ने अपने स्पाउस को असेट ट्रांसफर किया विदाउट एडिक्वेट कंसिडरेशन, ठीक है, विदाउट कंसिडरेशन या without inadequate, without adequate consideration, तो जितनी भी उस असेट से इनकम आती है, जितनी भी उस असेट से इनकम आती है वो भी वापस Clubbing हो जाएगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल मिस्टर ए ने, ठीक है, डिबेंचर्स ट्रांसफर कर दिए अपनी वाइफ को, डिबेंचर्स ट्रांसफर कर दिए अपनी वाइफ को, तो डिबेंचर के ऊपर जो इंटरेस्ट आता है तो वापस वो मिस्टर ए के हाथों में Clubbing हो जाएगी, ठीक है। बट हाँ, इस इंटरेस्ट को वाइफ ने कहीं और इन्वेस्ट कर दिया, तो इस इंटरेस्ट को वाइफ ने कहीं और इन्वेस्ट कर दिया, वहाँ से इनकम आने लगी, उसकी Clubbing मत करना। हम लोग कहते हैं कि जो असेट ट्रांसफर किया था उसके ऊपर इनकम तो क्लब होगी, बट क्लब्ड इनकम के ऊपर इनकम वो क्लब नहीं होगी। याद आता है ये वाली बात है? तो क्लब्ड इनकम के ऊपर वाली इनकम क्लब मत करिएगा, सिर्फ जो असेट ट्रांसफर किया उसके ऊपर जो इनकम आ रही है वो क्लब कर दीजिएगा। अगर वो असेट ट्रांसफर किया था डिबेंचर्स और मान लेते हैं कि वाइफ ने इसको बेच के कुछ और असेट कन्वर्ट कर लिया, तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो भी Clubbing होगी। यानी कि अगर असेट्स की शेप या फॉर्म चेंज हो जाती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इससे भी आप Clubbing ही करेंगे, ठीक है, यहाँ पर भी आप Clubbing ही करेंगे। दूसरा, अगर कोई भी इंडिविजुअल अपने स्पाउस के बिजनेस में पैसे इन्वेस्ट करता है तो जो, जो उस बिजनेस से प्रॉफिट आ रहे हैं उस प्रॉफिट का भी कुछ अमाउंट क्लब होगा। वो कैसे हम लोग निकालेंगे, एक सिंपल फॉर्मूला है और ये फॉर्मूला याद करने की भी ज़रूरत नहीं होती, बहुत ईजी फॉर्मूला होता है ये, हम लोग अपनी रेगुलर क्लास में बहुत ईजिली इसको कर लेते हैं। अभी तो फिलहाल मैं पढ़ा ही रहा हूँ बस इसको। तो कैपिटल इन्वेस्टेड, जितना भी कैपिटल इन्वेस्टेड, ठीक है, यहाँ पर देखते हैं कि टोटल कैपिटल कितनी थी, टोटल कैपिटल बिजनेस में कितनी थी as on first day of the previous year, as on first day of the previous year, क्योंकि हम लोग हमेशा मानते हैं जो भी हमने रिटर्न अर्न करी होगी वो ओपनिंग कैपिटल पर की होगी, इसलिए हम अपनी देखते हैं कि टोटल बिजनेस की कैपिटल कितनी थी as on first day of the previous year और इंडिविजुअल ने कितना पैसा ट्रांसफर किया था एज ऑन फर्स्ट डे। अगर उसने ड्यूरिंग द ईयर किया था फिर नहीं लेना है आपको, बट अगर एज ऑन फर्स्ट डे पैसा ट्रांसफर ऑलरेडी था, पैसा इन्वेस्टेड था बिजनेस में, ठीक है, उस इंडिविजुअल का, तो उसका प्रोपोर्शन करना है। तो सिंपल हम क्या करेंगे, उस प्रॉफिट को हम प्रोपोर्शन कर देंगे कि टोटल बिजनेस की कैपिटल कितनी थी और इंडिविजुअल ने उसमें कितना पैसा लगाया था। पर प्लीज़ याद रखिएगा प्रीवियस ईयर के फर्स्ट डे देखना है आपको, ठीक है। सिमिलरली सन्स वाइफ के भी प्रोविजंस होंगे। माइनर चाइल्ड के, माइनर चाइल्ड की अगर कोई भी इनकम होगी वो पेरेंट के हाथों में क्लब होगी, या तो फादर के हाथ में या फिर मदर के हाथ में, ठीक है। अगर मान लेते हैं सिंगल पेरेंट है फिर तो सिर्फ उन्हीं पेरेंट के हाथों में क्लब होंगी जिनके साथ वो रहते हैं। बट अगर मान लेते हैं नॉर्मल बिल्कुल सिनेरियो चल रहा है तो फादर या मदर के किसके हाथों में क्लबिंग करोगे, जिसकी इनकम ज़्यादा है, जिसकी भी इनकम ज़्यादा है बिफोर सच क्लबिंग उसके हाथों में क्लबिंग करते हैं हम लोग, और सब्सिक्वेंट ईयर में भी तब तक करते रहते हैं जब तक असेसिंग ऑफिसर इसको चेंज नहीं करता है। अगर आप न्यू स्कीम फॉलो कर रहे हैं तो कोई डिडक्शन नहीं मिलती है, सिर्फ क्लबिंग होगी। बट अगर आप एग्जिस्टिंग स्कीम फॉलो कर रहे हैं तो जब कभी भी क्लबिंग होती है उसमें से 1500 पर चाइल्ड, ठीक है, पर मंथ नहीं है, बस एक चाइल्ड के जब कभी भी क्लबिंग करोगे 1500, दूसरे चाइल्ड की क्लबिंग करो 1500 की रिडक्शन दे देते हैं। बट एग्जिस्टिंग स्कीम में, न्यू स्कीम में ये 1500 वाली डिडक्शन नहीं मिलती है। कुछ केसेस में क्लबिंग नहीं होती है। अगर चाइल्ड ने अपने नॉलेज से, अपने स्किल से, अपने मैनुअल लेबर से, फिजिकल लेबर से इनकम अर्न करी है तो भी क्लबिंग नहीं होती है, और अगर चाइल्ड फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो भी क्लबिंग नहीं होगी, ठीक है, तो भी क्लबिंग नहीं होती है। अगर किसी भी इंडिविजुअल ने कोई भी अपनी प्रॉपर्टी पर को अपने एच यू एफ को दे दिया, ठीक है, विदाउट एडिक्वेट कंसिडरेशन, तो इस प्रॉपर्टी से आने वाली इनकम भी वापस इंडिविजुअल के हाथों में ही क्लब होती है। बट हाँ, अगर एच यू एफ का पार्टीशन हो जाए तब क्लबिंग सिर्फ जितना इंडिविजुअल का शेयर है प्लस जितना इसकी वाइफ का शेयर है सिर्फ उतना ही क्लबिंग होता है, ठीक है, उतना ही ऐड होगा, फिर और कुछ नहीं होगा। बट अगर जब तक एच यू एफ का पार्टीशन नहीं हुआ तो पूरी की पूरी इनकम इंडिविजुअल के हाथों में ही रहती है। तो सिंपल चैप्टर है क्लबिंग का, तो आई बिलीव ये आप जल्दी से कर लेंगे। आप चाहें तो अभी भी इस यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लीजिएगा, ठीक है, यहाँ पर वीडियो को बंद कर दीजिए, पॉज कर दीजिए, और जिस किसी भी बुक को आप रेफ़र करते हैं अभी ड्यूरिंग योर प्रिपरेशन आप कर रहे थे उसमें से फटाफट एक बार क्लबिंग दिखाइए, मुश्किल से 15 मिनट का टाइम लगेगा आपको, जल्दी से क्लबिंग दिखाइए, फिर हम सेट ऑफ पर जाएंगे। और सेट ऑफ भी अगेन बहुत छोटा सा चैप्टर है। चलिए आगे बढ़ते हैं सेट ऑफ पर। नेक्स्ट चैप्टर पर आते हैं set off and carry forward of losses. सबसे पहले देखते हैं इंट्रा हेड सेट ऑफ, मतलब सेम हेड से सेट ऑफ हम कर सकते हैं कि हाँ जनरली हम से, सेम हेड से सेट ऑफ कर सकते हैं। देखिए सैलरी हेड में तो कोई लॉसेज होते नहीं है। हाउस प्रॉपर्टी में अगर लॉसेज है कोई प्रॉब्लम नहीं है, मान लेते हैं अगर असेसी के पास 2-3 घर हैं, एक में लॉस आ रहा है एक में प्रॉफिट आ रहा है, तो वो आराम से सेट ऑफ कर सकता है। PGBP में अगर एक बिजनेस में लॉस है वो दूसरे बिजनेस से प्रॉफिट से आराम से सेट ऑफ कर सकता है। बट दो बिजनेसेस ऐसे हैं जिसको हम सेट ऑफ नहीं कर सकते दूसरे नॉर्मल बिजनेस से। एक तो स्पेकुलेटिव बिजनेस, अगर हमारा कोई स्पेकुलेटिव बिजनेस चल रहा था और वहाँ से लॉस आ जाता है, वो सिर्फ और सिर्फ स्पेकुलेटिव बिजनेस से ही हो पाता है, किसी दूसरे तरह के नॉर्मल बिजनेस से नहीं हो सकता। तो ये याद रखिएगा, स्पेकुलेटिव सिर्फ स्पेकुलेटिव बिजनेस से ही होगा। दूसरा बिजनेसेस होते हैं जो 14 टाइप्स ऑफ स्पेसिफाइड बिजनेसेस होते हैं। अगर स्पेसिफाइड बिजनेस के लॉसेज हैं वो भी सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफाइड बिजनेस से होते हैं, वो नॉर्मल बिजनेस से या स्पेकुलेटिव बिजनेस से नहीं हो पाएंगे। तो स्पेकुलेटिव का लॉस में रिस्ट्रिक्शन है, स्पेसिफाइड बिजनेस के लॉस में रिस्ट्रिक्शन है। कैपिटल गेन में अगर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हो वो शॉर्ट टर्म से भी हो सकता है, लॉन्ग टर्म से भी हो सकता है, किसी से भी आप सेट ऑफ कर सकते हैं। बट अगर लॉन्ग टर्म कैपिटल, अ, में लॉस आ जाए, ठीक है, लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस आ जाए, वो सिर्फ लॉन्ग टर्म से ही हो सकता है, शॉर्ट टर्म से भी नहीं हो सकता वो। दूसरा, अगर हॉर्स रेस एस्टेब्लिशमेंट का बिजनेस है, हॉर्स रेस एस्टेब्लिशमेंट का बिजनेस है, वहां पर अगर लॉस आ जाए तो फिर वो हॉर्स रेस एस्टेब्लिशमेंट की ही इनकम से सेट ऑफ हो जाएगा, यहां पर भी रिस्ट्रिक्शन है। फिर बातें करते हैं इंटर हेड सेट ऑफ की, क्या हम दूसरे हेड से सेट ऑफ कर सकते हैं? The answer is yes, दूसरे हेड से सेट ऑफ हो सकता है। House property का लॉस, देखो सैलरी में शुरू से कर देखते हैं, Salary, House property, PGBP, इस तरीके से। तो सैलरी में तो कोई लॉस होता नहीं है, तो वो तो दूसरे हेड से सेट ऑफ करने की बात ही नहीं आती। House property में लॉसेस हो सकते हैं, क्या दूसरे हेड से सेट ऑफ हो सकता है? The answer is yes, हो सकता है, अप टू मैक्सिमम 2 लाख रुपए तक, ठीक है, 2 लाख तक आप दूसरे हेड से सेट ऑफ कर सकते हैं, उससे ज़्यादा आप नहीं कर पाएंगे, ठीक है। अगर आप न्यू टैक्स स्कीम फॉलो कर रहे हैं तो फिर तो House property का लॉस भी दूसरे हेड से सेट ऑफ नहीं होगा, अगर आप न्यू टैक्स स्कीम फॉलो कर रहे हैं। बट अगर रेगुलर टैक्स स्कीम फॉलो कर रहे हैं तो दूसरे हेड से सेट ऑफ कर सकते हैं। House property का लॉस सैलरी से, PGBP से, कैपिटल गेन से या IFOS से भी सेट ऑफ कर सकते हैं, बट मैक्सिमम 2 लाख तक, 2 लाख से ज़्यादा नहीं। न्यू टैक्स स्कीम में तो होगा नहीं, ठीक है। PGBP का लॉस है क्या दूसरे हेड से सेट ऑफ हो सकता है? The answer is yes, हो सकता है, सैलरी को छोड़कर, सैलरी से सेट ऑफ नहीं होगा। House property से हो सकता है, PGBP का लॉस कैपिटल गेन से भी हो सकता है, नॉर्मल IFOS से भी हो सकता है। देखो कैजुअल इनकम से तो कभी लॉस सेट ऑफ नहीं हो सकते ना, कैजुअल इनकम पर तो पूरा टैक्स देना पड़ता है, उसको तो हम, उससे तो हम कोई किसी चीज़ को सेट ऑफ कर ही नहीं सकते कैजुअल इनकम को, ठीक है, वो तो हम मतलब वो तो बाय डिफॉल्ट है, कैजुअल इनकम से तो कोई हम सेट ऑफ कर नहीं पाएंगे। तो PGBP का लॉस दूसरे हेड से सेट ऑफ हो सकता है, ठीक है, बट वो नॉर्मल PGBP का होना चाहिए, because speculative loss है या स्पेसिफाइड बिजनेस का लॉस है, उसमें तो इंट्रा हेड में ही रिस्ट्रिक्शंस थी, यानी कि जो अगर स्पेकुलेटिव बिजनेस का लॉस है तो वो तो स्पेकुलेटिव बिजनेस के प्रॉफिट से ही होगा, स्पेसिफाइड बिजनेस का लॉस स्पेसिफाइड बिजनेस के लॉस से ही होगा, ठीक है, प्रॉफिट से ही होगा, वो दूसरे हेड में तो जा ही नहीं सकता है। क्लियर है? कैपिटल गेन में अगर कहीं लॉसेस दिखाई दें, अगर कैपिटल गेन वाले हेड में लॉसेस दिखाई दें तो वो दूसरे हेड से सेट ऑफ नहीं हो सकते। शॉर्ट टर्म शॉर्ट टर्म से हो सकता है, लॉन्ग टर्म से हो सकता है, लॉन्ग टर्म तो लॉन्ग टर्म से ही हो सकता है, बट ये कभी भी दूसरे हेड पे सेट ऑफ नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो ये बात हम इंटर हेड सेट ऑफ की पढ़ते हैं। लॉसेस फ्रॉम गैम्बलिंग, बैटिंग वगैरह से तो आप कुछ भी सेट ऑफ नहीं कर सकते हैं, और इनफैक्ट अगर ये गैम्बलिंग, बैटिंग वगैरह में कोई एक्सपेंस भी होता है तो आपको पता है कि इसके तो IFOS में एक्सपेंसेस भी अलाउड नहीं होते हैं।
क्या हम लॉसेस को कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं? हाँ जी बिल्कुल आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। House property के लॉसेस अगर सेट ऑफ ना हो पाए तो फिर वो नेक्स्ट ईयर कैरी फॉरवर्ड हो जाते हैं और अगले आठ साल तक आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं इसको। इसकी रिटर्न आप टाइम से फाइल करें या लेट भी फाइल करें, House property के लॉसेस में चल जाता है, अगर लेट रिटर्न भी फाइल हुई है तो भी आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं अगले आठ साल तक, ठीक है। और आपको पता है जब अगले साल जब कैरी फॉरवर्ड होके कोई भी लॉस जाता है तो फिर वो अपने ही हेड में रहता है, किसी और हेड से नहीं सेट ऑफ हो सकता। देखो अगर सेम ईयर में सेट ऑफ कर रहे हो तो हम इंटर हेड की बातें करते हैं, बट जब आप कैरी फॉरवर्ड की बातें करते हो फिर हम इंटर हेड की बातें नहीं करते, फिर तो वो नेक्स्ट ईयर जब जाएगा तो House property से ही सेट ऑफ होगा। इसी तरीके से PGBP के लॉसेस, PGBP के लॉसेस अगर आपको कैरी फॉरवर्ड करने हैं तो सबसे पहले आपको रिटर्न अपनी टाइम से फाइल करनी पड़ेगी, ठीक है, ये बात ध्यान में रखिए, इस पर क्वेश्चन पूछ सकते हैं एग्जामिनर। अगर PGBP का लॉसेस है और अगर आपने रिटर्न लेट फाइल करी है, सॉरी, फिर हम अपनी आपकी लॉसेस को हम कैरी फॉरवर्ड होने नहीं देंगे। बट अगर रिटर्न टाइम से फाइल है तो PGBP के लॉसेस अगले साल कैरी फॉरवर्ड हो जाते हैं। PGBP के नॉर्मल लॉसेस हैं तो आठ साल तक हो जाते हैं, स्पेकुलेटिव बिजनेस है तो चार साल तक होते हैं, स्पेसिफाइड बिजनेस है तो अनलिमिटेड तक आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो, बट रिटर्न आपको टाइम से फाइल करनी पड़ेगी PGBP की। इसी तरीके से unabsorbed depreciation, unabsorbed depreciation unlimited years तक कैरी फॉरवर्ड हो सकता है, और अनअब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन अगले साल किससे सेटअप होगा? PGBP से भी हो सकता है, किसी भी दूसरे हेड से भी हो सकता है अदर देन Salary, ठीक है, Salary के अलावा किसी भी दूसरे हेड से सेटअप हो सकता है। यहाँ पर अनअब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन कैरी फॉरवर्ड करने के लिए अगर रिटर्न टाइम से फाइल नहीं है तो भी चलेगा, तो House property में भी टाइम से फाइल नहीं चलेगा, अनअब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन भी चलेगा, बट बिजनेस लॉसेस की रिटर्न टाइम से फाइल होनी चाहिए। सिमिलरली कैपिटल लॉसेस की रिटर्न भी टाइम से file, owning and maintaining horse races वाली जो एस्टेब्लिशमेंट्स होती हैं उनकी भी रिटर्न टाइम से फाइल होनी चाहिए, ठीक है। कैपिटल लॉसेस वगैरह को भी कैरी फॉरवर्ड करने के लिए टाइम से रिटर्न फाइल करें। शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस अगले साल जाकर शॉर्ट टर्म से भी और लॉन्ग टर्म से भी दोनों से हो सकता है, आठ साल तक रिटर्न टाइम से फाइल होनी चाहिए। लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉसेस अगले आठ साल तक कैरी फॉरवर्ड हो सकते हैं और वो सिर्फ, सिर्फ लॉन्ग टर्म से ही सेट ऑफ होंगे। Owning and maintaining horse races वाले एस्टेब्लिशमेंट्स वाले बिजनेसेस अगले चार साल तक कैरी फॉरवर्ड हो सकते हैं, तो स्पेकुलेटिव नेचर के होते हैं और ये हॉर्स रेसेस वाले बिजनेस से ही सेट ऑफ होंगे, ठीक है। ऑर्डर ऑफ सेट ऑफ क्या होता है? सबसे पहले करंट ईयर की चीज़ें सेट ऑफ कीजिए, सबसे पहले करंट ईयर की चीज़ें सेट ऑफ कीजिए, जो करंट ईयर के लॉसेज हैं पहले वो सेट ऑफ कीजिए, करंट ईयर का डेप्रीसिएशन सेट ऑफ कीजिए, करंट ईयर का unabsorbed capital expenditure on scientific research या unabsorbed capital expenditure family planning, सबसे पहले करंट ईयर की चीज़ें सेट ऑफ कीजिए, बाद में फिर आपके ब्रॉड फॉरवर्ड वाली चीज़ें आप लाएँगे। तो सबसे पहले ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस, फिर अनअब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन। अनअब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन बाद में क्यों सर? इसको तो अनलिमिटेड टाइम मिलता है ना, ये तो बाद में भी हो सकता है, बट ये ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस का तो आठ साल लिमिटेड होते हैं या स्पेकुलेटिव है तो चार साल लिमिटेड होते हैं, तो इसको जल्दी सेट ऑफ करना चाहिए। तो अनअब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन, फिर unabsorbed capital expenditure on scientific research और फैमिली प्लानिंग लास्ट में। बट ये भी पिछले साल वाले बाद में आएंगे, पहले करंट ईयर के सबसे पहले सेट ऑफ कीजिए, फिर बाद वाले लाइएगा, ठीक है। तो ये बातें कुछ set off and carry forward की थी। I believe ये ईजी है, आपको आराम से कर लिया होगा। यहाँ पर फिर पॉज कर लीजिए या ब्रेक ले लीजिए छोटा सा, और अपने सेट ऑफ एक बार पढ़ाइए अपनी बुक से, 10-15 मिनट लगा दीजिए। 2-3 क्वेश्चंस भी आप लोग करिएगा, इनके क्वेश्चन में प्रैक्टिकल क्वेश्चंस नहीं करा रहा हूँ, ठीक है, बहुत ईजी हैं, आप लोगों को दे रहा हूँ कि अभी 15 मिनट लगा दीजिए, थोड़े बहुत सेट ऑफ के क्वेश्चंस देख लीजिए, फिर आप अपना नेक्स्ट चैप्टर डिडक्शन का शुरू करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं Deductions अंडर चैप्टर 6 से 80C से लेकर 80U तक, ठीक है। आसान चैप्टर है, इंपॉर्टेंट है। 80C से में डिडक्शन होती है जो इंडिविजुअल को और एचयूएफ को ही मिलेगी, किसी और तरह के एसएससी को ये नहीं मिलती है, ओनली फॉर इंडिविजुअल और एचयूएफ। इंडिविजुअल और एचयूएफ को मैक्सिमम डिडक्शन कितनी है यहाँ पर 1,50,000 की। आप 80C में 1,50,000 से डिडक्शन से ज़्यादा नहीं ले सकते हैं। अगर अलग-अलग जगह पर इन्वेस्टमेंट करें इंडिविजुअल या एचयूएफ तो वो उसको डिडक्शन मिल जाएगी। कहाँ कहाँ पर इन्वेस्टमेंट हो सकती है? फर्स्ट होता है life insurance premium. Life insurance premium अगर इंडिविजुअल है तो उसने अपने खुद के लिए, सेल्फ के लिए, स्पाउस और चिल्ड्रन, ठीक है, स्पाउस और चिल्ड्रन डिपेंडेंट हो या ना हो, दोनों यहाँ पर कवर्ड रहते हैं। पेरेंट्स यहाँ पर कवर्ड नहीं है 80C में। तो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी अगर इंडिविजुअल ने पे की है अपने लिए, स्पाउस के लिए, चिल्ड्रन के लिए अलाउड है। एचयूएफ ने पे की है तो किसी भी मेंबर के लिए कर सकता है। लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी में ध्यान दीजिएगा ये पॉलिसी की डेट क्या है, क्योंकि आपको पता है कि जितना भी सम एश्योर्ड है, ठीक है, जो भी सम एश्योर्ड है उसका हम सिर्फ एक लिमिटेड अमाउंट तक ही डिडक्शन ले पाते हैं। 20% होता है, 15% होता है या 10% होता है, वो डिपेंड करता है कि ये पॉलिसी आपने कब से ली थी। अगर ये 1/4/2012 से पुरानी पॉलिसी है, 1/4/2012 से पुरानी पॉलिसी है, तो इसका आप सम एश्योर्ड का मैक्सिमम 20% आप क्लेम कर सकते हो एज डिडक्शन अंडर 80C, ठीक है। उसके एक साल तक तो 10% रहा था सभी पॉलिसी के लिए, बट उसके एक साल बाद तक, मतलब 1/4/2013 से, तो जनरली मैं कहता हूँ कि बस सिर्फ ये वाली डेट याद कर लीजिएगा, उसी से फिर आपकी स्टोरी पूरी बिल्टअप हो जाती है, ठीक है। 1/4/2012 से पहले पहले 20%, उसके एक साल तक सबके लिए 10% हो गया था, बट उसके एक साल के बाद ज़्यादा 10% है, बट फिजिकली हैंडीकैप्ड लोगों के लिए 15% है। तो इतना समय शॉर्ट चलेगा। और कहाँ कहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं आप? डिफर्ड एनुइटी प्लान में, एम्प्लॉय ने अगर कंट्रीब्यूशन करा है स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में, एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन, रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में या सुपर एनुएशन फंड में, पीपीएफ पब्लिक प्रोविडेंट फंड, कोई भी व्यक्ति पीपीएफ खुलवा सकता है, तो पीपीएफ में अगर आपने कंट्रीब्यूट करा है तो 1,50,000 तक की रिडक्शन आपको मिल सकती है। सुकन्या समृद्धि स्कीम याद रखिएगा, NSC national saving certificates, ULIPs unit linked insurance plans, tax saving mutual fund units में अगर आपने इन्वेस्टमेंट करा है, नेशनल हाउसिंग बैंक की स्कीम में एनएचबी, एनएचबी के नाम से भी आ सकता है ये, नेशनल हाउसिंग बैंक की स्कीम में अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया है, ट्यूशन फीस अगर पे करिए, ट्यूशन का मतलब स्कूल फीस या कॉलेज फीस, रेगुलर कॉलेज, ठीक है, डिस्टेंस लर्निंग नहीं चलता यहाँ पर, तो अगर फुल टाइम एजुकेशन के लिए मैक्सिमम 2 चिल्ड्रन की अलाउड है, स्कूल वगैरह बस फीस वगैरह नहीं चलेगा, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन फीस नहीं है, मेनली स्कूल और कॉलेज की फीस है ये।
हाउसिंग लोन का अगर रीपेमेंट कराए, इंटरेस्ट कराए तो आपको ट्वेंटी फोर बी में डिडक्शन मिलती है। और यहाँ पर भी एट्टी डबल ई और एट्टी ई ई ए सेक्शंस आते हैं, उसमें भी बातें करेंगे इंटरेस्ट की, बट मेनली जो प्रिंसिपल का रीपेमेंट करा है वो आपको हाउसिंग लोन की यहाँ पर डिडक्शन मिल जाती है। एफडी कराई है, टैक्स सेविंग एफडी कराई है मिनिमम फाइव ईयर्स के लिए डिडक्शन मिल जाएगी। पोस्ट ऑफिस डिपॉजिट स्कीम में मिनिमम फाइव ईयर्स के लिए इन्वेस्टमेंट, नाबार्ड के बॉन्ड्स आपने खरीदे हैं, सीनियर सिटीजन स्कीम है, और national pension scheme tier two, tier one नहीं टीयर टू में अगर आपने इन्वेस्टमेंट की है तो आपको वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की डिडक्शन मिल जाती है, only for individual and H U F. दूसरी डिडक्शन होती है eighty triple C. Eighty triple C बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होती, बट फिर भी बहुत आसान भी है वैसे ये। Contribution to certain pension fund, अगर किसी पेंशन फंड में कंट्रीब्यूट किया है असेसी ने, इंडिविजुअल ने, तो उसको डिडक्शन मिल जाएगी मैक्सिमम वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की। तो बट आपको पता है कि एट्टी सी और एट्टी ट्रिपल सी ये दोनों शेयर करते हैं अपनी डिडक्शन, मतलब वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की टोटल है, ठीक है। ऐसा नहीं कि इसकी अलग वन फिफ्टी, इसकी अलग वन फिफ्टी, नहीं, टोटल वन फिफ्टी है। और इनफैक्ट इनके साथ वन फिफ्टी एक और व्यक्ति शेयर करता है, कौन है, कौन सा सेक्शन है वो, एट्टी सी सी डी वन। तो eighty C, eighty triple C और एट्टी सी सी डी वन तीनों को मिलाकर हम मैक्सिमम वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की डिडक्शन ले सकते हैं, ठीक है। और याद रखिएगा, अगर New tax regime फॉलो की जा रही है तो फिर ये डिडक्शन नहीं मिलती है। एट्टी सी सी डी वन और वन भी नहीं मिलता, सिर्फ एट्टी सी सी डी टू मिलता है वहाँ पर, सिर्फ दो डिडक्शन मिलती हैं अगर new tax, new tax scheme follow कर रहे हैं। एट्टी सी सी डी टू की डिडक्शन मिलती है और eighty double J double A की मिलती है, ठीक है। याद होगा आपको न्यू पेंशन स्कीम के बारे में। हाँ जी, एट्टी सी सी डी क्या होता है? New pension scheme, N P S, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट ने पेंशन देना बंद कर दिया था, फिर उन्होंने न्यू पेंशन स्कीम चला दी, तो अब न्यू पेंशन स्कीम में जितना कंट्रीब्यूशन हो रहा है उसकी भी डिडक्शन मिलेगी। जितना असेसी कंट्रीब्यूट कर रहा है, मतलब एज एन एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट कर सकता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ सैलरीड असेसी ही यहाँ पर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, नॉन सैलरीड भी कर सकते हैं। तो जितना असेसी कंट्रीब्यूट करता है बट मैक्सिमम वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, इसके ऊपर एक इंटरनल लिमिट भी है, जो उनकी सैलरी है उसका टेन परसेंट से ज़्यादा की डिडक्शन नहीं मिलेगी। सैलरी में क्या क्या लेना है? Basic salary plus D A forming part. अगर वो सैलरीड असेसी है तो टेन परसेंट लीजिएगा, अगर वो सैलरीड असेसी नहीं है तो twenty percent of G T I लीजिएगा। सर इनके लिए टेन परसेंट और इनके लिए ट्वेंटी परसेंट क्यों? क्योंकि एक्चुअली जो सैलरीड असेसी है उसके लिए सी सी डी वन भी है और सी सी डी टू भी है, बट नॉन सैलरीड असेसी के लिए सी सी डी टू नहीं होता, तो इसलिए पूरा का पूरा ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर ही दे दिया, ठीक है। टेन परसेंट सैलरीड असेसी के लिए basic salary plus D A forming part, non salaried के लिए twenty percent of G T I. C C D one B क्या होता है? ये भी असेसी का ही कॉन्ट्रीब्यूशन है, अगर वो पूरे का पूरा अपना कॉन्ट्रीब्यूशन की डिडक्शन सी सी डी वन में नहीं ले पाया। रीजन बीइंग क्या था सर, टेन परसेंट से ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन आ रहा था, पूरा नहीं ले पाया, या फिर हमारे वन लाख फिफ्टी थाउजेंड वाली लिमिट एग्जॉस्ट हो गई थी इसलिए हम पूरा नहीं ले पाए, तो हम सी सी डी वन बी में भी डिडक्शन ले सकते हैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। और मैं आपको बता दूं ये fifty thousand rupees over and above one lakh fifty thousand है। जो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की लिमिट है ना, वो एट्टी सी पर है, एट्टी ट्रिपल सी पर है और सी सी डी वन पर है। सी सी डी वन भी उस लिमिट से बाहर है, ठीक है, पचास हज़ार की इसकी अपनी लिमिट है। और सी सी डी टू क्या होता है?
अगर असेसी एक सैलरीड असेसी है तो उसको सी सी डी टू की भी डिडक्शन मिलती है जितना एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूशन किया है, बट मैक्सिमम इसकी लिमिट होती है टेन परसेंट ऑफ Salary, ठीक है, ten percent of salary, basic salary plus D A forming part. In case अगर वो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो इसको टेन परसेंट को चेंज करके फोर्टीन परसेंट आपको लेना होगा, ठीक है। ये नॉन सैलरीड को तो ऑब्वियसली नहीं मिल रही क्योंकि ये एम्प्लॉयर का कॉन्ट्रीब्यूशन है। अगर एनपीएस से जब पैसा विड्रॉ होता है तो उसका क्या ट्रीटमेंट होता है, तो वो टैक्सेबल भी हो सकता है और एग्जेम्प्ट भी हो सकता है। तो डिपेंड करता है किस सर्कमस्टांसेस में आपने ये पैसा विड्रॉ किया और ये कब विड्रॉ हो रहा है, या पूरा मैच्योरिटी के बाद विड्रॉ हो रहा है या असेसी की डेथ हो गई है तब विड्रॉ हो रहा है ये पैसा। तो अगर on the death of the subscriber amount received by the legal heir, legal heir को पैसे मिलते हैं क्योंकि जिसके नाम से वो एनपीएस था उनकी डेथ हो चुकी है, तो उस केसेस में तो ये फुली एग्जेम्प्ट रहता है। या फिर अगर एनपीएस के पैसे री इन्वेस्टमेंट किए जाते हैं एनुइटी स्कीम में तो उसमें भी फिर ये फुली एग्जेम्प्ट रहेगा। तो इन दोनों केसेस में तो ये फुली एग्जेम्प्ट रहता है। अगर amount withdrawn by the subscriber, अगर सब्सक्राइबर ने अमाउंट विड्रॉ किया है, अब डिपेंड करता है कि उसने मैच्योरिटी पर विड्रॉ किया है या बीच में ही विड्रॉ कर लिया है। अगर उसने पार्शियल विड्रॉ किया है, ठीक है, पार्शियल विड्रॉ किया है, तो अगर वो सैलरीड असेसी है तो सेवेंटी फाइव परसेंट जितना भी पैसा विड्रॉ हुआ है उसका सेवेंटी फाइव परसेंट टैक्सेबल होगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट एग्जेम्प्ट होगा। बट इनकेस अगर वो नॉन सैलरीड असेसी है तो हंड्रेड परसेंट टैक्सेबल होगा, ठीक है, पार्शियल विड्रॉल पे। पार्शियल विड्रॉल पर नॉन सैलरीड के लिए याद कर लीजिएगा हंड्रेड परसेंट टैक्सेबल है, सैलरीड के लिए थोड़ी बहुत छूट है, कितनी, ट्वेंटी फाइव परसेंट। बट अगर विड्रॉल हुआ है, कंप्लीट विड्रॉल ऑन क्लोजर और opting out of the scheme, आप पूरे स्कीम से बाहर आ गए, पूरा का पूरा क्लोज हो गई स्कीम, तो ये टैक्सेबल होगा, चाहे सैलरीड हो या नॉन सैलरीड के लिए, दोनों के लिए सेम प्रोविजन है। फोर्टी परसेंट टैक्सेबल है, सिक्सटी परसेंट एग्जेम्प्ट है, ठीक है। ये बात भी इंपॉर्टेंट है, ये परसेंटेज एक दो बार पढ़ लीजिएगा, थोड़ा याद होना चाहिए इस पर। नेक्स्ट डिडक्शन पर आते हैं eighty D. Eighty D again an important deduction, ठीक है। जब मैं इंपॉर्टेंट की बातें करता हूँ एटी सी से एटी यू में, तो एटी डी भी वहाँ पर आती है, इंपॉर्टेंट डिडक्शन है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। ये क्या होता है, health insurance policy. Health insurance बोले, मेडिक्लेम इंश्योरेंस बोले, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस बोले, एक ही बात है। तो अगर हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पे की है असेसी ने तो डिडक्शन उसको मिल जाती है। यहाँ पर, यहाँ पर आप दो कैटेगरी में डिवाइड करेंगे। अगर ये इंडिविजुअल है तो सेल्फ, स्पाउस और dependent children, spouse dependent non dependent दोनों चलेंगे, बट चिल्ड्रन यहाँ पे डिपेंडेंट होने चाहिए। तो सेल्फ, स्पाउस और डिपेंडेंट चिल्ड्रन की अलग कैटेगरी है, पेरेंट्स के लिए अलग कैटेगरी है। पेरेंट्स डिपेंडेंट हो या ना हो, दोनों यहाँ पर अलाउड है, ठीक है, डिपेंडेंट और नॉन डिपेंडेंट। कितना कितना है सर, फर्स्ट कैटेगरी के लिए मतलब सेल्फ, स्पाउस और चिल्ड्रन के लिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की लिमिट है और पेरेंट्स के लिए अपनी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की लिमिट है, यानी कि टोटल मिलाकर पचास हज़ार की ये लिमिट है। बट अगर असेसी सीनियर सिटीजन है या स्पाउस सीनियर सिटीजन है तो पच्चीस हज़ार की लिमिट और रेसिडेंट भी है। जब भी सीनियर सिटीजन की बात आएगी तो ऑब्वियसली बाय डिफॉल्ट रेसिडेंट तो आते ही आता है income tax में, तो फिर पचास हज़ार की लिमिट हो जाएगी। और पेरेंट सीनियर सिटीजन है, पेरेंट सीनियर सिटीजन हो सकते हैं, ठीक है, तो उनके लिए भी फिर ये पच्चीस हज़ार को बढ़ाकर पचास हज़ार कर दीजिएगा। यानी कि अगर यहाँ पर पेरेंट्स के लिए पचास हज़ार भी हो सकता है अगर वो सीनियर सिटीजन है प्लस रेसिडेंट है, और अगर सेल्फ स्पाउस के लिए भी आ रहा है तो अगर वो सीनियर सिटीजन नहीं है तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, मतलब हमारे मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव प्लस फिफ्टी भी मिल सकती है, सेवेंटी फाइव भी मिल सकती है। क्या सर वन लाख भी मिल सकती है? आंसर इज येस। अगर मान लेते हैं सेल्फ स्पाउस में से ये लोग भी सीनियर सिटीजन थे तो फिफ्टी थाउजेंड इन लोगों के लिए और पेरेंट्स के लिए फिफ्टी थाउजेंड अलग, यानी कि वन लाख की भी डिडक्शन एट्टी डी में मिल सकती है, ठीक है। आपने हेल्थ इंश्योरेंस का प्रीमियम पे किया हो, कैश में पे किया होगा तो अलाउड नहीं होगा। हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम तो हम हमेशा देखते हैं ना कि कैश में पे करते हैं तो अलाउड नहीं होता। सेक्शन थर्टी सिक्स में जब PGBP पढ़ते थे, कोई भी बिजनेस ने अपने एम्प्लॉय के लिए अगर हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पे करा है तो कैश में अगर पे करेगा तो उसको डिडक्शन नहीं मिलेगी। दूसरा, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप का पैसा पाँच हज़ार रुपये तक कैश में पे कर सकते हो, ठीक है, फाइव थाउजेंड तक कैश में पे हो सकता है। और प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप का भी इसी में इंक्लूडेड है, वो ओवरऑल लिमिट में ही आएगा, अलग से लिमिट नहीं है, फाइव थाउजेंड लिमिट है। प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप के लिए खर्चा किया गया फाइव थाउजेंड तक की लिमिट अलाउड है, वो अगर कैश में भी पे होगा तो भी चलेगा, बट फाइव थाउजेंड इनके इस कैटेगरी के लिए, के लिए अलग और इस कैटेगरी के लिए अलग नहीं है, टोटल मिलाकर ही फाइव थाउजेंड, टोटल मिलाकर ही फाइव थाउजेंड लिमिट है, ठीक है। अगर मान लेते हैं सेल्फ ने, स्पाउस ने अपना, अ, हेल्थ चेकअप कराया और सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का खर्चा हो गया तो फाइव थाउजेंड की ही डिडक्शन मिलेगी। और पेरेंट्स का भी हेल्थ चेकअप हुआ था, उन्होंने का कोई खर्चा हुआ तो उनके लिए हेल्थ चेकअप नहीं मिलेगा क्योंकि हमारी पाँच हज़ार की लिमिट एग्जॉस्ट हो चुकी है, ठीक है। अगर सीनियर सिटीजन का फॉर एग्जाम्पल हेल्थ इंश्योरेंस, अ, नहीं हो पाया, ठीक है, जनरली इंश्योरेंस कंपनीज मना कर देती हैं सीनियर सिटीजन का हेल्थ इंश्योरेंस वगैरह करने के लिए, तो उनका जो मेडिकल एक्सपेंडिचर हुआ है वो भी यहाँ पर अलाउड होगा, ठीक है, वो भी यहाँ पर अलाउड होगा। नेक्स्ट है eighty double D, medical treatment अगर हुआ है डिसेबल डिपेंडेंट का, डिसेबल डिपेंडेंट का, ठीक है, असेसी अपने किसी डिपेंडेंट को मेंटेन करता है और वो व्यक्ति डिसेबल है तो उसके लिए फ्लैट डिडक्शन मिलेगी सेवेंटी फाइव थाउजेंड की, अगर वो सीवियरली डिसेबल्ड है तो one lakh twenty five thousand की, ठीक है। सीवियर डिसेबल्ड क्या बात, क्या मतलब होता है कि अगर वो डिसेबिलिटी से एट्टी परसेंट से ज़्यादा अफेक्टेड है तो सीवियर डिसेबल माना जाते हैं, तो सीधा फ्लैट डिडक्शन है यहाँ पे सेवेंटी फाइव थाउजेंड की, सीवियर डिसेबिलिटी के केस में one lakh twenty five thousand की, irrespective of the expenditure. Expenditure कितना भी किया हो, यहाँ पर हमें सर्टिफिकेट लेना पड़ता है मेडिकल अथॉरिटी से, ठीक है। अगर हमारे पास सर्टिफिकेट है तो उसमें लिखा भी होता है कितना परसेंट डिसेबिलिटी है, ठीक है, वो क्वेश्चन में आपको, अ, बताएगा। तो अगर नॉर्मल डिसेबल लिखा है तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड दीजिएगा, अगर सीवियर डिसेबल लिखा है या फिर ऐसा लिखा है eighty five percent ninety percent तो सीवियर डिसेबल ही माना जाएगा, एट्टी परसेंट से अबव तो वन ट्वेंटी फाइव दे दीजिएगा। एट्टी डी डी बी होता है medical treatment of prescribed disease, prescribed disease like, uh, tuberculosis, cancer, H I V वगैरह। तो अगर मेडिकल ट्रीटमेंट कराया गया है असेसी का खुद का, उसके स्पाउस का, उसके डिपेंडेंट चिल्ड्रन का, या फिर, अ, डिपेंडेंट उसके ऊपर पेरेंट्स हैं या ब्रदर एंड सिस्टर हैं, वो अलाउड हैं, ठीक है। यहाँ तक लोग अलाउड हैं। तो रेसिडेंट इंडिविजुअल या रेसिडेंट एच यू एफ को डिडक्शन मिलती है, जितना भी मेडिकल ट्रीटमेंट कराया है उसकी डिडक्शन मिल जाएगी, या forty thousand rupees whichever is lower. But जिसका अगर मेडिकल ट्रीटमेंट कराया है, अगर वो रेसिडेंट सीनियर सिटीजन है तो वन लाख तक की डिडक्शन आप ले सकते हैं, ठीक है। ये वन लाख है यहाँ पर।
नेक्स्ट आता है section eighty E. In fact eighty E, double E, E E A और ई ई बी, मतलब ई, ई की फैमिली मेनली इंटरेस्ट वाली है। जैसे डी की फैमिली में हम लोग मेनली मेडिकल ट्रीटमेंट वगैरह, हेल्थ इंश्योरेंस की बातें करते हैं, हेल्थ वगैरह की, तो एट्टी ई में मेनली इंटरेस्ट की बातें करते हैं। Eighty E again an important section, अगर असेसी ने हायर एजुकेशन के लिए लोन लिया है, खुद के लिए लिया है, ठीक है, स्पाउस के लिए लिया है, चिल्ड्रन के लिए लिया है, या फिर किसी चाइल्ड को उसने, अ, लीगली अडॉप्ट किया हुआ था फॉर एजुकेशन, उनके लिए भी अगर लोन लिया है तो डिडक्शन अलाउड है, ठीक है। एलिजिबल असेसी इंडिविजुअल है जिन्होंने एजुकेशन लोन लिया है, तो जितना भी वो इंटरेस्ट पे करते हैं, ठीक है, लोन कहाँ से लिया है, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, गवर्नमेंट से या अप्रूव्ड चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन से, तो जितना भी इंटरेस्ट पे करते हैं वो अलाउड है, ठीक है, वो अलाउड है मैक्सिमम एट ईयर्स तक, ठीक है, एट ईयर्स तक मैक्सिमम अलाउड है। और कब से शुरू होते हैं वो एट ईयर्स, जब से आपने फर्स्ट इंस्टॉलमेंट रीपे करना शुरू किया है, वहाँ से आपको आठ साल तक ये डिडक्शन मिल, जब जितना भी आपने फॉर एग्जाम्पल एजुकेशन लोन छः साल के लिए लिया, सात साल के लिए, आठ साल के लिए लिया, अलाउड है। नौ साल के लिए लिया तो सिर्फ आठ साल तक के लिए ही अलाउड होता है, ठीक है, जितना भी इंटरेस्ट पे किया है अलाउड होता है। आठ साल जब से फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पे होती है तब से हम काउंट करते हैं। Eighty double E, eighty double E अब इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन नहीं रहा क्योंकि उसके बदले एटी ई ई ए आ गया है और एटी डबल ई थोड़ा पुराना हो गया है। एक्चुअली होता क्या है, जिन लोगों ने अपने लिए घर लिया था, फर्स्ट टाइम होम बायर थे, फर्स्ट टाइम होम बायर थे, अपने लिए घर लिया था, मैक्सिमम प्रॉपर्टी की वैल्यू फिफ्टी लाख रुपीस थी और लोन का अमाउंट थर्टी फाइव लाख रुपीस था। दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, मैक्सिमम प्रॉपर्टी की वैल्यू फिफ्टी लाख रुपीस थी, लोन का अमाउंट थर्टी फाइव लाख रुपीस था और ये लोन सेंक्शन हुआ था इन द ईयर टू थाउजेंड सिक्सटीन सेवनटीन, one four two thousand sixteen से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड सेवनटीन के बीच में अगर ये लोन सेंक्शन हुआ था तो इसकी एक डिडक्शन मिल जाती है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक के इंटरेस्ट की डिडक्शन यहाँ पर मिल जाएगी। सर मतलब अगर मान लेते हैं क्योंकि फर्स्ट टाइम होम बायर है, सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी होगी, तो टू लाख की तो डिडक्शन वैसे ही ट्वेंटी फोर बी में मिल जाएगी, बट अगर टू लाख से भी ज़्यादा का इंटरेस्ट पे हो रहा है तो यहाँ पर हम लोग फिफ्टी थाउजेंड की डिडक्शन ले सकते हैं। बट ये सेक्शन थोड़ा पुराना हो गया है, एट्टी ई ई ए आपके एग्जाम में आ सकता है। ये भी सिमिलर सेक्शन है, ये बोला गया जो लोग फर्स्ट टाइम होम बायर हैं और उन लोगों का लोन सेंक्शन हुआ है टू थाउजेंड नाइनटीन से, वन फोर टू थाउजेंड नाइनटीन से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन के बीच में। ऑल्दो ये नेक्स्ट ईयर ये अब अमेंडमेंट भी आ गई है, ट्वेंटी ट्वेंटी टू हो गया है ये, बट आपके लिए ट्वेंटी ट्वेंटी वन ही है अभी, ठीक है, मतलब एक साल इसको और बढ़ा दिया गया है वैसे, ठीक है, बट आप लोग अभी यही डेट याद कीजिएगा। वन फोर टू थाउजेंड नाइनटीन से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन के बीच में अगर इनका लोन सेंक्शन हुआ है और इनकी प्रॉपर्टी की स्टैम्प वैल्यू मैक्सिमम फोर्टी फाइव लाख रुपीज़ थी तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की ये डिडक्शन ले सकते हैं। मतलब दो लाख के, अगर फॉर एग्जांपल किसी ने तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख रुपए का इंटरेस्ट पे किया है तो दो लाख की तो डिडक्शन उसको ट्वेंटी फोर बी में ही मिल जाएगी, ठीक है, और साथ साथ में वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की इंटरेस्ट की डिडक्शन यहाँ पर भी मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पर एट्टी डबल ई में कितनी थी, फिफ्टी थाउजेंड, और यहाँ पर है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की।
एटी ई ई बी, अगर असेसी ने, इंडिविजुअल ने इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदा, electric vehicle it could be two wheeler, three wheeler और फोर व्हीलर, ठीक है, कोई भी चलेगा। तो अगर उसने इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदा है बिटवीन these date 2019 से लेकर 2023 तक, ठीक है, 1/4/2019 से लेकर 31 मार्च 2023 तक, डेट अगर याद ना भी रहे तो भी चलेगा, इलेक्ट्रिक व्हीकल याद रखिएगा। तो अगर ये लोन लिया गया है किसी बैंक से, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से या एनबीएफसी से भी, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन से भी अगर लोन लिया है तो भी चलेगा। 1,50,000 तक की डिडक्शन हम ले सकते हैं इंटरेस्ट पोर्शन की। बट मैं आपको बता दूँ, ये जो ऊपर हमने एटी ई ई ए और एटी डबल ई की बातें की थी ना, वहाँ पर एनबीएफसी नहीं है, वहाँ पर सिर्फ बैंक से फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, बट एटी ई ई बी में एनबीएफसी भी कवर्ड है, ठीक है, यहाँ से भी लोन लेंगे तो भी चलेगा। नेक्स्ट डिडक्शन है एट्टी जी की, ठीक है। एट्टी जी की डिडक्शन मिलती है अगर हम डोनेशन देते हैं कुछ, कुछ अप्रूव्ड जगह पर। अगर हम डोनेशन दें तो कुछ जगह पर देने पे डोनेशन अगर हम देंगे तो 100% डिडक्शन मिलती है, जितना भी पैसा दिया 100% डिडक्शन ले सकते हैं। कुछ जगह पर 50% है, कुछ जगह पर 100% है बट क्वालिफाइंग लिमिट है यहाँ पर, और कुछ जगह पर 50% है बट क्वालिफाइंग लिमिट के साथ है। तो जल्दी से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। एट्टी जी सब लोगों को पता होता है क्या सेक्शन होता है, बस एक बार मैं रिवाइज करा रहा हूँ कहाँ कहाँ पर 100% है। नेशनल डिफेंस फंड, और मेनली जहाँ पर भी नाम नेशनल आए ना वहाँ पर तो 100% डिडक्शन देनी है विदाउट एनी क्वालिफाइंग लिमिट, सीधा सीधा 100% डिडक्शन है। कौन से असेसी को मिलती है? इंडिविजुअल को नहीं, एट्टी जी तो किसी भी असेसी को मिल जाता है। गवर्नमेंट कहती है डोनेशन तो कोई भी दे सकता है ना, तो हर किसी के लिए एट्टी जी अलाउड है। नेशनल डिफेंस फंड में पैसा दें तो भी अलाउड है। Prime minister national relief fund में पैसा दें अलाउड है। National children fund, national foundation for communal harmony, approved university, जिला साक्षरता समिति, नेशनल स्पोर्ट्स फंड, स्पेलिंग थोड़ी मिस्टेक होगी साक्षरता की, ठीक कर लीजिएगा, national sports fund, national cultural fund, Swachh Bharat Kosh, clean Ganga fund, national fund for control of drug abuse और पीएम केयर्स। पीएम केयर्स कोविड वाले टाइम पे आप अच्छे से जानते थे। यहाँ पर अगर पैसे दिए जाएं तो 100% डिडक्शन मिल जाएगी, कोई इफ बट नहीं है, यहाँ पर कोई क्वालिफाइंग लिमिट नहीं है, 100% deduction. 50% deduction Jawaharlal Nehru fund, prime minister drought relief fund, Indira Gandhi memorial fund, Rajiv Gandhi, ये बहुत ईजी होते हैं। जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी तीनों ही प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, और प्राइम मिनिस्टर रहे हैं तो प्राइम मिनिस्टर तीनों ने ही सूखा किया है, छोड़िए वो बात, ठीक है। आगे, आगे आते हैं, सूखा मतलब drought. 100% of amount subject to qualifying limit, ठीक है। यहाँ पर अगर प्रमोशन फॉर फैमिली प्लानिंग और इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन में अगर पैसा देते हैं तो 100% डिडक्शन तो अलाउड है, बट आपको यहाँ पर क्वालिफाइंग लिमिट भी देखनी पड़ती है। जनरली मैं ऐसे समझाता हूँ इसको कि 100% ऑफ अमाउंट डोनेटेड या 100% of qualifying limit whichever is lower. यहाँ पे डिडक्शन आपकी इतनी मिलती है, जो भी 100% अमाउंट आपने कंट्रीब्यूट करा या 100% of qualifying limit whichever is lower. ये क्वालिफाइंग लिमिट कैसे निकलती है? क्वालिफाइंग लिमिट होती है एडजस्टेड जीटीआई का 10%, एडजस्टेड जीटीआई का 10%। ऐसे याद कर सकते हैं कि जब हमारी इनकम होती है, अगर हम डोनेशन करना चाहें तो 10% ही करेंगे, तो एडजस्टेड जीटीआई का 10%। ये एडजस्टेड जीटीआई क्या होता है? जो भी आपका जीटीआई है उसमें से माइनस कीजिएगा यहाँ पे लिखा हुआ है ऑल डिडक्शन चैप्टर सिक्स से, ठीक है, एक्सेप्ट एट्टी जी माइनस कीजिएगा, S T C G, L T C. मैं सिंपल समझा देता हूँ, जो भी आपका जी टी आई आया उसमें से L T C G minus कीजिए, ठीक है, एल टी सी जी मतलब नॉर्मल वन वन टू वाला और वन वन टू ए वाला दोनों वाला, ठीक है, शेयर्स वाला भी। तो जी टी आई में से एल टी सी जी माइनस कीजिए, ट्रिपल वन ए माइनस कीजिए, ट्रिपल वन ए माइनस कीजिएगा, ठीक है, और साथ साथ में कैजुअल इनकम माइनस करनी है क्या नहीं, कैजुअल इनकम माइनस नहीं करनी है। यहाँ पर जो एस टी सी जी लिखा है मैं लिख देता हूँ, ये ट्रिपल वन ए वाला है, ट्रिपल वन ए वाला एस टी सी माइनस कीजिएगा, कैजुअल इनकम माइनस करने की ज़रूरत नहीं है। तो जी टी आई में से माइनस कीजिएगा L T C G minus triple one A और minus all deductions from eighty C से लेकर एट्टी यू तक की सारी deduction except eighty G. Eighty G तो आप कैलकुलेट ही कर रहे हैं ना, तो बाकी सारी Deductions माइनस कर दीजिएगा। यानी कि क्वालिफाइंग लिमिट निकालने के लिए पहले हमें सारी Deductions निकाल लेनी चाहिए, फिर बाद में एट्टी जी पर आना चाहिए, ठीक है, इनकेस अगर क्वालिफाइंग लिमिट है। अगर आपने किसी दूसरी जगह अप्रूव्ड जगह पर पैसे दिए हैं, कोई चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन है या रिनोवेशन फॉर रिलीजियस प्लेस के लिए आपने पैसे दिए हैं, किसी एनजीओ को पैसे दिए हैं, अप्रूव्ड जगह होनी चाहिए वो, तो fifty percent of amount donated, fifty percent of amount donated और fifty percent of remaining qualifying limit, remaining qualifying limit. ये रिमेनिंग क्वालिफाइंग लिमिट का मतलब क्या होता है, क्योंकि अगर आपकी क्वालिफाइंग लिमिट यहाँ पर पूरी एग्जॉस्ट हो गई तो यहाँ पर आपकी डिडक्शन मिल ही नहीं पाएगी। यानी कि अगर मान लेते हैं क्वालिफाइंग लिमिट लेट से हमारी वन लाख रुपीज़ आई थी, लेट से क्वालिफाइंग लिमिट हमारी वन लाख रुपीज़ आई थी और यहाँ पर हमने हंड्रेड परसेंट वाली जगह पर डोनेशन दे दी लेट से सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़। यहाँ पर कितना मैंने बताया था, hundred percent of amount donated, hundred percent of amount donated था लेट से सिक्सटी थाउजेंड और hundred percent of qualifying limit थी, लेट से क्वालिफाइंग लिमिट वन लाख थी, वन लाख का हंड्रेड परसेंट इज वन लाख, तो विच एवर इज लोअर, मतलब सिक्सटी थाउजेंड की डिडक्शन तो हम यहाँ पर ले चुके हैं ना, तो इसका मतलब सिक्सटी थाउजेंड की क्वालिफाइंग लिमिट हमारी ऑलरेडी एग्जॉस्ट हो चुकी है। तो यहाँ पर जब आप देख, देखेंगे, जब फिफ्टी परसेंट की बातें आएगी तो हमारी क्वालिफाइंग लिमिट वन लाख थी, तो जिसमें से सिक्सटी थाउजेंड ऑलरेडी हम एग्जॉस्ट कर चुके हैं अपने थर्ड वाले जगह पर, इस जगह पर, तो यहाँ पर आता है fifty percent of amount donated, जितना भी आपने अमाउंट डोनेट करा उसका फिफ्टी परसेंट और fifty percent of remaining qualifying limit. Remaining qualifying limit का मतलब वन लाख थी, सिक्सटी थाउजेंड ऑलरेडी यहाँ पर एग्जॉस्ट हो चुकी है, तो फोर्टी थाउजेंड का फिफ्टी परसेंट लेंगे। फोर्टी थाउजेंड समझ गए, one lakh original qualifying limit, sixty thousand already exhaust हो चुकी है, ठीक है। एट्टी डबल जी, एट्टी डबल जी उस एस एस सी को मिलता है जिसको एच आर ए नहीं मिलता, ठीक है। एच आर ए मिलता है तो एच आर ए में डिडक्शन है, बट अगर एच आर ए नहीं मिलता है किसी एस एस सी को तो उसको डिडक्शन मिल जाती है अगर वो रेंट पे कर रहा है, ठीक है। वो ऐसी जगह पर रेंट पे कर रहा है जहाँ पर उसका घर नहीं है, उसके स्पाउस का घर नहीं है, उसके माइनर चाइल्ड का घर नहीं है, जिस एच यू एफ को वो बिलोंग करता है वहाँ पर उसका घर नहीं है। जनरली वो किसी जगह पर जॉब वगैरह करता है, सर्विस करता है और वहाँ पर उसको रेंट पे करना पड़े तो उसको डिडक्शन मिल जाती है। अगर वो उसको एच आर ए भी नहीं मिल रहा है तो उसको डिडक्शन मिल जाएगी। इवन जिनको कंसेशनल रेंट फ्री अकोमोडेशन है ना, उनके लिए भी डिडक्शन है ये। अगर वो अपने एम्प्लॉयर को रेंट पे करते हैं, चाहे वो कम ही पे करते हैं, कंसेशनल अमाउंट पे करते हैं, बट उनको एच आर ए तो नहीं मिल रहा ना, तो क्योंकि उनको एच आर ए नहीं मिल रहा, उनको ये डिडक्शन मिल जाती है। कितनी डिडक्शन मिलती है? Least of the following, actual rent minus ten percent of adjusted G T I, 25% ऑफ एडजस्टेड जीटीआई या 5000 पर मंथ, ठीक है। ये तीन लिमिट याद कर लीजिएगा। एक्चुअल लगभग एचआरए जैसी ही है, वहाँ पर भी होता था ना actual rent paid minus 10% of salary, यहाँ पर है 10% ऑफ एडजस्टेड जीटीआई। वहाँ पर होता था 40% या 50% ऑफ Salary, यहाँ पर है 25% ऑफ एडजस्टेड जीटीआई। एडजस्टेड जीटीआई का मतलब क्या होगा? ऑलमोस्ट वही मतलब है, GTI minus LTCG minus triple one A minus casual, casual नहीं करनी, minus minus all deduction from eighty C से eighty U except eighty double G, ठीक है, सॉरी एट्टी जी जी ए। एट्टी जी जी ए होता है कि अगर असेसी ने साइंटिफिक रिसर्च के लिए डोनेशन दी है या रूरल डेवलपमेंट के लिए डोनेशन दी है, सर साइंटिफिक रिसर्च के लिए तो 35 में मिलती है, 35 में उन लोगों को मिलती है जिनकी PGBP की इनकम आ रही है। फॉर एग्जाम्पल असेसी की PGBP की इनकम नहीं है पर फिर भी उसने साइंटिफिक रिसर्च के लिए, रूरल डेवलपमेंट वगैरह के लिए पैसे दिए हैं, तो उसको यहाँ पर 100% डिडक्शन मिल जाएगी, ठीक है। बट कैश में 2000 रुपीज़ से ज़्यादा मत दीजिएगा। एट्टी जी जी बी जी जी सी किसके लिए होता है? पॉलिटिकल पार्टी को अगर आपने कंट्रीब्यूशन किया है। एट्टी जी जी बी होता है कंपनी असेसी के लिए, जी जी सी होता है अदर देन कंपनी असेसी के लिए। जितना भी पॉलिटिकल पार्टी को, क्योंकि देखो बिजनेस एक्सपेंस तो माना नहीं गया पॉलिटिकल पार्टी को कंट्रीब्यूशन, बट यहाँ पर डिडक्शन आपको मिल जाएगी जितना भी आपने कंट्रीब्यूट करा है, बट अगर आपने कैश में कंट्रीब्यूट करा है तो डिडक्शन नहीं मिलेगी। Eighty double J double A deduction in respect of new employment, ठीक है। ये, ये क्या होता है? ये उन असेसी के लिए है जिनके अकाउंट्स लास्ट ईयर ऑडिट होना लायबल था, ठीक है। All assessee who are required to get their accounts audited, ठीक है। उनका प्रीवियस ईयर में अगर ऑडिट होना, अ, लायबल था तो उन लोगों के लिए डिडक्शन मिल जाती है। कितनी डिडक्शन मिलती है? अगर वो न्यू वर्कमैन रखते हैं, न्यू वर्कमैन मतलब न्यू एम्प्लॉयज़ रखते हैं, they should be casual employees नहीं होने चाहिए, they should be like permanent types of employees. वो परमानेंट एम्प्लॉयज़ होने चाहिए जिन्होंने मिनिमम 250 डेज आपके यहाँ पर काम किया हो, 250 डेज काम किया हो। अगर आपकी अपैरल इंडस्ट्री है, फुटवेयर है, लेदर इंडस्ट्री है तो 150 डेज भी चलेगा, 150 डेज भी चला गया चलेगा। जितना भी आप उनको Salary या रेम्यूनरेशन पे करते हो उसका 30% आपको डिडक्शन मिल जाएगी, उसका 30% डिडक्शन मिल जाएगी फर्स्ट 3 इयर्स में। फर्स्ट 3 इयर्स मतलब जिस साल आपने उनको एम्प्लॉय करा उस साल, नेक्स्ट ईयर और उसके नेक्स्ट ईयर, मतलब 3 साल डिडक्शन मिल जाएगी। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने उनको एम्प्लॉय किया है और इस साल उनको परमानेंटली एम्प्लॉय किया था बट उनके 240 डेज पूरे नहीं हो पाए, तो फिर आपकी जो 3 ईयर शुरू करेंगे वो नेक्स्ट ईयर से शुरू कर देंगे, ठीक है। बट दो, दूसरी बात जो आपको इंपॉर्टेंट ध्यान में रखनी है, इनको जो Salary मिले वो 25,000 पर मंथ से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। और ये आरपीएफ में कंट्रीब्यूट करते हो, परमानेंट टाइप के एम्प्लॉय हो, कैजुअल एम्प्लॉयज़ के लिए डिडक्शन नहीं मिलेगी है, मिलेगी। और मिनिमम 240 डेज इन्होंने काम किया हो, अगर वो फुटवेयर, अपैरल या लेदर बिजनेस में है आप तो 150 डेज भी अलाउड होगा। नेक्स्ट डिडक्शन है eighty Q Q B royalty income on books. अगर कोई ऑथर है, he is an resident individual, अगर कोई ऑथर है तो उसको डिडक्शन मिल जाएगी जितना उसको रॉयल्टी मिलती है, ठीक, जितनी भी रॉयल्टी उनकी इनकम है, या rupees 3 lakh whichever is lower, यानी कि मैक्सिमम डिडक्शन यहाँ पर 3 लाख की होती है।
दूसरी बात, अगर उनको रेगुलर रॉयल्टी मिल रही है तो रेगुलर रॉयल्टी जब मिल रही है तो जब आप रॉयल्टी कैलकुलेट करते हैं तो प्लीज़ उसको जब रॉयल्टी इनकम कैलकुलेट करेंगे तो प्लीज़ उसको 15% ऑफ वैल्यू ऑफ बुक से ज़्यादा नहीं लीजिएगा, ठीक है। 15% वाली बातें याद आ गई हैं आपको। एट्टी आर आर बी होता है royalty other than books, royalty on patents वगैरह, यहाँ पर भी सेम क्यू क्यू बी वाले कंसेप्ट लगते हैं, मैक्सिमम 3 लाख की रिडक्शन मिलेगी और यहाँ पर वो 15% वाला भी कोई कंसेप्ट नहीं होता है, ठीक है। अगर हाँ आपके आउटसाइड इंडिया से रॉयल्टी आ रही है तो अगर वो प्रीवियस ईयर के एंड होने तक 6 मंथ्स तक आ जाए तो ठीक है, वहाँ से 6 मंथ्स लेंगे, 6 मंथ्स के बाद आती है तो हम उसको कंसिडर नहीं करेंगे while giving Q Q B deduction, ठीक है, या R R B deduction. Eighty T T A, eighty T T A होता है saving bank account interest, saving bank account interest उन लोगों के लिए जो लोग सीनियर सिटीजन नहीं है, ठीक है, सीनियर रेसिडेंट सीनियर सिटीजन नहीं है, रेसिडेंट सीनियर सिटीजन नहीं है, क्योंकि अगर रेसिडेंट सीनियर सिटीजन है तो उनके लिए तो टी टी बी होता है, बट जो लोग सीनियर सिटीजन नहीं है उनके लिए टी टी ए होता है। जितना भी उनको सेविंग बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट मिला है या रुपीज़ टेन थाउजेंड, ठीक है, विच एवर इज लोअर, ठीक है, ten thousand whichever is lower. और eighty T T B, eighty T T B मिलेगा उन असेसी को जो लोग रेसिडेंट हैं प्लस सीनियर सिटीजन है, रेसिडेंट हैं प्लस सीनियर सिटीजन है, उन लोगों को मिलेगा। सिर्फ सेविंग बैंक अकाउंट डिपॉजिट पर नहीं, साथ साथ में अगर एफडी वगैरह भी कराई है उन्होंने तो वहाँ पर भी रिकरिंग डिपॉजिट है तो भी उसको भी अलाउड है। मैक्सिमम डिडक्शन कितनी होगी, जितना इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है, सेविंग बैंक अकाउंट पर, एफडी पर, रिकरिंग डिपॉजिट पर, या fifty thousand rupees whichever is lower, ठीक है। ये डिपॉजिट्स दोनों ही डिपॉजिट चाहे बैंक में हो या फिर किसी, अ, कोऑपरेटिव बैंक में हो या पोस्ट ऑफिस में हो, वो सब चलते हैं। एट्टी यू की डिडक्शन मिलती है अगर असेसी खुद डिसेबल होता है, बिल्कुल एटी डबल डी जैसा होता है। यहाँ पर फ्लैट डिडक्शन मिलेगी 1,25,000 की सीवियर डिसेबिलिटी के केस में, सीवियर डिसेबिलिटी नहीं है तो 75,000 की फ्लैट मिलेगी। कुछ क्वेश्चंस मैं लेना चाहूँगा इसके, अगर आप आ जाएँ अपने, अ, फाइल पर, लिखा हुआ है इस इलस्ट्रेशन में compute the eligible deduction under chapter six A for assessment year 21-22 if the gross total income is 15 lakh for the assessee, ठीक है, डायरेक्टली मैं Deductions पर आ रहा हूँ। लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे की है, आपको पता है लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम एटी सी में अलाउड होती है, बट मैक्सिमम 1,50,000 और जिसमें दूसरे लिमिट होती है 20% या 10% या 15% एज द केस में भी। तो ये पॉलिसी ली थी 1/1/2012 को, यानी कि 1/4/2012 से पुरानी पॉलिसी है, इसके लिए तो हम 20% ले सकते हैं। सम एश्योर्ड था 1,50,000, तो उसका 20% होता है 30,000 रुपीज़, तो सिर्फ 30,000 की डिडक्शन मिलेगी। यहाँ पे 35,000 असेसी ने कॉन्ट्रीब्यूट करा है, 35 की नहीं मिलेगी, 30 की मिलेगी। पीपीएफ में अलाउड होता है तो 30 यहाँ पर हो गया, 90,000 ये हो गया, 120 तक अभी मिल जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। रीपेमेंट ऑफ हाउसिंग लोन ये भी मिल जाएगा 20,000 रुपीज़ का डिडक्शन, दिस भी अभी भी 150 के ऊपर नहीं पहुंचा है। Payment to L I C pension fund 25,000 rupees, pension fund में एटी ट्रिपल सी में, अ, डिडक्शन मिल जाएगी, ठीक है, बट आपको पता है कि इन सबको मिलाकर भी 150 से ऊपर नहीं जा सकते हम। मेडिक्लेम पॉलिसी ली है सेल्फ स्पाउस और डिपेंडेंट चिल्ड्रन के लिए, प्रीमियम पे 20,000 अलाउड है, 25,000 तक ले सकते हैं, 20,000 अलाउड है। Medical insurance premium paid for parent senior citizen है 25,000, ये भी अलाउड है, मैक्सिमम 50,000 तक अलाउड हो सकती है, तो इतना भी अलाउड कर देंगे, ठीक है।
तो टोटल मिलाकर eight one lakh sixty five thousand आ रहा था एटी सी और एटी ट्रिपल सी मिलाकर, बट वन फिफ्टी तक की डिडक्शन ले सकते हैं और वो दोनों डिडक्शन तो आराम से ले सकते हैं। नेक्स्ट एटी डी का ये भी आप कर लेंगे, मैं एक और ले लेता हूँ question. Mister X age sixty two years earn professional income computed of rupees five lakh fifty thousand during the year ended इतना। He earned interest income of fourteen thousand five hundred saving bank account. देखो सिक्सटी टू ईयर्स के हैं, फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का इंटरेस्ट आया है इनका सेविंग बैंक अकाउंट से। आ, आपको पता है कि इनको डिडक्शन मिल जाएगी, मैक्सिमम फिफ्टी थाउजेंड तक की डिडक्शन मिल सकती है यहाँ पर, बट क्योंकि इनका फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड ही आया है, अगर कोई और दूसरा इंटरेस्ट एफ डी वगैरह का होगा वो भी देख लेंगे, बट फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की डिडक्शन तो मिल जाएगी। Compute the total income of X. Life insurance premium pay की है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की प्रीमियम थी। The policy was taken on fifteen seven twenty twenty, मतलब सिर्फ टेन परसेंट ही हम ले सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी कोई पॉलिसी ली गई तो one lakh twenty five thousand इसका सम एश्योर्ड था और इसका ten percent twelve thousand five hundred ही आता है, सिर्फ ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड के लिए पाएंगे। दूसरा life insurance premium of twenty five thousand paid for the insurance on the life of his major son who is not dependent on him, son dependent नहीं है तो भी डिडक्शन मिल जाएगी, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। सम एश्योर्ड था वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड और पॉलिसी काफ़ी पुरानी थी, तो इसका हम ट्वेंटी परसेंट तक ले सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट तक हम ले सकते हैं, तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड उससे कम आएगा, तो यहाँ पर ये भी अलाउड हो जाएगा। थर्ड है life insurance premium paid by cheque twenty two thousand five hundred for insurance of his life, the insurance was taken on eight nine nineteen eighty and the sum assured is, अच्छा ऊपर ना एक्चुअली सॉरी गाइज, ऊपर ना ये पेरेंट्स के लिए था, तो पेरेंट्स के लिए था तो एल आई सी तो नहीं मिलेगी, सॉरी गाइज, फर्स्ट वाला ना पेरेंट्स के लिए था, ध्यान मैं जल्दी में उसको भूल गया था, आपको जल्दी नहीं करनी है एग्जाम में, अभी मुझे लास्ट डे रिवीजन के लिए तो मैं जल्दी कर रहा हूँ, बट आप लोग प्लीज़ ठीक से कीजिएगा, ठीक है। अपने जो आपका स्पेयर टाइम मिलता है फिफ्टीन मिनट्स मिलते हैं, उसको प्लीज़ बहुत जुडिशियली यूज़ करना है आपको, ठीक है। वो पेरेंट्स के लिए तो नहीं मिलेगी, I am so sorry. Third है, तो इन्होंने खुद के लिए पॉलिसी ली है, टू लाख रुपीज़ का इसका सम एश्योर्ड है, ट्वेंटी ट्वेंटी की है, तो इसका बीस हज़ार की डिडक्शन मिल सकती है, maximum ten percent. Premium of sixteen thousand paid by cheque for health insurance for self and spouse, eight thousand for self, eight thousand for spouse, sixteen thousand मिल जाएगा। Fifteen thousand paid in cash for the health checkup, ये भी मिल जाएगा। Twenty five, forty five hundred paid for health checkup for parents, health checkup for parents मिल तो जाएगा, बट एक्चुअली फिफ्टीन हंड्रेड और फोर्टी फाइव हंड्रेड मिला के ना आ, हो चुका है हमारे पास सिक्स थाउजेंड, तो सिक्स थाउजेंड तो नहीं मिल पाएगा, पाँच हज़ार मिल पाएगा, ठीक है, पाँच हज़ार की डिडक्शन मिल जाएगी आपको यहाँ पर। Paid interest of sixty five hundred on loan taken from the bank for M B A course pursued by his daughter, ये भी मिल जाएगी एटी ई में deduction. A sum of rupees fif-, uh, fifteen thousand donated in cash to an institution approved for purpose of eighty G for promoting family planning, cash में पैसे अगर आपने पे किए हैं तो यहाँ पर अलाउड नहीं होंगे, ठीक है, तो ये डिडक्शन नहीं मिल पाएगी। Uh, contribution of ten thousand five hundred made in cheque to an electoral trust, electoral trust या फिर पॉलिटिकल पार्टीज को डिडक्शन मिल जाती है। एट्टी जी जी बी में कंपनी एस एस सी को, यहाँ पर इनको एट्टी जी जी सी में डिडक्शन मिल जाएगी, ठीक है।
नेक्स्ट पर आ जाएं। नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं TDS एंड TCS, ठीक है। Again a very important chapter, ठीक है, क्विक रिवीजन करेंगे। इसकी एक मैंने रिसेंटली एक वीडियो भी बनाई थी, chart revision on TDS and TCS। अगर किसी स्टूडेंट ने अगर ये चैप्टर ठीक से नहीं किया हुआ, अगर उनको लगता है कि मुझे थोड़ा सा इस पर टाइम देना चाहिए, तो आप उस वीडियो पर भी जा सकते हैं, ठीक है। मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। चलिए वापस आते हैं TDS का क्विक रिविजन करने के लिए। सेक्शन 192, सेक्शन 192 होता है TDS on salary. अच्छा, जनरली हमारे, अ, exams में किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं TDS के? आपको कुछ ट्रांजेक्शन्स दे दी जाती हैं और उसमें पूछा जाता है कि TDS की इंप्लीकेशंस आएंगी या नहीं आएंगी। जनरली ज़्यादातर इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, या 194N वगैरह का जो कैश विड्रॉल वगैरह का है उसका कोई क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। अगेन काफ़ी ईजी टॉपिक होता है इसका, बट हाँ सिर्फ हमें समझ में आना चाहिए कि प्रोविजंस क्या-क्या कहते हैं TDS के। कमिंग बैक, सेक्शन 192 TDS on salary, ये कहते हैं कि एम्प्लॉयर हमारा TDS deduct करेगा। किस रेट से करेगा? यहाँ पे Salary में कोई फिक्स रेट नहीं होता, एवरेज रेट ऑफ टैक्स होता है। जितनी हमारी इनकम है उसके अकॉर्डिंग वो हमारा TDS deduct करता है। क्या हम उसको अपनी दूसरी इनकम भी फर्निश कर सकते हैं? The answer is yes. अगर हम चाहें, एक एम्प्लॉय चाहे तो उसको अपनी दूसरे हेड्स की इनकम भी फर्निश कर सकता है और फिर वो दूसरे हेड्स की इनकम को भी कंसिडर करेगा और एम्प्लॉयर हमारा पूरे अमाउंट के ऊपर TDS deduct कर सकता है। क्या दूसरे हेड्स के लॉसेज ले सकते हैं? The answer is only house property के लॉसेज ले सकते हैं, बाकी दूसरे हेड्स के लॉसेज कंसिडर नहीं किए जाएंगे। पॉजिटिव इनकम है तो बता दीजिए, नेगेटिव इनकम है तो वो मना कर देगा, सिर्फ हाउस property की आपकी वो ले सकता है, ठीक है। अगर एक से ज़्यादा एम्प्लॉयर है तो हम किसी भी एक एम्प्लॉयर को सिलेक्ट कर सकते हैं और उसको अपनी सारी डिटेल्स बता सकते हैं, सभी दूसरी Salary की भी जो हमें दूसरी जगह से मिलती है, और वो उसको भी कंसिडर करेगा TDS deduct करते समय, ठीक है। जब भी Salary का TDS deduct होता है तो जनरली हमारे सारे अलाउंसेस टैक्सेबल देखी जाती है कि वो अलाउंसेस टैक्सेबल है या नहीं है, परक्विजिट्स टैक्सेबल वगैरह है या नहीं है, और आपका टोटल टैक्स के अकॉर्डिंग, अ, डिडक्ट किया जाता है। अ, स्पेस-, स्पेसिफिकली एक छोटी सी अमेंडमेंट थी जो एलिजिबल स्टार्टअप्स की ईसॉप्स वो लोग देते हैं, तो इसके ऊपर टैक्स डिफर करा गया है। इसके ऊपर टैक्स डिफर किया गया है। कितने टाइम पीरियड तक डिफर करा गया है कि 4 साल तक, क्योंकि 4 साल के बाद इस पर टैक्स कलेक्ट किया जाएगा, या फिर अगर एम्प्लॉय रिजाइन कर देता है या फिर वो शेयर्स अपने बेच देता है तो उस which ever is earlier date तक वो डिफर किया जाता है। <clears throat> Sorry, तो उसके ऊपर TDS वो अभी डिडक्ट नहीं करेंगे, ठीक है। सेक्शन 197 की एप्लीकेबिलिटी है। 197 और 197 ए जनरली होता क्या है, ये लोअर डिडक्शन ऑफ TDS होता है। 197 ए होता है कि जब डिडक्टी ये डिक्लेरेशन दे देता है कि सर मेरी तो टैक्स ही नहीं बनता है और मेरा टैक्स डिडक्ट ना किया जा सके, वो 197 ए होता है। कुछ सेक्शंस में 197 ए एप्लीकेबल है, किसी में नहीं है, ठीक है। याद आता है डिक्लेरेशन बाय असेसी। 197 क्या होता है? 197 थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग सेक्शन है, वहाँ पर डिडक्टी एओ से परमिशन लेता है कि डिडक्टर मेरा टैक्स डिडक्ट कर रहा है या तो उसको डिडक्ट नहीं करना चाहिए, लोअर रेट से करना चाहिए। तो I believe आपको सेक्शन 197 और 197 ए भी याद आ गए होंगे। ओके, नेक्स्ट सेक्शन है 192 A premature withdrawal from employee provident fund. अगर आप स्पेसिफिकली आरपीएफ से आरपीएफ से जब पैसा विड्रॉ करते हैं तो वो एग्जेम्प्ट होता है, तो उसके ऊपर TDS भी डिडक्ट नहीं होना चाहिए। बट इन केस अगर किसी ने पाँच साल से पहले, ठीक है, मैच्योर पाँच साल के पीरियड से पहले ही अपना पैसा विड्रॉ कर लिया और वो टैक्सेबल हो रहा है, तो उस केस में जहाँ से आपको पैसे मिल रहे हैं वो लोग TDS डिडक्ट करते हैं at a rate of ten percent, ठीक है, और फिफ्टी थाउजेंड की थ्रेशोल्ड लिमिट है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा अगर आपको पैसा वहाँ से पैसे मिल रहे हैं तो टेन परसेंट रेट से TDS डिडक्ट होगा। Section 193 interest on securities, अगर हमारे पास डिवेंचर्स के ऊपर इंटरेस्ट मिलता है, बॉन्ड्स के ऊपर इंटरेस्ट मिलता है तो TDS डिडक्ट होता है at a rate of ten percent. Covid relaxation की वजह से, ठीक है, थ्री फोर्थ ही लगेगा, यानी कि सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है, और इसके ऊपर थ्रेशोल्ड लिमिट हो रहेगी five thousand rupees. Five thousand rupees से ज़्यादा का इंटरेस्ट मिल रहा है तो TDS डिडक्ट होता है, अदरवाइज TDS डिडक्ट नहीं होता है। टेक गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ पर जनरली TDS डिडक्ट नहीं होता है, but taxable saving bond bond पर अगर टेन थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा मिल रहे हो तो TDS डिडक्ट होगा, ठीक है। सेक्शन 197 और 197 ए का रिलैक्सेशन यहाँ पर है। 197 ए क्या होता है कि ज, आ, उस कंपनी को जहाँ से मान, मान लेते हैं हमें डिवेंचर के ऊपर इंटरेस्ट मिल रहा है, वो हमारा TDS डिडक्ट कर रहे हैं, बट हमें लगता है कि हमारा TDS डिडक्ट नहीं होना चाहिए, हमारी टैक्स लायबिलिटी निल है, तो हम उसको डिक्लेरेशन दे दे सकते हैं फॉर्म फिफ्टीन जी में, और अगर हम सीनियर सिटीजन हैं तो फॉर्म फिफ्टीन एच में, ठीक है। 197 क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल हमारा टैक्स डिडक्ट होना है बट लोअर रेट से होना है, तो 197 ए तो हम तभी दे सकते हैं जब हमारी टैक्स लायबिलिटी निल आती है। बट अगर फॉर एग्जांपल हमारी थोड़ी बहुत टैक्स लायबिलिटी आ तो रही है बट हमारा TDS का रेट कम लगना चाहिए, इतना जो टेन परसेंट या सेवन पॉइंट फाइव परसेंट है वो नहीं लगना चाहिए, उससे कम लगना चाहिए, तो हमें एओ से परमिशन लेनी पड़ती है। तो असेस, अ, हमें असेसिंग ऑफिसर से परमिशन लेनी पड़ती है। असेसिंग ऑफिसर अगर हमें सर्टिफाई कर दे, परमिशन दे दे कि हाँ इनका टैक्स कम रेट से डिडक्ट होना है या डिडक्ट नहीं होना है, तो हमें ये भी रिलैक्सेशन मिल जाती है। तो दोनों ही रिलैक्स, रिलैक्सेशन के सेक्शन है 193 में अलाउड है। 194 A interest other than securities. Generally securities के ऊपर इंटरेस्ट नहीं आता, किसी और चीज़ के ऊपर, जैसे कि बैंक में आपका सेविंग बैंक अकाउंट है या एफडी वगैरह है, वहाँ से इंटरेस्ट मिला, या फिर आपने किसी को पैसे दिए वहाँ से इंटरेस्ट मिल रहा है आपको अदर देन सिक्योरिटीज़ के ऊपर। तो जनरली मैं बैंक्स की तरीके समझा देता हूँ कि जब बैंक्स आपको इंटरेस्ट देते हैं तो TDS डिडक्ट करेंगे। TDS का रेट रहेगा टेन परसेंट, कोविड इम्पैक्ट की वजह से सेवन पॉइंट फाइव परसेंट है। थ्रेशोल्ड लिमिट है फोर्टी थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। अगर फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ से वो ज़्यादा पैसे दे रहे हैं तभी आपको TDS डिडक्ट होगा, फोर्टी थाउजेंड से ज़्यादा नहीं दे रहे तो TDS डिडक्ट नहीं होगा। अगर असेसी और रेसिडेंट सीनियर सिटीजन है तो फिफ्टी थाउजेंड उसकी लिमिट रहेगी, ठीक है। वन नाइन्टी सेवन और वन नाइन्टी सेवन ए दोनों ही एप्लीकेबल हैं। बैंक से मिलता है, बैंक से कोऑपरेटिव बैंक या पोस्ट ऑफिस से तो limit forty thousand, senior citizen के केस में फिफ्टी थाउजेंड रहेगी। बट अगर अदर इंटरेस्ट है, मान लेते हैं बैंक वगैरह का नहीं है, कोई डिपॉजिट वगैरह का नहीं है, कोई अदर इंटरेस्ट है, आपने किसी को लोन दिया किसी पार्टनरशिप फर्म वगैरह को, तो वो जब आपको इंटरेस्ट दे रही है तो वो भी TDS डिडक्ट करेगी और उसकी लिमिट रहेगी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का।
क्या एक इंडिविजुअल या एच यू एफ भी TDS डिडक्ट कर सकते हैं? क्या ये लोग भी डिडक्टर हो सकते हैं? आंसर इज येस, ये लोग भी डिडक्टर हो सकते हैं। अगर एक इंडिविजुअल या एच यू एफ का लास्ट ईयर का टर्नओवर, लास्ट ईयर का टर्नओवर अगर ये बिजनेस कर रहे थे तो 1 करोड़ से ज़्यादा था, या फिर अगर प्रोफेशन कर रहे थे तो 50 लाख से ज़्यादा था, तो अगर इन लोगों का टर्नओवर लास्ट ईयर का 1 करोड़ या 50 लाख रुपीज़ से ज़्यादा था तो ये लोग भी TDS डिडक्ट कर सकते हैं। ठीक है, एक सेक्शन है 194 डिविडेंड। आज आपको पता है कि डिविडेंड शेयर होल्डर के हाथों में टैक्सेबल होता है, तो जब कभी भी उसको डिविडेंड मिलेगा तो कंपनी उसके ऊपर TDS भी डिडक्ट करेगी at a rate of 10%। Covid impact की वजह से 3/4 यानी कि 7.5%, थ्रेशोल्ड लिमिट रहेगी 5000 रुपीज़ की। ठीक है, मैं इस समय बहुत ज़्यादा स्पीड पे चल रहा हूँ सिर्फ रिविजन कराने के लिए। ठीक है, अगर किसी को मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, अगर किसी को TDS थोड़ा सा भी डिटेल में पढ़ना है तो प्लीज़ वो chartbook वाले रिवीजन में देख लीजिए, मैंने कुछ वहाँ पर इलस्ट्रेशंस भी डिस्कस किए हैं। 194B winning from lottery, crossword puzzle या कार्ड गेम। जनरली जब कभी हमें केबीसी से, ठीक है, कोई भी हम वहाँ पर जाते हैं शो में और पैसे जीतते हैं तो हमारा 30% का TDS डिडक्ट होता है। 30%, यहाँ पर कोई कोविड की रिलैक्सेशन नहीं है, सीधा सीधा 30% का TDS डिडक्ट होता है और थ्रेशोल्ड लिमिट है 10,000 रुपीज़। 194B होता है लॉटरी गेम शो वगैरह। 194 डबल बी होता है कि जब हम हॉर्स रेसेज में विनिंग करते हैं, सेम रेट रहेगा 30% का, याद रख लीजिएगा। 30% का TDS रेट है, थ्रेशोल्ड लिमिट है 10,000 रुपीज़ की। 194C payment to contractor, ठीक है, अगर हमने कोई किसी को भी बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट दिया है तो हम उस कॉन्ट्रैक्टर का TDS डिडक्ट करते हैं, या तो रेट 1% रहेगा या 2% रहेगा, वो डिपेंड करता है कॉन्ट्रैक्टर कौन है। अगर कॉन्ट्रैक्टर एक इंडिविजुअल या एचयूएफ है तो TDS का रेट 1% रहेगा, कोविड इंपैक्ट की वजह से 0.75% हो जाएगा। अगर वो कॉन्ट्रैक्टर जिसको हमने कॉन्ट्रैक्ट दिया है, अगर वो इंडिविजुअल और एचयूएफ नहीं है, कोई और है, लेट से कोई पार्टनरशिप फर्म है, कोई कंपनी है, ठीक है, कोई और, अ, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है, तो रेट ऑफ TDS रहेगा 2%। कोविड इंपैक्ट की वजह से 3/4 हो जाएगा, मतलब 1.5%। थ्रेशोल्ड लिमिट क्या है, जो भी हमने कॉन्ट्रैक्ट दिया है सिंगल कॉन्ट्रैक्ट की थ्रेशोल्ड लिमिट 30,000 रहेगी। 30,000 से ज़्यादा का कॉन्ट्रैक्ट नहीं है TDS डिडक्ट मत कीजिएगा। 30,000 से ज़्यादा का कॉन्ट्रैक्ट है तब आप TDS लगाएंगे, बट अगर छोटे-छोटे कॉन्ट्रैक्ट्स हैं बट उसका एग्रीगेट 1 लाख से एक्सीड कर जाता है तब भी TDS की इंप्लीकेशंस आ जाएंगी। Section 194D insurance commission, insurance commission, commission on lottery 194G और 194H, 194D, 194G, 194H, same तरह के कंसेप्ट हैं। यहाँ पर अगर रेट ऑफ TDS रहेगा 5%, रेट ऑफ TDS 5% रहेगा, कोविड इंपैक्ट की वजह से 3.75% हो जाएगा, 3/4 हो जाएगा तीनों ही सेक्शन में। थ्रेशोल्ड लिमिट रहती है 15,000 की। 194D क्या होता है, इंश्योरेंस कंपनी जब कमीशन देती है अपने इंश्योरेंस एजेंट को, तो यहाँ पर इंश्योरेंस कमीशन है। 194H में अदर कमीशन एंड ब्रोकरेज है, ठीक है, लिमिट वही रहेगी 15,000 की। 15 तीनों में कॉमन लिमिट है 15,000 की, रेट ऑफ TDS रहेगा 5%, कोविड इंपैक्ट की वजह से 3.75%। 194 DA, अगर हमें लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी से मैच्योरिटी पर पैसा मिलता है, बट अगर लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी से मैच्योरिटी पर जब पैसा मिलता है तो जनरली वो पैसा एग्जेम्प्ट होता है, प्रोवाइडेड हमारे जो प्रीमियम थी, प्रीमियम थी वो सम एश्योर्ड का 10% से ज़्यादा नहीं थी या 20% से ज़्यादा नहीं थी, वो डेट पे डिपेंड करता है। याद आ गया आपको?
बट फॉर एग्जाम्पल हमारी प्रीमियम ज़्यादा थी, ठीक है, हमारी प्रीमियम अगर वो वन फोर टू थाउजेंड ट्वेल्व से पुरानी पॉलिसी थी और हमारी जो एनुअल प्रीमियम थी सम एश्योर्ड का ट्वेंटी परसेंट से भी ज़्यादा थी, तो ऐसी पॉलिसी जब मैच्योर होती है तब वो टैक्सेबल होती है। या फिर one four two thousand twelve के बाद के लिए हम टेन परसेंट लेते हैं, अगर हमारी प्रीमियम टेन परसेंट से ज़्यादा थी तो ऐसी पॉलिसी जब मैच्योर होती है तब उसको हम टैक्सेबल करते हैं और इंश्योरेंस कंपनी भी हमारे ऊपर TDS लगाएगी at rate of five percent, Covid impact की वजह से three point seven five percent और इसकी थ्रेशोल्ड लिमिट वन लाख रुपीज़ रहने वाली है, ठीक है। वन लाख रुपीज़ से ज़्यादा मिलेंगे तो TDS डिडक्ट होगा, ठीक है, वन लाख से ज़्यादा नहीं मिलेंगे तो TDS डिडक्ट नहीं होगा। और याद रखिए एक और इंपॉर्टेंट बात है इसमें वन नाइन्टी फोर डी ए में, ये जो फाइव परसेंट या three point seven five percent लगेगा, जितना हमें पैसा मिलेगा उसके ऊपर नहीं लगेगा, जितना हमारा इनकम पोर्शन है। इनकम पोर्शन का मतलब ये है जितना हमें मैच्योरिटी पर पैसा मिला माइनस जितनी हमने प्रीमियम पे की थी, तो माइनस कर दीजिएगा, मतलब कुल मिला के जितनी हमारी इनकम का पोर्शन है उसके ऊपर फाइव परसेंट या कोविड इम्पैक्ट की वजह से, कोविड इम्पैक्ट वाला कौन सी डेट है, फोर्टीन्थ मई ट्वेंटी ट्वेंटी से लेकर thirty first March twenty twenty one के बीच में अगर आ रहा है तो फिर रिड्यूस रेट लगता है। One ninety four E non resident sports person, ठीक है, non resident sports person, non resident sports association या नॉन रेसिडेंट एंटरटेनर लोग हैं, तो इनके ऊपर TDS का रेट लगेगा ट्वेंटी परसेंट का और इनके साथ सेस भी लगता है। और जनरली आपको पता है कि जब भी TDS डिडक्ट होता है तो सेस नहीं लगता, सिर्फ हम TDS का रेट लगाते हैं। बट सिर्फ अगर हम किसी नॉन रेसिडेंट को पैसा पे कर रहे हैं तो सेस के साथ TDS डिडक्ट होता है और वन नाइन्टी टू में सैलरी में हम लोग TDS के साथ साथ सेस भी डिडक्ट करते हैं। वन नाइन्टी फोर डबल ई होता है नेशनल सेविंग स्कीम का। अगर रेट ऑफ TDS रहेगा यहाँ पे टेन परसेंट, कोविड इम्पैक्ट की वजह से seven point five percent, threshold limit twenty five hundred रहने वाली है। वन नाइन्टी फोर आई एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है one ninety four I, TDS on rent, ठीक है, TDS ऑन रेंट है अगर हम कोई भी चीज़ें लेते हैं अपने बिजनेस पर्पज़ के लिए रेंट पर तो उसके ऊपर TDS हम डिडक्ट करेंगे अगर हम पैसा पे कर रहे हैं two lakh forty thousand rupees per annum से ज़्यादा, ठीक है, पूरे साल में टू लाख फोर्टी थाउजेंड से ज़्यादा हम पैसा पे कर रहे हैं तो TDS डिडक्ट करेंगे। TDS का रेट रहेगा टेन परसेंट, ठीक है, टेन परसेंट रेट रहेगा, बट प्लांट एंड मशीनरी के लिए रेट रहेगा टू परसेंट, ठीक है। कोविड इम्पैक्ट की वजह से इसका थ्री फोर्थ कर लीजिएगा, सेवन पॉइंट फाइव हो जाएगा और ये वन पॉइंट फाइव परसेंट हो जाएगा। थ्रेशोल्ड लिमिट टू लाख फोर्टी थाउजेंड रहने वाली है, ठीक है। ये था TDS ऑन रेंट। क्या एक इंडिविजुअल और एच यू एफ भी TDS डिडक्ट कर सकते हैं? हाँ, अगर अपने बिजनेस पर्पस के लिए उन्होंने चीज़ें ली हैं तो उसके ऊपर TDS डिडक्ट कर सकते हैं, प्रोवाइडेड उनका लास्ट ईयर का टर्नओवर वन करोड़ या fifty lakh as the case में भी उससे ज़्यादा था तो। आ, एक और मैं रेंट की बातें कर लेता हूँ, वन नाइन्टी फोर आई बी, ठीक है। यहाँ पर वो लोग आते हैं, ये सिर्फ इंडिविजुअल और एच यू एफ ही TDS डिडक्ट करेंगे, इंडिविजुअल और एच यू एफ ही TDS डिडक्ट करेंगे अगर वो किसी को रेंट पे करते हैं पर मंथ का अमाउंट फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा का है, तब उस केस में वो इंडिविजुअल और एच यू एफ भी TDS डिडक्ट करेंगे। अगर वो उनका पर्सनल रेंट है तो भी यहाँ पर आ जाएगा, या फिर अगर कोई इंडिविजुअल और एच यू एफ है उसका बिजनेस का रेंट है बट उनका लास्ट ईयर का टर्नओवर एक करोड़ या फिफ्टी लाख से ज़्यादा नहीं था, मतलब कुल मिलाकर ना वो लोग वन नाइन्टी फोर आई में कवर्ड नहीं होते ऐसे इंडिविजुअल और एच यू एफ, तो यहाँ पर मेनली पर्सनल रेंट भी आ सकता है या फिर बिजनेस का रेंट भी आ सकता है, ऐसे इंडिविजुअल और एचयूएफ का जिनका लास्ट ईयर का टर्नओवर कम था। तो अगर वो किसी भी मंथ का जो रेंट है वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा का पे करते हैं तो TDS डिडक्ट करेंगे at rate of five percent, Covid impact की वजह से three point seven five percent. दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कब करेंगे TDS डिडक्ट। जो अब हमारा लास्ट मंथ होगा उसमें हम TDS डिडक्ट करते हैं, ठीक है, लास्ट मंथ में हम TDS डिडक्ट करते हैं। अगर फॉर जैसे मार्च है तो मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन में हम TDS डिडक्ट करेंगे। अगर हाँ हम वो जगह फॉर एग्जांपल मार्च से पहले ही छोड़ रहे हैं तो लास्ट मंथ जो भी टेनेंसी का होगा वहाँ पर आप TDS डिडक्ट करिएगा। और TDS कितना करेंगे, फाइव परसेंट या फिर कोविड इम्पैक्ट वाला डेट आ रही है तो three point seven five percent. कभी भी TDS जो लास्ट मंथ का रेंट है ना उससे ज़्यादा डिडक्ट नहीं होगा, इस केस में लास्ट मंथ से ज़्यादा TDS डिडक्ट नहीं होगा। वन नाइन्टी फोर आई ओ होता है ट्रांसफर ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। अगर फॉर एग्जाम्पल कभी भी आप कोई जब प्रॉपर्टी खरीदते हैं जिसकी वैल्यू पचास लाख, पचास लाख या उससे ज़्यादा की है, अगर आप प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो TDS भी डिडक्ट करिएगा, ठीक है, फिफ्टी लाख रुपीस से ज़्यादा की, चाहे आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी ही क्यों ना हो, यहाँ पर भी TDS डिडक्ट करना पड़ता है। यहाँ पर पर्सनल प्रॉपर्टी के ऊपर भी TDS डिडक्ट करना पड़ता है। TDS का रेट रहेगा वन परसेंट, कोविड इंपैक्ट की वजह से zero point seven five percent. Joint development agreement, joint development agreement आपको पता है वो बिल्डर जब हमें पैसे देता है, ठीक है, किसी भी लैंड ओनर को जब वो पैसे देता है तो जितने पैसे देता है उसके ऊपर TDS डिडक्ट करेंगे टेन परसेंट, कोविड इंपैक्ट की वजह से seven point five percent. Builder consideration देता है in the form of let's say वो फ्लैट्स वगैरह भी दे देता है, कुछ बिल्डिंग का पोर्शन देता है प्लस पैसे देता है, तो सिर्फ पैसे वाले जो पोर्शन है, जो मॉनेटरी अमाउंट है ना, सिर्फ उसी पर TDS डिडक्ट होगा टेन परसेंट या सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। One ninety four J again important section है, ठीक है, वन नाइन्टी फोर जे इंपॉर्टेंट है। किस चीज़ के ऊपर होता है? प्रोफेशनल फीस, प्रोफेशनल सर्विसेज के ऊपर, टेक्निकल सर्विसेज के ऊपर, रॉयल्टी के ऊपर, डायरेक्टर रेमुनरेशन के ऊपर, नॉन गवर्नमेंटिंग फीस के ऊपर, इस सब के ऊपर वन नाइन्टी फोर जे आता है। जनरली जो वन नाइन्टी फोर जे का जो TDS का रेट है वो है टेन परसेंट का, वो TDS का रेट टेन परसेंट का है, कोविड इंपैक्ट की वजह से सेवन पॉइंट फाइव परसेंट है। बट कुछ जगह पर TDS का रेट टू परसेंट है, कोविड इंपैक्ट की वजह से वन पॉइंट फाइव परसेंट हो जाएगा। वो कहाँ कहाँ पर है? अगर हम किसी टेक्निकल सर्विसेज के पैसे पे, प्रोफेशनल सर्विस नहीं, टेक्निकल सर्विसेज, अगर हम टेक्निकल सर्विसेज के पैसे पे कर रहे हैं तो यहाँ पे टू परसेंट का रेट रहेगा, कोविड इंपैक्ट की वजह से वन पॉइंट फाइव परसेंट रहेगा। दूसरी चीज़, अगर हम रॉयल्टी पे कर रहे हैं in the nature of consideration for sale of distribution of exhibition of cinematographic films, बस ये वर्ड याद रखिएगा, सिनेमेटोग्राफिकल फिल्म्स, इसके लिए कर रहे हैं तो टू परसेंट का TDS का रेट रहेगा, कोविड इंपैक्ट की वजह से वन पॉइंट फाइव परसेंट रहने वाला है, ठीक है। अच्छा, और लिमिट कितनी होती है? तीस हज़ार। और तीस हज़ार की जो लिमिट है ना वो सेपरेटली देखते हैं। अगर हम किसी को टेक्निकल सर्विसेज के पैसे भी पे कर रहे हैं या प्रोफेशनल सर्विसेज के पैसे भी कर, पे कर रहे हैं तो थर्टी थाउजेंड की जो लिमिट है वो हर एक टाइप ऑफ सर्विसेज के लिए या रॉयल्टी वगैरह के लिए अलग-अलग देखनी है आपको, ठीक है। टेक्निकल सर्विसेज के लिए अलग थर्टी थाउजेंड लिमिट देखनी है, प्रोफेशनल सर्विसेज के लिए अलग थर्टी थाउजेंड देखनी है, रॉयल्टी के लिए अलग थर्टी थाउजेंड देखनी है। हाँ, बट जब डायरेक्टर रेमुनरेशन पे करें तो उसकी कोई लिमिट नहीं होती, जितना भी आप डायरेक्टर रेमुनरेशन पे कर रहे हैं उस पूरे के ऊपर TDS का रेट लगा दीजिएगा टेन परसेंट, कोविड इंपैक्ट की वजह से सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का। कॉल सेंटर, के लिए अगर आप पैसा पे करें तो वहाँ पर भी TDS का रेट टू परसेंट रहेगा। कोविड इम्पैक्ट की वजह से वन पॉइंट फाइव परसेंट हो जाएगा। वन नाइन्टी फोर के, ठीक है, जैसे म्यूचुअल फंड कंपनी से जब हमें इनकम मिलती है तो म्यूचुअल फंड कंपनी भी TDS डिडक्ट करेगी टेन परसेंट, कोविड इम्पैक्ट की वजह से seven point five percent, threshold limit पाँच हज़ार रहने वाली है। ये म्यूचुअल फंड के ऊपर अगर हमें पैसे मिले हैं। वन नाइन्टी फोर एल ए, अगर कोई भी प्रॉपर्टी कंपलसरी एक्विजिशन हो जाती है, उसका कंपलसरी एक्विजिशन हो जाता है और 2.5 लाख की थ्रेशोल्ड लिमिट है, 2.5 लाख से ज़्यादा अगर हमें सरकार दे रही है तो वो टेन परसेंट TDS डिडक्ट करेगी, कोविड इम्पैक्ट की वजह से seven point five percent. One ninety four M important section है, वन नाइन्टी फोर एम इंपॉर्टेंट है। देखिए मेनली जो वन नाइन्टी फोर एम है ना, ये बना है एक्चुअली, इसका बेस है वन नाइन्टी फोर सी, ठीक है, वन नाइन्टी फोर जे और one ninety four H. One ninety four C क्या था? कॉन्ट्रैक्ट का। वन नाइन्टी फोर जे वगैरह क्या था? प्रोफेशनल सर्विसेज में आता था। वन नाइन्टी फोर एच क्या था? कमीशन या ब्रोकरेज का। बट जो वन नाइन्टी फोर सी था या वन नाइन्टी फोर जे या वन नाइन्टी फोर एच वगैरह था, वो हमारे बिजनेस से रिलेटेड एक्सपेंसेस थे। बट फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पर्सनल कोई एक्सपेंसेस हैं, हम किसी को कॉन्ट्रैक्ट देते हैं, चाहे अपना पर्सनल काम कराने के लिए, ठीक है, फॉर एग्जांपल हमने घर बनवाना है, तो अगर हमने घर बनवाने के लिए पर्सनल कॉन्ट्रैक्ट दिया किसी को, या फिर कोई प्रोफेशनल सर्विसेज के पैसे दिए, या फिर कमीशन या ब्रोकरेज के पैसे दिए, या फिर ऐसे इंडिविजुअल एच एफ ने दिए जो लोग वन नाइन्टी फोर सी या एच वगैरह में कवर्ड नहीं होते। क्यों? क्योंकि उनका टर्नओवर लास्ट ईयर का ज़्यादा नहीं था। तो ऐसे लोग जब किसी को पेमेंट करते हैं और वो टोटल अमाउंट पचास लाख रुपए से ज़्यादा का अमाउंट पे करते हैं तो TDS डिडक्ट करेंगे फाइव परसेंट, कोविड इम्पैक्ट की वजह से थ्री पॉइंट सेवन फाइव परसेंट, ठीक है। One ninety four N very important section, very important section. इसकी मैंने इलस्ट्रेशन भी डिस्कस की थी बहुत अच्छे से, इनफैक्ट दो तीन इलस्ट्रेशन मैंने डिस्कस की थी लास्ट राउंड रिवीजन में। मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा प्लीज़ वो वीडियो देख लीजिएगा। मैं यहाँ पर भी आई बटन में कोशिश करूंगा देने की या फिर लिंक में दे दूंगा, प्लीज़ वो वीडियो आप वो एटलीस्ट वो क्वेश्चंस देख लीजिएगा एक बार, पाँच पाँच मिनट दीजिएगा, देख लीजिएगा वो क्वेश्चन। वन नाइन्टी फोर एन क्या था सर? ये फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद इसमें थोड़े चेंजेस आए। पहले क्या होता था? पहले ये होता था कि एक करोड़ के ऊपर अगर आप अमाउंट विड्रॉ कर रहे हो तो आपका टू परसेंट का TDS बैंक डिडक्ट करता था। बट फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद ये रेट टू परसेंट भी हो गया और फाइव परसेंट भी हो गया है। कब होगा टू परसेंट और फाइव परसेंट? अगर जो बैंक अकाउंट होल्डर है उसने अपनी पिछले तीन रिटर्न, ठीक है, जिसकी ड्यू डेट एक्सपायर हो चुकी थी, अगर उसने किसी कोई भी एक रिटर्न टाइम से फाइल नहीं की है तो ट्वेंटी लाख के बाद ही अब उसका TDS डिडक्ट होने लगेगा एट रेट ऑफ टू परसेंट। और अगर ऐसा व्यक्ति एक करोड़ के ऊपर अमाउंट विड्रॉ करता है तो फिर TDS का रेट फाइव परसेंट हो जाएगा, ठीक है। One ninety four O e commerce operator TDS deduct कर, करेंगे, ठीक है, ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट का at a rate of one percent, Covid impact की वजह से पॉइंट सेवन फाइव परसेंट। जैसे अमेजॉन है, फ्लिपकार्ट है, तो जो भी जो सेलर होते हैं अमेजॉन पर या फ्लिपकार्ट वगैरह पर, तो अमेजॉन जब इनको पैसे देता है तो TDS भी डिडक्ट करेगा, ठीक है, TDS भी डिडक्ट करेगा one percent two percent. TDS कब डिडक्ट नहीं होगा? अगर वो छोटे सेलर्स हों, अगर उनका टोटल टर्नओवर पाँच लाख से ऊपर का नहीं था लास्ट ईयर का, तो फिर TDS डिडक्ट नहीं होता, प्रोवाइडेड वो अपना पैन नंबर या आधार नंबर फर्निश कराएं।
बाकी यही सेक्शन मेनली TDS के थे, 197 और 197 ये जानते हैं आप, रिलैक्सेशन का था। कोविड इम्पैक्ट की वजह से, कोविड इम्पैक्ट की वजह से मैक्सिमम सेक्शंस में थ्री फोर्थ कर दिया गया, वन फोर्थ रिलैक्सेशन है, ठीक है। मैक्सिमम सेक्शंस में थी, मेनली कौन सेक्शंस में नहीं थे, एक तो Salary वगैरह में कुछ नहीं था क्योंकि वहाँ पे एवरेज रेट ऑफ टैक्स है। 194, 192 ए में नहीं था, 194 बी और डबल बी में कोविड की रिलैक्सेशन नहीं थी, ठीक है। 194 ई में नहीं थी कोविड की रिलैक्सेशन। तो एक बार आप ये देख सकते हैं। Duty of person deducting tax वो तो आपको पता है। हाँ, एक चीज़ और याद कर लीजिएगा, अगर क्योंकि हमें TDS के पैसे अगले महीने की सात तारीख तक डिपॉजिट कराने पड़ते हैं, अगर हमने डिपॉजिट नहीं कराए तो हमारे ऊपर इंटरेस्ट लग जाता है। अगर हमने TDS डिडक्ट नहीं किया है तो वन परसेंट पर मंथ का इंटरेस्ट लगता है, और अगर हमने डिडक्ट, डिडक्ट करने के बाद डिपॉजिट नहीं कराया तो वन पॉइंट फाइव परसेंट का इंटरेस्ट लगता है, ठीक है। मैं चाहूँगा आपसे कि आप लोग ना, अभी मैं चलिए टी TCS बता देता हूँ। TCS बताने के बाद मैं चाहूँगा कि आप यहाँ पर छोटा सा ब्रेक लीजिएगा और TDS TCS आपने जहाँ से भी किया है, जहाँ से भी जिस भी बुक से आपने प्रिपरेशन की है, प्लीज़ हाफ एन आवर दीजिएगा TDS और TCS को। बहुत ईजी होता है, बहुत ईजी क्वेश्चंस आते हैं, प्लीज़ हाफ एन आवर दीजिएगा जहाँ से भी आपने पढ़ा है, ठीक है। टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स में मेनली दो अमेंडमेंट, एक तो मोटर कार वाली बात आपको आनी चाहिए क्योंकि ये अक्सर पूछी जाती है exams में, ठीक है। टेन लाख से ऊपर की जब आप कार खरीदते हैं तो आपसे TCS भी कलेक्ट होता है वन परसेंट का, कोविड इम्पैक्ट की वजह से पॉइंट सेवन फाइव परसेंट है। पार्किंग माइन क्वेरी वगैरह तो सब जानते होंगे आप। मेनली दो एक दो इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है। जो ओवरसीज़ टूर ऑपरेटर होते हैं, ओवरसीज़ टूर ऑपरेटर होते हैं कि अगर जब भी आप बाहर ट्रैवल कर रहे हैं तो किसी अगर टूर ऑपरेटर के थ्रू कर रहे हैं तो टूर ऑपरेटर जब आपसे पैसे लेगा तो वो TCS भी कलेक्ट करेगा एट रेट ऑफ फाइव परसेंट, वो TCS भी आपसे फाइव परसेंट कलेक्ट करेगा। अगर फॉर एग्जांपल आप ओवरसीज़ रेमिटेंस कर रहे हैं, आप इंडिया से बाहर पैसा भेज रहे हैं, तो जो ऑथराइज डीलर के थ्रू भेज भेज रहे हैं वो भी आपसे TCS कलेक्ट करेगा एट रेट ऑफ फाइव परसेंट अगर वो आप सेवन लाख रुपीज़ से ज़्यादा का अमाउंट भेज रहे हैं, ठीक है, सेवन लाख से ज़्यादा का अमाउंट भेज रहे हैं। बट अगर आपने सेवन लाख से ज़्यादा का अमाउंट भेज रहे हैं, बट क्योंकि अपने फॉर एग्जांपल बच्चों की एजुकेशन के लिए भेज रहे हैं, आपने एजुकेशन लोन लिया है, तो उसके चलते फिर TCS का रेट पॉइंट फाइव परसेंट रहेगा। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है। एक और इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है TCS में कि जो कोई भी सेलर है, जो कोई भी सेलर है, अगर कोई भी बायर, कोई भी बायर है फिफ्टी लाख रुपीस से ज़्यादा की चीज़ें खरीद रहा है, इससे फिफ्टी लाख रुपीस से ज़्यादा की चीज़ें खरीद रहा है, और ये सेलर का लास्ट ईयर का टर्नओवर टेन करोड़ से ज़्यादा का था, लास्ट ईयर का टर्नओवर सेलर का टेन करोड़ से ज़्यादा था, अच्छा खासा टर्नओवर था इनका, और ये बायर इनसे फिफ्टी लाख रुपीस से ज़्यादा की चीज़ें खरीद रहा है, तो भी TCS यहाँ पे कलेक्ट होगा पॉइंट वन परसेंट, कोविड इम्पैक्ट की वजह से zero point zero seven five percent, ठीक है। और ये दोनों ही अमेंडमेंट जो आई थी ये आई थी फर्स्ट अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद, ठीक है। तो यहाँ पर ये टी TDS और TCS तो मैंने अभी सुपर फास्ट तरीके से ही करा दिया है, ठीक है।
जनरली जिसको आता था उसके लिए तो रिवीजन हो गया होगा, बट जिनको भी थोड़ा सा आपको लगता है कि थोड़ा सा मुझे टाइम देना चाहिए TDS और TCS पे, I would highly recommend कि आप वो chartbook रिवीजन वाली वीडियो या लास्ट राउंड रिवीजन वाली TDS और TCS की वीडियो रेफर कर सकते हैं। आपका एक डेढ़ घंटा लगेगा, आप थोड़ी सी स्पीड बढ़ाकर भी देख सकते हैं, वो आप आराम से कवर कर लेंगे। ठीक है, चलिए अब क्या बातें करें, अब लोग हाँ, Advance tax की थोड़ी सी और बातें कर लेते हैं। Advance tax की लायबिलिटी किसके ऊपर लगेगी? अगर हमारी टैक्स लायबिलिटी, ठीक है, tax liability after TDS TCS ten thousand rupees या उससे ज़्यादा की आ रही है, तभी हमारे ऊपर Advance tax की लायबिलिटी लगती है। बट अगर हमारी लायबिलिटी टेन थाउजेंड से कम है, टेन थाउजेंड से कम है, nine triple nine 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 है, नाइन थाउजेंड ट्रिपल नाइन है, तो फिर हमारे ऊपर Advance tax की लायबिलिटी नहीं आती है। दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, जब हमारी टैक्स लायबिलिटी आती है आफ्टर TDS और TCS, आफ्टर TDS और TCS, ठीक है, टेन थाउजेंड या उससे ज़्यादा है, तब हमारे ऊपर Advance tax की लायबिलिटी आ जाती है। बट इससे सीनियर सिटीज़न, ठीक है, सीनियर सिटीज़न अगर उनकी PGBP की इनकम नहीं है तो उनकी अगर टैक्स लायबिलिटी टेन थाउजेंड से ऊपर भी है, उनके ऊपर Advance tax की ऑब्लिगेशंस नहीं आएगी। ठीक है, resident individual who is a senior citizen जिसकी PGBP की इनकम नहीं है, एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट बात है ये, अगर उसकी PGBP की इनकम नहीं है ऐसे व्यक्ति की, तो उनके ऊपर Advance tax की ऑब्लिगेशंस नहीं आती। Advance tax की ऑब्लिगेशंस क्या कहती हैं? वो कहती हैं पे एज यू अर्न, आपको ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर ही अपना अमाउंट टैक्स का डिपॉजिट कराते रहना पड़ेगा। कितना, कब कब कराना पड़ेगा? चार इंस्टॉलमेंट्स में आपको कराना है फिफ्टींथ जून तक, यानी कि जैसे ही प्रीवियस ईयर शुरू होता है उसके दो ढाई महीने के बाद ही फिफ्टींथ जून पर आपको डिपॉजिट कराना पड़ेगा फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, फिर तीन तीन महीने बाद फिफ्टीन जून, फिफ्टीन सितंबर, फिफ्टीन दिसंबर और फिफ्टीन मार्च तक। ठीक है, यहाँ पर कितना आपको करा देना चाहिए, जितना भी आपका एस्टिमेटेड टैक्स लायबिलिटी आती है उसका फिफ्टीन परसेंट आप डिपॉजिट करा दीजिए। तो फिफ्टीन जून तक फिफ्टीन परसेंट, फिफ्टीन सितंबर तक फोर्टी फाइव परसेंट, फिफ्टीन दिसंबर तक सेवेंटी फाइव परसेंट और फिफ्टीन मार्च तक हंड्रेड परसेंट आप अपनी Advance tax की लायबिलिटी जमा करा दीजिएगा। ठीक है, अगर आप ये डिपॉजिट नहीं कराएंगे तो आप क्या क्या होगा, आपके ऊपर टू थर्टी फोर सी का इंटरेस्ट लग जाएगा, टू थर्टी फोर सी का इंटरेस्ट लग जाएगा। ठीक है, वो कितना लगता है? वो लगता है one percent per month, one percent per month का इंटरेस्ट लगेगा। अगर आपकी फर्स्ट वाली आ, ये डिले हो जाता है तो एग्जैक्ट थ्री मंथ्स का टोटल आपको थ्री मंथ्स का पूरा का पूरा इंटरेस्ट देना पड़ेगा, वन परसेंट पर मंथ के हिसाब से इंटू थ्री मंथ्स, जितना भी आपका शॉर्ट पेड हुआ है। फिफ्टीन सितंबर वाला अगर डिले हुआ आपका तो फर्स्ट वाले के लिए थ्री मंथ्स है एग्जैक्ट है, फिफ्टीन सितंबर के लिए भी थ्री मंथ्स एग्जैक्ट है, फिफ्टीन दिसंबर के लिए भी थ्री मंथ्स एग्जैक्ट है, फिफ्टीन मार्च के लिए वन मंथ है। यानी कि generally thirty first March of previous year तक हमसे ये इंटरेस्ट लिया, ले लिया जाता है। उसके बाद टू थर्टी फोर बी का इंटरेस्ट शुरू हो जाता है। बट आपके लिए मेनली टू थर्टी फोर सी ही, वैसे तो Advance tax बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं कैटेगरी ये चैप्टर में इसको नहीं रखता, बट फिर भी क्वेश्चन पेपर में कुछ भी आ सकता है। टू थर्टी फोर सी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट सेक्शन रहता है।
तो इसका इंटरेस्ट आपको कैलकुलेट करना आना चाहिए। One percent per month, first instalment के लिए three months exact, three month, three months और लास्ट वाले के लिए वन मंथ आता है, ठीक है। बट यहाँ पर एक छोटी सी रिलैक्सेशन है, अगर फर्स्ट इंस्टॉलमेंट में इतना तो पता है कि हमें फिफ्टीन परसेंट Advance tax जमा करा देना चाहिए, बट अगर हमने ट्वेल्व परसेंट भी करा दिया ना, अगर इनफेक्ट इनके यहाँ पे ना इनकेस थ्री परसेंट का एक तरीके से ग्रेस है, अगर हमने ट्वेल्व परसेंट भी करा दिया है तो भी अलाउड है, फिर हम टू थर्टी फोर सी का इंटरेस्ट नहीं लगाएंगे। सिमिलरली सेकेंड इंस्टॉलमेंट में हमें फोर्टी फाइव परसेंट डिपॉजिट कराना था, बट अगर हमने थर्टी सिक्स परसेंट भी डिपॉजिट करा दिया है तो भी अलाउड है, तो भी अलाउड है, टू थर्टी फोर सी कहेगा हम आपको रिलैक्सेशन दे देंगे। बट यहाँ पर कोई रिलैक्सेशन नहीं है, यहाँ पर आपको सेवेंटी फाइव परसेंट डिपॉजिट कराना पड़ेगा, यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट डिपॉजिट कराना पड़ेगा। जो लोग प्रिजम्पटिव इनकम में आते हैं फोर्टी फोर ए डी में और forty four A D A में, उनके लिए सिर्फ लास्ट इंस्टॉलमेंट है, उनके लिए सिर्फ एक ही इंस्टॉलमेंट है, आपको फिफ्टीन मार्च तक ही डिपॉजिट कराना पड़ेगा। बट जो प्रिजम्पटिव स्कीम में आते हैं फोर्टी फोर ए ई, ठीक है, गुड्स ट्रांसपोर्ट व्हीकल वाले, उनके लिए तो चारों इंस्टॉलमेंट्स है, उनके लिए चारों इंस्टॉलमेंट्स है, ठीक है। इतनी बात समझ में आती है। तो टू थर्टी फोर सी का इंटरेस्ट की मैंने बातें कर ली हैं। फोर्टी फोर ए डी और फोर्टी फोर ए डी ए वाले लोगों के लिए सिर्फ लास्ट इंस्टॉलमेंट पर पैसे देने हैं इनको Advance tax के, इनके चार इंस्टॉलमेंट नहीं है, इनके लिए एक ही इंस्टॉलमेंट है। बट फोर्टी फोर ए ई वालों के लिए तो चारों इंस्टॉलमेंट्स होंगी। एक इंपॉर्टेंट नोट है कि अगर फॉर एग्जाम्पल आपकी कैपिटल गेन की इनकम, कैपिटल गेन की इनकम आई है, या फिर आपका न्यू बिजनेस है वहाँ से इनकम आई है, ठीक है, या कैजुअल इनकम हुई, हुई है, या डिविडेंड की इनकम है, अगर फॉर एग्जाम्पल वो किसी भी इंस्टॉलमेंट के बाद अराइज होती है तो टू थर्टी फोर सी का जब इंटरेस्ट निकाला जाएगा तो हम उसको इग्नोर कर देंगे जब तक वो अराइज नहीं हुई है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट बातें थी Advance tax के बारे में। टू थर्टी फोर बी का इंटरेस्ट कब लगता है कि अगर आपका टोटल Advance tax ninety percent से भी कम डिपॉजिट हुआ है तो टू थर्टी फोर बी का इंटरेस्ट लगता है, ठीक है। नेक्स्ट, इतना Advance tax के लिए ठीक है, आप चाहें तो थोड़ा सा और इसको रिवाइज कर लीजिएगा, बट I believe कि, अ, इतना सफिशिएंट रहेगा फ़िलहाल के लिए। नेक्स्ट पर आ जाएं, चलिए रिटर्न्स ऑफ इनकम की बातें कर लेते हैं बहुत quickly. Section one thirty nine one, filing of R O I, ठीक है, वन थर्टी नाइन वन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है कि किस किस को रिटर्न फाइल करनी ज़रूरी होती है। एवरी कंपनी और पार्टनरशिप फर्म, कंपनी और पार्टनरशिप फर्म के लिए हंड्रेड परसेंट, चाहे इनके प्रॉफिट्स आए चाहे लॉसेज आए, इनको रिटर्न फाइल करना कंपलसरी रहेगा। पार्टनरशिप फर्म को रिटर्न फाइल करना कंपलसरी रहेगा, कंपनी को रिटर्न फाइल करना कंपलसरी रहेगा। बट जो बाकी लोग हैं, इंडिविजुअल है, एच यू एफ है, ए ओ पी बी ओ आई है, क्या उनको रिटर्न फाइल करना कंपलसरी है? तो अगर उनकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से two point five lakh, three lakh, five lakh as the case में भी, अगर उनकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ज़्यादा है तब उनको रिटर्न फाइल करना है। बट ये जो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ज़्यादा हमें इनकम देखनी है, this should be before chapter six से, बिफोर चैप्टर सिक्स से Before section 54, 54B, 54D, EC, 54F, यानी कि इससे पहले आप अपनी इनकम देखिएगा, अगर वो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ज़्यादा है तो रिटर्न फाइल करना ज़रूरी है। दूसरी बात, जो लोग रेसिडेंट पर्सन होते हैं, ऑर्डिनरी रेसिडेंट, ऑर्डिनरी रेसिडेंट है, मान लेते हैं कि उनकी इंडिया में से कोई इनकम ही नहीं आ रही है लेट से, ठीक है, एक ऑर्डिनरी रेसिडेंट है, उसकी इनकम नहीं आ रही है बट उसके पास फॉरेन असेट्स है या फिर उस, या फिर उसके पास फॉरेन बैंक अकाउंट का वो ऑथराइज सिग्नेटरी है, तो उस केस में भी उसको रिटर्न फाइल करना ज़रूरी होगा। और दूसरे केसेस हैं कि अगर आपने एक करोड़ या एक करोड़ से ज़्यादा, एक करोड़ से ज़्यादा अमाउंट डिपॉजिट कराया है बैंक अकाउंट में, करंट अकाउंट में, तो आपको रिटर्न फाइल करना ज़रूरी है। अगर आपने एक्सपेंडिचर करा है टू लाख रुपीज़ है, टू करोड़ नहीं है, सॉरी ये टू लाख है, टू लाख रुपीज़ से, से ज़्यादा का फॉरेन ट्रैवल में इन, अगर एक्सपेंसेस की हैं तो भी आपको रिटर्न फाइल करना ज़रूरी है। या फिर incurred one lakh rupees toward electricity bill, अगर पूरे साल में एक लाख से ज़्यादा का इलेक्ट्रिसिटी बिल पे किया है तो भी आपको रिटर्न फाइल करना ज़रूरी है, या फिर अदर नोटिफाइड पर्सन। हमें रिटर्न कब तक फाइल कर देनी चाहिए? थर्टी फर्स्ट जुलाई तक, ठीक है। बट अगर हमारे ऑडिट अकाउंट्स ऑडिट होना ज़रूरी है या कंपनी एसएससी है या जो पार्टनरशिप फर्म है उसके अकाउंट्स ऑडिट होना ज़रूरी है और उसके पार्टनर्स चाहे वर्किंग हो या नॉन वर्किंग हो, इन लोगों के लिए थर्टी फर्स्ट अक्टूबर होती है। और जिसकी बुक्स में इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन हैं जिनको रिपोर्ट देनी पड़ती है नाइन्टी टू ई में, उन लोगों के लिए थर्टीएथ नवंबर डेट है। बट मेनली आप लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो थर्टी फर्स्ट जुलाई और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर ही रहेगी, ठीक है। अगर रिटर्न आप टाइम से फाइल नहीं करोगे तो कितनी पेनल्टी लग जाएगी, इसमें कितनी लेट फीस में लग जाएगी? फाइव थाउजेंड रुपीज़। अगर आप थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक फाइल करते हो तो फाइव थाउजेंड रुपीज़ की पेनल्टी है। उसके बाद करोगे, क्योंकि उसके तीन महीने बाद तक भी हो सकती है आपकी रिटर्न फाइल, फिर टेन थाउजेंड रुपीज़ की आपको फीस देनी पड़े-, पड़ेगी। बट अगर आपकी टोटल जो इनकम है वो फाइव लाख रुपीज़ से ज़्यादा की नहीं है तो आपका जो मैक्सिमम पेनल्टी है वो वन थाउजेंड ही रहेगी। तो जनरली थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक फाइव थाउजेंड है, उसके बाद टेन थाउजेंड है, बट फाइव थाउजेंड और टेन थाउजेंड नहीं लेंगे आपसे, सिर्फ वन थाउजेंड लेंगे अगर आपकी टोटल इनकम फाइव लाख रुपीज़ से ज़्यादा की नहीं है। लॉस रिटर्न आ रही है तो अगर लॉसेज आ रहे हैं तो भी आप रिटर्न फाइल कर दीजिए, क्योंकि आपके PGBP के लॉसेस, कैपिटल गेन वगैरह के लॉसेस, आपके owning and maintaining horse races वाले लॉसेस तभी कैरी फॉरवर्ड हो सकते हैं अगर आपकी रिटर्न फाइल्ड हो, टाइम से फाइल्ड हो। अगर आपकी रिटर्न टाइम से फाइल नहीं है तो आपके लॉसेस कैरी फॉरवर्ड नहीं हो सकते, एक्सेप्ट हाउस प्रॉपर्टी के लॉसेस हो सकते हैं और अनअब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन हो सकता है। एक और चीज़ याद कर लीजिएगा रिवाइज रिटर्न के बारे में और बिलेटेड रिटर्न के बारे में। रिवाइज रिटर्न का चेंज करिएगा, ये रिवाइज रिटर्न का सेक्शन होता है वन थर्टी नाइन फाइव और बिलेटेड रिटर्न का होता है वन थर्टी नाइन फोर। ठीक है, क्या हम अपनी रिटर्न रिवाइज कर सकते हैं या फिर अपनी रिटर्न लेट भी फाइल कर सकते हैं? The answer is yes sir, late भी फाइल कर सकते हैं, रिवाइज भी कर सकते हैं। कितना लेट कर सकते हैं, कब तक रिवाइज कर सकते हैं, दोनों की सेम डेट्स हैं। जब तक हमारी असेसमेंट कंप्लीट नहीं हुई, अगर असेसिंग ऑफिसर ने हमारी असेसमेंट कंप्लीट नहीं की है तब तक हम रिटर्न को फाइल कर सकते हैं दोबारा से रिवाइज करके भी, या लेट भी फाइल कर सकते हैं, या फिर end of relevant assessment year, जो भी हमारा असेसमेंट ईयर है, जैसे हमारे लिए असेसमेंट ईयर है ट्वेंटी 122। तो एंड ऑफ असेसमेंट ईयर यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक। I am talking about previous year 2021 के लिए हम अपनी return end of relevant assessment year तक फाइल कर सकते हैं, ठीक है। अ, एक चीज़ इसमें और कर लीजिएगा, who shall sign the return, return किस किस को साइन करनी है एक बार वो और पढ़ लीजिएगा। तो मेनली मैंने कोशिश करी है कि आपके मैक्सिमम चैप्टर्स में टच करा सक-, करा सकूँ। काफ़ी चैप्टर्स के मैंने, अ, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी डिस्कस करने की कोशिश करी है। I hope you have enjoyed this revision and my best wishes are with you. आप बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर लेकर आएँ, ठीक है। सभी सब्जेक्ट्स में, टैक्स में तो लाएंगे ही, बाकी सभी सब्जेक्ट्स में बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर लेकर आएँ और फिर मुझे आप लोग मैसेज करें, फ़ोन करें, ठीक है, और बताएं कि आपके कितने नंबर आए हैं, ठीक है, रिजल्ट के बाद। चलिए, thank you so much, bye and take care.